देवियों और सजनों नमस्कार आज की इस खुश्णुमा सुहावने सुभा में आप सबों का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूँ मैं श्री निरंजिन वर्मा जी से दर्ख्वास करूँगा कि वो राजी दिक्षित को मंच पर ले आए व्याख्यान से पहले मैं प्रभावती जैप्रका सेवा केंद्र जो इस कारिक्रम के आयोजक हैं उनका मैं परिचे देना चाहूंगा यह एक ऐसी संस्था है जो पिछले 25 वर्षों से तमिलाड के सुदूर गाओं से आर्थिक रूप से नहायत गरीब और दुर्भाग्य से जो पोलियो ग्रसित भी हैं ऐसे 200 बच्चों का वहां लालन पालन पढ़ाई लिखाई उनके चिकितसा उनका खान पालूं का कपड़ा सब कुछ मोहिया कया जाता है और यह करीब 35 किलो मिटर दूर यहां से गुडवांचेरी गाओं में स्थित है आपको जब भी मौका मिलें किरपया वहां जाएं और देखें कितना बड़ा मानुवी कारी वहां हो रहा है और इस मानुवी कारी के पीछे जिस हस्ती का सबसे बड़ा हाथ है वो है हमारे देव सरूप आधरनी श्रीशोभा कान जी मैं उनसे आधर करूँगा दर्खवास करूँगा क्यों मंच पर आएं अब मैं मुखातिब हो रहा हूँ सरी राजी भाई की और राजी भाई किसी परिचे के मौताज नहीं है पुरा देश उन्हें जानता है कि उनका राष्ट्री चिंतन और जो राष्ट्री चेतना की बात को पिछले 15-20 वर्षों से करते आ रहे हैं उसने ऐसी जागुरूपता फैलाई है जिसके लिए लोग उन्हें हर बार सम्मानित करते हैं ऐसे राजी भाई जहां भी राष्ट्री चिंतन की बात होगी जहां भी संस्कृति की बात होगी हमारी धरोहर की बात होगी वहां राजी भाई का नाम शिर्ष पे लिया जाएगा यह हम सब जानते हैं और आज बहुत हमारे रूप हमारे बीच में एक दूसरे अवतार के रूप में उपस्तित हुए हैं वो राष्ट धर्म की बात भी करेंगे लेकिन सबसे ज्यादा बात वो करेंगे हमारे स्वास्ति के बारे में क्योंकि शरीर अगर स्वस्त रहेगा तो राष्ट धर्म और राष्टी चेतना हम फैला पाएंगे इसलिए इन्होंने एक नया एक रूप लेकर हमारे बीच में वो पस्तित हुए हैं और वो शरीर की बात करेंगे यह सरीर जो इस रिष्टी की सबसे बड़ी देन है इस पृत्वी पर यह सरीर जो है वो अनुमोल है उस शरीर के बारे में हम उतना नहीं जानते लेकिन जिसे हम पढ़ने ही पा रहे हैं यह राजीव दिक्षित जी ऐसे हैं जुनोंने आश्टांग सग्रा और आश्टांग हिर्दय जो रिशी वागभट ने लिखा था उस पर पिछले तीन वर्सों से ऐसा सोद किया है उस पे इतनी गहन अध्यान किया है और उन्होंने हम लोगों के बीच में उसको लाने की कोशिस की है बहुत ही सरल और सहिस तरीके से कि उन सूत्रों का अगर हम अपने जीवन में जो कि बहुत ही सरल है उसे अगर हम अपने जीवन में उतारें तो हम बहुत ही बहुत ज्यादा उम्र तक बिना किसी डॉक्टर या वेदी के हम लोग जी सकते हैं तो मैं अब ज्यादा नहीं बताना चाहूँगा और मैं अब ये पूरा मंच इस नए कलेवर के साथ एक नए अवतार के रूप में उपस्ति से राजीव दिक्षित को सौपता हूँ उस से पहले मैं उन्हें सम्मानित करना चाहूँगा मैं श्री बंसिलाल जी बजाज जिन्होंने हमें मीडिया के रूप में बहुत अपने पत्रिका में बहुत ज़्यादा हम महिद्विया पिछले एक महिनों से मैं चाहूँगा क्यों आए और माला द्वारा उनका स्वागत करें श्री शोबा कान जी शौल उड़ाकर उनको सम्मानित करेंगे अब पूरा मंच राजीव दिक्षित को समर्पित है और मैं चाहूँगा कि अपने मुबाइल फोन्स को या तो सिच आफ कर लें या फिर उसे साइलेंट मोल्ड में डाल दें क्योंकि स्वास्त के लिए या स्वस्त होने के लिए यह हमारा पहला चरण होगा श्री राजीव दिक्षित जी चेन्नाई नगर के सभी सम्माननिय नागरिक बंधो माताओ बहनो मैं बहुत आभरी हूँ आप सभी का और विशेश रूप से श्री शोबाकान जी का प्रदीब भाई का निरंजन भाई का मेगानी भाई इन सब का बहुत आभरी हूँ कि इन सब की प्रेरणा से मुझे आपके बीच में एक ऐसे विशेश पर बात करने का मौका मिला जिन विशेशों पर मैं पहले बात नहीं करता था हमारी जो चिकित्सा और स्वास्थ का विशेश है इस पर बात करने की प्रेरणा मुझे पिछले तीन-चार साल पहले हुई जब मैंने भारत सरकार को एक पत्र लिखा था मैंने भारत देश की सरकार के स्वास्थ मंतरी को एक पत्र लिखा था ये जानने के लिए कि हमारे देश के लोगों की स्वास्थ की इस्थती क्या है हमारे देश की सरकार हर दस-दस साल में एक जनसंख्या की गणना कराती है जिसको सैंसस कहते हैं हमारे देश में तो जब सैंसस होता है तब उस समय ये भी गणना की जाती है कि कितने लोग बीमार हैं, किन को क्या-क्या बीमारी है, और कितने लोग स्वस्थ हैं, कितने संपूर्ण स्वस्थ हैं, कितने आधे स्वस्थ हैं, तो मैंने आज से लगबग चार साल पहले एक पत्र लिखा था, स्वास्थ मंत्री को, और उसमें एक ही प्रश्ण पूछा था कि भारत के लोगों की स्वास्थ की स्थति क्या है तो हमारे देश के मंत्री महोदे के सच्छिव ने, सीकरेटरी ने उत्तर दिया कि देश के लोगों की स्वास्थ की जो इस्थति है उसके लिए हम आपको पूरा डाटा भेज रहे हैं आप उसका अध्यन करके खुद अंदाजा लगा लीजे तो सरकार ने जो मुझे को डाटा भेजा वो एक दो पन्ने का नहीं था वो काफी छे साथ सो पन्ने का मोटा सा एक पुलिंदा था उसमें जो सेंसस की रिपोर्ट थी वो पूरी उन्होंन स्वस्थ लोगों की संक्या गिन्ती की 25 से 30 करोड है बस 25 से 30 करोड लोग ऐसे हैं इस देश में जिनको स्वस्थ कहा जा सकता है जिनको किसी तरह का कोई रोग नहीं है शारीरिक रूप से भी और माने सिक रूप से भी बाकि जितने भी लोग है सभी को कुछ नकुछ हैं जैसे भारत सरकार के विशेशग्यों ने ये कहा कि पांच करोड लोग इस देश में हैं जिनको डाइबिटीज हैं मदुमें हैं खराब बीमारी है दुनिया के जादतर डॉक्टर कहते हैं कि ये जल्दी ठीक नहीं होने वाली बीमारी है और ये पांच करोड लोगों को हो फिर उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि 12-13 करोड लोग ऐसे हैं जिनको लंग्स इंफेक्शन की भिन्न-बिन्न बीमारियां हैं जैसे दमा है अस्थमा है सांस फूलती है ब्रॉंकियल अस्थमा है टूबर कुलोसिस हैं ऐसे 12-13 करोड लोग फिर वो विशेशक्यों की कहती है कि भारत में लगबग 15-16 करोड़ लोग है जिनको घुटनों का दर्द कमर का दर्द कंदे का दर्द जड़्डियों का दर्द जिसको आप संदी वात कहते हैं सरल्भाषा में ये ठड़्डियों के जोड़ों के दर्द की बीमारिया है == फिर उसी रिपोर्ट में बताया गया है कि 9 से 10 करोड़ लोग हैं जिनको पेट का कुछ न कुछ तकलीफ है जिनको पित्त की बीमारियों के द्वारा हम लोग अक्सर परिभाशित करते हैं गैस बनना, एसिडिटी होना, अलसर होना, पैप्टिक अलसर होना, हाइपर एसिडिटी होना वगरा वगरा और ये सब में पढ़ता गया और एक जगे लिखा हुआ था रिपोर्ट में बहुत परिशान करने वाली बात कि 20 से 22 करोड़ लोग हैं जिनको आँखों की कुछ न या तो कम दिखता है या बिल्कुल नहीं दिखता, रात में नहीं दिखता, दिन में दिखता है तो रंग का अंतर पता नहीं चलता, हम लोग अंग्रेजी में उनको नाइट ब्लाइंडनेस या कलर ब्लाइंडनेस या ग्लूको में जैसी बीमारियों से परिभाशित करते है और ये पढ़ते-पढ़ते में परेशान होता गया। अंत में रिपोर्ट के आखरी हिस्ते में सरकार की तरफ से ये बताया गया था कि ये सब बीमारियां तो हैं और सरकार इनके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है। की राजियों की राजियों की राजियों की सरकार का बजट 35,000 करोड का है। आंदर प्रदेश की सरकार का बजट 28,000 करोड का है। ऐसे अलग-लग राजियों की सरकारों का बजट है। केंदर सरकार का बजट और राजियों की सरकार का बजट दोनों मिलाकर औसतन मैंने निकाल तो लगबग एक सवाला करूर रुपय का खर्चा है सरकार की तरफ से फिर ये पूरी रिपोर्ट पढ़ने के बाद और एक हिस्सा है रिपोर्ट का कि भारत की सरकार कहती है कि बिभिन बीमारियों का इलाज करने के लिए इस देश में जो डॉक्टरों की संख्या है जो रजि इलोपैथी आयरुवेद और एलोपैथी तीनों मिलाकर सरकार कहती है कि 23 लाख डॉक्टर हैं जो रजिस्टर्ड हैं अब 23 लाख डॉक्टर और लगबग 70-75 करोड मरीज या बलकि 80 करोड मरीज तो मैंने हिसाब निकाला कि एक डॉक्टर कितने लोगों का इलाज कर सकता है अगर इमानदारी से कोई डॉक्टर सवेरे से शाम तक सवेरे साथ बज़े से शाम साथ बज़े तक क्लिनिक में काम करे तो जादा से जादा 50 लोगों को वो देख सकता है अब 23 लाख डॉक्टर हैं और 50 का उसमें गुणा कर दो तो बीमारों की संख्या और जिनका इलाज ह वो पा रहा है उनकी संख्या में जमीन आस्मान का अंतर है फिर मैंने एक दूसरा पत्र लिखा और मैंने स्वास्थमंत्री को ये कहा कि ये डॉक्टरों की संख्या तो परियाप्त नहीं है बीमारों का इलाज करने के लिए क्या सरकार की ऐसी कोई योजना है कि डॉक्टरो के यहां से पत्र आ गया कि भारत की सरकार और राज्य की सरकारों ने अब तक जितने डॉक्टर्स बनाए हैं इनको बनाने में करीब 10 लाह करोड से जादा का खर्च हो चुका है अगर ये संख्या हम दुगनी करें तो 20 लाह करोड रुपए हमें चाहिए सरकार के पास इतना धनुपलब्द नहीं है इसलिए ये व्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी मालूम नहीं फिर मैंने भारत सरकार को याद दिलाया कि भारत सरकार ने एक अंतर राश्विय समझोता किया हुआ है जिसमें कई देश शामिल है और वो समझोते का टाइटिल है 2014 तक सभी स्वस्थ भारत में सन 2014 तक सभी को स्वस्थ हो जाना है ये सरकार का समझोता है तो 2014 तक कैसे होने वाला है मुझे नहीं लगता कि कोई होने की संभावना है और सरकार स्विकार करती है कि जिस गती से सरकार काम कर रही है अगर सभी हिंदुस्तानियों को स्वास्थ दिया जाए चिकित्सा दी जाए तो कम से कम साड़े तीन सो साल लगेंगे यह कैलकुलेशन मैंने कैसे निकाला हर साल जितने डॉक्टर इस देश में पढ़कर निकल रहे हैं एलोपैथी होमियोपैथी और आयुरवेद के और उसमें देश का जो ग्रोथ रेट है 10% वो जोड कर हर साल उनकी संख्या बढ़ती जाए तो साड़े तीन सो साल में सभी को चिकित्सा और स्वास्थ मिल जाएगा अब पता नहीं साड़े तीन सो साल में कितने जीवित बचेंगे और कितने यहां से चले जाएंगे अब मेरी एक जो दुख की बात है मन की वो ये कि साड़े 300 साल में जनसंख्या अगर जो बढ़ रही है उसको जोड़ दिया इसमें तो किसी को भी स्वास्थ कभी भी उपलब्द नहीं हो सके जब ये जानकारी मुझे आई तो मैं बहुत परिशान हुआ और मैंने सोचा कि ये तो बड़ी गंभीर इस्तिती है फिलहाल पिछले कुछ वर्षों से मैं स्वामी रामदेव जी के साथ जुड़ा हूं उन से जब मैंने इन सब विश्वापे चर्चा की तो वो भी कहते हैं कि बात तो बहुत गंभीर है सब को स्वास्थ मिलना सरकार के बूते का और सरकार के दंपर और चिकित्सा जो चल रही है इस देश में उसक बड़े पंडित माने जाते हैं इस देश में विशेश रूप से एक व्यद्य हैं हारडी कर पूना में रहते हैं और उनका भारत में बहुत बड़ा उंचा इस्थान है आजकल हिंदुस्तान के आयुरवेद चिकित्सा के जो विशेशग्य है वो उनको आधुनिक चरक कहते हैं इतनी उची इस्थती है उनकी हारडी कर जी की उम्र उनकी लगबग 85 वर्ष हो चुकी है मैंने हारडी कर जी से कहा कि भारत की चिकित्सा की जो इस्थती है वो यह है सरकार कहती है आप क्या मानते हैं तो उनका कि भारत में किसी को भी सरकार के भरोसे चिकित्सा कभी नह बास्ता नहीं हारवीकरजी ने एक दिन मुझे कहा कि तुम जानते हो 200 साल पहले हिंदुस्तान में लोग बीमार नहीं थे इतने तो मैंने का आप कैसे कहते हैं उन्होंने का स्टेटिस्टिक्स देख लो आंकड़े देख लो तो 200 साल पहले के भारत के लोगों के चिकितसा और स्वास्थ के आंकड़े मैंने कटे किये जो अंग्रेजों की सरकार के द्वारा तैयार किये गए थे क्योंकि उस समय भारत में अंग्रेजों की सरकार चलती थी तो मुझे हैरानी होई कि आज जितने बीमार हैं और उस समय जितने बीमार थे आज जितनी जनसंख्या है और 200 स साल पहले मुश्किल से आठ या दस प्रतिशत लोग ही बीमार थे अब वो आठ से दस प्रतिशत लोगों की चिकित्सा के लिए अंग्रे जोने एलोपेथी व्यवस्था यहां शुरू की थी जो शायद परियाप्त रही होगी क्योंकि बीमारों की संख्या बहुत कम थे लाज बीमारों की संख्या हमारी कुल संख्या की 70 से 80 प्रतिशत हो गई है और ये चिकित्सा लगबग फेल हो गई है पिछले 60 वर्षों में आजादी के बाद आप सब व्यानते हैं सरकार भी मानती है इस बात को कि जितना विकास हुआ है अलोपेथी चिकित्सा का जितने डॉक् परियापत हैं आप अक्सर आए दिन अख्वारों में समाचार पढ़ते होंगे टीवी पर देखते होंगे कि लोगों को बिना इलाज के मर जाना पढ़ता है बिना दवा के मर जाना पढ़ता है हॉस्पीटल के बाहर विचारे पढ़े रहते हैं और डॉक्टर कहते हैं कि उ वो रास्ता खुलता है सभी के स्वस्थ होने का तो मैंने एक दिन हारडी करजी को पूछा कि क्या ये संभव है कि हर आदमी अपनी चिकित्सा खुद कर ले तो डॉक्टर की क्या जरूरत है तो उन्होंने कहा है कि डॉक्टर क्या करता है डॉक्टर क्या करता है आप से कुछ पुछेगा आपको भूख लगती है कि नहीं, पयास लगती है कि नीदाती है कि नहीं, खाना अच्छा लग रहा रहे कि नहीं, वगरा वगरा और ये सब आप उसको बताएंगे, ये सब बताने के बाद वो अपना कन्क्लूजन आपको बताएगा, कि आपको फलाना रोग हुआ है या आपको ऐसी तकलीफ हुई है मतलब क्या है डॉक्टर ने जो कुछ बताया आपके कहने पर वो कोई भगवान तो नहीं है ऐसा डॉक्टर तो कहीं नहीं है कि जो आप कुछ भी न कहो और बता दे के आपको ऐसा है शायद डाई तीन सो साल पहले रहे ह तो बता देंगे कि कल क्या खाया दो दिन पहले क्या खाया चार दिन पहले क्या खाया दस दिन पहले क्या खाया अब ऐसे लोगों की कमी बहुत है इस देश में संख्या भी कम है तो हर्डिकर जी ने मुझे का कि आप जो बताते हैं डॉक्टर उस पर से अपना तै करता है ल कोशिश करो और गलतियां करो कोशिश करो माने तीर चलाओ लगे तो ठीक नहीं तो तुक्का यह बात हरडी कर जी के मुझे सुनी तो मुझे लगा कि वह आयरुवेट चिकित सक हैं शायद इसलिए ऐसा बोलते होंगे फिर मैंने यह बात कंफर्म करने के लिए एलोपेथी के क हम सब trial and error पर काम करते हैं हम सब तीर चलाते हैं लग जाए तो ठीक है नहीं तो तुक्का है मने आपका जो इलाज किया जाता है वो एक कुछ assumptions के आधार पर है कंफर्म कुछ भी नहीं है उसमें काम कर गया तो ठीक है नहीं तो आप तो मरी जाएंगे डॉक्टर कहेगा मैंन स्तान के एलोपेथी चिकित्सा के शीरशस्त डॉक्टर जो इस देश में है उनकी एक संस्था है वो संस्था की एक conference में मैं चला गया था गलती से एक डॉक्टर मुझे पकड़के ले गया था मेरा जाने का तो कोई अधिकार नहीं था लेकिन डॉक्टर ले गया था वो कहत प्रेंस में तीन दिन मैं बैठा रहा दिल्ली में जो बातें होती हैं वो आपको सुना दी जाए तो आप किसी भी एलोपेथी चिकित्सक के पास नहीं जाएंगे वो बिल्कुल इस तरह से बातें करते हैं जैसे कोई कसाई बकरे को काटने से पहले बात करता है ऐसी इस्थती इस देश में आ गई है फिर तीन दिन सुनने के बाद मैं परिशान हो गया तो मैंने वो डॉक्टर से का मैं जाना चाहता हूं उसने का अब तुम समझ गए हम लोग क्या है तो मैंने का यह आपने मुझे समझाया क्यों तो मैंने का तुम एक काम कर सकते हो जो डॉक्टर एक दूसरे से सहमत होते हुए कि 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही काम किया है दर्द से लड़ने का बस इसके अलावा कुछ नहीं दो सो पचास वर्षों में एलोपैथी चेकित्सा ने एक ही रिसर्च किया है एक ही काम किया है एक ही शोद किया है वो दर्द से लड़ने का इसके आगे कुछ नहीं है और ये बात में बहुत घंटों घंटों सोचता रहा तब जाकर मुझे मन में प्रिरणा हुई कि मुझे तो भारत के लोगों को कुछ और बताने की ज़रूरत है तब मैंने हारडीकर जी को पूछा कि अब मेरे समझ में आया आप बताइए क्या करना चाहिए तो उनका देखो आयुरुवेद एक ऐसी चिकित्सा पद्दिती है जिसमें महान महान लोगों ने चरक रिशी शुशुरुत रिशी बागवट रिशी निघंटू रिशी पारशर रिशी ये सब महान महान लोगों ने एक बात कॉमन कही है और वो ये कही है कि जो व्यक्ति मरीज होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है इसको आप गंबीरता से मनन करते रहिए ये बात चरक ने भी कही है शुशुरुत ने भी कही है बागवट ने कही है निघंटू ने कही है पारशर ने कही है कि जो रोगी होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है क्योंकि उसको अपने दुख और तकलीफ का जितनी गहराई से महसूस हो सकता है वो किसी भी डॉक्टर को नहीं होता जो अपने दुख तकलीफ को गहराई से महसूस कर सकता है वो चिकितसा भी कर सकता है बस उसको कुछ ग्यान की जरूरत है और कुछ ग्यान जादा नहीं थोड़ा सा ग्यान अगर उसके जीवन में है तो वो कहते हैं कि वो हर तरह की बीमारी से लड़ सकता है और दूसरों को मदद कर सकता है उनके इस वाक्य से मुझे बहुत प्रेरणा हुए कि जो रोगी है वो सबसे अच्छा चिकितसक हो सकता है और आयुरवेद के जितने बड़े पंडित हैं वो भी मानते हैं इस बात को वो ये कहते हैं कि आयुरवेद का 85 प्रतिशत हिस्सा ये बात में आप सबको बहुत विनमरता पूरवक लेकिन गंबीरता से कह रहा हूं इसको आप कभी भूली अगा मत आपके जीवन के स्वास्थ और चिकितसा का 85 प्रतिशत हिस्सा इतना सरल और आसान है कि आप स्वयम उसे कर सकते मात्र 15 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जिसमें आपको किसी विशेशक्य की मदद की जरूरत पढ़ सकती है मात्र 15 प्रतिशत अगर परसिंटेज में बात किया जाए तो आप जानते हैं 33 प्रतिशत पर आदमी पास हो जाता है और उसके उपर 2 डिवीजन, 3 डिवीजन और 60 पर तो 1 डिवीजन होती है 75 परसिंट पर तो डिक्स्टिंग्शन आ जाती है मैं 85 परसिंट की बात कर रहा हूं 85% 85% चिकित्सा और स्वास्त का हिस्सा ऐसा है जो आप स्वयम अपने जीवन में कर सकते हैं बिना किसी विशेशग की मदद के बस 15% हिस्सा है जिसमें किसी विशेशग की जरूरत है और आपको मैं एक आगे की बात कहता हूँ कि ये जो पंद्र प्रतिशत हिस्सा है आपकी जिंदगी का जिसमें आपको विशेशगी की जरूरत पढ़ती है ये हिस्से में सबसे कम बीमारियां है सबसे कम बीमारिया माने जहां आपको विशेशगी की आवशक्ता पड़े आपके जीवन में वो बीमारियों की संख्या सबसे कम है और जहां विशेशगी की जरूरत नहीं है आपको अपने जीवन में वो बीमारिया सबसे जादा है इसका माने कि हम 85 प्रतिशत तो डॉक्टर होई सकते हैं कंक्लूजन इस बात का ये है अब आप अगर 85 प्रतिशत से और बहतर डॉक्टर होना चाहते हैं तो बागवट विशी कहते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा जान लीजिए बस और वो दूसरी महत्तु की बात कहते हैं कि अपने भोजन को पहचान लीजिए शरीर को जान लीजिए भोजन को पहचान लीजिए तो वो कहते हैं आप 100% डॉक्टर हो सकते हैं शरीर को जान लीजिए मतलब थोड़ा फीजियोलोजी थोड़ा एनोटोमी आज की भाशा में मैं कहूँ, थोड़ा शरीर विग्यान आपको मालूम हो, और ये बहुत आसान है आज कल, कोई मुश्किल काम नहीं है, भारत सरकार ने विभिन तरे की छोटी-छोटी पुस्तके छपा रखी हैं, जो बच्चों को पढ़ाई जाती हैं, NCRT के सिलेवस में अ उपांग हैं, हिर्दय है तो कहां है, लीवर है तो कहां है, किड्नी है तो कहां है, लीवर का किड्नी से क्या संबंद है, किड्नी का हिर्दय से क्या संबंद है, आपस के उनके इंटर रिलेशन्शिप है, अब तो एक चार्ट आता है, कलेंडर जैसा, मेरी आपको विंती है कि खरीद के एक टांग लीजे अपने घर में, आपको भी मदद करेगा, आपके बच्चों को भी मदद करेगा, तो ये हिस्सा बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है, बस इसमें जो मुश्किल हिस्सा है वो ये, कि शरीर के अंगों के और उपांगों के जो नाम है, वो जो लब्ध है आपके सामने, और इसमें ज़्यादा बात करूँगों तो समय खर्च होगा, आपको सिर्फ संकेत कर रहा हूं कि आज आप चाहें, तो आज नहीं तो एक दो दिन में, कुछ ऐसी पुस्तक हैं, फिजियोलोजी, एनाटॉमी की खरीद लें, नहीं तो एक कलेंडर चार्ट आता है, वो ले ले, दो-तीन कलेंडर के चार्ट आते हैं, वो ले ले, अभी सरकार ने एक बारे कलेंडर का चार्ट निकाला है, बहुत ही सरल भाशा में है, बहुत आसान है, उसको घर में टांग कर पलटते रहें, देखते रहें, जादा से जादा आट-दस दिन आप देखेंगे आपको समझ में आजाएगा लीवर क्या है वेदर क्या है किट्नी क्या है आप उसके इनके फंक्शन्स क्या है ये बात बागवट जी कहते हैं कि थोड़ा शरीर को जान लो और भोजन को पहँचान लो अब उसमें आगे उन्होंने एक सूत्र लिखा है संस्क तो भी भोजन को तो पहँचान लें और बागवट जी ने पूरी विनमरता से पूरी गंभीरता से एक बात लिखी है कि जिसने भोजन को पहँचान लिया उसको जिन्दगी में कभी भी किसी चिकितसक की जरूरत तो नहीं पड़ेगी अब भोजन को पहँचान लिया माने रसोई घर को पहँचान लिया सीधी इसी बात है और बागवट जी कहते हैं कि जीवन की सबसे बड़ी खोज अगर कोई है तो वो रसोई घर है और वो कहते हैं कि सबसे बड़ा विग्यान अगर कोई है तो ये रसोई घर का विग्यान है जिसको भोजन विग्यान कहें या पाक शास्तर कला कहें जो भी बात आप कहना चाहें वो यह कहते हैं कि इस से बड़ी खोच पूरी दुनिया में हुई नहीं और अगले हजारों साल होगी नहीं इतनी गहरी बात वो कहकर चले गए यहां से वो कहते हैं कि पिछले हजारों साल में हुई नहीं भोजन से जादा रिसर्च और अगले हजारों साल में होगी नहीं और मैं अपने अनुवव से और आप खुद अपने अनुवव से ये बात कह सकते हैं कि दुनिया में भोजन और रसोई पर सबसे ज़्यादा रिसर्च अगर कहीं हुई तो भारत में हुई और अगले हजारों साल भी होगी तो भारत में ही होगी क्यों दूसरे देशों में भोजन है उनके पास ले दे के एक पाउ रोटी और डबल रोटी अब वो आलू से खालो या प्याज से खालो प्याज से खालो के आलू से खालो उसको बीच में काटके प्याज भर लो या प्याज बगल में रखके खा लो उसको पीजा कह दो, बर्गर कह दो, हॉट डॉग कह दो, कोल डॉग कह दो वो प्रप्रेशन तो एक ही है ना और वो प्रप्रेशन है मैं देखा, मैं देखो सडा कर बनाया हुआ इसके अलावा उनके पास कुछ है नहीं जिसको फूड स्टफ कहा जाए मने सॉलिड भोजन, मुख्य भोजन कहा जाए वो उनके पास एक ही है पाव रोटी, डबल रोटी उसको वो मचली से भी खा सकते हैं, गाई के मास से भी खा सकते हैं या वगेरा वगेरा कहीं से कुछ भीक में मिल गया डाल, चावल वगेरा तो उसके साथ खा सकते हैं, वो सब भीक में मिला हुआ है, उनके यहां कुछ होता होता है ने, मैं आपको एक छोटी सी जानकर ही देना चाहता हूँ एक बार एक विदेशी व्यक्ति से मेरा जगड़ा हो गया एक जर्मनी का व्यक्ति था उससे जगड़ा हो गया जगड़ा कुछ इस बात का था कि भारत महान है कि जर्मनी महान है ये जर्मनी के लोगों को आप जानते हैं थोड़ा शौविनिजम बहुत है खराब शब्द है शौविनिजम लेकिन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो कहते हैं हम स्रेश्ट हैं दुनिया में हमसे बड़ा कोई नहीं हम सर्व स्रेश्ट हैं वगरा वगरा हिटलर भी यही कहता था तो उसकी महानता की हवा निकालने के लिए मैंने उससे कुछ सवाल कर लिए तो परेशान हो गया लेकिन जर्मनी की असलियत सामने आ गई मैंने उसको पुछा तुमारे देश में क्या होता है गन्ना होता है गन्ना शुगर के तो उसने का नहीं होता आम होता है आम नहीं होता केला होता है नहीं होता चीकु होता है नहीं होता संत्रा होता है नहीं होता मुसम्मी होती है नहीं होती तो बहुत परिशान हो गया तो कहन तो तो नहीं पिर होता है तो उसने का टूब्स होता है आं पर ऐसे हैं आम को प्याज में मिला के खालो या प्याज को आलू मिला के खालो और कुछ नहीं होता फिर मैंने उसको गिनाना शुरू किया कि देखो भारत में क्या क्या होता है मिठी चीजों में क्या क्या होता है खटी चीजों में क्या क्या होता है तीकी चीजों में क्या क्या होता है कसेली या कड़वी चीज़ हैं क्या-क्या हैं। छे रस है नए शड़ रस की बात कही जाती है। छे ओर रस में मैंने गिनाना शुरू किया तो गयो कहता है। कि यार इसमें तो एक एंसाइक्लो पीडिया लिख जाएगा। मैंने का यस भारत में इतना ही होता है और मैंने उसको जब ये कहा कि ये हर गाओं में होता है तब तो वो बहुत परिशान होता है मैंने का हर गाओं में होता है साथ लाख बत्तिस अजार गाओं है हर गाओं में ये सब होता है माने किसी गाओं को दूसरे पर निर्बर रहने की जरूरत नहीं है नमक को छोड़ कर तब उसने का कि सच में इंडिया इस ग्रेट ये ग्रेटनेस है अपने देश के हमको अगर ये समझ में आती है तो बागवटी जी की बाते हमको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी मैं बागवटी जी के बारे में एक दो जानकरी और देकर विशह पर आना चाहता हूँ ये भूमिका के रूप में कह रहा हूँ बागबटी जी भारत देश के उन महान रिशियों में गिने जाते हैं जिन्होंने चरक से भी ज्यादा काम किया ये बात को बहुत ध्यान से आप सुनिएगा लेकिन मैं विनमरता पूर्वक के रहा हूँ अब तक हमने बार बार चरक का नाम सुना है चरक चरक बागबटी जी चरक के शुष्य थे और चरक ने जितने साल काम किया उससे डेड़ गुना ज्यादा काम बागबटी जी का है चरक जी के जाने के बाद चरक ने जो सूत्र लिखे हैं जो उनकी खोज है रिसर्च है चरक सहिता जो पूरा का पूरा शास्त्र है उसके एक एक सूत्र को प्रमानित करने का काम बागवट जी ने किया प्रमानित करने का मतलब observation करना फिर जैसा result है वैसा ही प्राप्त करना जैसे चरक रिशी ने कहा ये खाने से ये होता है मालनों उन्होंने एक statement कर दिया कि ये वस्तू खाने से ये होता है बागबट जी ने उसको प्रमानित करने में 25 साल लगा दिये 20 साल लगा दिये 30 साल लगा दिये और जब तक देख नहीं लिया तब तक उसको लोगों को कहने लायक नहीं माना हमारे आयुरुवेद चिकितसा शास्त्र के जो विश्यशा के हैं वो ये मानते हैं कि चरक जो थे महापंडित थे बहुत उचे इस्थान के व्यक्ति थे लेकिन बागबट जी थे वो साधरन आदमियों के चिकितसक थे इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि चरक ने जो बातें बहुत गहराई से और गूर शब्दों में कहीं है बागबट जी ने उनको बहुत सरल करके साधरन लोगों की समझ में आए वैसा प्रस्तुती करण कर दिया है बागबट जी की ये दो पुस्तकें अश्टांग हिरदयम और अश्टांग संग्रहम पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैंने चरक को पढ़ लिया, शुशुरुत को पढ़ लिया, निघंटू को पढ़ लिया, सब को पढ़ लिया क्योंकि उन्होंने सब का निचोड डाल दिया उसमें और वो ये कहते हैं कि अब मैंने जो तयार कर दिया है अश्टांग एरदयम या अश्टांग संगरम ये आम आदमी के लिए है वो चाहे तो इसका पालन करे और अपने जीवन में मेरी तरह से सुखी और निरोगी रहे बागवट्टी जी 135 वर्ष तक जिंदा रहे और उनके शिष्षे बताते हैं कि उन्होंने इक्षा मृत्यू को धारण किया माने उनकी इक्षा हो गई थी कि अब बहुत दिन जिंदा रहने से कोई फाइदा नहीं है तो मृत्यू को वरण किया ऐसे पंडित आदमी इतनी कमांड अपने शरीर पर और वो ये कहते हैं जब मृत्यू को जा रहे थे तो उनके शिष्ष की कह रहे थे कि परेशान हम हो जाएंगे आप चले जाएंगे उनका कोई परेशानी नहीं है ये शरीर छोड़ूँगा दूसरा धारण करूँगा जैसे तुम शर्ट बदलते हो मैं बदल लूँगा लेकिन अब मुझे जाना चाहिए इस शरीर का सीमा हो गया है ऐसे व्यक्ति जिनोंने मृत्यू को धारण किया अपनी इक्षा से उन्होंने जो कुछ अपने जीवन में किया है वो दो ही पुस्तकों में सारा समाहित है ती पुस्तकों में कुल मिलाकर साथ हजार सूत्र हैं सभी सूत्र संस्कृत में हैं यह तो आप जानते हैं क्योंकि उस जमाने में हिंदी थी नहीं तमिल थी नहीं तिलगू थी नहीं ज्यादा से ज्यादा संस्कृत ही थी या प्राकृत थी तो संस्कृत में उन्होंने सब कु वर्षों से पढ़ता रहा चार-पांच वर्षों से तो बहुत जादा पढ़ रहा हूँ जब से मुझे मन में ये बात आई पढ़ता रहा और हमारा जो अभयान है जो पूरे देश में हम चलाते हैं स्वदेशी के लिए उससे ये बहुत गहराई से जुड़ा है क्योंकि हमार अभयान में अब तक हम ये बात करते थे ना कि घर में पेपसी कोला कोका कोला मतला हो क्योंकि विदेशी पे है फिर मैं ये भी कहता था ये पीने लायक नहीं है टॉइलेट क्लीनर है बहुत साल पहले में बोल के गया था चिन नहीं में अब सरकार ने भी मान लिया है कि टॉ पाइलेट क्लीनर है तो ये बाते हम स्वदेशी अभियान में जोड़कर चलते थे जब मुझे पता चला कि इसी स्वदेशी अभियान का एक बड़ा हिस्सा है पेपसी कोका कोला भारत से धन लूट कर अमेरिका ले जा रहा है ऐसे ऐलोपेथी चिकित्सा की दवाइं बनाक कंपनिया उससे भी जादा लूट कर ले जा रहे हैं एक अमेरिकन कंपनी है उसका नाम है प्रॉक्टर और गेंबल उसकी बैलन्स शीट मैंने देखी तो उनका मुनाफे का प्रतिशत 20,000 है मनें 20,000 परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं वो भारत में पेपसी कोका कोला तो हजार प्रतिशत पे काम कर रहे हैं प्रॉक्टर और गेंबल भी सजार प्रतिशत पे काम कर रहे हैं एक अमेरिकन कंपनी है एली लिली उनका प्रॉफिट परसेंटेज 35,000 है 35,000 प्रतिशत मुनाफ़ा कमा रहे हैं वो भारत में तो ध्यान में आया कि विदेशी कमपनिया पेपसी कोका कोला बेच कर जितना धन कमा रही है उससे कई गुना जादा एलोपेथी की दवाएं बेच कर कमा रही है और उस धन को कमाने में भारत के चिकितसक उनकी थोड़ी मदद कर रहे हैं क्योंकि वो उनी दवाओं का प्रिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं जो ये कमपनिया बेच रही है मैंने बहुत सारे चिकितसकों से ये पूछना एका लगातर प्रयास किया है कि आप इसी कमपनी की दवाएं क्यों लिखते है मालो एक चिकितसक है, बहुत पैसे वाला है, प्रॉक्टर एंड गेंबल की ही दवाइं लिखता है बंबई में मैंने ये ज़्यादा काम किया और एक है वो एली लिली की ही लिखता है, एक है सेंडोज की ही लिखता है, एक सीबा गाईगी की ही लिखता है तो पता चला कि उनका कमिशन फिक्स है ये खराब शब्द बोलने के लिए आप मुझे माफ करेंगे डॉक्टरों का कमपनियों से कमिशन फिक्स है मने कमिशन जो कमपनी जादा देगी वो उसका प्रस्क्रिप्शन लिखेंगे इसका मतलब ये है कि उनको आपकी चिक्सा से कोई लेना देना नहीं है उनको अपने कमिशन की चिंता है और वो कमिशन खाकर ऐसी दवाएं भी लिखेंगे आपको जो जरूरत नहीं है गैर जरूरी है अक्सर आपने देखा है कि एक साथ कोई डॉक्टर का प्रस्क्रिप्शन है अठारे बीस गोलियां लिखी होई है चार सुबह, चार दुपहर, चार शाम, चार रात गोलियां ऐसे खिलाते हैं जैसे सबजियां खाए हो और वो तो कहते हैं कि सबजी वबजी खाओ ही मत गोलियां ही खाते रहो हाँ, विटेमिन B के लिए भी गोली खालो, विटेमिन C के लिए भी गोली खालो विटेमिन A के लिए भी गोली खालो और गोली से भी ज़्यादा इंजेक्शन लगवालो और अब तो उन्होंने पता नहीं क्या क्या सब बना दिया माने जो प्रकरती हमें दे रही है उसके चक्कर में न फसके ये गोलियों के चक्कर में फसो ताकि कंपनी का माल बिके ताकि उनका भी कमिशन बढ़े ये पूरे देश में चल रहा है कहीं ज्यादा कहीं कम मैं आपको विनम्रता पूर्वक ये कहने आया कि जिस चिकित सक को भगवान मान कर आप उसके पास जाते है पैसे भी देते हैं, फीस भी देते है लेकिन वो दवा आपको देता है कमीशन के आधार पर कि ज्यादा कमीशन है तो ये दवा लिखनी है, नहीं तो नहीं लिखनी है और भारत की सरकार बिलकुल भी फेल हो चुकी है इस कमीशन खोरी को रोकने में और Medical Council of India के पास ऐसा कोई कारिक्रम नहीं है कि डॉक्टरों की कमीशन खोरी पर वो कंट्रोल कर सके जो शपत लेकर डॉक्टर निकल रहे हैं उसके ठीक उलटे काम वो अपने जीवन में कर रहे एक शपत उनको दिलाई जाती है वो शपत लेकर निकलते हैं उसमें बड़ी-बड़ी बाते हैं लेकिन जीवन ठीली कुल्स का उलिटा है तो ये सब बातों को ध्यान में रखकर मुझे ऐसा लगा कि बागवट जी की बात जो वो कहते हैं कि 85 प्रतिशत जो जीवन की चिकित्सा है वो हर व्यक्ति स्वयम कर सकता है 15 प्रतिशत के हिस्से में विशेशक्य की जरूरत है तो मुझे लगा कि जो 85 प्रतिशत है वो तो ज जानने के लिए पाफ-शे साल जो काम किया मैंने उसमें से कुछ सूत्र मैं ने निकाले Megpectici के 7000 सूत्र है इस सभी सूत्र वे बात करूँ तो कम से कम तो महिना सवा महिना करें दो बी रोज 3 घंटे बात करूं तो तो मैंने कहा और सोचा कि इतना समय किसी के पास भी नहीं है और शायद मेरे पास भी नहीं है तो इन मेंसे कुछ सूत्र हैं जो बहुत जरूरी लगते हैं वो निकालो तो भारत में जैसे मैंने हारडी करजी का नाम लिया उनकी मैंने मदद ली इसमें और हारडी करजी के बराबर कि कई ऐसे वैदे हैं उनकी मदद मैंने ली और मैंने का कि आप मुझे बताओ ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र बहुत ही जरूरी है बिना इसके आदमी का जीवन ही नहीं चलेगा ये पहले मुझे बताओ तो उन्होंने बताना शुरू किया तो वो साथ हजार से घ उन्होंने का अगर तुम ये पचास भी नहीं बता सकते तो ये पंदरे तो जरूर बता दू. तो मैं तो आपको पचास तो कम से कम बताने ही वाला हूं क्योंकि अगले पाच्छे दिन मेरे पास समय है. लेकिन उन पचासों में जो पंदरे हैं, वो सबसे महत्तुपूण हैं, वागमटजी खुद मानते हैं, और उनके नीचे के जितने भी विशशःशग हुए हैं पिछले हजारों सालों में, वो भी मानते हैं कि ये सबसे महत्तुपूण सुत्र हैं. उसमें से पहला सूत्र मैं बात शुरू करता हूँ, आपके पास अगर कागज पहन हो तो जरूर निकाल लीजे, नोट बुक है तो बहुत अच्छा होगा, डाइरी है तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि पता नहीं दुबारा कब कौन व्यक्ति इस विशे पर आप से बात करने आएगा, और अगर नहीं है, कागज पहन, कौपी तो भी चिंता मत करिए, क्योंकि मैंने पिछले कुछ वर्षों में काम करते-करते ये सूत्रों को किताब में भी लिख डाला है, मैंने किताब बना दी है, बागवट सहिता जो है, मैंने बागवट जी की अश्टांग हिरदयम और अस्टांग संग्रम, इनके सूत्रों को collect करके, select करके, तीन भाग में एक पुस्तक बनाई है, part 1, part 2, part 3, अस्टांग हिरदयम, भाग 1, भाग 2, भाग 3, मूल लेखक बागवट जी है, मैंने सिर्फ सलेक्शन किया है, और सलेक्शन के साथ, आज के हिसाब से उस लिखा कि भोजन को बनाते समय इसको माताएं बहने सब बहुत ध्यान से सुने पुरुष भी सुने तो अच्छा है भोजन को बनाते समय पवनका इसपर्ष और सूरिका प्रकाश अगर नहीं मिला किसको भोजन को जिस भोजन को आप बना रहे हैं या पका रहे हैं उसको पकात समय पवन का इस पर्ष और सूर का प्रकाश नहीं मिला वो भोजन कभी नहीं करना क्यों तो वो आगे लिखते हैं ये भोजन नहीं विश है और फिर आगे लिखते हैं कि दुनिया में दो तरह के विश है एक ऐसे विश होते हैं जो ततकाल असर करते हैं और एक ऐसे विश होते हैं जो धीरे धीरे असर करते हैं ततकाल असर वाले विश आप जानते हैं जीप पर एक ड्रॉप डालो मर जाओ ऐसे बहुत विश हैं और धीरे धीरे असर करने वाले विश माने दो साल में पाँच साल में दस साल में पंदरे साल में बीस साल में असर करेंगे और आपको मरने की स्थिती में पहुँचा देंग क्योंकि वो विश है अब ये तो सूत्र है पहले संस्कृत है मैंने वो हटा दिया संस्कृत नहीं कहा सीधे हिंदी में कहा अब इस हिंदी का विशलेशन करें हूं कहना क्या चाहते हूं और आज के हिसाब से विशलेशन करें सन 2007 के हिसाब से विशलेशन करें अब तक मैंने ज प्रेशर कुकर एक ऐसी तक्नीक है जिसमें भुजन बनाते समय ना तो सूरिका प्रकाश जा सकता है ना पवन का इस परश उसको मिलेगा प्रेशर कुकर से जो भी है वो हवा बाहर तो आ सकती है बाहर की हवा अंदर जाने की उसमें कोई डिवाइस नहीं है कोई रास्ता नहीं सूरिका प्रकाश उसमें अंदर जाए ऐसी कोई टेक्नॉलजी उसमें डवलप नहीं हुई है तो बागबटी जी ने साड़े तीन हजार साल पहले का शायद उनको ये अंतर चेतना में आ गया होगा कि ये कभी न कभी आदमी प्रशर कुकर बनाई लेगा ये बैने मजाक में कहा लेकिन आज के हिसाब से आपको समझ भेया इसके लिए तो वो ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें मने हमारे घर में एक प्रेशर कुकर है जिस पर बागबटी जी का सिध्धान्त लागू नहीं होता मने सिध्धान्त ऐसे लागू नहीं होता कि हम उसका खाना खाएं ना खाएं वो विश है फिर मैंने वेग्यानिकों से बात की कि ये प्रेशर कुकर का भूजन बिश है ऐसा बागभटी जी कहते है आपका क्या कहना है तो हमारे देश में CDRI नाम की एक बड़ी लेबरेटरी है Central Drug Research Institute वहां के दो साइन्टिस्टों ने का कि यार काम तो हमें करके देखा है बात सही है बागभटी जी मैं कहता हूँ ये टीवी पे बोलो तो अन्यानिका ये प्रेशर कुकर कंपनिया गर्दन काट देंगे हमारे टीवी पे नहीं बोल सकते है तुम चाहो तो बोलो मैंने का आपकी रिसर्च क्या कहती है वो ये कहते हैं कि ये जो प्रेशर कुकर है ज्यादा से ज्यादा या 99% अल्यूमिनियम के बने हुए है अल्यूमिनियम आप जानते हैं और वो ये कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मेटल अगर कोई है तो अल्यूमीनियम ही है सबसे खराब मेटल जिसमें भोजन को आप रखें और भोजन को पकाएं वो अल्यूमीनियम ही है और दोनों वेग्याने वो कहते हैं नाम नहीं लेना हमारा इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ वो ये कहते हैं कि हमारा 18 साल का research ये कहता है कि अगर इस aluminum के pressure cooker का खाना बार बार आप खाते जाओ तो guarantee है कि आपको diabetes तो हो ही जाएगा, arthritis तो हो ही जाएगा, bronchitis भी होने की पूरी संभावना है और सबसे ज़्यादा TB होने की संभावना है, अस्थमा, TB, ये सब होने की संभाव, मैं पूछा आपने अब तक कितनी बिमारियों को detect किया, तो उन्होंने का 48 बिमारियों को हम detect कर चुके हैं, जो pressure cooker के खाने से ही होती है, और ये दोनों researcher, सबसे ज़्यादा इन्होंने research किया जेलों में, जेल हैं ना हमारी, वहाँ सभी कैदियों को aluminium के बरतन में ही खाना मिलता है, आप जानते हैं, तो ये दोनों विग्यानिक लखनव के हैं, लखनव की जेल में, लखनव के आसपास की जेलों में, इन्होंने बहुत काम किया, वो जेलों में जाते हैं, और जो कैदि aluminium के बरतनों में खाना खाते हैं, उनके ऊपर उन्होंने बहुत काम किया, और उन्होंने का सबका जीवन कम होता है, और जीवन की शक्ती कम होती है, प्रतिकारिक शक्ती कम होती है, और रोग बहुत जल्दी उनको आते हैं, बाद में मैंने एक छोटा सा काम इसमें एड़ किया वो वेग्यानिकों से रिपोर्ट लेने के बाद मैंने ये तैय किया कि पता करो कि ये अल्यूमिनियम कब से आया क्योंकि ये ज़्यादा पुरानी चीज नहीं है तो पता चला 100-800 साल पहले आया 100-800 साल पहले अंग्रेजों की सरकार थी अंग्रेजों की सरकार के वेग्यानिकों ने एल्यूमिनियम को हिंदुस्तान में इंट्रोडियूस कराया और आपको सुनकर हरानी होगी कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया एल्यूमिनियम के बरतन बनाने का वो जेल के कैदियों के लिए ही आया और उनका ये तैह हुआ था कि जेल के कैदियों को एल्यूमिनियम के बरतनों में ही भोजन दिया जाए क्योंकि ये सब भारत के क्रांतिकारी है और अंग्रेजों को इन्हें मारना है उस जमाने में आप जानते हैं जेल में कोई भी होता था तो वो क्रांटिकारी होता था बगत सिंग हो या उदम सिंग चंदरशेकर हो या आशफा कुला राजितनात लाहडी हो या ठाकुर रोशन सिंग ये सब तो क्रांतिकारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमाने इनको जान बूझकर अल्यूमिनियम के बरतन में ही खाना देना है ताकि ये जल्दी मरें या मरने की स्थती में आ जाए तो समझ बूझकर अंग्रेजों की सरकार ने अल्यूमिनियम के बरतन इस देश में इंट्रड्यूस किये अब परिणाम क्या हुआ अंग्रेज तो चले लेकिन जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन अल्यूमिनियम के बरतनों में ही दिया जाएगा अंग्रेज चले गए फिर भी ये काम चल रहा है और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया और हमारे घरों से जादा गरीबों के घर में आ गया जादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे अल्यूमिनियम के बरतनों में ही बन रहे है और वो बिचारे बिना जाने बूझे ट्यूबरकलोसिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के शिकार हो रहे है तो बागबटी जी का सूत कुकर का भोजन नहीं करना क्योंकि ये जहर है एक और चीज है अपने घर में रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर भी एक ऐसी वस्तू है एक ऐसी डिवाइस है एक ऐसी टेक्नॉलजी है जिसमें सूरी का प्रकाश नहीं जा सकता पवन का इसपर्ष भी नहीं हो सकता और एक त प्रकाश नहीं जा सकता पवन का इसपर्श नहीं हो सकता मतलब सीधासा यह है कि आधुनिक तक्निकी से बनी हुई से तक्निकी चीज़ें जो हमारे घरों में आई है, पिछले 15-20 वर्षों में बागवट्यजी के अनुसार इनमे रखा हुआ पकाया हुआ भोजनिक विष्ष है तो ना करें नहीं तो क्या होगा आप कहेंगे जी हम तो करेंगे हम तो छोड़ नहीं सकते प्रशर कुकर को हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोवेव ओवन को क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है मेरा बहुत सारी माताओं और बेहनों से तर्क हुआ है वो ये कहते है कुकर में खाना बना इसे समय बचता है तो मैं उनसे पूछता हूँ ठीक है समय बचता है तो बचे हुए समय का क्या करती है तो जादातर माताओं बेहनों का उत्तर है, सास भी कभी बहु देखते हैं इधर प्रेशर को कर मैं खाना बना के समय बचा, फिर हमने टीवी के सामने वो समय इन्वेस्ट कर दिया तो नेट रिजल्ट क्या? और फिर मैं जब उनको समझाता हूँ कि ये जो आपने आदा घंटा या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में ये आपका घंटो घंटो हॉस्पिटल में खराब कराएगा तब दो घंटे रोज के हिसाब से माल लो बचा लिया और साल भर में आपने साथाट सो घंटे बचा लिये कल पना करो फिर एक दिन हॉस्पिटल में भरती हो गए और दो चार महीने वहाँ निकल गया नेट रिजल्ट क्या? वही शून्ने का शून्ने तो ये एक सूत्र है जिस पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि बोजन को बनाते समय, पकाते समय कोई ऐसी वस्तु जहां सूरी का प्रकाश ना जाता हो पवन का इसपर्श ना होता हो, वो ना करें अब इसमें विशलेशन की जरूरत है बागबटी जी तो लिखके चले गए अब ये क्यों का जवाब हमें ढूंड़ना है और इसमें जरूरत हो तो आधुनिक विज्ञान की मदद भी लेने है मॉडरन साइंस ने कुछ लॉजिक डवलप किये हैं कुछ अब्जर्वेशन्स उन्होंने दिये हैं तो उनकी मदद से ये क्यों न करें क्या कारण है यहां से अब बात में शुरू करता है आधुनिक विज्ञान क्या कहता है प्रेशर कुकर के बारे में ये जाने प्रेशर कुकर एक ऐसी टेकनॉलजी है जो खाने को जल्दी पकाती है ये है सीधा सा मतलब अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये प्रेशर कुकर क्या करता है जो भोजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर और जो पानी डाला है आपने भोजन पकाने के लिए उस पर अत्रिक्त दबाव डालता है यह है pressure pressure माने दबाव तो अत्रिक्त दबाव डालने की technology है pressure cooker और यह अत्रिक्त दबाव कहां से आता है pressure cooker में आपने डाल राली उपर से पानी डाला थोड़ा हल्दी मसाले डालकर बंद करके रख दिया अब उसमें वो CT लगा दी वो CT लगाई यही सबसे खतरनाक चीज है, पूरे प्रशर कुकर के, CT ना लगाएं तो आपका प्रशर कुकर आपके लिए अच्छा है, CT लगाते ही क्या करता है, पानी गरम होगा, आप जानते हैं पानी गरम होने से वाश्पी करन शुरू होता है, वेपराइजेशन शुरू होता है, तो पानी की वाश्पी परशर कुकर में चारों तरफ हिकटी होई, वो वाश्पी जो है न, वो दबाव डालती है, किस पर? दाल पर, चावल पर, सबजी पर, ये दबाव डालके होता क्या है? दाल एक कलपना करिए, अरहर की दाल, थोड़ी देर के लिए कलपना, अरहर की दाल के छोटे-छोटे तुकडे, एक दाल को तोड़ कर दो तुकडे, जिसको दुईदल कहते हैं, जेहन समाज के लोग तुरंट समझ में आ जाएंगे, दुईदल, चने की दाल, अरहर की दाल, ये सब दुईदल है, इसको तोड़ कर आपने दाल बनाई है, अब अंदर कЕ जो molecule है दाल को दाल के अंदर जो अणू है वह अणू एक दूसरे को जो जकड कर बैठे हुए है ये पानी का pressure उन अणूओं को तोड़ता है और दाल धरकना शुरू होती है वो दाल धरक जाती है और पानी इतना गरम होता है तो उबल जाती है, पकती नहीं है, उबलती है, पकना और उबलने में अंतर है, तो उबल जाती है और धरक जाती है, आप खोलते हैं, पांच मिनिट बाद आपको लगता है दाल पक गई है, पक नहीं गई है, वो थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, नरम हो गई है, क्योंकि नीचे से गर्मी पड़ी उपर से प्रेशर पड़ा वाश पका वो पकी नहीं है उबल गई है और उसका सफ्टनेस बढ़ गई है तो आपने खा लिया तो आपने कहा पकी हुई दाल खाली माफ करिए दाल पकी हुई नहीं है फिर आप बूलेंगे जी पकी हुई दाल और इस डाल में क्यांतर है पखी हुई डाल का आयरवेद में एक सिद्धानत है आयरवेद में वैसे सभी सिद्धानत है उसमें से एक मैं आप से वता रहा हूं आयरवेद चिक्टसा ये कहती है इस कि वस्तु को पकने में खेत में जितना ज्यादा समय लगता है बोजन रूप में पकने में भी उसको ज्यादा समय लगता है अब अरहर की दाल की बात करें, आप मेंसे थोड़ा भी गाउं से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति होगा, तो आप जानते हैं, अरहर की दाल को खेप में पकने में कम से कम साथ से आठ महीने लगता है। कम से कम साथ से आठ महीना लगता है। क्यों? अरहर की दाल में जो कुछ भी है जिसको आप नूट्रियंट के रूप में जानते हैं, माइक्रो नूट्रियंट के रूप में जानते हैं, सुक्ष्म पोशक तत्यों के रूप में जानते हैं, वो मिट्टी से दाल तक आने में सब से जादा समय लगता है ये जो मिट्टी है ना खेत की ये माइक्रो न्यूट्रियंट्स का खजाना है खेत की मिट्टी में कैलशियम है खेत की मिट्टी में आईरन है खेत की मिट्टी में सिलिकॉन है कोबॉल्ट है, जिप्टन है, जोरोन है ये सब Microsoft केती में हैं ये पौधे की जड़ में आते हैं जड़ से तने में आते हैं तने से फल में आते हैं इस पूरी क्रिया में बहुत समय लगता है तो इसलिए दाल को पकने में समय लगता है तो आयरुवेद ये कहता है कि जिस डाल को खेत में पकने में जादा समय लगा उसको घर में भी पकने में जादा समय लगना चाहिए कि यह जो information दिरे-दिरे एब्जौरब हुए है दाल में खीच कर आए है दाल में इनको dissolve होने में भी धीरे-धीरे ही समय लगें आप दाल क्यों खाना चाहते हैं आप डाल खाना चाहते हैं प्रोटीन के लिए प्रोटीन कहां से आएगा यह जो micronutrients का collection दाल में एकठा है इनके तूट जाने पर बिखर जाने पर तो वो बिखरने और तूटने में उसको देरी लगने वाली है क्योंकि आने में देरी लगी है यह प्रकरती का सिध्धान्त है आयुर्वेद का नहीं कहने चाहिए भी जल्दी नहीं होता सभी चीजों में यह है प्रकरती का नियम है और प्रकरती का दूसरा नियम है कि जिन चीजों को पकने में बड़ा होने में ज़्यादा समय लगा है उनको डिजॉल्व होने में भी ज़्यादा समय लगेगा और दाल जब डिजॉल्व होगी तब उसके प्रोटीन सापको मिलेंगे भोजन में इसलिए आप दाल खा रहें, ताकि आपको प्रोटीन की कमी पूरी हो कुछ विटेमिन सापको चाहिए, कुछ प्रोटीन सापको चाहिए, कुछ और दूसरे अंशापको चाहिए तो आयुरुवेद का नियम बिलकुल सीधा है कि दाल जादा देर में पकी है तो घर में भी जादा देर में पके अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुजर्ग थे वो कितने बड़े वेग्यानिक थे मैं एक बार जगनात पूरी गया था आप भी गए होंगे तो वहां भगवान का प्रशाद बनाते हैं तो प्रशर कुकर में नहीं बनाते हैं आप जानते हैं हालां कि वो चाहें तो प्रशर कुकर रख सकते हैं क्योंकि जगनात पूरी के मंदिर के पास करोणों रुपए की संपत्ती है तो मैंने मंदिर के महिंत को पूछा कि ये भगवान का प्रसाद माने वहाँ दाल और चावल मिलता है प्रसाद के रूप में वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं आप में से जो भी गए हैं जगरनात पुरी आप जानते वो मिट्टी के हांडी में दाल मिलती है और मिट्टी के हांडी में चावल मिलता है या खिचडी मिलती है जो भी मिलता प्रसाद के रूप में तो मैंने महिंत को पूछा कि आप ये मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं तो उसने एक ही वाकिय कहा मिट्टी पवित्र होती ह तो ठीक है पवित्र होती है यह हम सब जानते हैं लेकिन वो जो नहीं कह पाया महिंद वो आपको मैं कहना चाहता हूँ कि मिट्टी ना सिर्फ पवित्र होती है बलकि मिट्टी सबसे ज़्यादा वेग्यानिक होती है क्योंकि हमारा शरीर मिट्टी से बना है मिट्टी में जो कुछ है वो शरीर में है और शरीर में जो है वो मिट्टी में है हम जब मरते हैं ना और शरीर को जला देते हैं तो 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर 70 किलो का शरीर 80 किलो का शरीर मात्र 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है जिसको राक कहते है और इस राक का मैंने विशलेशन करवाया एक लेबरेटरी में तो उसमें कैलशियम निकलता है फॉस्फोरस निकलता है आईरन निकलता है जिंक निकलता है सल्फर निकलता है अठारे माइक्रो न्यूट्रियंट्स निकलते हैं मरे हुए आदमी की राक में यह सब वही माइक्रो न्यूट्रियंट्स हैं जो मिट्टी में हैं इन्ही अठारे माइक्रो न्यूट्रियंट्स से मिट्टी वनी है यही अठारे माइक्रो न्यूट्रियंट को मालूम नहीं है लेकिन आधुनिक विज्ञान का रिजल्ट मालूम है पवित्रता रिजल्ट उसे मालूम है विशलेशन नहीं मालूम वो हमारे जैसे मूर्खों को मालूम है मैं अपने को उस महंत की तुलना में मूर्ख मानता हूं क्यों क्योंकि मुझे यह विशलेशन करन उसमें से आई है, तो मिट्टी में दाल आई है, दाल आपने पकाई है, तो महिंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है, इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही दाल पकाते हैं, भगवान को पवित्र चीज ही देते हैं, अब अब पवित्र चीज भगवान को नहीं दे सकते हैं, अच् को रीजनल रिसर्च लेबरेटरी कहते हैं तो वहां ले गया कुछ वैज्ञानिकों से का ये दाल है उन्होंने का हाँ ये पुरी की दाल है मैंने का इसका विशलेशन करना इस दाल में क्या है तो उनके यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है छे-ाट महीने लगेगा मैंने का ठीक है फिर भी तो उनका हमरे पास पूरे इंस्टूमेर्ट नहीं है हमरे पास जो जो चाहिए वो नहीं है आप दिल्ली ले जाओ तो बहतर है तो मैंने जो result है जो research है जो report है वो ये है कि इस डाल में एक भी micro nutrient कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी इस डाल में एक भी micro nutrient कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी फिर मैंने उन्हीं वेग्यानिकों को कहा कि भईया pressure cooker की डाल का भी जरा देख लो तो उन्होंने का ठीक है वो भी देख लेते हैं तो pressure cooker की डाल को जब उन्होंने research करके देखा तो उन्होंने का इसमें micro nutrients बहुत ही कम है मैं पूछा percentage wise बता दो तो उन्होंने का अगर अरेर की डाल को मिट्टी के हाड़ी में पकाओ और 100% micro nutrients हैं तो cooker में पकाने में 13% ही बचते हैं 87% नश्ट हो गए मैं पूछा कैसे नश्ट हुए तो उन्होंने का यह जो pressure पड़ा है उपर से और इसने डाल को पकने नहीं दिया तोड़ दिया molecules तूट गए हैं तो डाल तो बिखर गई है पकी नहीं है बिखर गई है soft हो गई है तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि यह पका हुआ खा रह नहीं आते उनको आप उपियोगी बना लें इसको पका हुआ कहते हैं आयरोबेदी जो सुक्ष्म पोशक्तत कच्ची अरहर की डाल खाने में शरीर को उपियोगी नहीं आएंगे वो उपियोगी आने लायक बनाएं उसको पका हुआ कहा जाता है या कहेंगे तो उन्होंने क कि यह मिट्टी के हांडी की दाल बहुत बहुत क्वालिटी में उंची है बशरते की आपके प्रेशर को करकी और दूसरी बात तो आप सभी जानते हैं वो मुझे सिर्फ रिपीट करनी है कि मिट्टी के हांडी की बनाई हुई दाल को खा लीजिए तो जो उसका स्वाद है वो क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी और स्वाद भी मेंटेन रहेगा तो मिट्टी के हांडी में बनाई हुई दाल को खाए तो स्वाद बहुत अच्छा है और शरीर की पोशकता उसकी इतनी जबर्जस्त है कि दाल का सही खाने का मतलब उसमें है तब मैंने गाउं-गाउं मेरे डाधी को पूछा तो हम तो जिंद्गी staring डाली खाते रहें तम मेरे समझ में आया कि मेरी दाधी को डायबिटीस क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसको गुटने का धर्द क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसके 32 सो दात मरने के दिन तक सुरक्षित थे क्योंकि हमने उसका अंतिम संसकार किया अगले दिन जब राखी लेने गए तो सारे दात उसके 32 के 32 निकले तब मेरे समझ में आया कि 94 साल की उमर तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे और जीवन के आखरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रो न्यूट्रियंट्स की पूरती अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है तो माइक्रो न्यूट्रियंट्स पूरा सप्लाई मिला डाल में जो खाई थी उसने मिट्टी के हाड़ी में पका पका के और ना सिर्फ डाल पकाती थी वो मिट्टी के हाड़ी में बलकि दूद भी मिट्टी के हाड़ी में पकाती थी घी भी मिट्टी के हाड़ी से निकालती थी दही का मठ्ठा भी मिट्टी के हाड़ी में ही बनता था अब मेरे समझ में आया कि हजारों साल से मिट्टी के बरतन क्यों इस देश में आये हम भी अल्यूमिनियम बना सकते थे देखिए बात में आपसे कहने जा रहा हूँ वो ये कि हिंदुस्तान भी 2000 साल पहले 5000 साल पहले अल्यूमिनियम बना सकता था क्योंकि अल्यूमिनियम का raw material इस देश में भरपूर मात्रा में है बॉक्साइट हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं करनाटक बहुत बड़ा भंडार तमिलनाडू आंद्रप्रदेश बॉक्साइट के बड़े भंडार हैं हम भी बना सकते थे अगर बॉक्साइट है तो अल्यूमिनियम बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है लेकिन हमने नहीं बनाया क्योंकि उसकी जरूरत नहीं थी हमको जरूरत थी मिट्टी की हांडी की इसलिए हमने मिट्टी की हांडी बनाई और उसी पर सारे रिसर्च और एक्सपरिमेंट किये इसलिए कुमारों की एक पूरी की पूरी जमात इस देश में खड़ी की गई कि तुमको भईया मिट्टी के ही बरतन बनाने है माने तुम से बड़ा वेग्यानिक कौन अब ये कुमार जो इतने बड़े वेग्यानिक हैं इस देश के जो मिट्टी के बरतन बनाकर हजारों साल से दे रहे हमारे स्वास्त की रक्षा करने के लिए हमने उनको नीची जाती बना दिया हम कैसे मूर्ख लोग वो नीचे कहां है जिरा बताईए अगर प्रेशर कुकर की कमपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो उचा आदमी है तो यह कुमार नीचा कैसे हो गया यह उचा नीचा हमने डाल दिया इस देश में इसी ने देश का सत्यानाश कर दिया यह उचा नीचा कुछ तो अंग्रेजों ने डाला कुछ अंग्रेजों के पहले जो मुसल्मान थे उन्हों ने डाला और कुछ अंग्रेज और मुसल्मानों के जाने के बाद हम काले अंग्रेजों ने इसको ऐसा पक्का बना दिया कि कुमार इस देश में बैकवर्ड क्लास है जो सबसे बड़ा वेग्यानिक काम कर रहा है मिट्टी के बरतन बना बना कर आपके माइक्रो न्यूट्रियंट्स को आपके सुक्ष्म पोशक तत्तों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सेलेक्शन करता है वो आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बरतन नहीं बनते एक खास तरह की मिट्टी है वही बरतन बनाने में काम आती है और एक खास तरह की मिट्टी है जो हांडी बनाती है दूसरे खास तरह की मिट्टी इसमें कुलड बनता है तीसरे खास तरह की विज्यान का काम है, ये सब कुमार कर रहे हैं, हजारों साल से कर रहे हैं, बिना किसी युनिवर्सिटी में पढ़े हुए कर रहे हैं, तो हमें तो बंदन करना चाहिए, उनके सामने नतमस तक होना चाहिए, कितने महान लोग हैं, दुरुभागे से सरकार की कैटेगरी में, व दूसरे मेटल के बरतन का चलन कम है बगवान के लिए तो बनाते नहीं धातूओं के बरतन में खाना नहीं बनता सभी मंदिरों में भोजन और प्रसाथ ज्यादतर मिट्टी के तो आप भी कर लीजे ये काम प्रशर कुकर निकालिए मिट्टी के हाड़ी ले आई ये तो आप कहेंगे जी दाल देर में पकेगी सिधानती वही है दाल का तो जो देर में खेत में पकी है वो देर में घर में भी पकेगी तो आप बोलेंगे फिर टाइम मेनेजमेंट कैसे होगा मैं आपको सरल बता देता हूँ दाल को हांडी में रखके चड़ा दीजे बाकी सब का वतन साफ करना कपड़े साफ करना यह जो भी काम करना है पढ़ना लिखना बच्चों को पढ़ाना वो करते रहे हो दाल पकती रहेगी यह है बागवट जी का सूत्र के ऐसा भोजन नहीं करना जो बनाते समय पकाते समय सूरी के प्रकाश से बंचित हो और पवन के इस परश से बंचित हो ये तभी संबव है जब आप खुले बरतन में खाना बनाएं तो पवन भी अंदर आएं और सूरी का प्रकाश की किरणे भी अंदर आएं खुले बरतन में और वो खुला बरतन सबस अच्छा मिट्टी का हांडी आप कहें जी मिट्टी के हांडी के बाद अगर कोई चीज है तो तो हमारे यहां एक मैटल बनता है जिसको आप लोग कहते हैं ऐलॉइ है कांसा कांसा आपने सुना दे शायद देखा भी हो कईसी के घर तो दूसरा सबसे अच्छा माना जाता है का मासा तीसरा सबसे अच्छा माना जाता पीतल अब यह कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया कि अरहर की दाल को कांसे के बरतन में पकाएं तो उसके सिर्फ तीन प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रियंट कम होते हैं 97% मैंटेन रहते हैं पीतल के भगोने में पकाएं तो साथ साथ प्रतिशत कम होते हैं 93 परसेंट बचे रहते हैं लेकिन प्रेशर कुकर में बनाएं तो सिर्फ साथ प्रतिशत बचते हैं वाकी खतम होते हैं अब आप तै कर लीजिए आपको लाइफ में क्वालिटी चाहिए तो आपको मिट्टी की हांडी की तरफ ही जाना बात आप उखने जो खा रहे हैं वो पूरे शरीर में पोशक्ता दे ये लाइफ की क्वालिटी की बात आप करेंगे तो मिट्टी की हांडी की तरफ ही जाना पड़ेगा मने भारत की तरफ वापस लोटना पड़ेगा इंडिया से अभी हम है इंडिया में जो बनाया अंग्रेजों है या बना दिया अम्री कियों है इस इंडिया से निकल के भारत की यात्रा करनी पड़ेगी और मैंने पिछले एक-दो वर्षों में ये बातें गाउं-गाउं में कहना शुरू किया है तो इसका परिणाम पता है क्या है कि गाउं वाले समझते हैं कि ये तो कोई बड़ा काम कर रहे हमारे लिए और मैं मानता हूं कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है तो वो ये कि कुमारों की इज़त इतनी बढ़ जाए कि वो पंडितों के बरावर आ जाए क्योंकि वो किसी से नीचे नहीं है क्योंक और सबसे मज़े की बात कि ये हांडी जब खतम होगी मने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी तो ये हांडी फिर मिट्टी में मिल जाएगी और फिर वोई मिट्टी से हांडी बन जाएगी दुनिया में ऐसी कोई वस्तू नहीं है प्रेशर कोकर के बारे में तो नहीं कह सकते बायो डिग्रेडेबल है तो आप कोशिश करें अपने घर में थोड़ा परिवर्तन करें अब मैं आखरी बात जो आज की कह रहा हूं वो यह मैंने पिछले दो वर्षों में मैं होमियोपैथी की भी चिकत्सा करता हूं तो बहुत सारे पेशेंट मुझे फोन करते हैं राजी भाइए यह यह तो मैंने कुछ पेशेंट को खास कर गहा कि देखो भर आपको मैं कोई द दवा नहीं दूगा तो कहने लगे पिर बीमारी कैसे ठीक होगी मैंने का यह कही क् réussi करो मिट्टी की हाणडी में रख्वी गाल चा एंटी की हांडी का कि यहांडी है, मों करेगा य डॉक्टर कहेगा इलाज नहीं है तो आप देख लो तो जो गंबीर मरीज है वो आप जानते हैं वो कुछ भी करेंगे जो आप कहें तो मेरे पास कुछ डाइबिटीज के क्रोनिक पेशेंट है बहुत क्रोनिक जिनका यूनिट शुगर यूनिट चारसो असी के ऊपर है ऐसे स से जादा पिश है कुछ गुजरात में है कुछ राजिस्तान में और कुछ बंबई मैंने उनको कहा ध्यान से मिट्टी का बरतन ले आओ और शुरू करो अब बरतन लाने में तकलीफ होई तो कुमार को ढूनना पड़ा तो लेकिन मिल गया वह आठ से नौ महिना हो गया निय प्रजरी की रोटी बहुत अच्छी बनती है इस मिट्टी के तवे पर तो रोटी भी उसी की खा रहे हैं आट महीने के बाद सबका शुगर टेस्ट किया है तो चारसो असी यूनिट वाला अभी एक सो असी यूनिट पर है बिना किसी मेडिसिन के बिना किसी इंजेक्शन के बिना किसी टॉनिक के और हुमयोवेदि की कोई दवा नहीं दी मैंने उनको कुछ लोगों को जादा परेशानते दवा भी दो दवा भी दो उनको प्लैसिवो दे दिया प्लैसिवो समझते हैं खाली गोली दवा नहीं डाली तो पेशिन्ट को लग रहा है कि मैं दवा खा र वो एक सूत्र लिख गए कि आप ऐसा भोजन मत करो जिसमें सूरी का प्रकाश ना जाए पवन का इसपर्श ना हो तो वो आपके लिए अमृत तक्त्व है भोजन नहीं है वो अमृत जैसा है ये एक सूत्र पूरा होता है साड़े आठ का समय हो गया है आगे कल दूसरा सूत्र तीसरा ऐसे करकर के जो सबसे जरूरी पंद्रे है वो पहले वताऊंगा और उसके आगे बनता जाए आभार धन्यवार तो एक बार फिर हम राजी भाई को अब सुनेंगे और मेरी गुजारिश है कि आप जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें ताली बजाएंगे तो आपके अंदर उर्जा का संचार होगा और हवा का स्पंदन आप महसूस करेंगे और वही हवा आपको मिट्टी के खुश्बू विखेरेगी और अब अपने सूत्रों को विखेरने आये हैं हमारे भाई राजीव दिक्षित जी राजीव भाई ने मुझे कहा था कि व्याख्यान के दौरान अगर बाबुजी शुवाकान जी हमारे बगल में रहेंगे तो एक आशिरवाद मेरे इर्दगित मटराएगा इसलिए उनसे गुजारिश है कि करपया मंच पर आएं और उनके बगल में बैठें तो मंच राजीव दिक्षित को समगते हैं कल मैंने आपसे जो बातें कहीं थी उनमेंसे बहुत सारी बातें आपको याद होंगी शायद आपने लिखी भी होंगी मुझे कल एक जानकारी दी बाबुजी ने वो जानकारी आप सब तक पहुँचे ये मेरी उनसे विंती है उन्होंने जानकारी दी कि एक बार वो टीवी एस ग्रूप है ना टीवी एस जो यहां का चिन्लई का सबसे बड़ा ग्रूप है और शाइद भारत के सबसे बड़े ग्रूप में उनकी गिंती है उनके घर वो भोजन करने गए थे तो जराब बताएं कि सभी भाइबहनों को नमस्कार आज से करीब अठाइस तीस साल पहले जब प्रफावती जब ट्रस्टन प्रफावती जब प्रकास का विन्यास हुआ था तो टीवेस की मलकाई ने इसकी ट्रस्टी वनी थी और पहला मीटिंग उनके घर में हुआ था जिसमें रामनात गुएन का एम राम स्वामी और महार लिंगम जितने भी यहां के इलिमिनरी से सभी हमारे ट्रस्टी है इस संस्तागे तो उन्हीं के घर में पहली मीटिंग हुए थी तो हम लोगों को खाने पर नमंतरंस भी था तो खाये तो मैंने कहा यह दाल बहुत स्व कैसे किया कि तो ब देखिए चुले के ऊपर में तो मटिका बटतन था तो उनके घर में मत्टी का मेंकी ने कहा कि तो गयास बहुत होता होगा वहां गयास खर्चा होता है लेकिन उसकी परवार ने खाने में श्वाद आता है यह होगा है वह उनको उनके पास बायोगैस भी लगी भी थी भार में अभी भी है तो अब उस आज से 28-30 साल पहले मैं ने देखा था कि मट्टी के बर्तन एक इतने वड़े घर में तो मैं कल इनको बताया कि आप मट्टी के बर्तन के आप दीरे मट्टी के बर्तन फिर उड़ा है क्योंकि हम भी जब 10 साल के थे तो बिहार में हर घर में केवल मट्टी के दरतन रोटी भी बेलना से नहीं बेला जाता था हाथ से इसापका करके और तावे तवा जो होता था वो मट्टी का होता है तो मेरे खाल से गौंगों में पहले ही परचार था और इन्होंने जो कहा तो यह तो सर्किल है देखेगा सवाएगा फिर इसी तर धन्यवार यह बात आपके ध्यान में इसलिए लाने की जरूरत है कि टीवी एस ग्रुप जो हजारों करोड के हो सकते हैं तो आपके घर में भी हो सकते हैं माने हमको यह बहाना ना मिले कि मिलते नहीं है जी समय बहुत लगता है जी क्या उसको खट्राक करने का यह जो मन के अंदर की हमारी जो रुकावटे हैं यह कभी नहीं आए इस द्रश्टी से इस उधारन का बहुत लहत्त है और यह उधारन में हिंदुस्तान के ऐसे हजारों लोगों के बारे में बता सकता हूं जिनको आप रोज अक्वारों में देखते हैं नियूस पेपर में देखते हैं टीवी पे देखते हैं ज्यादातर के घरों में मिट्टी के बरतन क्रसोई में इस्तेमाल होते हैं आपको सुन कहरानी होगी धिरु भाई अंबानी के घर में रोटी हमेशा मिट्टी के तवे पर बनती है एक बार मुझे भी मौका मिला उनकी धरम पत्नी श्रीमती कोकिला बहन से बात करने का कि आप ये मिट्टी के तवे पर रोटी क्यों बनाती है ये तो पिछले पन की निशानी है ये तो ऐसा मानते हैं कि आप अठारवी शतावदी में जा रहे हैं मिट्टी के बरतन की रोटी माने तवे की तो कोकिला विर ने का कि जो जो कहे मुझे उसकी परवा नहीं मुझे ये रोटी पसंद है और हमारे घर के सब लोगों को पसंद है इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही रोटी बनाते हैं पूरे गुझरात में आप जाएंगे राजिस्थान में जाएंगे अभी वी एक दो नहीं लाखों नहीं करोणों लोग हैं जो मिट्टी के तवीपे रोटी बना रहे हैं और खा रहे हैं और मैं विनमरू रूप से आपसे कहना चाहता हूं कि वो आपसे ज्यादा स्वस्त है और आपसे ज्यादा तंदुरुस्त है अगर हमें अपना स्वास्त और तंदुरुस्ती बना के रखनी है बचा के रखनी है तो ये बाते हैं आपको अपने जीवन में आचरण में उतारने की आवश्यक्ता है और ये बाते अगर आपके आचरण में आती ह तो कितनी बड़ी चीज होती है इस देश में, कि अगर मालो हिंदुस्तान में 112 करोड लोग है, 112 करोड लोगों में 20 करोड परिवार है, 20 करोड परिवारों में 20 करोड रसोई घर है, अगर 20 करोड रसोई घर में मिट्टी का तवा आने लगे, तो 20 करोड तवा बनने लगेगा और लाखों कुमारों को रोजगारी मिल जाएगे जो बेरोजगार बैठे हैं जिनके पास काम ने अगर मिट्टी की हांडी में 20 करोड परिवारों में दाल बनने लगेगी चावल बनने लगेगा तो करोडों कुमारों को हांडी बनाने का काम मिल जाएगा जो आज बेकार बैठे और हिंदुस्तान में कुमारों की संख्या लगबग उतनी ही है जितनी ब्रामणों की है सरकार के आंकड़े हैं लगबग 18% कुमार है और कुमार जैसी जातियां है 18% ही ब्रामण है तो इतने बड़े समाज को अगर रोजगार हम दे पाते हैं तो बहुत बड़ी बात है इसलिए अर्थवियवस्था को भी मदद होती है आपका स्वास्त तो अच्छा रहता ही है और मेरी जो मन की बात है वो आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ कि मिट्टी से आपका जुडाओ रहता है मिट्टी से जुड़े रहना ये सबसे बड़ी बात मानी जाती है हम पता नहीं कहां कहां से चिन्नई में आये हैं कोई बिहार से आया कोई राजिस्थान से कोई गुजरात से लेकिन अक्सर मन में आता है कि अपनी मिट्टी से जोड़े रहें तो अपनी मिट्टी से चिन्नई जैसे शहर में जोड़े रहने का एक ही रास्ता है कि आप इन मिट्टी के बनाए हुए बरतनों का इस्तेमाल करें तो स्वास्त की द्रश्टी से तो बहुत ही अच्छा है और अर्थिववस्था के लिए भी बहुत अच्छा है मैंने कल जो बाते कही थी उनको एक मिनट में फिर से रिपीट करता हूँ कल मैंने एकी सूत्र का आपके सामने विशलेशन किया था भागवट विशी का लिखा हुआ कि जिस भोजन को बनाते और पकाते समय पवन का इसपर्श और सूरिका प्रकाश ना मिले वो भोजन को कभी नहीं करना इस विशलेशन में से शुरू हुआ कि पवन का इसपर्श और सूरिका प्रकाश कहां कहां नहीं मिलता तो सबसे पहली चीज निकल के आई प्रशर कुकर प्रशर कुकर का खाना ना खाएं कल मैंने बहुत विस्तार से बता दिया आज सिर्फ दोहरा रहा हूँ याद रखने के लिए और उसके विकल्ब के रूप में मैंने आप से कहां मिट्टी के बरतनों में खाना बनाएं मिट्टी के बरतन में खाना बनाने के पीछे जो सबसे बड़ा वेग्यानिक कारण है कि ये जो मिट्टी है इसमें 18 तरहे के माइक्रो न्यूट्रियंट्स है ये बात हमेशा आप याद रखिएगा केलशियम मिट्टी में है आईरन मिट्टी में है सिलिकॉन मिट्टी में है सल्फर मिट्टी में है आपके शरीर को हर दिन हर दिन 18 तरहे के सुक्ष्वो पोशक तत्तों की जरूरत होती है 18 तरहे के सुक्ष्वो पोशक तत्तों की जरूरत होती है जिनको आप अलग-अलग भाशा में बोल देते हैं कि हमको प्रोटीन्स चाहिए, हमको विटैमिन्स चाहिए, हमको कार्बोहाइडरेट्स चाहिए, हमको फैट्स चाहिए ये डॉक्टर कहता है ना आज की भाशा में कि आपको protein की कमी हो गई है protein चाहिए आपको carbohydrate ज़्यादा चाहिए आपको fats ज्यादा चाहिए तो ये जो कुछ भी चाहिए इनको रसाइन शास्तर की भाषा में मैंने आपको समझाया कल और आज कह रहा हूं कि ये 18 तरह के सुक्ष्म कोशक तत्व हैं जिनको मिल जाने से आपक के भोजन को संपूनता मिलती है माने भोजन पून होता है और संयोग से या प्रकरती के कुछ ऐसे नियम से ये सारे तत्तु मिट्टी में है इसलिए मिट्टी के बरतनों का उप्योग आपके लिए बहुत ही अच्छा है दूसरा मैंने आपको कारण बताया था विज्यान का जिस वस्तु को खेत में क्रशी भूमी में पकने में जितना जादा समय लगता है रसोई घर में भी उसको जादा समय में ही पकाना चाहिए क्योंकि मैंने आपसे कहा कि खेत की मिट्टी में अरहर की दाल खड़ी है 7-8 महीने में तैयार होती है 7-8 महीने धीरे धीरे उसने प्रोटीन लिया प्रोटीन के रूप में कुछ केमिकल्स उसने लिये मिट्टी से ये 7-8 महीने तक लेते रहें अरहर की डाल के दाने उसकी जड़ों की मदद से तने की मदद से अब वो डाल तैयार हुई है तो उसको पकाने में भी समय लगना चाहिए जल्दी से आपने पका दिया तो उसके अंदर जो प्रोटीन्स गए हैं जो बहुत तरह के माइक्रो न्य बाश्क का दबाव इतना ज़्यादा होता है कि दाने तूटते हैं पकते नहीं हैं वो तूटते हैं और तूटे हुए दाने गरम पानी है नीचे से वो आपको ऐसा लगने लगता है कि वो पक गए हैं वो पके नहीं है वास्तम में वो सौफ्ट हो गए हैं मुलाइम हो गए पकने से मतलब मैंने आपको बताया था कि उसके अंदर जो कुछ भी प्रकरती ने दी है पोशकता वो आपको मिलने की इस्थती में आ गई या नहीं तब हम उसको कहते हैं कि यह पग गया है चाहे वो गेहू का दाना हो चाहे अरहर का दाना हो या तूर का तो यह बात अगर आ धीरे धीरे पकती है हर चीज कारण क्या है मिट्टी जो है ना उश्मा की कुछालक है आप मैंसे जो विद्यारती है वो जानते बैड कंड़क्टर है उश्मा की कुछालक है माने मिट्टी को कोई चीज जल्दी उश्मा के रूप में मिलेगी नहीं धीरे ही धीरे फिर दाल पकेगी और दाल पकेगी तो धीरे-धीरे उसके माइक्रो न्यूट्रियंट्स पानी के साथ आएंगे फिर आप वो खाएंगे तो आपके शरीर को पूरी पोशक्ता मिलेगे और भगवान ने जो चीजे बनाई हैं प्रकरती ने जो चीजे बनाई हैं उनकी पोशक्ता आपको मिले इसके लिए बनाई ये जो दाल बनी है ना आप अगर ध्यान से देखें तो दाल का उपर का हिस्सा है जो आप खा रहें फल के रूप में बीच का हिस्सा है वो जानवर खा रहें तो भगवान ने प्रकरती ने ऐसी व्यवस्था दी है गेहूं है गेहूं का उपर का हिस्सा है वो आप खा रहें हैं बीच का जो बचा हुआ हिस्सा है जिसको तना कहते हैं वो जानवर खा रहें और अंत का बचा हुआ जो हिस्सा होता है जिसको जड कहते हैं वो धर्ती के लिए होता है मिट्टी के लिए होता है प्रकरती ने बहुत सोचकर ये सब बनाया भगवान ने बहुत सोचकर बनाया मनुश्य के लिए एक हिस्सा उसमें से थोड़ा आप चाहें तो पक्षियों को भी खिला स वो बहुत सोच समझकर बनाया है, जो जानवरों के लिए हैं, वो भी सोच समझकर है, और मिट्टी के लिए, तो उसका अगर जीवन में फाइदा उठाएं, तो बहुत अच्छा होगा, और बागवट जी इसी के लिए शायद ये सूत्र लिख कर गए, तो कल बहुत जादा ब जो इस रेटर जो काम करता है, उसके ऒुनियादी सिdd metaphor है, वो क्या सिधनथ है, आपके रूम का जो temperature है, आपके कमरे का जो तापमान है, उससे नीचे का तापमान वो पैदा करेगा, अब ये प्रकर्ती की मदद से नहीं हो सकता, क्योंकि प्रकर्ती की मदद से तो आपका र रसाइन शास्तर में जो तापमान को कम करने में काम में आती हैं उन गैसों का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करेगा और एक दो नहीं ऐसी बारे गैसों का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करता है जिनको विग्यान की भाशा में CFC कहते हैं fluorocarbons जिसमें chlorine भी है fluorine भी है और carbon dioxide अगर आप रसाइन शास्तर की dictionary निकाल कर देखें आप मेंसे जिन्हों ने पढ़ा है chemistry उन के लिए तो आसन है जिन्हों ने नहीं पढ़ा वो dictionary निकाल कर देखें chlorine chlorine के सामने लिखा हुआ है jeher सीधे dictionary देखें टेक्स्ट की बात नहीं कर रहा हूँ एक डिक्षिनरी खरीद लें कैमिस्ट्री की और क्लोरीन शब्द देखें तो सामने लिखा हुआ है जहर और फिर फ्लोरीन देखें तो अत्यंत जहर और कार्बन डाई ऑक्साइड तो जहर का बाप आप जानते हैं कि शरीर का ये जो स्वासों स्वास की क्रिया है प्राणायाम जिसको आप कहते हैं इसमें आप हमेशा कार्बन डाई ऑक्साइड छोड़ते हैं ये क्यों छोड़ते हैं रख लीजे इसको अंदर अगर इससे इतना ही प्रेम है कि रेफ्रिजरेटर लाके आपने घर के सबसे अच्छे इस्थान पर रखा है जो हर समय कार्बन डाई ऑक्साइड से ही खेल रहा है तो आप अंदर की कार्बन अंदर ही रख लीजे बाहर मत छोड़िए बहुत प्रेम है आपको इससे तो आपको मार डालेगी इसको बाहर निकालते रहना है अब ये बाहर निकले तो आप स्वस्थ रहें कार्बन डाई ऑक्साइड जैसी ही खराब गैसों में क्लोरीन और फ्लोरीन की गिंती होती है अब ये तीनों कार्बन से मिला हुआ क्लोरीन से मिला हुआ फ्लोरीन से मिला बारे गैसे एक साथ छोड़ता 24 घंटे छोड़ता रहता है क्योंकि वो चालू है आपके घर में अब इसमें आपने जो कुछ भी रखा है वो सब इन गैसों के प्रभाव में आता है आप बोलेंगे जी हमने तो भोजन को ढखकर रखा है कितना भी ढखके रखिए क्योंकि गैसों का असर इतना तीब रहे कि इस्टील को तोड़के निकल जाने वाली गैसे है इस्टील के मोटे पट्टे को रख दीजे उससे निकल जाने वाली गैसे हाई प्रशन तो अगर आप इतने सारे जहरी ली गैसों से युग तो भोजन को दो गंटे तीन गंटे पाँच गंटे उसमें रखके फिर खा रहे हैं तो माफ कीजे आप भोजन नहीं जहर ही खा रहे हैं बस जहर में अंतर इतना है कि एक जहर है तातकालिक और दूसरा है दिर्गकालिक जहर थोड़ा थोड़ा खाएं तो पांस साथ साल में पता चला देगा तातकालिक खाएं तो एक मिनट में आपको पता चल जाए तो दीजे कोई भी सेकंड हैंड खरीद लेगा और नहीं विक्ता तो लोहे के भाव में बेच दीजे तो भी आप फाइदे के सौदे में रहेंगे क्योंकि इसके रखे रहने से जो मन में लालच है लालच पता ही क्या है अगर ये है तो कुछ तो करो इसका अगर ये है तो कुछ के चक्कर में हम जबर्जस्ती जादा जादा खाना बनाते हैं और इसमें रखते जाते हैं सवेरे का शाम को शाम का अगले दिन सवेरे अगले दिन का शाम को ये चक्कर चलता रहता है और ये चक्कर में खाने का पोशकता का नाश होता रहता है और मैं आपको एक विनम्रता पूरवक दूसरी जानकरी देना चाहता हूं कि रेफ्रीजरेटर का आविशकार हुआ तो उसके पीछे कारण क्या था हर वस्तु के आविशकार के पीछे कारण होता है तो इसका कारण था थंडे देशों की थंडे देश हैं अमेरिका, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, स्वीडन, इन देशों की आबो हवा आप जानते हैं कि यह ठंडे देश है माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान होता है और ज्यादा से ज्यादा प्लस में जाएं तो 15 से 20 डिग्री सेंटिग्रेट रहता है तो 15 20 से माइनस 40 तक तेंप्रेचर का जो वैरिएशन है ये बहुत तकलीफ देने वाला वैरिएशन है आप कभी एक अनुमान करने के लिए प्रयोग करिये मैंने किया था मैंने एक प्रयोक किया था कि एक बार मैंने क्या किया बरफ बरफ का सिल्ली एक दो तीन चारों तरफ से लगा के मैं उसके बीच में लेट गया तो 15 मिनिट में मेरा शरी रकड़ गया जबकि मैंने खूब प्राणायाम और ये सब किया 15 मिनिट में शरी रकड़ गया और उस दिन मैंने मेरी बायो केमिस्ट्री को अबसर्व किया तो मैं बहुत ही परिशान था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि उन लोगों का क्या होता होगा जो इसी बरफ के तापमान में छेचे महीने सोते हैं, रहते हैं, लेटते उनका क्या होता हो आठाट महीने धूप नहीं निकलती कनाड़ा में अमेरिका में, यूरोप के देशों दूप नहीं निकलती, टेम्परेचर नहीं होता और यही परिस्तिती में उनको सोना पड़ता है तो कितनी तकलीफ हैं उनके शरीर को होती होंगी और शरीर के साथ उनके भोजन को होती होंगी क्योंकि शरीर भोजन से ही है तो भोजन को ये सारी तकलीफ है थोड़ी कम हो उसके लिए वहां के वैग्यानिकों ने रात दिन मेहनत करके ये मशीन बनाई और उन्होंने कहा कि जो टेमपरेचर को हम प्रकरती के रेगुलेशन में हैं हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते कुछ एरिया हम ऐसा बनाएं जिसको हम कंट्रोल कर सके हम जब चाहें टेमपरेचर को बढ़ा सकें घटा सकें इसके लिए रेफरिजरेटर बनाओ तो ये उनकी मजबूरी में से निकली हुई मशीन है कोई उन्होंने बहुत आगे प्रोग्रेस करके ये बनाया ऐसा नहीं है उनकी मजबूरी है उस मजबूरी में से ये निकला और उनकी सबसे बड़ी मजबूरी ये है कि एलोपेथी में कई दवाएं ऐसी हैं जो ज़्यादा तापमान पे खतम हो जाती हैं और कम तापमान पे भी खतम हो जाती है बहुत सारी दवाएं ऐलोपेथी में ऐसी है जो हाई टेंपरेचर पे भी खतम हो जाती है मने उन दवाओं का असर नहीं रहता लो टेंपरेचर पे भी खतम हो जाती है तो उन दवाओं को रखने के लिए एक temperature हमारे control में रहे, इसके लिए frizz बना, वो पानी रखने के लिए नहीं बना, डाल रखने के लिए नहीं बना, सबजी रखने के लिए, दवाएं रखने के लिए बना, और आपको एक और जान करीदू, को यूरोप में ये जब आविशकार किया सबसे पहले, तो military के लिए का उपियोग हुआ था, और military के लिए ही ये बना था, क्योंकि आर्मी के जो सेनिक हैं, वो चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त रहने चाहिए, जब जरूरत हो दवाएं उनको समय पर उसी temperature के मिलनी चाहिए, इसके लिए ये frizz आया, ये हमारे लिए नहीं बना, जो समय है ना, दिसम्वर, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, ये सब वहां बरफ का समय है, अब इस बरफ के समय में वो चाहे कि आलू चाहिए, नहीं मिलेगा, टमाटर चाहिए, नहीं मिलेगा, बिंडी चाहिए, गाजर चाहिए, कुछ नहीं मिलेगा उनको, बरफ मिलेगी, नहीं तो उसको गरम करके पानी बना लो और कुछ नहीं मिलेगा तो जो कुछ नहीं मिलेगा उस समय कुछ चीजों को इस्टोर करके रखने के लिए रेफरिजरेटर है जब मिल रहा है तो एकठा खरीदो और इस्टोर करके इसको रखना शुरू करदो अब गलती तो यह हो ग जो chlorofloro-carbons को रोज पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं उनके घर में फ्रीज़ रहे हैं आप तो जानते हैं क्या गरें पत्नी नहीं मानती बच्चे नहीं मानते तो आपकी chemistry पत्नी को क्यों नहीं समझाई अभी तक तो कहते हैं समझती नहीं तो मैंने का फिर आप प्रोफेसर क् गए जो आप अपनी पत्नी को chemistry नहीं समझा सके तो बच्चों को कैसे समझाएंगे आप अपने बच्चों को नहीं समझा सके दूसरों को कैसे समझाएंगे तो मुश्किल ये है कि हम विग्यान पढ़ रहे हैं लेकिन विग्यानिक नहीं हो रहे हैं अपने जीवन में नितांत विग्यान के विरुद्द काम कर रहे हैं प्रकरती और विग्यान के विरुद्द अगर कोई चीज सबसे खराब हमारे घर में है तो प्रेशर को करके बाद यही है रेफरिजरेटर तो मेरी विंती है कि आप इसका रखा हुआ खाना मत खाये क्योंकि वो जहर हो जाता है तो आप बुलेंगे फिर क्या करें एक नियम बना लीजे अपने जीवन में जो हमारे दादा दादी नाना नानी के समय का बनाया हुआ है और शायद बागवट्ट ने भी ये नियम लिखा है बहुत रिखांकित करके वो ये कहते हैं अब मैं दूसरे नियम पर आ रहा हूँ पहले नियम खतम हो रहा है अब दूसरे पर मैं जा रहा हूँ बागवट्टी जी कहते हैं कि कोई भी खाना जो बना कोई भी खाना दाल बनी चावल बना रोटी बनी बनने के 48 मिनट के अंतर इसका उपभोग हो जाना चाहिए यह दूसरा नियम दूसरा सूत्र है कोई भी खाना बना बनने के 48 मिनट के अंदर उसका उपभोग माने कंजम् हो जाना चाहिए रोटी बनी बन गई अब अर्टालीस मिनट के अंदर खा लीजिये चावल बन गया अर्टालीस मिनट में खा लीजे डाल बन गई अर्टालीस मिनट में खा लीजे खीर बन गई अर्टालीस मिनट में खा लीजे सिवाई बन गई 48 यह 48 मिनिट का चक्कर क्या है 48 मिनट 40 मिनट भी नहीं 50 मिनट भी नहीं 48 उन्हें तो जीवन है मैंने जोड़ा बागवट्य जी ने लिख्ण 48 पल मुंक व्यीत का निर्ट जो ओता है क्षण को प्रतिपल होता है हमारे-ंद जो समय की होल नापने की डिग्रियां है वह वह है फ्रती पलने वगधे वगए यह जो मिनट्स का है यह तो यूरोप और अमेरिका से आया हुआ है यह मिनट आपको समझता है पल समझता नहीं इसलिए मैंने इसमें जोड़ दिया है हाला कि एक मिनट एक पल के बराबर नहीं है एक पल एक मिनट से थोड़ा कम है अगर बागवटी जी के कैलकुलेशन मैं करूँ तो एक मिनट का बावनवा हिस्सा एक पल है और बागवटी जी कहते हैं कि लगबग भोजन बनने के पचास पल के अंदर आप उसको कंज्यूम कर लीजे तो मिनट मैंने कैलकुलेट किये तो वो 48-47 के आसपास आता है ये कैलकुलेशन है तो जो बना हुआ भोजन है वो आप 48 मिनट में कर लीजे तो आपके लिए सबसे ज़्यादा पोशकता देने वाला है जो इसके बाद आप भोजन करें तो धीरे धीरे उसकी पोशकता कम होने लगती है अगर आपने 6 गंटे के बाद किया बनने के बाद तो पोशकता कम हो जाएगी 10 गंटे के बाद और कम हो जाएगी 12 गंटे के बाद बिलकुल ना के बराबर और 24 गंटे के बाद तो खत्ब बासी हो गया बासी शब्द है न ये बागवट जी का है साड़े तीन हजार साल पहले ये शब्द था बासी हो गया जी और वो कहते हैं ये बासी भोजन तो जानवरों के खिलाने के लिए भी नहीं है आप कैसे खा रहे है बागवट जी ने एक बहुत अच्छी मज़े की बात लिखे उन तीन सोिसेट दिन नहीं खा सकते हैं एक ही दिन खा सकते हैं और वो एक दिन का उन्होंने बहुत पका कैलکुलेशन किया है कि उस दिन शरीर के बात पित और कफ की अवस्दा क्या होती है उसकी अनसार बासी भूजन चलता है तो मैंने वो जब ध्यान दिया तो पता चला कि वो दिन हमारे देश में एक त्योहार आता है। तब मेरे समझ में आया कि इस देश के त्योहारों के पीछे वेग्या निकता है त्योहार ऐसे ही नहीं तै हो गए है इस दिन होली होगी इस दिन दिवाली होगी इस दिन ये होगा इस दिन इनके पीछे कुछ कैलकुलेशन है बागवटी जी का कैलकुलेशन है कि शरीर में ती ये मैं विस्तार से बात करूँगा, यहां रेफरेंस के लिए कह रहाँ, तो वात-पित-कफ तीन दोश है, ये समान इस्थती में रहे, तो आदमी हमेशा निरोगी रहता है, इनकी इस्थती उपर नीचे हो, वात बढ़ गया, पित बढ़ गया, वात और कफ कम हो गया, उपर नहीं चाहिए, ऐसी इस्थती हो जाती है, तो बागवटी जी कहते हैं कि उस इस्थती को काबू में लाने के लिए बासी खाना ही चाहिए, जिसकी पोशकता पूरी चली गई हो, क्योंकि जिस दिन ऐसी इस्थती आती है, उस दिन शरीर को प्रोटीन नहीं चाहिए, पासी भोजन कर सकते हैं अब आप देखो कि एक दिन के लिए फ्रिज लगेगा साल में तो 364 दिन की विजली क्यों खर्च करना उसके और 364 दिन का इतना स्थान क्यों घेर के रखना चिन्नाई में बहुत महंगा है स्थान एक स्क्वेर फुट का क्या भाव है तीन हजार तो फ्रिज अगर रखा है मालो 57 स्क्वेर फिट में तो तीन हजार में पांच का गुणा कर लो 15,000 रुपए रोज का खर्चा एक तो दे दिया फ्रिज खरीदने में और ये जिन्दगी भर इतना स्थान घेर कर खड़ा है जो इस्तेमाल नहीं हो रहा है तो कितना घाटे का सौदा है तो इस घाटे के सौदे को अपने जीवन में मतला ये मेरी विंति है कि जिनोंने फ्रिज नहीं खरीदा है वो ना खरीदें जिनोंने खरीद लिया है वो धीरे धीरे इसका उपयोग कम करें एक दिन थोड़ा ऐसा आए कि उपयोग उसका बंद ही हो तो सारे दुनिया के देश परेशान है कि क्या करें क्या करें अभी इंडोनेशिया के बाली दूइप में साथ दिन का सम्मिलन हुआ अमेरिका जर्मनी भारत जैसे 156 देशों के राश्रुपती प्रधान मंतरी साथ दिन जख मार रहे थे यही बात के लिए कि बाई सी एफ सी का प्रोड़क्शन कम कैसे किया जाए तो इसमें थोड़ा आप भी सहकार कर दीजे यह प्रोड़क्शन कम होने के लिए फ्रीज की ज इंदर खा लेना चाहिए अब यह 48 मिनट का जो कैलकुलेशन है कल मैं इस पर आप से और ज्यादा विस्तार से बात करूंगा क्योंकि एक सूत्र कल आएगा आज बस इतनी सी बात और एक तीसरी बात जो मैंने कल आप से शुरू की थी microwave oven microwave oven भी कुछ इसी तरह का किस्सा है इसमें भी temperature को आप control करते हैं और microwave oven में कोई भी चीज़ आप जब रखते हैं गरम करने के लिए तो वो चीज़ का एक हिस्सा गरम होता है पूरा नहीं होता गरम होने के लिए हमारी जो कलपना है वो चारो तरफ से एक साथ एक जैसा temperature आ microwave oven में पानी का कोई काम नहीं है और ये microwave oven भी यूरोप और अमेरिका के लिए है क्योंकि वहां बहुत ठंडी है आपके लिए नहीं है क्योंकि यहां तो बहुत गरम है तो अब हमारे घर में क्या हुआ है वो मैं विनमरता पूरवका आप से कहता हूं आपने कुछ चीज़ो है कि मजबूरी में फ्रिज लाया मजबूरी में microwave oven लाया मजबूरी में pressure cooker लाया ये कोई छाती ठोक के बताने की बात नहीं है कि मेरे घर में फ्रिज है या मेरे घर में microwave oven है या मेरे घर में आप इसको शरम से बताईए कि मैं क्या बताओं मेरी मजबूरी थी उस दिन दिमा कहना जब शुरू करेंगे तो थोड़े दिन में आपकी भावना अपने हाफ बदल जाएगी और ये चीज़े आपके बाहर निकल जाएगे ये जो 48 मिनट का कैलकुलेशन है ये जैन दर्शन में भी है आप में से कोई भी जैन समाज के लोग होंगे तो मेरी बात आपको बहु पीना चाहिए क्योंकि जीवत्या होती है और उसका पाप लगता है तो जैन दर्शन में इसको अहिंसा के साथ जोड़ा है और बागवट जी ने इसको स्वास्थ के साथ जोड़ा है मूल बात एक ही है शायद जैन दर्शन में अहिंसा से इसको इसलिए जोड़ा होगा कि ध एसा है भारत का जो डियने वह ऐसा ही है जिसमें धर्म की बात करो तो तुरन समझ में आए विज्ञान थोड़ा पीछे से आता है इसलिए इस देश में धार्मिक लोगों की पूझा होती है वेग्ञ्यानिकों को कोई पूझता बूचता यािए वह ऐसे विचारे घूंगते रहते है कभी आप जैसे लोग एक साहिस देश में कभी मौका मिला तो इस पर बात करूँगा कि गरम में और ठन्डे देशं का Dna इंक अलग होता है यह जो यूरोब और अमेरिका में रहने वाले लोग ना इनका जो Dna है और हमारा जो हम् Small방 स्वहयुव पाकिस्तान पेठी बंग्ला देश में नियू का पूर्व से निकला हमारा हिंदू धर्म जिसको सनातन बांते ये भी पूर्व से निकला पश्चिम से कोई धर्म आज तक निकला ही नहीं इसायत निकलने का इस्थान बेथलम है ना बेथलम इस्राइल वो पूर्व में है इसायत के बाद इसलाम के निकलने का इस्थान वो भी वहीं है, बैतलम में, वो एक ही इस्थान के लिए मर रहें, कि ये मेरा कि ये तेरा, और लड़ाई साठ साल से चल रही है, और वो दस स्क्वेर फिट की जगह है, बस, हाँ, दस स्क्वेर फिट की जगह में ते तीस करोड मर गए, और छोड़ना नहीं चाहते हैं, ये मैं ले का DNA कुछ इस तरह का है पश्चिम से धर्म निकला नहीं कोई क्योंकि DNA दूसरे तरह का है तो यह DNA का दोश है हम धर्म को मानते इसलिए शायद जैन शास्त्रों में जैन आचारियों ने जैन संतों ने इसको धर्म से जोड़ दिया तो यह धर्म से जुड़ा हुआ विज्ञान में हो ही जाना खा ही लेना इसलिए शायद पुराणी परंपरा हमारे देश में है गरम खाना खाओ माने वो और तालीस मिनट के पहले हो गरम-गरम रोटी बनाके खिलाओ यह गरम-गरम रोटी खाओ आपको शायद मालूम नहीं है आप मेंसे जो यूरोप और अमेरिका रोटी नहीं मिलती क्योंकि उसको बनाना नहीं जानता कोई कि दुनिया की आबादी 600 करोड़ है छेसो करोड़ आबादी में 300 करोड़ महिलाएं 300 करोड़ पुरुश अगर मानने तो 300 करोड़ महिलाओं में लगबग 200 करोड़ महिलाएं नहीं जानती कि गरम रोटी कैसे बनती है उनके पास गेहूं का आटा है गेहूं है गेहूं का आटा भी है क्योंकि यूरोप के कई देशों में गेहूं है अमेरिका में गेहूं पैदा होता है कनाडा में भी गेहूं पैदा होता है गेहूं ठंडी की फसल है तो ठंडे देशों में होता है तो गेहूं है गेहूं का obtain ना नहीं आता JEFF है क्यों कोई university नहीं है वहां जो सिखाए सको को कोई Touch lucky झाइं ए जो सिखाए सको तो university और कोई मां नहीं झाए जो अपनी बेटी को सिखाए जो क्योंगी मां को नहीं आता तो बेटी को क्या सिखाए और हजारों लाखों सालों से वहाँ ये चक्कर चल रहा रोटी बनाना नहीं आता किसी यूरोपियन और अमेरिकन व्यक्ति के बारे में अभी एक छोटा सा किस्सा बताता हूँ थोड़े दिन पहले हमारे पास एक डंपत्ती आए फिनलेंड से एक पती और एक पत्ती दोनों आए उन्होंने का मुझे भारत का गाउं देखना है तो हमने एक गाउं में भेज़ दिया संयोग से जिस कठा होके बनाता है जिसके घर में शादी है उसके घर में दूसरे घर के लोग आ जाते हैं दूसरे घर का चूला बंद हो जाता है सब एक ही घर में खाते हैं तो सब महिलाएं बना रहे थी तो उस फिनिश दंपत्ती ने पूछा यह सब कितना पैसा लेंगी तो उनको कहा यह पैसा वैसा नहीं लेने वाले तो यह कैसे हो सकता है तो हमने क्योंकि भारत को आपरेशन परचलता इक कॉंपुटिशन से नहीं चलता गोटिशन है ऽी ओवन रही है। है अन्यूद्स परसेंट को से उसके जिन्दगी में यह कलपना नहीं है कि हन्द्स परसेंट गौल कोई हाट से बन सकती है वो कहती है उसने कभी सोचा था भारत के बारे में कि मशीन से बनाते हंगे रोटी और वो कहेरे यह हाथ से बनाते हैं 100% गोल तो उसका जितना कैमरे में real थी उसने सब उसी पे खर्ज कर दी गोल रोटी बना के देखने में मैंने आपको मैंने ये उधारन इसलिए दिया कि उनके लिए ये अजूबा है उनको लगता है कि कोई महिला ये कर पाए और मैंने जब वो जा रहे थे तो पूछा आपको भारत में कौन सी चीज सबसे अच्छी तो का ये जो रोटी है गोल ये सबसे महतुपूर वस्तु है जिसकी वैल्यू हमारे लिए सबसे जादा है क्योंकि हम जानते नहीं ये कैसे बनती है और आपके घर में हर माँ वहन इसको बना सकती है 10-12 साल की वहन भी आसानी से बना सकते इसका मतलब है कि रोटी ताजा और गरम ये भारत में ही संभव है दुनिया के दूसरे देशों को नसीब नहीं है तो आप समझ लीजे कि आपके पास कितनी वैलियोविल चीज है गरम रोटी और उसको आप छोड़कर थंडी करके खाए तो ये आपका दुरुभाग्य है तो रोटी को गरम गरम ही खाए गरम गरम ही खिलाए यूरोप में कोई किसी को खिलाता नहीं क्योंकि कोई बनाता नहीं और जानते भी नहीं वहां तो बिचारे तीन-तीन महीने पुरानी रोटी खाते हैं जिसको डबल रोटी कहते हैं मैंने एक सिम्पल कैलकुलेशन किया था कि पाउ रोटी बनने के बाद और खाने तक त्येन नवबे दिन लिकल जाते हैं अमेरिका और यूरोप में पता है क्या कि गेहूं हर जगे होता नहीं कुछ जगे होता तो गेहूं बड़े बड़े ट्रक में भरके वहां तक जाता है जहां गेहूं को पीसने वाली चक्कियां लगी हुई है फ्लोर मिल्स वहां उनका आटा बनता फिर वो आटा ट्रक में भर बरके फिर वहाँ जाता है फिर जाकर उससे डबल रोटी बनती है फिर वो वहाँ से बनकर कहीं और जाती है फिर ऐसी चक्कर में 90 दिन निकल जाते हैं हमारे आयुरवेद शास्त्र में बागवटची कहते है कि आटे को जितना ताजा इस्तेमाल किया उतना ही बहतरीन है आटे वह यह कहते हैं कि 15 दिन से ज्जादा पुराना कभी भी मत कहना half पंद्र दिन मैकसिमम वह भी गेहूं के लिए यह चना और मक्की और जुआरी इसके लिए तो साथी दिन कहा हुगा साथ दिन से ज्जादा पुराना नहीं खा सकते क्योंकि वह किस्ता है उसकी मा sieht्रो जिन्दाबार, हिंदुस्तान में हजारों लाखों वर्षों से आटा ताजा बना कर रोटी बनाने की परंपरा है कि नहीं, जो माता है यहां बुजर्ग है, इन्होंने अपना गाउं देखा होगा, अपने गाउं के घर की चक्की देखी होगी, यह चक्की पर मैंने थोड़ा रिसर्च किया, कि यह क्या अधबुत चीज बनाई है हमारे रिशी मुनियों ने, यह दुनिया की ऐसी अधबुत मशीन है, जो आपको ताजा आटा तो देती ही है, आपके शरीर की स्वास्त के लिए, और आपके अंदर की माश पेशियों को हमेशा फ्लक्सिबल रखती है, और हमारे घरों में यह जो चक्की चलाने का काम माताएं करती रही है, मैंने इन माताओं पर एक छोटा सा रिसर्च अभी पीछले साल पूरा किया, मेरे एक दोस्त है आईरुवेद के चिकित सके उनके साथ मिलकर, वो गाओं में रहते हैं, तो मैंने का आप गाओं की कुछ महिलाओं पर अध्यन करिए कि जो चक्की चलाती है, इनके बारे में जरा पता करिए, और जो चक्की नहीं चलाती, पिसा हुआ राटा लाती है, तो उनके जो चक्की चलाने वाली माताओं हैं, उनके गाओं में नब्भे माताओं हैं, किसी को भी सिजेरियन डिलीवरी नही हुई है चक्की चलाने वाली माताओं के पैरों में दर्द नहीं है चक्की चलाने वाली माताओं को कभी भी कंधा नहीं दुख रहा है गर्दन नहीं दुख रही है नीद अच्छी आ रही है डाइबिटीज नहीं है हर्पर टेंशन नहीं है ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ा है 48-50 बीमारिया नहीं है और जो माता है पिसा हुआ आटा ला रही है कैप्टन कुक ITC का उनके घरों में डाइबिटीस भी है अर्थराइटीस भी है हाइपरटेंशन भी है ये भी है वो तो मैंने वो बैदी जी को कहा कि आप क्या मांते हैं ये जो चक्की चलाने वाली माता है ये ऐसा क्या विशेश काम कर रही है तो उन्होंने मुझे समझाया वो मेरे भी समझ में आया आपको भी समझाया हम जब चक्की चलाते हैं तो एक दिन चला के देखिए तो आपको समझ में आए सबसे ज्यादा दबाओ पेट पढ़ता है हाथ पे इतना नहीं है पेट पेट पेदबाओ है और माके पेट में एक extra organ है जो पिता के पेट में नहीं है जिसको गरभाषे कहते है यह गरभाषे आपके पेट के बिलकुल बीचों बीच हिस्से में चक्की चलाते समय सबसे ज़्यादा जोर वहीं है और गर्भाशे के बारे में आयुरुवेद के सारे रिसर्च और आधुनिक विग्यान के सारे रिसर्च यह कहते हैं कि यह गर्भाशे के आसपास के एरिया में जितना हलन चलन हो उतनी इसकी flexibility है flexibility माने मुलाहिमियत अंग्रेजी शायद आप समझ जाएंगे flexibility मुलाहिमियत elasticity एक शब्द होता है अंग्रेजी में elasticity का मतलब जब चीज की जरूरत पड़े तो उसको तान देना जब जरूरत पड़े तो उसको संकुचित कर दे यह हमारे गर्भाशे का सबसे बड़ा गुण है इसी गुण के रहे तो यह हलन चलन सबसे अच्छे तरीके से मैंने खुछ चलाके देखा चक्की यह सबसे ज़्यादा पेट के हिस्से में होता है तब मेरे समझ में आया कि जो माताएं नियमित रूप से चक्की चला रही है उनको ceserian delivery नहीं हो रही है क्योंकि गर्भाशे की elasticity maintain है तो आसन नहीं कि ceserian और वो दाई आती थी गाओं की जो MBBS नहीं है MD नहीं है MS नहीं है और बच्चे कराके चली जाती थी ऐसे जैसे दाल पका के कोई चला गया या चावल पका के कोई चला गया हाँ ऐसे होता है तो हमने इस बात को जब ध्यान दिया तो मेरे मन में आया कि इसको थोड़ा और बड़ा रिसर्च करना चाहिए तो इसी चिन्नई में मेरे एक मित्र है उनकी पत्नी और वो मिलके 15-16 साल से इसी विशह पे काम कर रहे है कि बच्चे को बिना किसी डॉक्टर की मदद के या सीजर ऑपरेशन के बाहर कैसे लाया जाए तो उनका 15-16 साल का रिसर्च ये कहता है कि ये सिर्फ चक्की की मदद से ही हो सकता है और आयुर्वेट तो यहां तक कहता है कि मां का गर्भ साथवे महीने तक चक्की चलाने की अनुमती देता है मां को साथवे महीने तक चक्की चलाई जा सकती है आठवे महीने में नहीं फिर उसको बंद कर देना अच्छा है और उतने साथ महीने की चक्की आपके लिए परियाप्त है कि वो बच्चा बिना सीजर के हो और जो बच्चे बिना सीजर के हैं उनके जीवन को आप देख ले और जो सीजेरियन है उनके जीवन को देख ले जमीन आस्मान का अंतर है सीजर बच्चे ज़्यादा बीमार है समय समय पे बीमारिया है जो बिना सीजर है वो सब स्वस्त हैं दुरुस्त हैं तंदुरुस्त है ब्रेन का डवलप्मेंट भी उनका अच्छा है लॉजिक को डवलप करने की कैपिसिटी कलपना शीलता उनमें दूसरे बच्चों से जादा है तो बागवत जी का सूत्र है कि खाना बना तो 48 मिनट में खाएं और खाना बनाने वाली जो वस्तुए हैं जिन में सबसे महत्वपون्ण है आटा गेहूं का आटा 15 दिन से ज्यादा पुराना ना खाए जवारी, बाजरी और मक्की का आटा 7 दिन से पुराना ना खाए और वो ये कहते हैं कि रोज का हो तो सबसे अच्छा सुबह बनाएं और शाम को आटा इस्तेमाल हो जाए तो वो सबसे अच्छा ज्यादा दिन पुराना ना हो, तो अब आप इसको अपने जीवन में कैसे उतारेंगे इस सूत्र को, अगर संभव हो तो एक एक चक्की ले लीजे, संभव हो तो इससे कई फाइदे हैं, आपको सबसे बड़ा फाइदा तो ये है कि आपके घर में माँ है कोई बेहन है, उसको माँ बनने के समय ये बहुत मदद करेगी, दूसरा आपका वेट कम करने में बहुत मदद करेगी चक्की अगर आपको एक्स्ट्रा मेट है और आप उसको लूज करना चाहते हैं, तो पंद्रे मिनट सुबह चक्की चलाया परियाप्त है 15 minute सुभे अगर आपने चलाया माहिने बाद आप देखना 12 से 13 किलो वजन कम होगा आपका सिर्फ 15 minute की चक्की रामदेश जी चक्की चलवाते हैं के नहीं आप चलाते हैं के नहीं लेकिन वो चक्की चलाते हैं जिसमें कुछ होता ही नहीं है है ऐसे ऐसे चलवाते हैं कि नहीं है तो असलियत में चला लो कुछ तो आटा तो मिलेगा करेंद कि कम से कम आटा तो निकलेगा यहां तो कुछ निकल ही नहीं रहा है अब आप बोलेंगे जी चक्की कहा मिलेगी चक्की अभी भी मिल रही है यहीं चिन्नई में मिलेगी पत्थर बानाने वाले बहुत लोग इस देश में है जो अभी बी यह काम कर रहे हैं लेकिन वो रो रहे हैं कि श्रांजी भात आपsels हमारा सिल्भत। भटा भी कोई खरीदता नहीं चक्की भी कोई तो मैंने संकल्प लिया कि मैं विकवाऊंगा आपकी चक्की हाँ और मैं उनका फोकट का मार्केटिंग मेनेजर हूँ वो मुझे कुछ एक पैसा नहीं देते लेकिन मैं उनके लिए मार्केट बनाने के काम में लगा हुआ हूँ यह मार्केट बनाने में भागवट्टी जी की बड़ी मदद मिल रही ह तो आप चाहें तो एक चक्की ले लीजे बहुत महंगी नहीं आती सस्ती है 15 मिनट आप भी चलाएं महिलाएं भी चला सकते हैं पुरुष भी चला सकते हैं इसमें ऐसा कुछ बेदवाव नहीं है कि पुरुष ना चलाएं महिलाएं चलाएं तो उनको थोड़ा एक्स्ट्र गेन माने आपको जो extra organ है body में uterus वो पुरुष को नहीं है इसको मदद मिलेगी आपको flexible बनाए रहे और मैं आपको एक बहुत गहरी बात कहने आया वो माताओं बेहनों को विश्य शुरूप से उम्र के एक पड़ाओ में जब आप 45 वर्ष के आसपास हो जाएंगी तब आपको गर्भाश है के बहुत सारे complication शुरू होंगे सबसे बड़ा complication तो यहीं से शुरू होगा कि आपको menopause period शुरू होगा menopause period शुरू होगा और उस period में जितने complication हो सकते हैं वो बच्चे के जनम के समय भी नहीं होते कर दो और कई complication तो ऐसे जिनको कोई मा समझ भी नहीं पाती कि यह क्या हो रहा है मेरे साथ अचानक से पसीना आएगा पूरा शरीर पसीने से भर जाएगा फिर थोड़ी देर में ठंड लगना शुरू हो जाएगी फिर थोड़ी देर में तम तम जाएगा चेहरा एक दम गर्मी fleshes समझ में नहीं आता किसी मा को कि अभी थोड़ी देर पहले पसीना था अभी इतनी गर्मी आ गई और अभी इतनी ठंडी लगने लगी इतने variation होते हैं मिनिट मिनिट में variation होते हैं मन आपका इतना depression में चला जाएगा इतना अवसाद में चला जाएगा कि दुनिया बिलकुल बेकार है इसमें क्या करना जिंदा रहे के ये depression तनाओ मन में होगा अवसाद मन में होगा और ऐसे ऐसे complications बनते जाएंगे कारण उसका एकी है कि कुछ हार्मोंस आपके शरीर में बनना बंद हो जाएंगे वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है अब हार्मोंस बनेंगे ही नहीं तो फिर मुश्किल है ये सब आती है तो भगवान की विवस्था ऐसी है 45-50 साल की उमर में हर मां को दूसरा जनम लेना पड़ता है ऐसा कहा जाता है तो ये जो दूसरे जनम की समस्याएं हैं इनको जिन्दगी में खतम तो नहीं किया जा सकता लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि इनको कंट्रोल करके रखा जा सकता है अब मैं तीसरे सूत्र पे आ रहा हूँ तीसरे सूत्र विशेश रूप से माताओं बहनों के लिए वो कह रहे हैं कि माताओं और बहनों की मासिध धर्म बंद होने के बाद की जो अवस्था है इसमें पर्मानेंट कोई क्योर नहीं है क्योंकि जो हार्मोन बनना बंद हो गए वो तो होई गए उनको बाहर से भी नहीं डाला जा सकता लेकिन बागवटी जी ये कहते हैं कि उसको कंट्रोल करके रखा जा सकता है तो वो कहते हैं कि कंट्रोल करके रखने में मा के रसोई घर के जो उपकरण है उपकरण इंस्ट्रूमेंट्स इनकी मदद आप ले सकते हैं तो रसोई घर का उपकरण सबसे अच्छा मैंने का चक्की, इसकी मदद ले सकते हैं। और दूसरा एक उपकरण और है रसोई घर में, सिल्बटा, मसाला फीसने वाला जो सिल्बटा है न, ये दूसरा बड़ा उपकरण है। अगर आप मैंने सिल्बटा चला के देखा तो इस सिल्बटे को चलाने में भी सबसे ज़्यादा जोर पेट पे ही आता है। कम रहने ही वाली है, तो आपके जिन्दगी के कॉम्प्लिकेशन 45 साल के बाद कम रहने ही वाले हैं। आप उनको दवा खाखा के कम करें, तो दवाओं के साइड इफेक्ट हैं, ज्यादा दवाओं के साइड इफेक्ट हैं, कि मोटा पा बढ़ेगा। एक HRT टेक्नीक है, हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी, ज्यादा तर माताएं उसमें जाती हैं 45-50 साल की उमर में, हाथ जोड़कर विंती है कि कभी न जाएं। और अगर आप गए उसमें, तो आपके बजन को कोई भी दुनिया का भगवान नहीं बचा सकता बढ़ने से, बढ़ेगा ही, क्योंकि हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी में जो मेडिसन हैं, वो सब मेद बढ़ाने वाली हैं, मेद माने शरीर में एक्स्ट्रा वेट और दवा नहीं खाना चाहते हैं, तो पंदरे मिनट की चलाईये ना सवेरे, सवेरे, चक्किन आप The quality दोगों का शरीर में इसमें अच्छी थे घी दूद भी अच्छा कॉ मिलता था, तो एकए दोग एक दो, घंटे is gonna सकते थे आज के समय को ध्यान में रखते हुए 15 से 20 मिनिट भी आपने चलाया या तो सिल्वट्टा या तो चक्की तो जिंदगी आपकी एकदम सुरक्षित और निरोगी रहने वाली तो विज्ञान के साथ रसोई सबसे ज्यादा इस देश में जुड़ा हुआ है तो तीन सु संत्रों में एक छोटी सी जानकारी और कि आप पुरुष भी चाहें तो जिनको पेट अगर बढ़ा हुआ है और आप चाहते हैं कि यह कम हो तो आप भी 15 मिनट चक्की चला सकते हैं अगर आपने भी चक्की चलाई और सिल्वट्टे पर चट्नी बनाई तो आपकी चट्नी तो बनेगी ही और आटा तो पिसेगा ही आपका जो पेट है यह अंदर चला जाएगा जो आपको किसी भी जिम्नेजियम की मदद से नहीं जाएगा मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ स्टाम पेपर पर आप लिखवा लीजे मुझसे हजार रुपए का हो या लाख रुपए का स्टाम पेपर दुनिया का हर एक डॉक्टर इस बात से सहमत है वो बोलता नहीं बात अलगे कि जिम्नेजियम में जाकर कभी भी किसी का पेट अंदर जाता नहीं और थोड़े दिन के लिए गया और आपने जाना बंद किया तो ज़्यादा बाहर आता है क्योंकि जिम्नेजियम की जो एकसरसाइजिज है और वहाँ जो एकसरसाइजर रखा है मशीन वो आप से मेल नहीं खाती आप पता है क्या मेल नहीं खाती जिम्नेजियम की सभी मशीन है ज्यादा स्पीड वाली है और चक्की और सिल बटा ये स्पीड कम है, धीरे धीरे, हमारी जो तासिर है, वो कम स्पीड वाले उपकरणों के साथ ज़्यादा है, क्योंकि हम गरम देश में रहते हैं गरम देश के लोगों में आप जानते हैं स्वाभभdens रूब से वायु का प्रकोब ज़्यादा होता है शरीर में ये कल मैं और इस बिस्तार से बात करूँंगा वायु माने आफ पिट्ट और कफ शरीर में तीनों है गरम देश के लोगों में वायू का प्रकॉप स्वाभाविक रूप से जादा होता है अब वायू का प्रकॉप जादा है तो हर चीज ऐसी करनी चाहिए जो धीमे हो जादा तेज करेंगे तो वायू और बढ़ेगी इसलिए भारत में ये कहा गया है कि डांस करना है तो धीमे धीमे करो इसलिए यहां के जो डांस है ना उनके स्टेप्स जैसे भरतनाट्यम जैसे कथक, कथकली, ओडिसी, कुछी पुडी ये सब डांस के स्टेप्स आप देखो स्लो है, स्लो और यूरोप में बिल्कुल उल्टा है, ठंड बहुत है, जाद है ठंड के देशों में क्या होगा कि वायू बिल्कुल उल्टी इस्थिती में होती है, बहुत ही कम होती है शरीम, और पित और कफ बहुत बढ़े हुए होते हैं, तो वायू बढ़नी है उनको, पित और कफ को समान रखने के लिए, तो हर चीज वो फास्ट करेंगे, उनके डांसे बहुत फास्ट होंगे, आप हर चीज की स्पीड फास्ट होगी, हमारी स्लो होगी, इसलिए हमने चक्की बनाई, सिल्वट्टा बनाया, बैल गाड़ी बनाई, क्योंकि हर चीज हमें स्लो चाहिए, बात हमारा बढ़े नहीं, स्पीड से बात वढ़ता है, ध्यान रखिए इस बात को, बैल गाड़ी क्या है पईया ही तो है मुख्य क्या है पईया है ना तो पईये का इंवेंशन सबसे पहले भारत में हुआ दुनिया में लेकिन हमने वो बैल गाड़ी में लगाया हवाईजाज में नहीं लगाया हम भी चाहते तो हवाईजाज का पईया बना सकते थे जिसने सबसे पहला पईया ब भी बना सकता था लेकिन जरूरत नहीं अपने को अपने को जरूरत बैल गाड़ी की ही है क्योंकि ये स्लो है स्लो इसलिए कि बैल जो खीच रहा है उसके शरीर को वायू का प्रकोप ना बढ़े हमारे यहां मनुष्य के लिए जितना सोचा गया बैल के लिए भी उतना ही सोच क्योंकि बैल और मनुष्य बराबर है हमारे हैं अलग नहीं है हिस्सा है हमारा परिवार का हिस्सा तो बैल जब बैल गाड़ी को खीचे अगर गाड़ी फास्ट है तो बैल को फास्ट दोड़ना पड़ेगा तो बैल की वायू बढ़ेगी और वायू बढ़ने से म्रत्यू जल्दी होती है तो बैल ज्यादा दिन तक जीवित रहे आपका काम करें इसलिए बैल गाड़ी में स्पीड स्लो रहे स्पीड स्लो रहे इसलिए बड़ा पहिया बनाया पहिया जितना होगा Speed इतनी होगी पेहा जितना चोटा होगा i speech इतना ज्यादा होगी है डंबर ऑफ रोटेशन होंगे न पर मिनेट जिसको आप् पीução मिनेट जतने ज्यादा होंगे speed इतनी होगी तो rotation ज्यादा कर लिए क्लाए छोटे पहिये ही चाहिए इसलिए हवाई और उन्होंने हुआई जाज का पईया बनाया तो अगड़े नहीं हैं उन्होंने अपनी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया हमने हमारी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया वो जो कहते हैं न, invention is the mother of necessity हमारी जरूरत थी कि बात हम कम रखें अपने शरीर में और जानवरों के शरीर में क्योंकि गरम देशों में बात वैसे ही बहुत बढ़ जा है तो इसको कम रखने के लिए इसलिए सिल बटता है, धीरे धीरे चलता है और वो जो आपके घर में है, मसाला पीसने वाली मशीन, mixi, एक्दम fast ये यूरोप के लिए है, आपके लिए नहीं है, हमारा तो वो धीरे-धीरे वाला ही अच्छा है चक्की धीरे-धीरे चलती है, यूरोप से आई हुई चक्की, बिजली की जो है न, एकदम fast चलती है अब मैं जो एक बात कहना चाहता हूँ, जो चार साल से, पास साल से हम कर रहे हैं हमारा एक केंद्र है बीलवाड़ा में, वहां हम चक्की चलाते हैं बीलवाड़ा केंद्र हमारा भारत का सबसे अच्छा केंद्र है आज की तारीक में आगे और कोई बन जाए, चेन नहीं में तो शाहिद भगवान सुन लेगा बीलवाड़ा केंद्र में आप में से कोई भी राजिस्थानी हो तो हमारा केंद्र जरूर देखने जाए बीलवाड़ा में नागोरी गार्डन है वहाँ पर हमारा केंद्र चलता है उसका नाम है स्वानन्द हमारे सभी केंद्रों का नाम स्वानन्द है हमारा brand name स्वानन तो उसके अंद्र में हम चक्की चलाते हैं चक्की चलाकर गेहूं का आटा बनाते हैं जवारी का आटा और बाजरी का आटा सब तरह के आटे और वो आटा बील वड़ा के सौ परिवार सवासो परिवार के लोग नियमित रूप से ले के जाते हैं और खाते हैं वो सौ सवासो परिवारों का सारा डाटा बेस हमने बनाया है अब वो सौ सवासो परिवारों को चार साल चक्की का आटा खिला खिला के हम पूछते रहते हैं भाई क्या हो रहा है तो कहते हैं एसिडिटी खतम हो गई और क्या हो रहा है कहते हैं जी गुटने का धर्द कम हो गया और क्या हो रहा है नीद अच्छी आ रही है और क्या हो रहा है पित्त की बिमारियां कम हो गई है और क्या हो रहा है वो कहते हैं जी ब अनंद बढ़ रहा है। सुख बढ़ रहा है। खुशी बढ़ रही है। क्या बस वो चक्की का आटा खा रहे हैं और कुछ नहीं। फिर मैंने कहा कि आप माताएं जो लेके जाती हैं आटा मैं पूछा आप बताओ जी आपका उब्जर्वेशन क्या तो उनका ये जो चक्की का आटा इसकी रोटी इतनी नरम होती है। बच्चे भी उनकी रोटी पसंद से खाते हैं घर के लोग भी अच्छे से खाते हैं अब वो ये कहते हैं जी एक केंदर से दो कर दो क्योंकि उसके पूर्ती नहीं हो पारे। एक केंद्र सौ घरों का यह आटा बना पाता है रोज क्योंकि 15-20 महिला आए वहाँ चक्की चलाती हैं हम दूसरा बनाने की सोच रहे हैं तीसरा बनाने की सोच रहे हैं फिर एक दिन मनें सोचा कि यह रास्ता तो गड़बड है अगर हम ऐसे केंद्र बनाते जाएं तो यह रा दिखाना चाहते हमारा उत्देश यह है कि हर घर में आटा बनाने की चक्की आ तो अब हमने वहाँ सब्सक्राइब और ले जाओ जी अपने घर में यहुद्न किषी से अठा बना लो आप स्वस्त हृंगे घर भी स्वस्त है तो वही मेरी आपको विनंति है कि घर में चक्की वापस लाइए और सिल बट्टा भी वापस लाइए मसाला पीसना है तो उस पर पीस यह आपको चटनी बनानी है तो उस पर बनाईए चटनी का स्वाद भी अच्छा होगा और उसके जो सुक्षूपोशक्तत्व हैं वो भी अच्छे रहे और एक छोटी सी आखरी बात आज के लिए समय हो गया है आखरी बात यह है मैं आपको विनम्रता पूर्वक जो कहना आया वो यह कि आपके रसोई में पिछले 20-25 वर्षों में जो बदलाओ आया रसोई में 20-25 वर्षों में हमारे बीमारियों का सबसे बड़ा कारण वो बदलाओ है रसोई नहीं है रसोई तो बागवट्टी जी कहते हैं दुनिया का सबसे पवित्र स्थानी सबसे पवित्र स्थानी लेकिन उसमें बदलाओ आ गया बदलाओ क्या आया पहले चक्की होती थी सिल्वट्टा होता था अब मिक्सी आ गई या तो हमने कोई मशीन ले ले और अब तो में जितनी हमने बदलाओ लाया टेक्नॉलजी कल ये सब बदलाओ ने हमको बीमार बनाया माताओं को तो ज़्यादा बीमार बनाया मैंने पिछले 20 साल की जितनी रिसर्चिज है रसोई घर से जुड़ी हुई इन सब को ध्यान से देखा तो पता चला कि हमने विकास के नाम पर अपने ही घर को बीमार बनाने की क्रिया शुरू की है और रसोई घर में जितनी चीज़े हैं उन्होंने महिलाओं का शरीर श्रम घटाया जैसे वाशिंग मशीन आ गई इसने आपका शरीर श्रम घटा दिया चक्की आ गई उसने माने बिजली की चक्की आई उसने आपका शरीर श्रम घटाया सिल्बटे का शरीर श्रम आपका घटा मिक्सी के आने से हर जो चीज़ आई है वो बनाया आपके हाँ माइक्र वे वो वनाया फिर ये फ्रिजा इसने आपका शरीर श्रम घटाया और शरीर श्रम घटाने के लिए नहीं है बागबटी जी कहते हैं कि शरीर श्रम घटाने की एक ही उमर है साठ के बाद जब आप साठ के हो गए तब आप शरीर श्रम कम करते जाईए साठ साल तक तो शरीर श्रम कम करने की जरूरत नहीं अठारे से लेकर साठ साल तक शरीर श्रम चाहिए ही शरीर श्रम चाहिए तो थोड़ा थोड़ा श्रम आप करते रहें अब तो हमने पोचा लगाने वाला भी मशीन ले आया जाडू लगाने वाला भी मशीन ले आया रोटी बनाने वाला भी मशीन आ गया चटनी बनाने वाला भी मशीन आ गया रोटी को रखने वाला भी मशीन आ गया अब सब कुछ मशीन आ गया तो आप भी मशीन ही हो जाएंग वो सब चला गया कैसे चला गया मैंने बच्पन का मुझे याद है माताएं बहने काम करते करते बहुत सारे गीत गाती थी गीत गाती थी अब वो कामी बंदो गया तो गीत भी बंदो गया अब किसी भी मां को पूछो कि 20 साल पहले बच्चे के पैदा होने पे क्या-क्या गीत ओकाए जाते थे याद फी नहीं है तो अब क्या करते हैं झाय ये पचीव मादoga उमें बच्चा पेदा हुए क्योंकि वह गीदा नहीं वह समय मिलता था काम करते करते वो समय चला गया तो गीत चले गए शादी के समय क्या-क्या गीत गाए जाते थे याद नहीए अब तो वो डीजे लए आते हैं और वीजे पता नहीं क्या-क्या उसको बोलते है बड़ा سाउंड बॉक्स और लगा दिया और ऐसा शोर कान फोड़ने वाला जिसकी नसूर नले नताल तो हमारे याँ काम में आनंद था देखिए मैं आपसे विनमरता पूर्वक एक बात कह सकता हूं कि भारत की कोई भी माँ शरीर श्रम से ठक सकती है बोर नहीं हो सकती ये शब्द बोरियत भारती ये शब्द नहीं है ये अंग्रेजों का शब्द है हिंदी में वैसे का वैसे ही हमने ले लिया बोर होना जी हम क्या कर रहे हैं बोर हो रहे है आजकल के बच्चों को मैं बहुत सुनता हूं जी क्या कर रहे हैं बोर हो रहे हैं अब बोर हो रहें तो करें क्या तो ले देखे वो एक टीवी है चालू कर दिया उसमें पोगो देखो पोगो अब पोगो में क्या है वो और ज्यादा बोर हो जाओ तो पोगो की जगे कोई दूसरा देखो लोगो या तीसरा देखो वो सब आपको बोरियत में ही ले जाएंगे क्यों कि इसमें interaction कुछ नहीं है सब कुछ one-sided है और गीत गाने में interactive है ये एक side नहीं है ये multi-sided है तो हमारी माताई गीत गाती थी हर समय के लिए गीत बने हैं पापड बना रही है बड़ी बना रही है उस समय के गीत अलग है मसाला पीस रही है उस समय के गीत अलग है शादी के लिए मसाला पीस रहा है उस समय के गीत अलग है शादी के लिए पापड और बड़ी बन रही है उस समय के गीत अलग है ये गीत एकठे आजकल में कर रहा हूं हजारों की संक्या है गीतों की लेकिन इनको लिपी बद्ध हम नहीं कर पाई किताबे नहींश्पी इनकी नोट बुक्स नहीं बनी तो धीरे धीरे खतम हो रहे हैं या तिरोहित हो रहे हुँ इन गीतों में जो सुर्फ है जो लए है जौ ताल है वह हर मा के लिए आसान है हर मा उस सुर और लए और ताल में गा सकती है अवाज का पिछ उपर नीचे हो सकता लेकिन सुर लए ताल वो सबको एक जैसा है मालूम है उत्तर सेडक्षन पूरब से पशें धान की पौदे लगा रहे हैं तो अलग गीत है धान काट रहे हैं तो अलग हमारे यहां हर काम के साथ गीत और संगीत है क्योंकि बोरियत ना आए और आज जो आधुनिकता में से निकला है मौडरनिजम में से निकला है इसने सब कुछ खतम कर दिया तो बोरियत ही आएगी समय आपका ले लिया तो बोरियत आएगी तो बागवटी जी कहते हैं कि आप आपका जीवन ये अब उनका पांच मसूत है आपका जीवन जहां आप रहते हैं जहां आप रहते हैं बने आप बद्रास में रहते हैं तो यहां की जो आबो हवा है जो यहां की तासीर है उसके हिसाब से चलना चाहिए राजिस्थान में रहते हैं तो वहां की आबो हवा तास सीर में खास तरे के गीत, खास तरे का संगीत, खास तरे का श्रम, यह हजारों साल पहले बना और विक्सित हुआ है, यह वापस आएगा, मुझे इसके बारे में थोड़ी शंका होती है, लेकिन हम प्रयास करेंगे, तो जरूर वापस आ सकता है, इतना मुझे बागवट्ट ज के पचास सूत्र बताऊंगा, अगले 28 तक, अभी तक 5 बताए, कोई शवाल पूछना चाहे हैं, जी पूछे, हाथ उठाईए, और मेरी बिन्ती है, भाईया, कोई उठके ना जाए, प्लीज, थोड़ी देर रुकिये, यह सवाल हो सकता है, आपके भी काम के हो, जरूरी नह अगर कागज पहन है तो लिख लीजे, कौपी है तो लिख लीजे, डाइरी है तो लिख लीजे, और मैंने आपसे कल भी कहा था, आज फिर कह रहा हूं कि नहीं लिख पा है, तो भी चिंता मत करिए, यह सब सूत्रों की पुस्तकें बरपूर मात्रा में आ गई है, एक भाई कौन लेके आए, उनका मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, ट्रांस्पोर्ट में जाके, अंजनी कुमार जी है, हाँ, बहुत धन्यवाद आपका, यह अंजनी भाई, हमने कई पुस्तकें ट्रांस्पोर्ट से भेजी थी, वो आ गई है, यहाँ पीछे है, भरपूर मात्रा म है, यह सब सूत्र उन में, विस्तार से हैं, मैं तो शौर्ट में बता रहा हूं, आप वो भी ले जा सकते हैं, बाहराज स्टॉल पर भरपूर पुस्तक है, हाँ, पांच सूत्र फिर से बताता हूं, सबसे पहला सूत्र जो मैंने कल कहा था, कि भोजन को बनाते और पकाते सम सूरी का प्रकाश और पवन का इस पर्ष ना मिले, तो वो भोजन नहीं करना, अब सूरी के प्रकाश और पवन के इस पर्ष का लंबा विश्लेशन मैंने कर दिया था, कि आप प्रशर कुकर का खाना नहीं खाना, माइक्रोवेव का खाना नहीं खाना, रेफ्रिजरेटर का खाना नहीं खाना ये दूसरा जो सूत्र था बागवट जी का कि खाना पकने के 48 मिनट के अंदर खाना खाना पकने के 48 मिनट के अंदर खा लेना बचना नहीं चाहिए दूसरा सूत्र वो मैंने विस्तार से समझाए तीसरा सूत्र था कि खाना बनाने का जो सामान है जैसे गेहूं का आठा चने का आठा दाल का आठा या तो बाजरी मक्की वगरा वगरा तो गेहूं 15 दिन क्या मने गेहूं का आठा 15 दिन पुराना तक खा सकते हैं और ये जो मोटे अनाज कहे जाते हैं जुआरी है बाजरी है मक्डी है ये 7 दिन पुराने से ज्यादा ना हो मतलब यह है कि घर में 15 दिन से पुराना आठा नहीं रखना सीधा सा सूतरइ हर 15 दिन पर नया आठा आता रहना चाहिए उतना ही आठा पिस्वाईए ना जितना जरूरत है आप चक्की लाते तो बहुत अच्छा नहीं लाते तो भी चक्की पर जो आठा पिस्वा कर ला रहे हैं वो 15 दिन से ज्यादा पुराना ना ऐसा आप अपने घर में नियम बनाए तो यह तीसरा सूत्र है चौथा सूत्र है बागवट जी का जो मैंने आपको समझाया कि कि आप अपने शरीर श्रम को 60 साल की उम्र तक कम मत करिये मतलब यह है उन्होंने एक उम्र बनाई है बच्चा जब पैदा हुआ और अठारे साल तक उनका एक कैटेगरी है अठारे साल से लेके के साथ कम होते ही जाना चाहिए यह ज़्यादा श्रम ना करें तब ही अच्छा है इनको आराम ही करना है तो 60 से आगे की उम्र वाले श्रम को कम करते जाएं उम्र के हिसाब 18 से 60 के बीच के जो लोग हैं यह अपने श्रम को थोड़ा थोड़ा बढ़ाएं 18 से 19 से 20 से 20 में थोड़ा ज़ादा 20 से 21 से तोड़े जादा यह Hij और 18 से और एक साल वाले मने जिनका जनम हुआ है और 18 साल वाले इनके लिए उन्होंने कहा है कि इन कि उम्र जो है जादा श्रम करने की वहाँ है जो इनको खेलने के रूप में है आप वो माने की श्रम है जैसे बच्चा खेल रहा है यह उसका श्रम है तो आप उनको जादा खेलने दीजिए मतलब यह है कि 18 साथ से कम उम्र के बच्चों को खेल कूद जादा करने दीजिए वो उनका श्रम है 18 से 60 की उमर में ऐसा श्रम जिससे उत्पादन भी होता हो चक्की चलाई तो आटा बन गया सिल्वटा चलाया तो चट्नी बन गयी माने उत्पादन कुछ ने कुछ हो तो उत्पादक श्रम 18 से 60 के बीच में कम मत करिये साथ के बाद इसको कम करते जाए और अठारे से एक साल के बीच के बच्चों को उत्पादक श्रम मत करें ये हैं और आखरी सूत्र माने आज के हिसाब से आखरी सूत्र के आप अपने जीवन में तासीर का ध्यान रखिए आबो हवा का ध्यान रखिए बातावरण का ध्यान र तो आपकी जो आबो हवा है इसका ध्यान कैसे रखना मैंने आपसे उधारन के लिए मैं कहा था कि भारत गरम देश है और कनाड़ा ठंडा देश है गरम देश के बारत के लोगों को वात के रोग सबसे जादा है बागवटेजी कहते हैं रोग हैंसे मैं वात के सबसे जादा क्योंकि हम गरम जगे रहते हैं तो आप ध्यानर रखिए कि गरम जगे में ऐसे काम मत करिए जिससे वात बढ़े जैसे मैं आपको एक उधारण दू माफ करिएगा ये उधारण देते हुए आप दोड़ लगाते हैं रनिंग इसमें वात सबसे ज़्यादा बढ़ता है हमारे आजकल एक फैशन आया मारनिंग में दोड़ो दोड़ना नहीं है चलना है चलने और दोड़ने में अंतर आप समझते हैं दोड़ने में उर्जा बहुत शरीर की गरमी बहुत शरीर की बढ़ेगी और वात को बढ़ाएगी वाद बढ़ेगा तो यह घुटने बहुत जल्दी आपके ठकेंगे आप देख लो जितने हिंदुस्तान के रनर है ना रनर सौ मीटर दोडने वाले दो सो मीटर 35 साल के बाद किसी के घुटने काम नहीं करते सब बैठ गए मिलखा सिंग को मैं मिला हूँ वो कहते हैं यार उस समय जो मैं दोड़ गया न अब पता चल रहा है कि उसका क्या से पर्मनेंट डेमेज होगा हैं दोनों नी जोइंट्स मिलखा सिंग के तो भारत दोड़ने वाला देश नहीं है माने सुबह आप जाओ तो मौर्निंग वॉक के लिए जाओ रनिंग के लिए मत जाओ जाओ जाओगे तो बात बढ़ेगा बात बढ़ेगा तो तकलीफ है तो बागमटी जी बहुत गहरी बात कह रहे हैं जहां रहते हो वहां की आबो हवा और तासीर को ध्यान में रखो हमारी आबो हवा गरम है गरम हवा में बात बढ़ता है ये याद रखो तो बात बढ़े ऐसा कोई काम मत करो और यूरोप बालों के यहां क्या है कफ बहुत बढ़ता है क्योंकि ठंड है ठंड में हमेशा कफ बढ़ता है तो ठंड ये लोग हैं ठंडे देश हैं ठंडा आबो हवा है तो कफ बहुत बढ़ेगा तो वो उसका ध्यान रखें जो कनाडा में रहते हैं अमेरिका में रहते कि कफ मत बढ़ने दो अब बात ना बढ़े हमारा कफ ना बढ़े यूरोप और अमेरिका वालों का तो सारी दुनिया निरोगी पित जो है वो सम्मे वैसे भी रहता है पित जो है जादातर सम्मे ही रहता है तो यह पांचवा सूत्र है तो यह पांच सूत्र मैंने फिर से आप को बता दिया आपके प्रथम सुत्र के अनुसार सोलार कुकर कितना उप्योगी है बहुत अच्छा सवाल है मैं इंतजार करना था कोई पूछे देखिए मेरे प्रथम सुत्र के अनुसार सोलर कुकर सबसे ज़्यादा उक योगी है क्योंकि भागवटजी क्या करें सूरिका प्रकाश jam का इस्फर आप सोलर कुकर एक इसी अधित चीस बनी ह यह बनाई गई इस जिसमेस सोरी का प्रकाश सबसे जादा तो सोलर कुकर का खाना बहुत अच्छा लेकिन कौन सा सोलर कुकर देखिए एक सोलर कुकर ऐसा आता है जिसमें डब्बे को बंद करके खाना बनाने के लिए रखते हैं ना वो सब अल्यूमिनियम के डब्बे हैं वो ध्यान रखिएगा आपने देखा ना सोलर कुकर में वो डब्बे बंद करके हम रखते है और कल मैं कहे चुका हूँ इस बात को कि अल्यूमिनियम दुनिया का सबसे खराब मेटल है जिसमें खाना नहीं रख सकते तो सोलर कुकर ऐसे टेक्नालोजी अच्छी है लेकिन उसके वैसल्स चेंज करें तो अल्यूमिनियम के वैसल जब तक है तब तक ये सोलर कुकर का खाना जहर है लेकिन सिध्धानत रूप में सोलर कुकर भारत के हिसाब से सबसे अच्छी टेक्नालोजी है तो आप बोलेंगे फिर कोई वैसल बदल के उसमें रखके रखिए पीतल के रखिए कांसे के रखिए तो वो ये कहते हैं सोलर कुकर बनाने वाले के टाइम ज़्यादा लगता है मैं उनसे कहता हूँ टाइम का बचाने का चक्कर छोड़ दीजे क्योंकि यहाँ टाइम बचाएंगे तो दूसरी जगे जाएगा होस्पिटल में तो जैसी सोलर कुकर में आफ इसल आजाएं पीटल के का से के.? आप उनका जरूर इस्तेमल करिए वो विग्यान के हिसाब से बागवट के हिसाब से breaths जब तक है ति अंस तब Πर को कर दो हमizadazna इसे कि ये प्रृतव क्छिए ॐशन देन फॉनितर और आपक्यश्य कह आप वो मैं अभी पूरा नहीं हुआ कल और परफ्यूम बोलूगा बोलूगा कल परसों अभी 28 तक यह विशह आएगा बागमट का सूत्र आएगा उसके रेफरेंस में बोलूगा आपके दूसरे सूत्र के इसाफ से बोत अच्छा उसके लिए में एक विकल बताता हैं जो बच्चे आपके सुभे सुभे सुभेल स्कूल चले जाते हैं उन के लिए यह शूत्र कैसे अपलाई होगा मेरी बिंती है कि बच्चों को खाना खिला के स्कूल बेजिए आप बोलेंगे जी खाते नहीं है मैं आपको इसका तरीका बता देता हूं कैसे खाएंगे वो खाना हमारे शरीर की अपनी एक साइकल है और वो साइकल ये है कि कोई भी खाना खाएं तो उसके आठ घंटे के बाद ही भूक लगेगी आपको ये शरीर का अपना नियम है तो बच्चों के ऊपर भी यही नियम है पुरुशों के ऊपर इस सब क्यों तो साइकल शरीर की ये है कि खाने के आठ घंटे के बाद ही भूक लगेगी तो एक रात पहले का खाना उनको उस समय खिला दीजे कि सुबह तक आठ घंटे पूरे हो अगले दिन शाम कोई खाना खिला दीजे रात को मत खिलाई शाम को छे बज़े तक अगर आपने खाना खिला दिया छे बज़े तक तो आठ नो बज़े तक सोने की नीद उनको आई जाएगी क्योंकि डिड़ घंटे के बाद जैसे ही खाना पच्च के रस में बदलता है शे बज़े से आठ घंटा गिनेंगे तो सबेरे चार-पांच बज़े तक वो पूरा हो जाएगा तो चार-पांच बज़े के आसपास जब वो सोकर उठेंगे तो इतनी तेज भूख लगी होगी कि आप रोटी दाल चावल खिला दो वो खाके चले जाएगा आपको आधा खाना पचा आधा नहीं पचा सबेरे उठने पर भूख लगेगी कैसे तो आप शाम का खाना जल्दी खाने लगिए माने सब लोग जैन ही हो जाईए है हां परोक्षुरूप से मैं यह कहता हूं कि जैन धरम आप पालन करें वह महत्तुका है धारन करें वह महत्तुका उतना नहीं है आप आचारी श्री को बंदन करें बहुत अच्छा नहीं करें तो शाम का खाना तो छे मज़े खालें तो आप आचारी श्री के बंदन से भी बड़ा काम करेंगे वह आचारी श्री भी यही कहते हैं शाम का खाना जल्दी खाओ तो आप थोड़े जेनी हो जा रात का खाना बिल्कुल बंद कर दीजे क्योंकि बाग बट्टी जी का यह जो पहला नियम है यह अभी मैंने आधा ही बता सूरिका प्रकाश और पवन का इसपर्श हर समय वो कहते हैं खाते समय पीते समय रहना ही चाहिए अब 6 वजे के बाद तो सूरिप्रकाश रह नहीं सकत कर ठाल आप आप जानते सूरिप्रकाश का सबसे बड़ा परिणाम है विट्यमिन D का निर्मान सूरिप्रकाश में ही विट्यमिन D बनता है तो जब तक यह सूरिप्रकाश नहीं तब तक Uh-ınızसे जाथ जिए उस परठा खिला ये गोबी का वी खिला ये कोई फरक ने आगे बात करूंगा सुबह का वोजन जितना हैवी हो अथना अच्छा गोबी का परठा अलू का परठा जितना परठा पूरि जो जो पकवान सब सुबह सब बूपहर का कहना थोड़ा कम और रात का विल्कुल कम शाम का बिल्कुल कम, तो बच्चों को भरपेट खाना खिलाके स्कूल बेजिए, लंच बॉक्स की जरूरत नहीं है, जब वो घरा हैं तो दूसरा भोजन कराईए, और शाम को छे बजे तक तीसरा भोजन कराईए, तो मैंने कुछ बच्चों पर प्रयोग किया, शाम का भोज खाने पर लग जाएगी क्योंकि वो शाम को सूरी के बाद खाना नहीं खाते कोई गाय रात को खाना नहीं खाती खिला के देख लो जरसी गाय को छोड़कर जरसी भारत की नहीं है इसलिए उसको भारत का पता भी नहीं है वो रात को दो बज़े भी खा लेगी लेकिन भारत की कोई भी गाहे भारती नसल की गाहे छे वजे के बाद खाना नहीं खाएगे तो भारत की तासीर ऐसी है इस तासीर को ध्यान में रखकर रात का खाना जल्दी करिये सुबह भरपूर बोख लगे और निवेदन इतना ही है कि खाली पेट बच्चों को कभी स्कूल मत भेजे खाल में आप उसको एसिडिटी अलसर पेप्टिक अलसर से बचाना चाहते हैं तो हमारे जिंतकों ने कहा है हमारे भुजर्गों ने कहा हमारे इत्यासकारों ने कहा है कि परिवर्थन ही जीवन है तो क्या सारे परिवर्थन बेमानी है अगर परिवर्थन बेमानी नहीं है तो ऐ बहुत अच्छा सवाल देखिए दुनिया में हर समय परिवर्तन होते हैं यह प्रकर्ती का नियम है और यही जीवन है यह बिलकुल सही बात है लेकिन हमें ध्यान यह देना है कि कौन से परिवर्तन हमारे अनुकूल है और प्रतिकूल है बस इतना ध्यान देना है अब इस बात को बागवट जी कहते हैं एक सूत्र में अब आपने पूछ लिया तो वह सूत्र विवर्त वो यह कहते हैं कि जिस आबो हवा और परिस्थती में आप रहते हैं उसमें रहते हुए जो परिवर्तन होगा वो आपके अनुकूल है और जो अबो हवा और परिस्थती में आप नहीं रहते हैं वहां जो परिवर्तन होगा और आप उसको धारण करेंगे वो आपके प्रतिकूल है अब मैं इसको और इसपश्ट करता हूँ यूरोप और अमेरिका में पिछले सौ साल में जितनी रिसर्च होई वो उनके लिए बहुत वोवन भी रखो उनके लिए बहुत अनकूल है क्योंकि उनकी कंडीशन में वो परिवर्तन हुआ है हमारी कंडीशन में जो हम परिवर्तन करेंगे वो हमारे लिए अनकूल होगा अब जैसे मैं आपको उधारण दो चक्की है चक्की तो चक्की में एक परिवर्तन आज था और उसके चारों तरफ हम उसको चाक को गुमाते थे बीच में लकडी का एक उसमें वह लगाते थे वह लखडी का हमने निकाल के उसमें बीरिंग लगा दिया यह भी परिवर्तन हुआ यह हमारे अनुकूल बैठता है क्योंकि बीरिंग लगने के बाद उसका जो कम हुआ तो हम कम श्रम में ज्यादा उत्पादल ले सकते हैं श्रम तो हो ही रहा है लेकिन जितने श्रम में हम पहले एक किलो आटा लेते थे उतने ही श्रम में अब तीन किलो आटा मिल रहा है ये भी परिवर्तन है लेकिन ये हमारे अनुकूल है इसी तरह से और एक उधारण दो हमारे कुछ कारे करता है पूना में उन्होंने बैल गाड़ी के पहिये में भी बीरिंग लगा दिया परिवर्तन यहां भी हुआ नई बैल गाड़ी बनी उसमें बीरिंग का पहिया है अब उसका क्या हुआ कि बैल को खीचने में मदद हो गई पहले बैल एक टन अनाज ले स्वावरंड और हमारी प्रकृति की अनुकूल है तो हमारे लिए बहुत अच्छा है और दूसरों के आपोःपार प्रकृति गें पूंकूल परिवर्तन है वह आपको उतना अच्छा नहीं है हुआ यहां कहने का है ठेक है जी बच्चा पूछ रहा है पूछो उनन्य इस गैस जाद अच्छा नहीं है लेकिन मजबूरी हो तो ठीक है अगर आपके पास उसका कोई विकल्प नहीं है तो जरूर इस्तेमाल कर लीजे लेकिन अगर विकल्प है भारत में तो है यह मैं जानता हूं इसलिए जाद अच्छा नहीं यहरी जानता है और यहां पर चावल के खाने के आइटम ज्यादा होती है यहां पर चावल का आइटमस होती और इस समय चिन्नई में रहते हैं तमिलनाडू और पूरा एरिया चावल के लिए मशूर है तो आप चावल ही ज़ादा खाईए और इसको ज़ादा आगे बाद गहरी बता देता हूँ यहां की जो मिट्टी है तमिलनाडू की खेतों की मिट्टी और राजिस्थान की जो मिट्टी है उसमें जमीन आस्मान का अंतर है यहां की मिट्टी आप अगर देखोगे तो वो ऐसी है जो पानी को ज़्यादा देर पकड़ के रखेगी और राजिस्थान की मिट्टी रेती ली है जिसमें पानी टिकेगा नहीं, यह भगवानने अच्छेते से बनाया है, राजिस्थान के लोग जहां रहते हैं, जिस तापमान में रहते हैं, जिस आब्वो हवा में रहते हैं, उनको शरीर में कुछ ऐसे केमिकल ज़्यादा conceived है, तो वह उस मिठ्टी में और आवो आप जादा ही खाईए यहू राजिस्थान से लाकर खाने की कोशिश मत करिए माने आप अगर यह कोशिश करेंगे तो तकलीफ आपको आने वाली है इसलिए आवो हवा का ध्यान रखिए चावल के प्रिप्रेशन यहां जादा है वो आप जादा खाईए अब समस्य कि आपके साथ यह है कि आप राजिस्थान से आतो गए राजिस्थान छूटा नहीं आप से वो छूटता नहीं है समस्या वहां थी हम बिहार से आ गए तो सिर्फ इस्थान परिवर्तन हुआ मन परिवर्तन नहीं हुआ मन अभी भी है राजिस्थान में माने मैं इसको ऐसे क चूटा यह सम्मन का खेल है मन से सारे स्वाद और वह सब जुड़े मन नहीं चूटा तो स्वाद नहीं चूटा तो आप फिर यह हो मंगवाते हैं और उसको रोटी बनाके खाते हैं वो स्वाद के लिए तो ठीक है कौश्टिक्ता के कि एसाब से आपके लिए चावल जादा तो शायद आपने एक balance बना लिया है कि रोटी भी खाते हैं चावल भी खाते हैं यही है ना तो इसी को चलने दीजिए मैं आपका मन छुडाना नहीं चाहता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप permanent यहां रहें एक दिन राजिस्तान तमिलनाडू से अच्छा हो जाए तो आप चले थोड़ा इडली खा लीजे और थोड़ा हलुआ खा लीजे हलुआ इडली के साथ जरूर खा लीजे balance के लिए थोड़ा दो साथ खा रहे हैं तो थोड़ा बाजरी का रोटी का एका टुकड़ा या आधा बाजरी की रोटी का यह मैं बताऊंगा आपको आने वाले समय में कि के साथ क्या खाएं और आपका बैलेंस बना रहें टिका रहें लेकिन इसको ध्यान में रखिए कि आप स्वास्त के लिए थोड़ा क्योंकि मन भी अगर आपका बहुत दुखी हुआ तो स्वास्त खराब हो गई यह भी मैं बता रोटी नहीं मिलेगी तो मन खराब होगा तो उ अल्यूमिनियम फाइल या वो जो भी चीज़ा वो उसमें अंदर यूस आ रहा है मतलब जो साइंसिफ के हिसाब से जो भी अभी जो पैकिंग वगर हो रहा है उसमें अल्यूमिनियम पर जड़ देते हैं कि आपका फ्रेसनेस रहेगा उसके उपर दरा बहुत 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 मेरा आपको एक ही विनंती है क्योंकि ये मैं करके देख लिया है कि अल्यूमिनियम फाइल में जो आप खाना पैक करते हैं ले जाने के लिए रास्ते में ये बहुत ही खराब है अच्छा नहीं है तो आप बोलेंगे किस में पैक करें खाना कपड़े में पैक करना सबसे पतले सूती कपड़े में रोटी बांद कर रखना सबसे अच्छी पैकिंग है कल्दक में आपसे जो बात कर रहा था वो अश्टांग हिर्दयम का एक हिस्सा था जिसमें आबो हवा तासीर रहने वाला इस्थान उसका महत तो वहां की मिट्टी उसका महत तो वगएरा बागवट जी मनुष शरीर के बारे में ये कहते हैं कि ये मनुष का शरीर सबसे महतुपून है और बहुत प्रयासों के बाद मिलता है ये आपने कई बार सुना होगा आपके पूर्व जनम के बहुत सत्कर्म हो तो आपको मनुष शरीर मिलता है और बागवट जी ने एक ज मोक्षियों में और कीड़े मकोड़ों में मोक्ष की इस्थती नहीं आती मनुश्यों नहीं ही है जिसमें आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो उनकी मोक्ष की परिभाशा बहुत सुंदर है मोक्ष क्या है हम सब लोगों ने कई बार अलग-अलग समय अलग-अलग लोगों से सुना होगा कि मोक्ष ऐसा है मोक्ष ये है बागवट जी की परिभाशा बिलकुल साफ और सरल सीधी है वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति मनुष्य इस्तरी हो या पुरुष कोई भी अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करें वही मोक्ष का अधिकारी है जो व्यक्ति, मनुष्य, अपने दुखों को दूर करे और दूसरों के दुखों को दूर करने का सतत प्रयास करे उसमें सफलता मिले न मिले सफलता की बात नहीं कहते हैं वो यह कहते हैं कि प्रयास करे इमानदारी से प्रयास करे तो उसको मुक्ष होता है माने इस परिभाशा को अगर आप थोड़ा व्यापक करें दुखों से मतलब क्या तो बागवट्टी जी कहते हैं कि तीन तरह के दुख सारी दुनिया में है मनुश्य को भी है हर एक को है एक तो देहिक दुख शरीर का दुख देहिक दुख दूसरा है देविक दुख भगवान का दिया हुआ कोई दुख जो आपके शरीर से अलग है भगवान ने आपको कोई दुख दे दिया अचानक से आप गरीब हो गए या अचानक से आपके घर में कोई दुरगटना हो गई आग लग गई दर्ती कम पा गया, भू कम पा गया, आपका घर तूट गया, सब कुछ तहस नहस हो गया, सुनामी आ गया, ये दैविक दुख और तीसरा और आखरी दुख है, भौतिक दुख भौतिक दुख में सबसे ज़्यादा यही है, गरीबी, विरोजगारी, भुखमरी तो वो बागवटी जी कहते हैं कि दैविक और भौतिक तीनों दुखों से जो व्यक्ति मुक्त हो और दूसरों को मुक्त करने का रात दिन प्रयास करें, वही मुक्ष का अधिकारी है आगे के सूत्र में वो ये कहते हैं, कि अगर आपने अपने जीवन के तीनों दुख दूर कर लिए और आप दूसरों के दुखों को दूर करने के लिए कुछ नहीं करतें, तो माफ कीजे, आप कभी भी मुक्ष के अधिकारी नहीं हो सकते हमारे यहां बहुत सारे सादू संत हैं, जो हिमाले में जाके तपस्या करते हैं तो उनकी जो तपस्या है हिमाले की, वो अपने दुखों को दूर करने तक सीमित है अगर वो वापस हिमाले से लोटकर समाज के दुख को दूर नहीं करेंगे तो किसी को भी मोक्ष नहीं होगा बागवटी जी कहते हैं कि कोई सद्ग्रहस्त व्यक्ति है वो स्वामी नहीं है, महात्मा नहीं है, तपस्वी नहीं है लेकिन अगर वो अपने दुखों से दूर करते हुए दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगा हुआ है तो वो कहते हैं कि वो तपस्या करने वाले से ज़्यादा बहतर है बले ही वो सद्ग्रहस्त है और वो ये कहते हैं कि ज़्यादा समय में बागवट्ट जी मानते हैं कि सद ग्रहस्त ही है जो दूसरों के दुखों को दूर करने में ज़्यादा मदद कर सकते हैं क्योंकि उन दुखों का अनुभब उन्हे है जिसका दुख वो दूर करने का कोशिश करे। इसका मतलब ये है कि बागवटी जी की परिभाशा में ग्रहस्ती होना, मने सद ग्रहस्त होना ज़्यादा बड़ी बात है। वो सादू संतों के बारे में कहते हैं कि ये सिर्फ अपने दुखों के दूर करने के चक्कर में लगे हुए हैं, बगवान से इनकी जो वारतालाप है या संबाद है वो अपने तक्सीमित है, समाज के लिए सिर्फ प्रार्थना करके बंद कर देते हैं, आगे नहीं बढ़ते ह इसलिए वो कहते हैं कि आप अपने दुख दूर करें, दूसरों के दुख दूर करने के काम में सतत लगें, बले प्रयास आपका सफल हो नहो, सफलता की बात वो नहीं कहते हैं, वो ये कहते हैं कि सफलता सफलता वो सब इश्वर के हाथ में हैं, आपके हाथ में नहीं हैं, और इस यात्रा में वो ये कहते हैं कि सबसे बड़ा दुख है देहिक दुख, शरीर का दुख, दूसरा है देविक दुख, भगवान का और तीसरा है बहुतिक दुख. तो आपसे बहुतिक दुख की बात करना मैं समझता हूँ कोई जरूरी नहीं है क्योंकि आप जिस वर्ग से आते हैं आपको बहुतिक दुख तो मैं मानता हूँ नहीं हैं तो उस पर समय खराब करने से ज़्यादा फाइदा नहीं. आपसे जो सबसे गादा में बात करूँगा जिसकी जरूरत भी है आपको वो दैहिक दुख के बारे में बात करूँगा आपका शरीर. शरीर का दुख दूर कैसे करें तो बागवट जी का सूत्र है वो ये कहते हैं कि शरीर दुख दूर करने के लिए सबसे महत्वपून है आपका पेट ये जो पेट है शरीर का मद्य भाग वो ये कहते हैं कि शरीर का दुख दूर करने में सबसे बड़ी भूमिका इसकी है अगर शरीर का पेट और बाकी अंगों के बारे में प्रतिशत के हिसाब से तुलना करे तो 90 प्रतिशत दुख पेट से है 10 प्रतिशत दुख है जो पेट के बाहर से है पेट के बाहर से मने घुटनों से हो सकता है इडियों से हो सकता है, जंगाओं से हो सकता है, या हिर्देस्थान से हो सकता है, मस्तिष्क से हो सकता है इसको आज की भशा में अगर मैं कहूं, 90 प्रतिशत मीमारियां हमारे जीवन की पेट से जुड़ी हुई है 90 प्रतिशत, 10 प्रतिशत बीमारियां है जो पेट के बाहर की हैं, उन 10 प्रतिशत में हर्ट अटेक आ गया, उन 10 प्रतिशत में पेरलिसिस आ गया, उन 10 प्रतिशत में अरधांग वायू, पेरलिसिस का ही दूसरा नाम है, वो आ गया, एपलिपसी आ गई, बगएरा बगएरा, मस्तिश्क की धेरों बीमारियां, दस प्रतिशत में यह बाकी, इस बात को फिर ध्यान दीजिए, पहली बात जो मैंने आपको पहले दिन कही थी, कि जिन्दगी की बीमारियों में 85 प्रतिशत ऐसी हैं, जिनको आप खुद ठीक कर सकते हैं, मात्र 15 प्रतिशत हैं, जिनमें विशशकी की जरूरत हैं, अब बागवट जी की दूसरी महत्तों की बात हमेशा याद रखिए, कि जितनी बीमारियां हैं, उनमें 90 प्रतिशत पेट से हैं, 10 प्रतिशत पेट के बाहर से हैं, और उन 10 प्रतिशत में एक्सीडेंट भी शामिल है, आपका ब्रेन हेमरेज भी शामिल है, पेरलिसिस भी शामिल है, हर्ट अटेक भी शामिल है, वगरा वगरा, बाकी सब पेट से हैं, तो बागवट जी कहते हैं कि पेट आपके ज जिहान जिन्दगी भर आप रखें उसके लिए उन्होंने सूत्रों की एक श्रंखला बनाई हैं ये ये सूत्रों का पालन करें तो जीवन में पेट से होने वाला कोई दुख नहीं होगा मने 90 प्रतिशत बीमारियां नहीं होगी और ये 90 प्रतिशत बीमारियों की संख्या समेशा बचेंगे और बागवट्टे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना वह अंग्रेजी में अक्सर आपने सुना है प्रिवेंशन इस बैटर देन क्योर तो आप अगर बीमारियों से बच रहे हैं तो व वह जिन्दगी का functional हिस्सा है आप जानते हैं कि कोई भी सिद्धांत होता है उसका है है और उसका एक functional पार्ट होता है तो आज से जो शुरू हो रहा है वह functional पार्ट है इस functional part में सबसे पहला सूत्र बागबटी जी के लिए उनके 7000 सूत्र सभी महत्यों के हैं उन 7000 में से मैंने कुछ चुनकर निकाले हैं जो मुझे लगता है 2007 के हिसाब से बहुत महत्यों के हैं हो सकता है साड़े-3,000 साल पहले कोई सूत्र बहुत महत्तुके हो और अब 2007 में हमारी जीवन शैली के हिसाब से वो उतने महत्तुके ना हो क्योंकि बागवट्ट जी ने जिस जीवन शैली में रहते हुए वो सूत्र लिखे है वो रिशी मुनियों की जीवन शैली है आपकी जीवन शैली और रिशी मुनियों की जीवन शैली में थोड़ा अंतर है तो आपकी जीवन शैली के हिसाब से मैंने जो सूत्र निकाले और जिनकों मैं महत्तुका क्रम देता हूँ उसमें सबसे पहला सूत्र संस्कृत में वो कहते हैं कि पेट जिन्दगी बार आपका अच्छा रहे दुरुस्त रहे इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ भी खा रहे हैं उसका ठीक से आप पाचन करते रहे वो कई बार यह लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तुका नहीं है खाने को पचाना महत्तुका है आपने खाने को खाया यह इतना महत्तु नहीं है जिसको आपने खाया उसको पचाया यह जादा महत्तुका है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रसमें से मास, मज़ा, रक्त, मल, मूत्र, वीर, मेद ये सब बनेगा, आस्थियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगे तो खाया वो महत्तुका, उससे भी जादा महत्तुका खाया हुआ पचाया तो वो कहते हैं कि पेट हमेशा दुरुस्त रहे, माने पाचन क्रिया आपकी हमेशा अच्छे से चलती रहे इसके लिए पहला सूत्र उन्होंने लिखा भोजनांते विशमवारी, ये पहला सूत्र मेरे हिसाब से, उनके हिसाब से नहीं मेरे हिसाब पहला सूत्र बोजनांते विशमवारी इसका सीधा सार्थ है बोजन के अंत में पानी पीना विश्ख पीने के बराबर है सूत्र ये है बोजन अंते बोजनांते आप जानते संस्कृत में मिला के कहने की परंपरा है बोजन अंते माने बोजन के अंत में बोजनांते विशमवारी विश्ख समस्ते आप जहर जहर जैसा क्या है पानी बोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है विश्ख के जैसा है ये सूत्र है अब इसको थोड़ा व्याख्याइद करता हूँ ताकि समझ में आए बोजन के अंत में पानी विश्के जैसा है ये बात वो कह रहे हैं इसको समझना चाहिए कि क्या कह रहे हैं सूत्र उतना ही है समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारन दूँगा ताकि आप जल्दी पता कर पाएं बागबटी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्यो स्थान पेट है इसमें एक स्थान होता है पेट के अंदर नाभी लेफ्ट साइड में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रखा हुआ है इस स्थान को कहते है इंसक्रिट में कहते हैं तो यह जो जठर इस्थान हे पागबटी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है उसी को कहते हैं जठ रागनी जठर अगनी जठ रागनी तो वो कहते हैं कि जो आपका जठर इस्थान है इसमें अगनी प्रदीप्त होती है और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं वो पहले जठर में ही जाता है आमश्य में इकठा होता है वहां अगनी प्रदीप्त होती है वो के लिए सुन्दर्श लोक लिखा है लंबा है लेकिन हिंदी में बताता हूं वो यह कहते हैं कि खाते ही अगनी प्रदीप्त होती है ऐसे ही जैसे आप विजली के स्विच को आउन करते ही लाइट जलती है यह आप होती है आपने रोटी का पहला टुकड़ा मुँ में डाला और जैसे ही टुकड़े को चवाना शुरू किया लार बनना शुरू हुआ तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाए पहले ही तुकड़े में तो यह अगनी प्रदीप्त हुई अब आप जो भोजन कर रहे हैं य बने गाउब लुग हई जैसा फिर उसमें से रस बनेगा फिर रस में से सब कुछ बनेगा तो वह कहते कि आपने जैसे भोजन किया अगनी प्रदीप्त होई अभी अगनी भोजन को और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पी लिया गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शान्त हो जाएगी आपके रसोई गैस में चूला जल रहा है गैस का और जलते हुए चूले पर पानी फेकिये तो बुझ जाएगा अगनी का पानी से मेल नहीं है कोई-कोई लोग तो लोटा भरके पी लेते हैं कई-कई लोग तो भोजन से जादा पानी पी लेते हैं तो यह जो पानी गया इसने अगनी को शांत कर दिया अब अगनी शांत हो गई तो फिर बागवट जी कहते हैं भोजन पचेगा नहीं वो सड़ेगा अब उन्होंने बीसियों सूत्र लिखे हैं कि भोजन पचेगा तो क्या होगा और भोजन सड़ेगा तो क्या होगा मैं सडने वाले हिस्सी की बात कर लेता हूं वो कहते हैं कि भोजन अगर सडना शुरू हुआ तो सबसे पहले सबसे पहले गैस बनेगी वायू बनेगी वायू वायू और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगे और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी फिर और ज्यादा तीब्र अगर ये हो गई वायू तो ये शरीर में जाएगी घूमेगी क्योंकि वायू को पकड़ना मुश्किल है जहां इस्थान मिलता है वहीं जाती है तो ये वायू पूरे शरीर में घूमेगी तो सिर घूमेगा आपको चक्कर आएंगे सिर में दर्द होगा पीठ में भी दर्द हो सकता है हिर्दा इस्थान पर भैंकर दर्द हो सकता है कई बार तो इतना दर्द होता है कि आपको लगेगा कि हर्टटेक आ गया लेकिन वो वायू का दर्द है हर्टटेक नहीं और ये जो वायू बनी भोजन के सड़ने से इसी वायू मेंसे बागवट जी ने सूची बनाई है कि 103 रोग पैदा होंगे 130 सबसे पहला रोग है उसमें एसीडिटी हाइपर एसीडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर पैप्टिक अलसर और ज्यादा दिन चक्कर चलाया तो बवासीर मोडव्याद भगंदर ये सब रोगों की सूची है और अंत का एक रोग है कैंसर करकरो एक सो तीनवे नंबर पर उन्होंने लिखा है करकरो माने एसीडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते है तो वो ये कह रहे हैं कि जिस काम से वायू पैदा हो और वो वायू आपके सड़े हुए भोजन में से निकले और बाद में बागबटी ज सुत्रे लेकिन यहीं पर ले आता हूं उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा इसको ध्यान से सुनिएगा तभी भोजन मैंसे बागबटी जी के शब्द दूसरे हैं मैं आज के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा सड़े हुए भोजन का ही बाई प्रोड़क्ट है कॉलेस्ट्रॉल अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल शून में रहता है वो कॉलेस्ट्रॉल जो आपको हानी पहुंचाता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का कॉलेस्ट्रॉल है एक गुड और एक बै यह very low density lipoprotein तो बागबटी जी कहते हैं कि यह जो खराब कॉलेस्ट्रॉल है वो रक्त में तभी आता है जब भोजन पेट में सड़ता है इसका माने जिनको कॉलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दे उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड़ रहा है तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हर्टेटेक भी आएगा कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपके एकदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा त अब जैसे यह सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रश्ण आएंगे कि पानी कप पीना पहला ही प्रश्ण तो बागवट जी कहते हैं कि पानी कप पीना वो खुद ही उत्तर दे रहें आगे के सूत्रों में क्योंकि शाहिद मालूम है कि मनुश्य की जिग्यासाइं ह अब यह जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है यह क्या है यह बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठर इस्थान में डेड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है और जानवरों के लिए भी उन्होंने बताया है वो कहते हैं कि जानवर जो कुछ ख गंटे का उन्होंने बताया और एक से डेड़ घंटे का वो बताया है तो अलग अलग छेत्र के हिसाब से जैसे आप दक्षुन भारत में हैं कोई उत्तर भारत में हैं कोई पूरवी भारत में अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसक प्रभाव हैं पानी मत पियो क्योंकि पानी पीते ही अगनी बुझेगी अगनी का काम है भोजन को पचाना पचेगा नहीं तो सड़ेगा तो एक सो थीन प्रोग पैदा करेगा तो सीधासा दूसरा सूत्र है कि भोजन के डिड़ घंटे के बाद पानी पीना ठीक है अब कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक घंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ 10 बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बचकर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं नो बजे से लेकर नो बच कर बीस मिनट तक और और बीच में पीना के नहीं तो इसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं ये बहुत साइंटिफिक बात उन्होंने कही है बहुत साइंटिफिक है वो कहते हैं कि अगर आपके भूजन में दो अन्न हैं दो दो अन्न महीं एक ये सुत्र कह रहा हूं ये एक अन्न वालों के लिए नहीं है दो अन्न वालों जो दो अन्न खाते हैं भूजन में उनको एक अन्न की पूर्ती पूरी हुई और दूसरे की शुरू होने वाली है तो बीच का जो जंक्शन पॉइंट है इस पर पानी पीना मतलब इसका सीधा है रोटी पूरी हो गई अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे हैं तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मात्रा कितनी तो वो कहते हैं दो या तीन भूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्न आपने बोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना गला साफ करने के लिए पानी पीने के लिए नहीं है वो गला साफ करने के लिए है अब आपकी मन में तुरंत एक प्रशना आएगा कि बोजन के अंत में क्या पीना फिर पानी तो नहीं पीना दिड़ गंटे तक तो नहीं पीना, तो कुछ पी सकते हैं, तो बागवटी जी ने तीन चीज़ें बता ही है, उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है, कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है, वो है चाच, वो है मठा, दही का तक्रम, जो शब्द उन्ह अच्छे से मतने के बाद, उसका मखन जो निकल गया, तो मखन निकाल कर जो बचा, वो तक्रम, मखन रह गया तो वो लसी, लसी पीने के लिए नहीं कह रहे हैं, तक्रम की बाद, तो आप भोजन के बाद, जो सबसे अच्छी चीज पी सकते हैं, वो है चाच, वो है मठा, मठापी है ये सबसे अच्छी चीज दूसरी सबसे अच्छी चीज उनों ने बताई है वो है दूद दूद दूसरी सबसे अच्छी चीज और तीसरी सबसे अच्छी चीज बताई है फल का रस कोई भी फल का रस लेकिन वो कह रहा है मौसमी फल का रस जिस मौसम में जो फल आता है उसका रस मने मौसम के विरुद्ध के फल नहीं आज का मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पिये तो नहीं चलेगा आज का मौसम गन्ने के रस का है तो गन्ने का रस ही पिये थोड़े दिन के बाद संत्रे के रस का मौसम आ जाएगा तो संत्रे के रस का बागवटी जी कहते हैं कि जो चीज प्रकरती ने जिस समय में प्रचुर मात्रा में उपलब्द कराई हो उसका रस तो आप एक हैं कि कोल्ड स्टोर इस से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस ये सर्वनाश करेगा सत्यानाश नहीं सर्वनाश करेगा वो ये कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने आपके शरीर के हिसाब से सारी चीजों को सेट किया है और वो कहते हैं कि भगवान में इस प्रकरती को बनाया है तो बहुत ही सोच समझ कर बनाया एक एक माइक्रो कैलकुलेशन उसने किये तब आपको ये प्रकरती के साथ उसने रखा है तो प्रकरती में जब जो चीज बहुत मात्रा में हो उसी का रस जैसे अभी टमाटर का सीजन है तो आप भोजन के बाद टमाटर का रस पी सकते हैं भरपेट इस समय गन्य के रस का सीजन है तो भोजन के बाद आप गन्य का रस भरपेट पी सकते हैं जो भी थोड़े दिन में अंगूर का सीजन आ जाएगा तो भोजन के बाद अंगूर का रस पी सकते हैं, संत्रे का, जब जब जो सीजन आए वो ध्यान रखना है, अब इसमें आगे एक सूत्र है, वो बहुत महत्तुका है, बागबटी जी कहते हैं, मठा या चाच कब पीना, दूद कब पीना, रस कब पीना, तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर दे कर ये कहा है, कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना, सामन ने लोगों के लिए, असामन ने लोगों के लिए बाद में बताऊंगा, जो सामन ने लोग हैं आपके मेरे जैसे, मठा शाम को 6-7 वजे के भोजन के बाद ही पीना और जूस हमेशा सुबह के भोजन के बाद ही पीना सुबह का भोजन माने नाश्टा बागवटी जी ने नाश्टा शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है सुबह का भोजन आप उसको नाश्टा कैसे तो सुबह के भोजन के बाद जूस, दुपहर के भोजन के बाद मठा और रात के भोजन के बाद दूद। और वो ये कहते हैं आगे के सूत्र में कि इनका क्रम उल्टा सीधा मत करना कभी। पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत होती है रस मने एंजाइम जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है वो दुपहर को ही होते हैं पेट में इसी तरह हमारे शरीर में दूद का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत पढ़ती है या एंजाइम की जरूरत पढ़ती है वो ही होते हैं इसलिए आप नियम बना लो ब्रेक फास्ट में जूस लंच में मठा चाच और डिनर में दूद बच्चों को भी यही नियम बड़ों को भी अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो इस्कूल जाते दूद पीकर जाते हैं तो बदल दो जूस पीकर भेजो या पिला कर भेजो और आप कहेंगे जी पीएंगे नहीं आप जैसी आदट डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ तो अब तक आपने बच्चों को दूद पीने यह पर्मनेंट हो जाएगा सुबह के नाश्टे के बाद जूस पीना दूपहर के बोजन के बाद मठा रात के बोजन के बाद दूद यह सूत रहें अभी इसके आगे का सूत बागवट्टी जी कहते हैं कि आप खाने की डेल घंटे के बाद पानी पीएं क्योंकि जठर के अगनी के प्रभाव में खाना डेल गंटे तक रहता है तो पानी कैसे पी है कैसे पी है पानी तो हमारे यहां पानी पीने के बहुत तरीके हैं लोटा मुझसे लगाया गट-गट-गट-गट उतार लिया गिलास मुझसे लगाया गट-गट-गट-गट-गट उतार लिया क् तो बागवटी जी कहते हैं, ये तरीका बिल्कुल गलत है पानी पीने, वो कहते हैं कि पानी को चुस्किया ले लेकर पीए, घूट भर भर के पानी पीए, सिप ले लेकर पानी पीए, ऐसा पानी पीने का नियम, जैसे आप गरम दूद पीते हैं ना बागवटी जी बिल्कु यह समझ ले आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक गूट पानी उतारें गले के नीचे दोनों में जमीन आस्मान का अंतर हैं क्या अंतर हैं मैं आपको एक महत्तो की बात समझाना चाहता हूं यह जीवन भर याद रहे तो बहुत अच्छा हमारे पेट में भोजन को पचाने के लिए अगनी होती है और इस अगनी को तिवर करने के लिए अमल होता है अमल एसिड आप जानते हैं पेट में अमल बनता है प्राकरतिक रूप से बनता है अब पेट में तो अमल बनता है और भगवान ने ऐसी वेवस्था की है कि पेट में अमल दिया है और मुन में चार बनता है जिसको लार कहते हैं लार, सलाइवा, सेलिवा, लार, लालारस, अलग अलग नामों से आप जानते हैं तो मुन में बनती है लार, ये है चार और पेट में बनता है अम्ल, आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं तो आप जानते हैं कि चार और मिलाओ. तो हो जाता है नूट्रल. अमल और छार आपस में मिले तो नूट्रल होने सामान्य चीज़ बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवण एक लवण होता है नमक वो अलग है chemistry के लवण की बात कर रहा हूं तो अमल और चार आपस में मिलते रहे तो न्यूट्रल होते हैं अमल का मतलब है जिसका पीएच साथ से कम है और चार का मतलब है जिसका पीएच साथ के आगे है और न्यूट्रल का मतलब जिसका पीएच साथ है ये जो पानी है ना पानी ये ना अमल है ना चार है ये न्यूट्रल है त पेट आपका अक्सर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा मने पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का चारपन भी ना बढ़े पीच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी ग पानी आप घूट घूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गट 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार बन रही है अंदर जाने के लिए बाहर निकालने के लिए नहीं क्योंकि अंदर पेट के अ प्रदद आएगी इसलिए आपका पेट न्यूट्रल रहेगा और आपकी जिंदगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सो डिर सो साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भरके पिये और एक साथ गटगट पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुंचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामन निवस्ता में नहीं लापाएगा हाला कि पानी भी अमल को कम करता है क्योंकि अमल में पानी मिलाओ तो अमल की ताकत कम होती तो पानी कम तो करेगा लेकिन लार के साथ जो पानी कम करेगा, वो बिलकूल अधभूत होगा. बागवट जी आगे कहते हैं, बहुत ही महत्तो की बात है यह सबाव के लिए, वो यह कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पिएं, वो देखें जानवर कैसे पीते है चुडिया कैसे पानी पीते है चीडिया एक ड्रॉप उठाती है आप ध्यान देना चुडिया एक ड्रॉप उठाएगी फिर उसको ऐसे ऐसे मूँ में चलाएगी फिर पीएगी फिर दूसरी ड्रॉप उठाएगी फिर ऐसे ऐसे चलाएगी ऐसे कुत्ता है, पानी को चाट-चाट के पिएगा, शेर पानी को चाट-चाट के पिएगा, ज़्यादतर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं, वो जानवर हमसे ज़्यादा स्वस्त हैं, किसी को diabetes नहीं है, कोई overweight नहीं है, किसी को diabetes नहीं, कोई overweight नहीं, किसी को joint spain नहीं किसी को कुछ नहीं क्योंकि वो पानी पीने का नियम जानते हैं बागवट के पक्के चेले हैं ये सब जानुआ हैं बिना बूले और बिना कहें तो आप भी हो जाएए बागवट जी कहते हैं कि पानी थोड़ा लीजिए जैसे चुड़िया पीती है उसको मु मुह में चिड़िया ऐसे ऐसे करती है न गुमाती है तो आप भी पानी को थोड़ा गुमाईए फिर पीजाए थोड़ा पानी लीजिए मुह में बरिया पीजिए फिर पानी बरिये फिर बरिये फिर पीजिए ताकि इदर उदर की सब लार पानी के साथ मिलकर अंदर जाए अब वो ये कहते हैं कि जो ऐसे पानी पी लेगा, कोई रोग आने की संभावना नहीं, मने आपके सारे रोगों की एक दवा. तो मैंने ये एक्सपरिमेंट शुरू किया, ये मैंने पढ़ा था छे साल पहले, बागबट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया, तीन साल पढ़ने में लग गया, और तीन साल समझने में लग गया, तो छे साल पहले मैंने ये सूत्र पढ़ा था, मैंने का यार कुछ लोग हैं जो बीमार हैं बहुत, मैंने का तुम करके देख लो भागबट कह रहे हैं गलत तो रिजल्ट आने वाला नहीं तो आपको सुनकर हैरानी होगी हमारे जो दोस्त हैं सही होगी हैं जिनका वजन बहुत ज्यादा था उन्होंने पानी सिपसिप करके पीना शुरू कर दिया और भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू यह दो सूत्रों का ही परिणाम है कि सब के वजन पहले से आधे हो गए एक तो मेरा दोस्त है जिसको मैं कभी आपके सामने खड़ा कर सकता हूँ वो 140 किलो का था वो और एक सवा साल हो गया लगबग अभी डेड़ साल है अब 70 किलो का है बिना कोई दवा खाए बिना भोजन में कोई बदला हो कि सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला फिर मैंने डॉक्टरों से बात की कि ये चक्कर क्या तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है कि जो लार है ना ये दुनिया की सबसे अच्छी आउशदी है इसकी मेडिसनल प्रापरटी सबसे ज़्यादा है आपने जानवरों को देखा होगा उनको कभी भी कोई चोट लगे तो वो अपने लार से ही ठीक कर लेते हैं चाट चाट के क्योंकि उसमें मेडिसन है तो मनुष्य की लार में भी है अब वो ये कहते हैं कि भारत के वो मनु गुठका खाने वाले लोग मावा खाने वाले लोग थूकता ही रहते हैं तो डॉक्टर लोग कहते हैं कि वो जिन्दगी की सबसे महत्यूण चीज को थूक रहे हैं जिसको बनाने के लिए भगवान में एक लाख ग्रंतियां आपके मु में दी हैं आप जानते हैं ये लार काम होता है एक लाख ग्रंटियां हैं जो राद दिन आपके लिए लार बनाती हैं और आप गुटका खाखाके उसको थूकते रहते हैं तो सड़क तो खराब करते ही हैं अपने को उससे जादा खराब करते हैं तो मेरी हाथ जोड़कर विंती है कि आप में से कोई लार थूकने वाला हो थूकने वाला आदमी ये तो बागवट जी की डिक्शनरी में नहीं है वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो तबी बस उसके अ बिना कफ बढ़े हुएं तंबाकू खाखा के गुठका खाखा के थूक रहे तो ये थूकना नुकसान दायक है गुठका तो नुकसान दायक है ये तंबाकू तो और भी नुकसान दायक है उससे भी जादा थूकना तो मत थूकिये तो फिर आप कहेंगे जी पान खाएं तो पान खाने के लिए नियम बताया बहुत माइक्रो लेवल पर कैलकुलेशन है बागबट जी वो कहते हैं कि पान खाओ तो कत्था मत लगाओ बिना कत्थे का पान खाओ थूकने की गरजी नहीं क्योंकि जो भी खाओगे वो चूना है केल्शियम है तो अंदर जाएगा और वो केल्शियम क्या क्या अदूबत काम करेगा वो कल बताने वाला हूँ मैं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना है तो थूकना नहीं है कत्था है तो थूकना पड़ेगा कत्थे बिना ही पान खाओ मने हमारे पुराने पूरवज और भुजर्ग जो तंबाकू का नहीं, कत्थे का नहीं, सिर्फ चूना लगाके जो पान खाते हैं, वो बागवट के चेले सब के सब, शिश्यों के, तो वो कहते हैं, पान भी खाना तो थूकना नहीं है, जो मूमे लार के साथ पान है, वो चूना वात का नाश करता है, तो वो कहते हैं कि पित्त और कफ का नाश कर दिया पान ने, चूने ने कर दिया वात का, तो वात पित्त कफ तीनों ही संतुलित हैं, तो पान खाके तो जिन्दगी भर निरोगी रह सकते हैं, यह है, तो आपको पानी पीना है, घुट-घुट ताकि जादा लार अंदर जाए और पानी को बच्चों की तरह से मुह में घुमाई है जैसे बच्चे अक्सर करते ना वो बहुत अच्छी क्रिया है ठीक है अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है बागबट जी को आ कि पानी कभी भी पियें तो ठंडा ना पियें पेट कि आपके शरीर का तापमान देखें उसके अनुसार के तापमान का ही पानी पियें माने शरीर के तापमान के बरावर का पानी पियें माने गुन गुना पानी पियें गुन गुना शब्द है एक शब्द कोमबट कोमट शब्द गुजराती है नहीं मराठी है शाइद हाँ गुनगुना पानी पीए, नव सेखा पानी केते हैं, राजिस्थान में नव सेखा, हलका गरम, हलका गरम गुनगुना पानी पीए, कभी भी पानी की गर्मी शरीर के तापमान के ऊपर ना हो, ऐसा पानी पीए, तो आपका शरीर का तापमान है, 37 डिगरी, तो 37 डिगरी अगर आप पानी को लेके जाएंगे तो वो गुनगुना ही होता है रूम टेंपरेचर के ऊपर रहता है बॉडी टेंपरेचर के बराबर रहता है तो ऐसा पानी पीए गुनगुना ही पानी पीए क्यों अभी मन में प्रशनाएगा क्यों हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं फ्रिज का पानी पीते हैं बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं तो बागबटी जी इसको बहुत अच्छे से समझाते हैं और आधुनिक विग्यान का इसमें मैं जोड़कर आपको समझाता हूँ आप अगर ठंडा पानी पी रहे कल पना करिए तो पानी क्या पेट में जाएगा सीधा सीधा और पेट को ठंडा बनाएगा जिसका जैसा गुण है वो ही तो करेगा न बरफ का गुण है ठंडा करने का तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं तो बरफ का गुण पानी में आ गया अब पानी आपके पेट को ठंडा करेगा अगर पानी के सारे औरगन पेट से ही जुड़े हुए चाहे वो आपका हर्ट हो चाहे किड्नी हो चाहे लीवर हो और अगर शरीर ठंडा हो गया तो जै रामजी की जाइए यम्राज के पास यहां फिर आपके लिए कुछ नहीं है तो पानी अगर पेट में गया और उसने पेट को ठंडा कर दिया तो आप ठंडे हुए आप ठंडे हुए तो मर जाएंगे मृत्तिव आएगी तो कभी भी ठंडा पानी ना पिये एक विशलेशन दूसरा विशलेशन कि अगर पानी आपने ठंडा पिया और आपका पेट जीव तुरन्त उस पानी को गरम करने पर लगेगा तो पानी को गरम करने के लिए उसको अत्रिक तूरजा की जरूरत पड़ेगी और अत्रिक तूरजा उसको रक्त में से आएगी तो शरीर के सब हिस्सों का रक्त पेट की तरफ जाएगा थोड़ी देर के लिए शरीर के सारे हिस्स मैं रक्त की कमी कर दी मान लीजे हिर्दय का रक्त पेट में चला गया ब्रेन का रक्त पेट में आ गया क्योंकि ब्रेन का सबसे पहले आता है क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स है ना काम करता है तो ब्रेन का सबसे पहले आता है हिर्दय का उसके बाद आता है दूसरे अंगों का रक्त सब पेट की तरफ गया तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आई और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे ऐसे ही कमी आती रहे पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रक्त की सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बन किया तो ब्रेन हैमरेज हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो परेलिसिस हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो हर्ट अटेक हो गया तो ये सारी बीमारियों को क्यों बुलाते हैं ठंडा पानी पी के माने ठंडा पानी ना पिया है बागवटी जी का मैंने मेरे जीवन में भी देखा दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो एकदम चिल्ड वाटर पीते हैं अमेरिका में यूरोप में ज़्यादा लोग चिल्ड वाटर पीते हैं पानी को फ्रिज में रखते हैं और वो रखा रहता है चार पांच दिन खूब ठंडा हो जाता है फिर उपर से बरफ डालते हैं फिर पीते हैं इतना ठंडा पानी परिणाम क्या देखा है मैंने मैंने उन लोगों को देखा जो चिल्ड वाटर पीते हैं वो सबेरे सबेरे अगर संडास घर में गए टॉइलेट में तो एक एक घंटे बाहर नहीं निकलते कभी कभी तो दो घंटे नहीं निकलते बैटे ही रहते अंदर उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे दो घंटे टॉइलेट रूम में कहते हैं जी निउस पेपर पढ़ रहे थे मैगजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे टॉइलेट रूम तो निउस पेपर के लिए बनाया नहीं है तो कहते हैं टॉइलेट आती ही नहीं मने स्टू गाना गाते हैं मेरे सबनों की रानी कभी आएगी वह आती नहीं है और कभी जब बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं न तो एक गाना गाते एक बार आजा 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 भूत भी नहीं यह है समस्या माने में कहना यह चाहता हूं कि जो लोग बहुत ठंडा पानी पीएंगे उनको एक बीमारी है वह कोश्ड बद्ध बद्ध कोश्ट हो नो इकोश्ट Freeze कोश्ट बद्ध कोश्ट होना का मतलब आपकी जो इंटस्टाइने यदे ना Schwab ऐसी संपूचित हो गए मैं एख़ेर नश्या चाहिए जर्वोसने अगर आपकी लार्ज इंटस्टाइन और अची यह हो इसलिए कभी भी ठंडा पानी ना पिये अब परसों एक बात मैंने कही थी कि फ्रिज का रखा कुछ ना खाएं तो ये पानी भी उसी का हिस्ता है फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पिये बरफ डाला हुआ पानी ना पिये आईस्क्रीम कभी भी ना खाएं क्योंकि वो भी ठंडी है और मैं आपको एक विनम्रता पूरवक कह देता हूँ वो बात वैसे आगे आएगी बागवट्टी जी कहते हैं कि दो विरुद्ध चीजां एक साथ ना खाएं कभी भी तो गरम भोजन और ठंडी आईस्क्रीम कभी ना खाएं अक्सर मैं शादियों में बरातों में जाता हूँ तो वहाँ मैंने देखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे अंत मैं आईस्क्रीम जरूर खिलाएंगे सर्वनाश बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते इन्विटेशन दे कर बुलाएंगे आओ हमारे यां महमान बन कर तू पहले गरम खाना खाओ पीछे से ठंडी आइसक्रीम खाओ ना मरो तो जल्दी मर जाओ ऐसा आजकल आतित्य इस देश में चल रहा है पहले कहते थे अतिती देवो भवे अभी आतिती दुश्मन भवव बहुत द्यान से पालन करें सूत्र पालन करें कि पानी हमेशा घूट घूट पीए ठंडा पानी कभी न पीए भोजन के देड़ घंटे के बाद पानी पीए अभी चौथा सूत्र आज का आखरी सूत्र बागवटी जी कहते हैं कि सुबह का जीवन आपका जब शुरू होता है दिन का जीवन आपका शुरू होता है माने आप जब सोकर उठते तब ही से आपका दिन शुरू होता है तो दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पीए दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी प को ने और बैद्दियों ने इसको का उशा पान करें उशा पान मने सुबह उठते ही पानी पीना सबसे पहले पानी पीना दांत धोए बिना पानी पीना मूँ धोए बिना पानी पीना कुला किये बिना पानी पीना अगर आप सुबह उठते ही बिना मूँ धोए पानी नहीं प आप सू रहे थे, तो शरीर की सारी क्रियाने तो शित्ल हो जाती है, लेकिन यह Dogon बनने की क्रिया जादा शित्ल नहीं होती हैं, यह चालू रहती हैं, तो राध बर आपने लाँ बनाई हैं, मुह में जगे जगे जमा है, वो अंदर जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि वह बेश कीमती है बागवटी जी कहते हैं कि ब्रह्म महूर्थ की जो लार होती है वो बाकी 24 घंटों में सबसे ज़्यादा कीमती है तो सुबह सुबह जो लार बन रही है ये अंदर जानी ही चाहिए इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है इसी को उशापान कहा जाता है तो सुबह उठते ही पानी पीएं, कितना पीएं जी, तो उन्होंने एक से सवा लीटर का कैल्कुलेशन दिया, वयसकों के लिए, वयसकों बाने 18 से 60 साल, एक से सवा लीटर, और 18 से नीचे वाले जो लोग हैं, उनके लिए पौन लीटर माने 700 ग्राम, और 60 के उपर वालों के लिए भी साड़े 700 ग्राम, 750 ग्राम, 750 ग्राम मने कम से कम दो गिलास, बुजर्गों के लिए, दो गिलास बच्चों के लिए, और तीन गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए, कम से कम इतना पानी पीए, पीने का तरीका मैंने बता दिया, वो घूट घूट सिप सिप करके पीना है मुँ में घुमा घुमा के पानी पीना है बागवट्टी जी ने यह जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एकाथ साल बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको डाइबिटीज है और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ आट-दस पेशेंट है जिनको ऐसी ही क बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो ला रहना उसको लगाओ तुम्हारे घाओ पर और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का प्रिशेंट है गैंगरीन हुआ डॉक्टर कहता तब पैर काट नहीं पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने विचारी ने साल बर लार लगा ल जरू कर देते हैं फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्में हैं आँखो पर अब उनके माबाब बहुत परिशान है कि यह चश्मा कैसे उत्रे मोटे मोटे चश्में है चोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सवेरे सवेरे सोकर उठो और मुझा थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ यह लार लगा आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरें आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाए आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है कंजक्टिव आइटिस आँखों की बीमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खूल उतर आया हूँ आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुर्वेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आए तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखे टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े-चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिलकुल बीच में सेट हो रहे हैं तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वैज्ञानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्ष्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्हें का भहिया जितने active ingredient मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बता है मिट्टी में 18 active ingredients है लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दू क्या क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है ना उस पर नियमित रूप से सवेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाट महीने में धगा धबा बिल्कुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या डिमाका हो गया एकजीमा हो गया मालो खराब बीमारी की बात करूँ एकजीमा हो गय एक्जीमा पे रोज सुबह की लार लगाई है, मालिश करते रही है, 6-8 महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है, सोराइसिस, वो भी ठीक होती है, इसी लार से बस इतना है कि साल भर करना पड़े, मुफत का इलाज है, फोकट का इलाज है, बागवट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं, सब फोकट के और मुफत के, बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है, तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए, आखों की बीमारियों म बहुत अच्छे रिजल्ट है, आप भी करिए, रिजल्ट आपको भी मिलेंगे, बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए, तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया, आप दूसरों का भी कम कराईए ना, तब ही मोक्ष जाएंगे, तो मैंने आज आज आपको च लिड़ घंटे के बाद पानी पिए, दूसरा सूतर मैंने बताया था, पानी हमेशा गूट-गूट भरके पिए, सिप-सिप करके पानी पिए, तीसरा सूतर बताया था कि ठंडा पानी कभी न पिए, हमेशा गुन-गुना पानी पिए, और चौथा सूतर बताया था, कि आपका पेट और आपकी जठर अगनी काम करती रहें इसके लिए सबसे आवश्यक है ठीक है अब आपके प्रश्णों के लिए आदर गंटे का समय आजी आपने कहा कि उश्णा पान करना चाहिए उश्णा फान भी गुनगुना पानी होना चाहिए देखिए उश्णा पान जो बताया है कि एक तो पान जो खाएं वो ऐसा पान हो जिसका स्वाद कसेला हो कसेला कसेला स्वाद मनें देशी पान सीधी सी बात है विलायती पान मत खाईए देशी पान खाईए तो स्वाद जितना कसेला होगा पान उतना अच्छा होगा और बागबटी जी ने एक बहुत गहरी बात कही है जिसको मैं दो-तीन दिन बाद वैसे explain करने वाला हूं कि जो चीज का रंग जितना ज्यादा गहरा हो जो प्रकरती की पैदा की गई वस्तू का रंग जितना ज्यादा गहरा हो वो उतनी ही बड़ी आउशदी है जैसे देशी पान ज्यादा गहरा हरे रंग का होता है और विलायती पान हलके हरे रंग का होता है तो बागबटी जी कहते हलके रंग की चीज़ें मत खाईए गहरे रंग की चीज़ें खाईए तो गहरे रंग वाला पान खाईए गहरे रंग की जो भी चीज़ें बरपेट खा इनकी qualities आज की विग्यान ने भी प्रूफ किया है, आज का विग्यान ये कहता है कि जो भी रंग है, किसी भी वस्तू में, वो भगवान का दिया हुआ, कोई न कोई ऐसा रस और एंजाइम है, जो आपको गंबीर बीमारियों से बचाता है, तो वो कहते हैं, गहरे रंग का पा एक ग्राम आप समझते हैं, इतना होता है, चने का दाना होता है न, आधा तोड़ो और उसका आधा कर लो, इतना एक ग्राम होता है, चने का दाना आधा तोड़ो तो दो हिससे हुए, ये दो हिससे के चार कर दो, और वो एक हिससा जो है, वो एक ग्राम, तो उतना आप चू लोड़ी अजवाइन डालें अजवाइन दोचार दाने ज़ादा नहीं और वो कहते हैं लवंग डालें लवंग मने लॉंग और कहते हैं बड़ी इलाइची और वो कहते हैं कि गुलाब के फूल का रस मतलब गुलकन विजिसको आप यह चीज़एं उन्होंने बोली हैं नहीं कहा, तुम्हारे सुपारी और कथा छोड़कर ही पान खाएं, ठीक है? तो पान में क्या कहा? दूसरा इन्हों ने जो आपने पूछा कि सुबह का जो उशा पान का पानी है वो भी गुनगुना होना चाहिए, बागवट्टी जी कहते हैं, जरूर गुनगुना होना चाह यह क्यों यह जो तावे के बरतन में रखा हुआ पानी है उसमें वही quality है जो गुनगुने पानी में है इसलिए तामर पात्र के पानी को सुबह गरम करने की जरूरत नहीं रात में आपने भरके रखा सुबह उठकर पी लिया बाकी कोई भी पानी स्टील के बरतन वाला है तो गुनगुना करिए आप मिट्टी के घड़े का पानी है तो गुनगुना करिए और आपके पास क् अल्यूमीनियम में तो पानी कभी मत रखिये, प्लास्टिक में पानी कभी मत रखिये, स्टील वैसल में हैं तो गुनगुना करके ही पीजिए, स्टील वैसल मने, स्टेनलेस स्टील के वैसल में पानी है तो गुनगुना ही पीजिए, मिट्टी के बरतन का पानी है तो गुनग नहीं ये आप जरात सोचिए ध्यान से वो ये कहते हैं तीन महीने आप पी सकते हैं लगातार तामर पात्र का पानी फिर बीच में 15-20 दिन का ब्रेक दे दीजें फिर तीन महीने पी सकते हैं ये ब्रेक दे दे कर पी सकते हैं लगातार पिएंगे तो तावे की अधिकता से होने वाली जो बीमारियां है वो हो जाएं हाँ सुबह तो लगातार पी सकते हैं सुबह की तो कोई बात नहीं ये पूरे दिन की बात हो रही है कोई लोग ऐसे हैं कि पूरे दिन ही तावे के बरतन का पानी पीते हैं तो बागबटी जी ये कहते हैं कि तीन महीने लगातार पी जी पानी पीने वाले उनके लिए ये नियम है सुबह का तो तामर पात्र का ही सबसे अच्छा है जी बोजन के पाद जो दस्टो और मठा पीने के बताए था आप तो यह आम पर दाइक को सांथ पी करेंगे हैं बहुत अच्छा सवाल बहुत बहुत अच्छा सवाल देखिए इस सवाल को मैं और थोड़ा विक्सित करूँ मैं इंतिजार करना था कोई पूछे तो मैं बताओ यह सवाल कुछ इस तरह का है कि मठा है न उसमें पानी ही है आप जानते हैं शायद उसमें 90 प्रतिशत तक पान पानी मत पियो और दूसरी तरफ करें मठा जरूर पियो दूद जरूर पियो और फलकारस पियो तो उसमें तो पानी ही है तो क्या वो पानी जठर अगनी को शांत नहीं करेगा प्रशन यह है यह पूरा नहीं पूछ पाए मैंने पूरा कर दिया तो क्या वो पानी जठर जो औपने मिला दो उस जैसा तो पानी को रंग और धर्म तीनों ही होते है वो जहां मिल गया, तो आपने पानी को मिलाया दही में, तो अब वो पानी का गुण नहीं है, अब वो दही का गुण धारन करेगा पानी को आपने मिलाया जूस में, माने फल में, तो फल के जो गुण है वो पानी में आ जाएंगे और पानी है दूद में तो दूद के सारे गुण वो धारन कर लेगा तो पानी अगर सीधा पी रहे हैं इंडिपेंडेंट तब उसके अपने गुण धर्म होते हैं लेकिन मिलाया हुआ पानी जब भी किसी वस्तू के साथ आप पिएंगे तो उस वस्तू का गुण पानी में आएगा इसलिए मठा पीने को खुली छूट है, पेट भर के पीजिए, दूद पीने को खुली छूट है, पेट भर के पीजिए, जूस पीने को भी खुली छूट है, सादा पानी मत पीजिए अब दही का गुण क्या है अगनी को प्रदीप्त करने का गुण है दही में क्योंकि जो वस्तू में भी चिकनाई आगई चिकनाई समस्ते हैं आप फैट दही में भरपूर चिकनाई है दूट से ज़्यादा चिकनाई दही में है दही से ज़्यादा चिकनाई में है और सबसे ज्यादा चिकनाई घी में तो बागवट्टी ची कहते हैं कि जिस वस्तू में भी चिकनाई है वह अगनी को और भढ़काएगी आप जो है न घी डालते हैं यग्यमें तो अग्नी बढ़कती है के नहीं ऐसे पेट में घी खाएंगे दही खाएंगे दूद पीएंगे तो अग्नी और प्रदीप्त होती है मारे खाने को और जल्दी से पचाएगे खाली pánie अग्नी को शाNT करता है लेकिन पानी किसी में मिल लाया हुआ अगनी को प्रदीप्त करेगा क्योंकि उसके गुण वस्तू के हिसाब से हो जाते हैं जी राजीव भाई आइस्क्रीम खाने के बाद हम लोग कॉपी है चाई पिके और उसका यह सवा सत्यानाश रीजन बताऊंगा परसों क्योंकि यह परसों आने वाला है देखिए मैं बताता हूं आपको अभी बता दू कोशिश करूंगा शॉर्ट मैं बताऊं क्योंकि और प्रशन के लिए उत्तर के लिए समय रहें कभी भी कोई गरम चीज़ आप जैसे ही खाते हैं कोई भी गरम सब्सक्राम तो पिट फिर वही काम है पैटभा हैं पहले जादा गरम वस्तू को पेटके तापमान पर लाता है पेट है और बगलगा ताम मुँगा तापमान में थोड़ा करता है लग बंग एक से द्यूरे तो पैटा तापमान लगव 49 से 40 इस डिग्री के आसपास है अब आपने 40 डिग्री से ऊपर की कोई वस्तु खाई जैसे चाय पी तो आपमन अंदर पचन डिग्री साथ डिग्री अगर चाय का है तो पेट उसको पहले 40 डिग्री पर लाएगा और उसके लिए एंटी रियक्शन होता है पानी को ठंडे से गरम करेगा फिर गरम से ठंडे तो यह काम में जब जैसे आप गाड़ी चला रहें गाड़ी इसको मैं समझाने के लिए कराऊ गाड़ी चला रहें और हर एक ही मिनट में आपको दो तीन गेर चेंज करने पड़े एक ही मिनट में टॉप गेर से फस्ट में आना पड़े फस्ट से आपको टॉप गेर में जाना पड़े तो कैसे च चेंज करना पुड़ेगा तुरंत तो इसमें हो जाएगी समस्या इसलिए कौफी चाहे के बाद ठंडी आइसक्रीम कभी भी ना खाए और ठंडी आइसक्रीम के बाद चाहे कौफी कभी भी ना पिए गरम भोजन के साथ कभी भी आइसक्रीम और बरफ आदी ना खाए और बात करूँ क्योंकि कल वो सूत्र आने ही वाला है जी देखिए इन्हों ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है दूद को बागवट्टी जी ने बोला है शाम को ही पीना है अब इनका प्रश्णी है कि हम सुबह चाए पीते हैं कौफी पीते हैं तो दूद उसमें होता ही है तो से ज़ाग चारसो साल पुराएं तो चाए कोफी के बारे में उनका पूरा शास्त्र मौन है कहीं एक भी सूतर ऐसा नहीं है जहां चाय और कौफी का जिक्र उन्होंने किया। काड़े का जिक्रुनों ने किया है, वो ये कहते हैं कि जो काड़ा आपके वात को कम करें, आपके पित्ट को कम करें और कफ को कम करें, ऐसा कोई भी काड़ा दूद के साथ मिलाकर सुबह पिया जा सकता है, कोई भी काड़ा, जैसे आज आप काड़ा पीने जा रहे हैं, वो अ acidity होती हैं रक्त की acidity, एक होती है पेट की acidity उससे भी ज्यादा खराब है रक्त की acidity, खून की अमलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है, तो रक्त की acidity को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बाग्वत्टी जी ने बताई है, तो वो अरजुन की छ चाल का और दुर्भागे से या सोभागे से ये कुछ ऐसा समय है दिसंबर जन्वरी और नवंबर ये वात का ही समय है शरीर में वायू का प्रकौप ठंड के दिनों में जादा होता है उस समय अगर आप अरजुन की चाल का काड़ा दूद में बना कर पिये तो आपके लिए औ जी नहीं-गरम-गरम-गरम क्योंकि वो औषदी है बोजन नहीं है बोजन और आशदी में अंतर बताया बोजन वह है जो 24 घंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी आविशक्ता के नुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं और जो थोड़े समय के लिए तातकालि प्रभाव के लिए आप पी हैं तो ये काड़ा औशदी है सुबह कि अगर समय नवंबर दिसंबर जनुवरी आपりました ये तीन महेंचे हैं जो बात के महेंचे माने जाते हैं फिर गर्मियों के महेंचे पित्त के महेंच आ جाते हैं फिर बारिश के महिने और उसके आगे थोड़ा महिना कफ का महिना आ जाता है तो ये बात पित्त कफ के महिने भी होते हैं जैसे शरीर है वैसे महिने तो इस महिने के हिसाब से सुबह काड़ा पी सकते हैं बात को दूर करने वाली आउशदियों का दूद मिलाकर और गरम डाल के पीजिए तो दो फायदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्टेटेक फ्री होने की गारंटी बविश्य के लिए और अब तक आप में जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अरजुन की छाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है जिसको कॉलेस्टरॉल कहते हैं न वो कच्रा ही है तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्टरॉल जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की छाल इसमें सबसे ज़्यादा उप्योगी है और सौभागी की बात य मिलती है और 1400 रुपई किलो काफी मिलती है और 20 रुपई किलो अर्जुन की छाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिए मारवाड़ी बनिए कुछ तो अपने रक्त में लाईए मारवार का राजिस्थान का गुजरात का तो 20 रुपए किलो की अर्जुन की छाल नियमित रूप से आप पीजे मैं आपसे विनम्रता पूर्वक कह रहा हूं कि आप सब अपने घर में तीन महीने ये जो नवंबर दिसंबर जन्वरी अभी साल का याद रखिए नवंबर दिसंबर जन्वरी तो ये तीन महीने अर्जुन की छाल पिया तो पूरे साल वर का कच्रा निकालता है और अगले सालों की गारंटी हर्ट अटेक फ्री क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद तो आधा चम्मच अर्जुन की छ यह वह स्वर्ण चन्य काक्वी आप व् समझते बूड को बनने सेसे पहले की स्टेज है वह टरल ःफ्टी टरल और लिक्विट फोँम्च वह काकवी कहले है तो यह थो काकवी यह तो नहीं मिले तो खांड लेशार स्वह और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा शक्कर नहीं क्योंकि बागबटी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं क्योंकि शुगर बनती नहीं थी मैं आपने कहा मुझे भूल गया मैं आपसे पहले कहना चाहता मिश्री मिठाई यों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुड़ से भी उची है मिश्री तो मिश्री मिले शुद्ध तो वो डालिए आपके अरजुन की चाल और दूद के काड़े में नहीं तो गुड़ ये अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली और बूरा वो वाला जो राजिस्तान में बनता बिहार है उत्तर प्रदेश में यहां का नहीं चीनी को पीजे के बूरा नहीं सोट भी है तो बहुत अच्छा है सोट जो है अर्जुन छाल सोट अगर मिलाके उप्यो करें तो सर्वोत्तम बातनाशक काड़ा होता है अर्जुन छाल और सोट दोनों का ही गुण है वात को rule करने का तो बात के रोगी तो जरूर पी है एहां को आप क्या आप जानते हैं कल और फरसों में और विस्तार से बताने वाला हूं और किताबों में तो पूरी लिस्ट है वात के रोग क्या पित्थ क्या कफ के यह घुटने का दर्द कमर का दर्द कंदे का दर्द हर्ट अटेक डाइबिटी यह सब सप्फार बात के रोग है कहां जाता है कि दाल और दही साथ में नहीं लेना चाहिए देखिए इस में सूत्र हैं है मिया आगे बताऊंगा यह थोड़ा आज के समय के हिसाब से बहुत जरूरी भी है जेन अगर आप मेंसे कोई है तो मेरी बात तुरन समझ जाएंगे दुईदल समझते हैं तो अब इनका प्रश्ण है अरेर की खाएं मून की खाएं मसूर की खाएं तो दुईदल है तो दुईदल के साथ दही कैसा तो उसके लिए बागवटी जी कहते हैं कि कभी भी दुईदल के साथ अगर दही खाएं तो अच्छा है ना खाएं लेकिन खा रहे हैं तो दो बातों का ध्यान रखें कि दही की तासीर बदलें और उसकी तासीर को बदलकर जैसी दाल है वैसी माने दही का प्रोटीन कंटेंट बढ़ाएं वैसे तो है और ज्यादा बढ़ा तो इसके लिए बहुत सरे लुपाये हैं आपके रसोई में रसोई में तीन चीज़ें ऐसी है जो दही की तासीर को तुरंद बदलती है एक तो है जीरा जीरा दूसरा है सेधा या काला नमक सेध मुद्वाइन तो मेरा ऐसा निवेदन है कि अगर आप ताक पी रहें दाल चावल के साथ तो अज्वाइन का जीरे का बगहार ले ले हैं और थोड़ा सेधा दमक डाल ले फिर पी ले हैं ज्यूद्वाइन जीरे का बगहार लेकर बगहार लेना तो आप समझते न बगहार झाली पेट तो बघार ले ले अजवाइन जीरे का और थोडा सेंदा नमग फिर ताग पिए मने मज्जिगे पिए मने मप्थआ लगवार अद्रख की जगह सूट कर दही मेंỉ कभी बीडर की उपयोग नहीं होता सुट उपयोग होता अद्रक और सूट में थोड़ा तरह सूट तो अधरक से आता है। लेकिन सूट का गुण अधरक से जादा रूद का सकते हैं बरपेट हैं वैसे फूट में का बाग sticky कैते हैं सुबे खाये कौन तोल सबसे अच्छा मनें नाश्टा ही फूट का पिये तो सुबह का समय fruits के लिए सबसे अच्छा लेकिन बाकी समय में भी आप fruits कभी भी खा सकते हैं जो प्रकरती के द्वारा पकाया गया प्रकरती के द्वारा पकाया गया मने calcium कारवाइड मिलाके नहीं पकाया गया है हाँ बिलकुल चाच शरीर के लिए ठंडा करता तो बच्चों को भी दे सकते हैं दे सकते हैं जी सकते हैं बिलकुल अजवाइन डालके बच्चों को तीन मैने के बच्चे को अजवाइन की चाच दी जा सकते हैं और अजवाइन पानी तो आपने का थोड़ा गुंगुना पिना चाहिए हर मौसम में पी सकते हैं गर्मी के मौसम में थोड़ा इसके लिए आप छूट ले सकते हैं आप चूंकि मद्रास में रहते हैं इसलिए छूट ले सकते हैं गर्मी के दिनों में सबेरे का पानी तो गुंगुना ही रखिए ब डार्क सर्किल की सवस्या हो आँखों के नीचे काले-काले घेरे हैं नियमेत रूप से सुपह उठकर अपने लार्क की मालिश करते रहिए आपके सारे डार्क सर्किल बिल्कुल चले जाएंगे फेयर और लवली से ज्यादा प्रभावी है कि मर्ट्री का पानी होता है करमियों में राजस्तान में थंडी से थंडी मत्की लाक्यम पीते इतना टपनी पी या नहीं जो मिट्टी के घड़े का पानी है वो रूम तापमान से थोड़ा ही कम है जैसे रूम टेंपरेचर 25 डिगरी होगा तो मिट्टी के घड़े का पानी 23 डिगरी तक होगा तो ज्यादा ठंडा नहीं है यह जो फ्रिज का पानी है यह चार डिगरी का होगा तीन डिगरी का होगा यह बहुत थंड़ा है तो प्रणाम और नमन करते हुए कारिक्रम के शुरुवात करता हूं तो मित्रों कैसा लग रहा है आप लोगों को कुछ कुछ हो रहा है तो फिर अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए पूरी तालियों की गड़़ाच के साथ राजीव दिक्षित से आपको मंच पर बुलाएं एक छोटी सी और गंबीर बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब राजी भाई का व्याख्यान समाप्थ होता है और जब प्रश्ण उत्तर का दौर चलता रहता है उस वक्त भावनात्तक जुड़ाव और विशय वस्तू विशय की गहनता जो है पराकाष्ठा पर होती है बुलंदी पर होती है और ऐसे में हमारे कुछ मित्र अनायास बेरहमी से उठकर जाने का प्रयास करते हैं जो बुलंदियों को ठेस पहुंचाती है तो यह हमारी गुजारिश ह कि जब तक यह कारिक्रम चलें जब तक राजी भाई नीचे नहीं उत्रें आप लोग जाने की किर्पा मत करें हम लोग एक शात्र हैं एक बहुत गूढ और एक गहन विशय को समझने आए हैं तो शात्रों वाले शिष्टा चार और शात्र का धर्म का निर्वाह हमें करना हो होगा और इसी अफेक्षा के साथ में मंच राजी भाई को सबूर करता हूँ कि परम पूजनिय साद्वी जी सत्य प्रभाजी परम पूजनिय साद्वी जी तरुन प्रभाजी उनको मेरा सादर वंदन कोटी-कोटी वंदन मुझे बहुत आनंद हुआ कि आज उनकी निश्रा में आप से बात करने का समबाद करने का समय मिलता है मैं आप से कल और कल के अगले एक दिन पहले और उसके एक दिन पहले तीन दिनों से जो बात कर रहा हूं उसी बात को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ और आज की बात मैं आपके लिए बहुत महत्तुकी मानता हूँ अब तक मैंने आपसे अश्टांग हिर्दयम के जिन सूत्रों पर चर्चा की है हम लोग हर एक विशह में आप जानते ना एक थियोरी होती है और एक प्रक्टिकल होता है तो अब तक आप समझेए कि मैं आपसे थियोरी की बात कर रहा था और थोड़ी सी बात और करूँगा थियोरी की जो बची हुई है फिर उसके बाद आज मैं आपसे कुछ प्रक्टिकल बात भी करूँगा अगर मैं एक और भाशा में बात करूँ तो आप मैंसे कोई लोग अगर वकालत के पेशे में हों वकील हों तो आप जानते हैं कि कोर्ट कोई फैसला सुनाता है जज्ज्मेंट देता है तो उसका एक ऑपरेटिव पार्ट होता है फंक्शनल ऑपरेटिव पार्ट वो अब शुरू होगा आज से ऐसा आप कह सकते हैं प्लीज मुबाइल फोन स्विच आफ कर दीजे सादवी जी आज हमारे बीच में है आप इस बात के लिए चूट नहीं ले सकते हैं तो अब तक मैंने आपसे जो कहा है वो सूत्र रूप में थोड़ा सा सिध्धान्तिक बातें लेकिन सरल भाषा में विज्ञान के साथ पेश करने की कोशश की समझाने की कोशश की आज कुछ ऐसी बातें जो दैनिक जीवन में आप प्रयोग करें इन सूत्रों का प्रयोग तो करना ही है इसके लिए तो कोई विकल्प नहीं है लेकिन इन सूत्रों के आधार पर आगे भी बहुत कुछ है जो बागवट जी ने कहा है सादवी जी चुकि यहाँ पर हैं तो उनकी जानकारी के लिए एक छोटी सी बात जो आपके लिए पुरानी लगेगी शायद उनके लिए नहीं होगी और मैं उनको इसलिए भी ये कहना चाहता हूं कि वो अपने व्याख्यानों में हर बार ये बाते हैं सेकुनों लोगों त परचा कर रहें एक उनकी पुस्तक है अश्टांग हिर्दयम दूसरी पुस्तक हैं उनकी अश्टांग संग्रहम ये दोनों पुस्तकों में महर्शी बागवट ने 7000 सूत्र लिखे हैं संस्कृत में लिखे हैं ये सूत्र हमारे जीवन से जुड़े हुए हैं हमारे अपने सरे जीए सुट्र बागवट जी ने लिख़्े हैं बागवट जी महर्शी चरक टारहि नाम हम सब जानते हैं रिब नीजिएपु खेल सबने और कि इससे अब जाते हैं ने किया लेखा आतेzd 135 वर्ष उनकी आयू रही 135 वर्ष में लगभग आप समझ लीजे 18 वर्ष छोड़कर 18 वर्ष वो ये कहते हैं कि मैं प्राथमिक अध्यन करता रहा तो 18 वर्ष छोड़कर बाकी सारे वर्ष उन्होंने बहुत गहन अध्यन में लगाए और उन्होंने कोई एक सूत्र लिखा तो उसपर कम से कम 50 से जादा उन्होंने observations किये आज का जो विज्ञान है जिसको हम आधुनिक विज्ञान कहते हैं ये पूरा observation पर आधारित है observation को हिंदी में क्या कहते हैं निरीक्षन निरीक्षन परिक्षन या निरीक्षन हाँ प्रयोग या परिक्षन या निरीक्षन तो अगर जैसे उन्होंने कोई सूत्र कह दिया तो उसका पचास बार परिक्षन किया अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग लोगों पर किया और जब उन्होंने देखा कि परिणाम वही है तब सूत्र लिखा अब हम कलपना करें कि 7000 सूत्र लिखे हो और 1 एक सूतर पर 50-50 परीक्षण उन्होंने किये हो तो पूरी जिंदगी उनकी इसी में निकल गई महर्शी बागवट बाल भ्रह्मुचारी थे अंतिम समय तक वो भ्रह्मुचारी का ही पालन करते रहे गरहस्त आश्रम उन्होंने नहीं जिया लेकिन वो मानते थे कि गरहस्त आश्रम बहुत है तो ऐसे महर्शी बागवट के सूत्रों को मैं फिछले 6 साल से पढ़ता रहा इन मेंसे करीब 75- 180,000 क्रोण लोग बीमार है। सरकार कहती है कि सिर्फ 30 करोण लोग है स्वथ्यूंघू अरपाद लिए बीमारिया वीमारीया है। बारत की बीमारिया है। लाज करने के लिए भारत में छोड़ मिलाकर 23,00,00 डॉक्टर है violent third time जो MBBS, BAMS और BHMS तीनों पद्धती के हैं 23 लाख रिजिस्टर्ड डॉक्टर हैं अगर अन्रिजिस्टर्ड डॉक्टर भी इसमें मिला दें तो सरकार कहती है लगबग अन्रिजिस्टर्ड डॉक्टर भी इतने ही है 25 लाख के आसपास तो कुल मिलाकर हम 50 लाख डॉक्टर मान अन्रिजिस्टर्ड और रिजिस्टर्ड तो भी मरीजों की संख्या 70-80 करोड है एक डॉक्टर एक दिन में अच्छे से अच्छे काम करें तो 30 से ज्यादा मरीज नहीं देख पाता तो मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि अगर 30 व्यक्ति एक डॉक्टर के सुपुर्द कर दि कर चले गए वह कहते हैं कि हर व्यक्ति अपनी चिकित्सा सवयम कर सकता और इस बात को उनोंने कहा कि 85 प्रतिशत चिकित्सां बहुत आसान है जो कोई भी व्यक्ति स्वयम कर सकता है 15 प्रतिशत चिकित्सा थोड़ी मुश्किल है जिसमें आपको विशेशग्य की मदद की जरूरत पड़ती है तो मैंने सोचा क्यों ना ये 85 प्रतिशत चिकित्सा जो आसान है वो लोगों तक पहुँचाई जाए इस द्रश्टी से ये व्याख्यान शरंखला आयोजित्की है यहाँ पर श्रीमती प्रभादेवी जैप्रकाश जी के नाम से चलने वाला एक ट्रस्ट है उसके मुख्य व्यक्ति मेरे साथ है श्रीश शुभाकान जीदास और उनके पुत्र है, प्रधीब भाई और उनके सब सहीओ गी, नरेंजन भाई और मेघानी जी, इन सब ने मिलकर या आयोजन किया और मेरे जीवन का ये पहला व्यक्यान है जो मैं इस विशेय पर दे रहा हूं उसके पहले इस विशेपर, मैंने कहीं बाती नहीं की, क्योंकि अभी तक तो मैं अध्यनी करता रहा। और यह बात करने का ऐसा हो गया कि एक दिन मैं शोबाकान जी के घर खाना खा रहा था प्रदीप भाई के साथ बात हो गई कि क्यों ना इस विश्य पर बात किया जाए तो ऐसे यह तै हो गया अनायास लेकिन मुझे लगा कि यह शायद सार्थक हुआ कई लोगों ने मुझे कह और खासकर बाबुजी माने शोबाकान जी ने मुझे कहा कि तुम पुराने भाशन देना बंद कर दो वो जो पेपसी कोका कोला वाले और विदेशी स्वदेशी वाले या डबलू टियो वाले यही कहो शायद बहुत लोग ऐसा कहते हैं अगर ऐसा सबका मन बना तो शायद इस विशे में मैं आगे भी और ज़्यादा गहराई से रिसर्च करके बात करता रहूंगा तो अब तक हमने तीन दिन की व्याक्यान भला पूरी की है आज चौथा दिन शुरू हो रहा है तो कल तक कि जितने सूत्र थे वो एक बार मैं आपको दोरा दूँ ताकि आपको या जोगत नहीं है वो पहला सूत्र था कल का दूसरा सूत्र था कि पानी जब भी पिए तो घूट घूट भरके पिए एक एक सिप लेकर पानी पिए जैसे आप गरम दूद पीते हैं या गरम चाय गरम काफी पीते हैं और उसका कारण भी मैंने आपको समझा दिया था तीसरा स प्रशन में इसी को पक्के पानी की कहा जाता है इसको बात वो बिल्कुल वैग्यानिक है बागवट्ट जी भी उसका समर्थन करते हैं हमेशा गुन-गुना पानी पीने की कोशिश करें आप मैंसे कई लोगों ने सवाल पूछे थे कि गरमियों में भी क्या गुन-गुना बागबटी जी की माने तो गर्मियों में भी गुन-गुना पी सकते हैं लेकिन कोई बहुत तकलीफ आए तो मिट्टी के बरतन का पानी आप गर्मी के दिनों में तीन-चार महीने पी सकते हैं फिर चौथा सूतर ये था कल का कि पानी कभी भी पिये तो सवेरे उठते ही सबसे पहले जरूर पिये माने सुबह की शुरुआत पानी से करें और उसमें मैंने बताया था कि मूँ का कुला किये बिना वो उठते ही पानी आपको पीना है क्योंकि रात को जब आप सोते हैं तो जो कुछ भी लार मुँ में बनी है ये बहुत ही कीमती है इसका औशदी ये गुण बहुत है और जैन दर्शन में इसको अहिंसा के साथ जोड़ा हुआ है और वो मैंने करके भी देखा है कि सुबह की लार गलती से भी आप किसी चीटी य या मक्षी पे थूब दिया वो तुरन मर जाता है क्योंकि उसका औशदी ये गुण बहुत प्रबल होता है सुबह सुबह तो जैन दर्शन ने इसको अहिंसा से जोड़ा बागवट जी ने इसको शरीर स्वास्त से जोड़ा तो ये चार सूत्र मैंने कल आपको बताए थे ये बहुत फंक्शनल है ऑपरेटिव इसके पहले पांच सूत्र पिछले दो दिनों मैं मैंने बात की थी आने वाले शायद एक दिन मैं सब सूत्रों को फिर से रिपीट कर दूँगा ताकि आपको भूलने ना पाए आसानी से याद हो अभी मैं आगे बढ़ता हूँ कल के स पहना बहुत उप्योगी भी लग रहा है इस सूत्र का मैं सोचा था कि कल कहूंगा लेकिन आज पह करो भागवट्टी जी कहते हैं कि जब आप भोजन करें कभी भी तो भोजन का समय थोड़ा निश्चित करें भोजन का समय निश्चित करें ऐसा नहीं कि कभी भी कुछ भी खा लिया हमारा ये जो शरीर है ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है इस शरीर में जठर है मैंने आप से कहा उसमें अगनी प्रदीप्त होती है तो बागबटी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज़्यादा तीवर हो उसी समय भोजन करें तो आपका खाया हुआ एक-एक अन्न का हिस्सा पाचन में जाएगा और रस में बदलेगा और रस में से मास मजजा रखते वीरे मल, मूत्र, मेद और आपकी अस्थियां इनका विकास होगा तो कभी भी कछ न खाय वागबटी जी कहते है कि खाना खाने का समय निर्धारित करें और समय निर्धारित होगा उस से जब आपके पेट में अगनी की प्रबलता हो जठर अगनी की प्रवलता हो बागवट जी ने इस पर बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि देड़ दो साल की रिसर्च की बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सूरिका उदय होता है तो सूरिके उदय होने से लगभग धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है सूर्य के उध्य होने से सूर्य का उध्य होना आप चिन्नई के हिसाब से सोच लीजे मान लीजे साथ बजे तो साथ बजे से लेके साड़े नो बजे तक जठा रगनी सबसे ज़्यादा तीवर होगी हो सकता है यही सूत्र अरुनाचल प्रदेश में मैं बात करूं तो वो चार बजे से साड़े छे का समय आ जाएगा क्योंकि अरुनाचल प्रदेश में सूर्य चार बजे निकलाता है अगर मैं सिक्किम में बात करूंगा तो और पंद्रे मिनट पहले हो जाएगा और यही बात अगर मैं गुजरात में जाकर करूँगा तो आपसे समय थोड़ा बिन्न हो जाए तो सूरिक के साथ इसको ध्यान रखें तो सूरिका उदे जैसे ही हुआ उससे अगले धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो बागबटी जी कहते हैं कि इस समय सबसे जादा भोजन करें और इस समय सबसे जादा भोजन करें वो तो एक जगाए यहां तक कह देते हैं कि आप अगर संभव हो साड़े नौबजे के अंदर ही लंच करें माने ब्रेकफास्ट गायव नाश्ता छोड़े हैं सीदे ही भोजन करें यहां तक वो कहते हैं वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नौबजे तक अगर आपने भरपेड भोजन किया है तो इस मैंसे जो कुछ भी बनेगा वो एक-एक बूंद, एक-एक अंद का टुकड़ा, एक-एक दाने का टुकड़ा आपके शरीर के लिए उप्योगी होगा क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि सुबह साथ बजे से, आपके हिसाब से मैं कह रहा हूँ, साथ बजे से साड़े नो, जठर अगनी बहुत तीवर होती है बागबटजी ने एक और रिसर्च किया था, कि शरीर के जो अलग-अलग अंग हैं, जैसे हिरदय है, और जैसे जठर है, जैसे किड़नी है, जैसे लीवर है, इनके काम करने का अलग-अलग समय है जठर अगनी के काम करने का सबसे अच्छा समय है साथ से साड़े नो सूर्योदै से डाई घंटे तक फिर इसी तरह से हिर्दै हिर्दै के काम करने का समय है सबसे जादा ब्रह्मु महूर्त से डाई घंटे पहले ब्रह्मुर्त आप समझे चार साड़े चार तो दो सवा दो बजे डेड़ बजे से लेकर चार बजे के बीच में हर्ट सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है और सबसे ज़्यादा हर्ट अटेक उसी समय में आते हैं किसी भी डाक्टर से पूछ करें जब सबसे ज़्यादा सक्रिय होगा तो हिर्देगा घात वी इसी समय होगा इसलिए नाइंटीनाइन परसेंट अरली मॉर्णिंग्स में ही होते हैं क्योंकि हिर्दय के काम करने का उस समय सक्रियता सब्से ज़्यादा इसी तरह हमारा लीवर है, इसी तरह किड्नी है, इसकी पूरी एक सूची मैंने बनाई है, बाहर पुस्तकों में है, इसलिए विस्तार में मैं नहीं जाता, संकेत के लिए आप से कह रहा हूँ कि हर शरीर के अंग का काम करने का एक निश्चित समय है, प्रकरती ने तै किया है, उसको बगवान ने तै किया है, तो आपका जठर अगनी है, ये सबसे अच्छा साथ से साड़े नो, तो आप भरपेट खाना खाईए, ठीक है, फिर आप बोलेगे जी दुपहर को भूख लगी, तो थोड़ा और खा लीजे, लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि सुबह का खा सबसे ज़्यादा, अगर आज की भाशा में मैं कहूं, तो आपका जो ब्रेक फास्ट है न, वो हैवियर से हैवियर होना चाहिए, भारी से भारी, ब्रेक फास्ट, जितना खाते हैं, ज़्यादा भी खा लीजे, कोई फरक ने पड़ते, सुबह के नाश्टे में भरपेट ख कर दीजे और रात का भोजन, दुपहर के भोजन का एकतिहाई कर दीजे। अब सीदे से मैं कहता हूं, अगर आप सबेरे च्छे रोटी खाते हैं, तो दुपहर को 4 ले लिजिए, और शाम को 2 ले लिजिए, अगर आपको अलू का पराथा खाना है, या गोभी का पराथा ख खाओ मूली का पराठा काओ जो आपको को हैं हालांकि जेन आट आलो का पराठा है निशिद है फिर अगर जो जैन नहीं है उनके लिए है आपको जो जाधा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाकि मैं कहता हूँ जो चीज सबसे ज्ञादा पसंद है वो सुनसा खहो रबड़ी खानी है तो पसंद है तो सुनसा गा। इमरती खानी है तो सुबह खाओ, जो भोजन आपको सबसे ज़्यादा पसंद है वो सुबह खाओ, पेट भरके खाओ, वो ये कहते हैं कि इसमें छोड़ने की जरूरत नहीं है, पेट भरके खाओ, तो पेट की संतुष्टी हुई, मन की भी संतुष्टी होती है, और बागमट से या एंजाइम से संचानित है मन को आज की भाषा में डॉक्टर्स लोग जो गिनते हैं ना हाला कि वो है नहीं लेकिन उन्होंने जो कहा है वो पीनियल करता है भोजन में एक तो पेट भरना है और एक त्रप्त होना त्रप्त करेगा तो पीनियल ग्लेंड आपकी सबसे ज़्यादा सक्रिय है तो जो भी रस और एंजाइम चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन से त्रप्त ही नहीं है तो गड़वड होती है पीनियल ग्लेंड और पीनियल ग्लेंड की गड़वड़ी पूरे शरीर में पसर जाती है और आपको तरह तरह के रोगों का शिकार बना दे अगर आप तरप तो भोजन नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चत रूप से दस बारे साल के बाद आपको मानस क्लेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफ्रेनिया की शिकार हो सकते हैं डिप्रेशन की शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बीमारियां हो सकती हैं बागवटी जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं है तो 27 तरह और पेट के भरने का सबसे अच्छा समय सवेर्य का ही है अब मैंने ये बागवटी जी के सूत्र को चारों तरफ देखना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मनुष्य को छोड़कर जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है मनुष्य को छोड़कर क्योंकि म उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है और भर पेट खाती है छे बजे के आसपास आप राजिस्थान में निकल जाओ गुजरात में निकल जाओ सब चिडिया अपने अपने काम पे लगी हुई है खाना खाने में खूब जम के खाती है और पेट भर गया उसके चार घंट और बेड़ गधा घोड़ा सब सुबह उटते ही खाना काना शुरू करेंगे ओ पेड़ भर के खाएंगे चख के खाएंगे फिर दुपहर को आ रहा हूं करें तो ये सारे जानवर सारे जीव जन्तु आप सांप को देखो बिच्छु को देखो कीड़ी को देखो चीटी को चींटे को देखो, सब जानवर, सब जीव जन्तु जो हमारी आँखों से दिखते हैं, जो नहीं भी दिखते हैं, ये सब का भोजन करने का समय सबेरे सूरियोदे का ही है, सूरियोदे के साथ ही ये सब भोजन करते हैं, इसलिए ये हमसे जादा स्वस्त रहते हैं, मैंने आपक एक ही अंतर है कि उसको पूछे आपको नहीं है बाकी सब कुछ है कि आपका हिरदय बंदर का हिरदय आपका लीवर बंदर का लीवर आपकी किड्मी बंदर की किड्मी सब कुछ समाने मां का गरभाश है बंदरिया का गरभाश है सब समाने एक ही अंतर है उसको पूछे आपको भहां रहते हैं बहुत बड़े प्रोफिसर हैं मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं। उन्होंने एक बड़ा गहरा ostoaurus कियां। उन्होंने कहा कि मैंने जिंदकी भर मनें पंद्रे सोले साल उन्होंने एक कि बंदर को बीमार बनाओ क्योंकि उन्होंने बहुत सारे वेग्यानिकों से यह सुन रखा है कि बंदर बीमार नहीं होता और बीमार होगा तो मरेगा ही जीवित नहीं रहेगा तो बंदर को बीमार बनाओ तो उन्होंने तरह तरह के वाइरस और वेक्टीरिया बंदर को डाल और मेंने का के आपने ये बता दिया कि ठीक है बंदर को कुछ नहीं हो सकता, वो कहते हैं कि मैंने बहुत कोशुशिश किया, कि उसके बलड का कॉलेस्टरॉल बढ़ा दो, बढ़ता ही नहीं। तब उन्होंने एक दिन रहस्य की बात बताई वो आपको भी मैं बता देता हूं कि बंदर का जो ब्लड है ना उसका आरेच फेक्टर दुनिया में सबसे आदर्श है और आपका आरेच फेक्टर जब नापता है ना कोई डॉक्टर तो बंदर से ही कंपेर करता है वो बताता है नहीं आपको ये अलग बात है कंपरीजन बंदर से ही होता है कारण उसका है कि उसको कोई बीमारी आ नहीं सकती ब्लड में कॉलेस्टरॉल बढ़ता नहीं ट्राइगलिसराइट कभी बढ़ता नहीं डाइविटीज कभी होती नहीं शुगर कितनी भी बाहर से नहीं कुछ अपने मरीजों को कहा कि देखो बढ़िया बंदर की तरह से खाओ माने सुबह सुबह भर पेट खाओ तो उनके कई मरीज हैं जिनों पर उन्होंने एक्सपरिमेंट किया और वो मरीज बताते हैं कि जब से उन्होंने सुबह भर पेट खाना शुरू किया किसी की diabetes माने sugar कम हो गई किसी का cholesterol कम हो गया किसी के घुटने का दर्द कम हो गया किसी के कमर का दर्द कम हो गया किसी का कुछ किसी का कुछ gas बनना बंद हो गई पेट में जलन होना बंद हो गई नीद अच्छी आने लगी वगएरा वगएरा सारे improvement वो बोलते हैं होते हैं तब से और यह बात वागवट जी साड़े 3000 साल पहले कहते हैं कि सुबह का खाना सबसे अच्छा भूहने सबसे जादा खाना है सबसे अच्छा खाना है जो भी स्वाध आपको लगता है वह सुबह ही खाई तो सुबह का खाना फिक्स करिए समय तै करिए तो समय मैंने आपको बता दिया सूरज हुगा और धाई गंटे तक मैंने साड़े नौ बजे तक जादा से जादा दस बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए और यह भोजन तभी होगा जब आप नाश्ता बंद करेंगे यह नाश्ता हिंदुस्तानी चीज लेंगे यह अंग्रेजों की है और आप जानते हैं हमारे चक्कर क्या चल गया नाश्ता थोड़ा कम करेंगे लंच थोड़ा जादा करेंगे डिनर उससे भी जादा करेंगे सवा सत्या नाश एकदम उल्टा से कुछ और नाश्टा सबसे कम यह अंग्रेज और अम्रीकियों के लिए नाश्टा कम है कारण पता है वो लोग नाश्टा हलका ही करें तो उनके लिए अच्छा है हमारे लिए नाश्टा जादा ही करना बहुत अच्छा है कारण उसका एक है कि अंग्रेजों के देश में सू सूरज के दर्षन होते और नहीं होते हैं यह सूरज के साथ सीधे संबंदेथे जैसे जैसे सूर्य इव्र और अगणी और जैसे जैसे सूरी कम होगा अगनी भी कम होगे तो यूरोप और अमेरिका में सूरज निकलता नहीं साल में 8-8 महीने बरफ पड़ती है माइनस 40 डिग्री सेंटीग्रेट तापमान होता है तो वहाँ जब सूरज है नहीं तो जठर में अगनी हो नहीं सकती तो वो नाश्टा है भी नहीं कर सकते करेंगे तो उनको तकलीफ हो जाए इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था अपनी आबो हवा अपना परियावरण अपना वातावरण अपनी तासीर इसको ध्यान में रखकर ही चले तो आपके देश की जो आबो हवा और तासीर है वो ये कि हर दिन सूरज निकलता है सुबह निश्चित रूप से निकलता है अगले दिन भी निकलेगा करोणों साल से निकल रहा है अगले करोणों साल तक निकलेगा इसलिए भारत में every morning is good morning सबी सुबह अच्छी है यूरोप वाले तरस्ते हैं गुड मॉर्निंग के लिए अच्छी सुबह होती नहीं वहां इसलिए हर एक आदमी दूसरे को विश करता है में आई विश यू टू है वे गुड मॉर्निंग वाले लोग हैं हमारे यहां तो एवरी मॉर्निंग इस फसे हुए हैं तो गुड मॉर्निंग से निकलिए नमस्ते में आईए नमशकार में आईए वड़कम में आईए यह गुड मॉर्निंग आपके लिए काम की चीज नहीं है और यह गुड मॉर्निंग जुड़ी हुई है आपके पेट से जितनी अच्छी सुबह होगी माने सू वज़े तक जादा से जादा फिर आप इसमें तर्क और कुतर्क मत करिए जी हमको दुकान जाना है हमको आफिस जाना है हमको दुनियादारी समालनी है किस के लिए इसी पेट के लिए ना ये दुनियादारी कर किस के लिए है आप इसी पेट के लिए ना तो पेट तो दुरु तो डॉक्टर को देने से अच्छा किसी गोशाला वाले को दे दीजे पेट दुरुस्त कर लीजे तो पेट आपका है तो दुनिया आपकी है यह आप जान लीजे इसलिए पेट को दुरुस्ती के जान वजे से एक बजे के बीच में जठर अगनी की तीवरता कम होना शुरू होती है तो उस समय थोड़ा कुछ हलका खाएं माने जितना सुबह खाया उससे कुछ कम खाएं तो अच्छा है ना खाएं तो और भी अच्छा है खाली फल खालें जूस पीलें दही पीलें मठा पी जी कहते हैं कि आपने एक चीज़ देखिया ना वह बहुत प्रकृती से सीखने की जरूरत है दीपक भरा तेल का दीपक आप जलाना शुरू करिए तो पहली लौँ खूब तेजी से जलेगी ठीक है और अंतिम लौँ भी तेजी से जलेगी बने दीपक जब बुझने वाला होगा तो बुझने से पहले वो बहुत तेज जलेगा यही पेट का भी नियम जठर अगनी सुबह सुबह बहुत तीवर होगी और शाम को जब सूर्यस्त होने जा रहा है तब भी तीवर होगी बहुत तीवर होगी तो कहते हैं शाम का खाना सूरज के नहीं स्वास्थे नहीं। अग्नी भी डूबी। तो वैसे तो जैन दर्शन में कायर अत्री भोज़न निशेद है। बागवटीजी भी यही कहते है। तरीका अलग है बस। आप हिंसा के लिए कहते हैं, वो स्वास्त के लिए कहते हैं, वो ये कहते हैं, शाम का खाना तो सूरज रूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता, गाय को खिला के देख लो, नहीं खाएगी, भैस भी नहीं खाती, खिला के देख लो, बकरी भी नहीं खाएगी, बकरा, गदे को खिला के देखलो खाता नहीं हाँ बिलकुल नहीं खाता आप खाते हैं तो आप अपने को compare कर लिजे कि किस के साथ हैं आप कोई जानवर कोई जीव राशी सुरज डूबने के बात खाती नहीं तो आप क्यों खा रहे हैं प्रकृती का नियम बागवटी जी कहते हैं पालन करिए वाने रात का खाना जल्दी कर दीजे सूरज के रहते रहते माने 5-6 बजे के आसपास आप के हाँ सूरज डूबता है 6 बजे या 6.30 बजे वही समय सबसे अच्छा है डूबने से पहले अब कितना पहले तो बागवर्टी जी ने उसका कैलकुलेशन दिया 40 मिनिट पहले सूरज डूबने का तर समय पता कर लीज़े चिन्नई में सूरज शाम को 7 बजे डूब रहा है तो 6 बज़ के 20 मिनट तक 6 बज़ डूब रहा है तो 5 बज़ के 20 मिनट तक ये हिंदुस्तान के किसी भी कोने में चले जाए सूरज डूबने से 40 मिनट पहले का ही निकलेगा तो चालीस मिनट पहले शाम का खाना खालीजे और सुबह का तो सूरज निकलने के ढ़ाई गंटे तक कभी भी खालीजे दोनों समय पेट भरके खालीजे फिर कहेंगे जी रात को क्या तो रात के लिए बागवट जी कहते हैं कि एकी चीज है रात के लिए कि आप कोई तरन पदार्थ ले सकते हैं जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है सादवी जी तो वो भी नहीं ले सकते हैं सादू तो वो भी नहीं ले सकते हैं लेकिन आप ग्रहस्ती लोग हैं तो इतनी छूट चाहें तो आप ले सकते हैं बागवट जी कहते हैं कि शाम को सूर्व डूबने के बाद मैंने आपको कल कहा था हमारे पेट में जठर इस्थान में कुछ ऐसे हार्मोन्स या इंजाइम्स या रस पैदा होते हैं जो दूद को पचाते हैं इसलिए वो कहते हैं सूर डूबने के बाद जो चीज़ खाने वाली है वो दूद है या पीने वाला है वो दूद है तो रात को दूद रख लीजे छे बज़े तक भरपेट खाना रख लीजे सुबह का खाना अगर आपने साड़े नो दस बज़े खाया तो शाम को छे बज़े खूब अच्छी सी भूक लगेगी फिर आप कहेंगे जी हम तो दुकान पर बैठे हैं छे बज़े तो डब्बा मंगा लीजे दुकान में डब्बा आ सकता है हाँ डब्बा आने में कोई तकलीफ नहीं है दुकान में आप 6 वज़े बैठे हैं डब्बा आपका आ सकता है और मैं आपको हाद जोड़ कर कह रहा हूं आप में से कोई भी डाइबिटिक पेशेंट है कोई भी अस्थमेटिक पेशेंट है किसी को भी बात का घंबीर रो गए आज से ये सूत्र चालू कर दीजे तीन महीने बाद आप खुद मुझे फोन करके कहेंगे राजी भाई पहले से बहुत अच्छा होगा शुगर लेवल कम हो रहा है अस्थमा मेरा पहले से कम हो रहा है ट्राइगलिस राइट चेक कर लीजे और ये सूत्र को शुरू कर पहले से कम होगा VLDL LDL आज चेक कर लीजे तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे बहुत तेजी से घटेगा HDL आज चेक करा लीजे तीन महीने बाद चेक करा लीजे बहुत तेजी से बढ़ेगा और HDL बढ़ना ही चाहिए LDL, VLDL कम होना चाहिए तो ये सूत्र बागवट जी का जितना संभव हो आप इमानदारी से पालन करिए वो आपको स्वस्थ रहने में बहुत मदद करेगा अब इसके आगे का एक सूत्र बागवटी जी कहते हैं कि जब भी आप खाना खाएं तो हर समय ये बात का ध्यान रखें हर समय कि दो ऐसी विरुद्वस्थुएं एक साथ ना खाएं जिनका गुण और सुभाव एक दूसरे के विपरीत है दो विरुद्वस्थुएं एक साथ कभी भी ना खाएं ये है सीधा सूधा सोब अब आप कहेंगे हमें पता नहीं विरुद्वस्थुएं क्या हैं मैं कुछ विरुद्वस्थुआं की सूची بتा देता हूं डिटेल सूची तो पागवट्टी जी ने बताई है एक सो तीन वस्तू हैं जो एक दूसरे के एक दम खिलाफ है एक सो तीन वस्तू है जैसे सबसे पहली वस्तू उन्होंने बोली है प्याज और दूद दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन है दूद और प्याज साथ में खाया तो बीसियों ब प्यूमारियां आएंगी तुचा की आपको सोराईसिस होगा आपको एक्जीमा होगा आपको खाज होगी आपको खुजली होगी अगर प्याज दूद साथ में खा रहे थो कभी भी ना खाए इसी तरह से कटहल कटहल को कटहल समस्ते जैक फूट दूद और जैक फूट कभी न खाएं दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन और दूद और ऐसा कोई भी फल साथ में न खाएं जो सिट्रिक एसिड प्रधान है सिट्रिक एसिड आप समस्ते संतरा मुसम्मी नारंगी अंगूर खटी चीज एक खटी चीज भगवान की बनाई हुई खटी चीज है दूद के साथ जानी दुश्मन है बागवट जी ने बहुत साल रिसर्च करके बताया एक ही खटा फल है जो दूद के साथ खाएं वो है आवला आवला ही एक फल है खटा है सिट्रिक एसिट भरपूर मात्रा में है विटेमिन सी भरपूर मात्रा में है केलशियम उसमें भरपूर है यही एक फल है जो दूद के साथ जरूर खाएं बाकी कोई फल जिसमें खटा पन है वो दूद के साथ ना खाएं आम भी आम अगर खटा है तो दूद के साथ ना खाएं मीठा है तब ही खाएं आम और दूद करी दोस्ती बहुत जबरजस्त है लेकिन खटे आम की दूट से दोस्ती नहीं है मीठा आम एकदम मीठा आम पका हुआ आम उसी को दूद के साथ खा सकते हैं एक और उन्होंने गिना है वैसे तो आप जेन हैं तो ये बात आपके लिए लागू ही नहीं होती लेकिन जैन नहीं है इसलिए कह रहा हूँ तो कभी भी शहद और घी एक साथ ना काएं दुनिया का सबसे खराब जहर है ये शहद और घी शहद घी साथ में ना काएं शहद खाना है तो घी ना काएं घी खाना है तो शहद ना काएं इसी तरह से उड़त क दाल और दही गलती से भी साथ में ना खाएं। उड़त की दाल. वैसे तो मैंने कल बोला था दूइदल. दूइदल में सबसे खतरनाक है उड़त की दाल. उड़त की डाल के बारे में जितनी भी रिसर्चिस भारत में हुई हैं वो ये कहती हैं कि ये डालों की राजा है इसलिए ये अकेला ही खाएं इसके साथ दही नहीं खा सकते उड़त की डाल के साथ डालों की राजा है राजा अकेला ही रहता है ऐसा कहा जाता है तो कहते हैं उ विदल में हैं दही तो ना खाएं लेकिन कोई मजबूरी में खाना है तो उपाए मैंने बताया था कि दही गरम करके खाएं मने दही में भगहार लगा के खाएं ताकि तासीर गरम हो जाएं उसकी या मठा गरम करके खाएं तासीर उसकी गरम हो जाएं लेकिन मेरी आपको विन च्परीमेंट किया मैंने कहा कि चलो खाके देखते हैं आगवट जी न का ना खाएं के देखिए किया होता है श्रीव तो मैंने खाने से पहले मेरा ट्लद प्रेशर चेक किया और तो मेरा ब्लड प्रेशर 22-25 लजा ads था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि रोज रोज अगर मैं यह खाने लगूं उड़त की दाल और दही उड़त की दाल तो हंड्रिट परसेंट छे-ाठ महीने में हर्ट अटेक आई जाएगा इसका मतलब माताओं बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है दही बड़ा कभी भी नहीं क्योंकि दही बड़ा में उड़त की दाल का बड़ा है तो दही बिल्कुल नहीं अगर आपको दही बड़ा खाना ही है तो मूं की दाल का मुंग की दाल का बड़ा है दही बगार कर या मठा बगार कर आप ले सकते हैं उड़त की दाल का बड़ा अगर बनाया है तो दही के साथ तो गलती से भी नहीं उड़त की दाल का बड़ा सीधे चट्नी से खा सकते हैं दही से नहीं और अगर शादी व्याह है आपके घर में तो मीनू बनाते समय ध्यान रखें कि महमानों को उड़त की डाल का बड़ा और दही ना फरोसें नहीं तो दोहरे पाप के भागीदार बनें आप अपना तो नाश करेंगे या आने वालों का भी नाश करेंगे और अतिती देवता है उसको जहर ना खिलाएं तो ऐसी एक सूची है मैंने तो आपको चारपाँ चीजे बताई हैं विस्तार से आप पुस्तक में देख सकते हैं वो सूची ये कहती है एक सो तीन वस्तौओं की ये चीज इसके साथ ना खाएं तो बागवटी जी कहते हैं दो विरोधी चीजे हैं साथ में ना खाएं और वो कहते हैं कि अगर आप में ये सूत्र धारण कर लिया तो जिंदगी वर आप निसंग कोच बिना किसी रोक के जीवन बिता सकते हैं तो आज का एक सूत्र मैंने बोला फिर ये दूसरा सूत्र हुआ अभी तीसरे सूत्र पर चलता हूँ आज का बागवटी जी कहते हैं कि खाना आप जब भी खाएं जब भी खाएं तो उसको जमीन पर बैठ कर ही खाएं जमीन पर बैठ कर खाएं मैं जैसे बैठा हूँ ना इसको आयरुवेद की भाषा में कहते हैं सुख आसन ये आसन में खाना खाएं क्यों खाएं जी प्रशनाएगा आपके मन में तो बागवटी जी समझाते हैं कि जब आप इस आसन में बैठते हैं सुख आसन में तो आपके शरीर का जो जटर है न ये जो है सबसे ज़्यादा तीवर है और इस आसन में इसकी तीवरता हम पमेशा मेंटेन रहते आप उभी कुरसी पर बैठें के इसमें तीवरता घरती और घुड़े हो जाएं तो कूल कम हो जाएग करण क्या है आप शरीर के बारे में थोड़ा जानते हैं, हमारे शरीर में कई चक्र हैं, एक चक्र जो है न, ये जो पीछे है, जहां पर आपका hip joints और आपका ये जो मन का होता है, जहां मिलते हैं, वो सबसे महतुपूर्ण चक्र है, ये प्रदीप्त होता है तबी, मन दीप्त होता है जब इन पर बैठके ही खाएं और वो यह कहते हैं कि भोजन की जो थाली है वो आप बैठें उससे थोड़ा उपर रहे मानि पट्टा रखके या स्टूल रखके थाली उस पर ऐसे बैठके खाएं बागवटी जी ने और एक बात कहिए कि सबसे अच्छा तो यह है सुखासन जिसमे आप बैठकर खाना खाएं वो कहते हैं और एक आसन है जिसमें आप खाना खा सकते हैं बाकी किसी में भी लिए वो गाय का दूद जब निकलते हैं कैसे बैठते हैं बस उस इस्थिती में भी आप खाना खा सकते हैं उकडू गाय दूद निकालने का जो इस्थिती है बैठने का उस स्थिती में बैठके आप खाना खा सकते हैं लेकिन वो आपके लिए नहीं है इसको ध्यान से सुन लीजे क्योंकि आगे उन्होंने एक वाकिलिक दिया कि जो शरीर श्रम जादा करते हैं जो शरीर श्रम जादा करते हैं जैसे किसान जैसे हमारे कारीगर मजदूर उनके लिए उकडू बैठकर खाना खाना सबसे अच्छा खाते भी हैं माने वो चेले हैं सब बागवट के और आप जो शरीर श्रम कम करते हैं आपके लिए इस आसन में बैठकर खाना खाना अच्छा अब आप आस से एक अब्जर्वेशन कर लीजे कि जितने लोग इस बात से परिशान है कि उनका पेट आगे निकल आया है वो इस आसन में बैठके खाना खाना शुरू कर दें और तीन महीने के बाद फिर देखें तो उनका पेट पहले से कम ही होगा आगे नहीं आएगा और ये जो डाइनिंग टेबल पे बैठके खाना खाएंगे पेट आगे निकलता ही जाएगा क्योंकि कुरसी आपके लिए बनी नहीं है ये अंग्रेजों के लिए बनी है अंग्रेजों के लिए कुरसी इसलिए बनी है कि ठंड बहुत है न तो joints कडक रहते हैं उनके सभी joints कडक होंगे कठोरता आएगी आपके अगरमी बहुत है तो आपके joints में flexibility है तो आप अपनी तकलीफ को कम करने के लिए कुर्सी का अविश्कार किया है आदे तो बैठें पूरे नहीं बैठ सकते तो वो आपके लिए नहीं है कुर्सी यह अंग्रेजों की देन है तो मेरी आपको विंती है कि डाइनिंग टेबल पर खाना ना खाएं तो आप कहेंगे जी ले लिय पंगया तो बहुत सारा कचरा भर का आपने घर में क्या करेंगे उसका हमको हिंदूस्तानियों को पिछले 60-70 साल में या 100 साल में एक गजब बीमारी हुई है दुनिया भर का कचरा घर लाके रखना हां यह तनी खराब बीमारी आईए हमको कि बिना सोच बिना समझे कचरा नाला के घर में रखना रसोईयों में मैं घरगों में जाता हूं ना टीन तप्रे के इतने डब्बे होते हैं खाली हैं फेकेंगे नहीं सम्हाल के सम्हाल के सम्हाल के कब काम आएंगे मालूम नहीं लेकिन वो भरते ही जाते हैं भरते ही जाते हैं रसोईयों में इतने डब्ब पता नहीं कभी काम आजाए और वो कभी 60 साल में भी नहीं आता, 100 साल में भी नहीं आता, तो उसी कच्रे में मैं गिनता हूँ आपकी डाइनिंग टेबल, अब आप ज़रा हिसाब निकालो जी यह आपने लाके रखी है डाइनिंग टेबल, मान लो यह 100 स्क्वेर फिट की है, 10 पचास स्क्वेर फिट आपने घेर के रखा है जरह जोड़ लो ना तीन हजार में पचास का गुड़ा करके और रोज का हिसाब निकाल लो तो एक को खरीदा तब आपने पैसा बरबाद कर दिया अब इसको जगए को घेर के बरबाद कर दिया है तो अगर बंसे के तो डाइनिंग टेबल निकाल ने नहीं निकाल सकते तो कोने में रख दे सकते आप अफरी बात चैpower कोछटो से आएक बात करो में नहीं आपको उससे छूटता नहीं है तो बागवटे जी तो मना करते मैं उसमें एक सजेशन दे रहा हूं कि जैसे मैं आसन में बैठा हूं कुरसी पर भी ऐसे बैठ जाए आलती-पालती मारके फिर खाली जाए लेकिन अच्छा तो नहीं है लेकिन बीच का कोई रास्ता तो है अब ये निकले कैसे तो आप उसका अगर सच में उप्योग करना चाते हैं तो डाइनिंग टेबल पर कुरसी पर ऐसे बैठ जाए आसन मारके आलती-पालती मारके फिर खाली जे और नहीं है अगर डाइनिंग टेबल तो बहुत सुखी है मतला ये मेरी तो विंती है मतला ये उसक खाना जब दुपहर को खाएं और सुबह खाएं सुबह और दुपहर ये दो बात वो ये कहते हैं कि दुपहर और सुबह का खाना खाएं वैसे तो वो कहते हैं दुपहर का ना खाएं दुपहर का खाना सबेरे खाएं लेकिन अगर आप खाही रहे हैं तो वो ये कहते हैं कि तुरंत विश्रांती लें, खाते ही विश्रांती लें, खाते ही आराम करें, काम कोई ना करें, सुबह का खाना अगर दस बजे खाया, या बारे बजे खाया, या ग्यारे बजे खाया, तो खाते ही विश्रांती लें, कब तक? 20 मिनट, 20 मिनट विश्रांती लें, और उसको उन्होंने explain किया है कि वो विश्रान्ती जो होनी चाहिए वो आपके शरीर को जो बाया हाथ है इसको नीचे करके दाए हाथ को उपर करके वामकुक्षी अवस्था में लेटे है अब वामकुक्षी को सरल भाशा में समझाता हूँ भगवान विश्नु को लेटे विश्नु भगवान शेशनाक पर लेटे हुए वो वामकुक्षी की अवस्था है खाना खाने के बाद हमेशा दुपहर को और सुबह इस अवस्था में जरूर लेटे है क्यों लेफ्ट साइड है आप जानते हमारे शरीर में दो नाडिया है वैसे तो तीन है तीन नाडिया एक चंदर नाड़ी है एक मद्दे नाड़ी है यही भोजन को पचाने में मदद करती है सूर नाड़ी तभी चलती है जब आपकी चंदर नाड़ी कम हो भोजन पचाना है सुबह का और दुपहर का सूर नाड़ी तीवर होनी ही चाहिए तो लेफ्ट साइड में लेटो तो लेट तो ही शुरू हो जाए बीस मिनट जरूर लेट है फिर आप कहेंगे जी नीद आ गई तो बागवटी जी कहते हैं ले लो एक जपकी वो ये कहते हैं रोको मत इस नीद को जो सुत्रो नो ने लिखा है कि दुपहर भोजन के बाद या सुबह भोजन के बाद अगर आपको के बाद इस विश्रांती ले ले लें 20-40 मिनट तो अगले आधे दिन काम करने को बहुत इनरजी आपके पास आएगी आप चाहें तो आज ही करके देख लें मैं इस सुत्र को वैसे कल विस्तार से समझाने वाला हूं कि शरीर के चौदे वेग होते हैं वेग उनको कभी भी रोक है नहीं उसमें जिद्रा है नीद जो है ना ये एक वेग है तो वो कहते हैं कि दुपैर के खाने के बाद अगर आलस से आ रहा है तो ये स्वाभाविक है क्योंकि खाना खाते ही जठर अगनी प्रदीप्त होगी अगनी प्रदीप्त होने के लिए मैंने आप से कल समझाया था ना बलड की जरूरत पड़ेगी तो शारे शरीर का खून पेट में रहता है जब तक खाना पचता है तो बाकी अंगों को खून की कमी है तो प्रेशर बढ़ेगा सारा खून एक जगे आएगा तो दूसरे अंगों पर तकलीफ आएगी कि नहीं तो brain को pressure आता है तो brain relax होना चाहता है इसलिए भोजन के बाद आपको सुस्ती आएगी ही ये प्रकरती का नियम है तो आप ले लेना उस नीद को छोड़ते क्यों है बहुत कीमती है लोगों को मिलती नहीं गोलिया खाते हैं फिर भी नहीं आती करोण और उपए लेने वालों को मैंने देखा है आती नहीं है नियर आपको आ रही है तो बात बहुत सुखी है तो आप दुपहर की जपकी लेल है मैं आपको और एक छोटी सी जानकरी बताओं कि बागवट्टी जी के इस सूत्र पर यूरोप और अमेरिका में बहुत research हो रही है आज कल आज कल आस्ट्रेल या तीनों देश की सरकारें 2008 में कानून बनाने जा रही है कानून बनने जा रहा है कि हर एक करमचारी को लंच के बाद जफ्की लेने के लिए ब्रेक देना कंपल सरी है तो सभी कंपनियों को और आया है सरकार का कि अपने ओफिस की डिजाइन इस तरह से करो कि कोई भी जन कम्पणियों में यह चल रहा है सिलसिला मैंने उन से इमेल से कांटेक्ट किया कि भाईा यह तुम को कहां से याद आ गया ये तो बाग मटटे जी साड़े-टीन हजार साल पहले कहके गए तो उन्होंने का ये आप किया साड़े तीन हजार साल पहले था हमारे याँ अब पहुंचा है हमको अब पता चला है हमने इस पर रिसर्च शुरू किया है तो उन्होंने ये महसूस किया है कि जिन करमचारियों को दुपेर खाने के बाद वो जपकी लेने की छूट दे रहे हैं उनकी काम करने की efficiency तीन गुना बढ़ गई है एफिशेंसी बढ़ रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि पहले से और घर में भी सबसे मुश्किल काम है बच्चों को बढ़ा करना मैं मानता हूं दुनिया में इससे बढ़ा कोई काम ने तो आपको काम तो घर में भी है आप भी भोजन के बाद एक जपकी लेने का नियम बना ही लो सब काम छोड़कर जपकी ले लो आप क्योंकि मैं आपसे ये कह रहा हूं मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आपके शरीर के स्वस्थ रहने से ज़्यादा बड़ा कोई काम नहीं है दुनिया जो आपका शरीर दुरुस्त रहेगा तो घर आगे भी ठीक से चलता रहेगा इसलिए कोई संकोच नहीं कोई लिहाज नहीं को आपने दुपेर का खाना खाया जपकी ले ही लो 20 मिनट से 40 मिनट जिंदगी आपकी सुखी रहेगे जिंदगी भर आप सुखी रहेगे इसमें कोई शरम की बात नहीं है ये शरीर की जरूरत है जैसे भूख लगती है तो हम खाना खाते हैं इसमें क्या शरम करते हैं वैसे ही blood pressure बढ़ता है और brain को ज़्यादा pressure बरदाश्ट नहीं है तो नीद लेना ही शरीर के लिए अच्छा है तो आप ये कर लो पुर्शों के लिए भी मेरी विंती है आप कहेंगे जी दुकान में विवस्था नहीं कुछ बना लो आगे पीछे कुछ तोड़ ताड़ के ऐसी विवस्था कर लो कि खाते ही पैर सीधे करने को कुछ तो हो जाए आप कहेंगे जी बैंक में काम करते हैं बीमा कंपनी में काम करते हैं तो मैं अमेरिका यूरोप की उन कंपनियों की लिस्ट दे देता हूँ जहां पर ये नियम बन चुका है आपके बैंक और बीमा वालों को वो लिस्ट दिखा दो कि जब ये अमेरिका और कनाड़ा और ब्रिटेन और और उस्ट्रेलिया और नियूजिलेंड में कानून बन सकता है तो हिंदुस्तान में क्यों नहीं बागबट तो हिंदुस्तान के थे तो आपकी बैंक और बीमा कंपनियों में भी कोशिश करो लेकिन आपको मालूम है ये जो हमारा बी पी ओ सेक्टर है यहां तो हो गया है गुणगाओं में चालू हो गया उन्होंने चालू कर दिया दुपहर को खाने के बाद जबकी लेने की छूट देना शुरू कर दिया तो अगर वहां हो रहा है बी पी ओ सेक्टर में आई टी सेक्टर में तो सब जोगे हो जाएगा धीरे धीरे यह आ जाएगा अब मैं आपको एक उल्टी बात कहता हूँ गुजरात में जाता हूँ मैं राजिस्थान में जाता हूँ जैपुर जैसे शहर में राज़कोट जैसे शहर में तो दुपहर को सारा बजार बंद रहता है राज़कोट में हजारों करोड का बिजनेस होता है क्या पूरबंदर क्या राज़कोट क्या जामनगर क्या जूनागर क्या हम्रेली दुपहर को बजार खुले गई नहीं और मैंने तो ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि ग्राहक आके खड़ा करोणों रुपए लेखे सेट जी कहेंगे जी शाम को आना चार वजे के बाद अरे सेट जी मेरे पास बैग बराय रूपियों का शाम को ले आना मुझे अभी इतनी फुरसत नहीं है मैं नीद ले रहा हूँ बहुत सुखी लोग हैं समय का सही सद उपयोग कर रहा है अब कुछ लोग गालिया देते हैं क्या मिकम में लोग हैं दुपहर को सोते हैं सो नहीं चाहिए पूना में आप चले जाए पेशवाई के जवाने से पूना के लोग दुपहर को खाने के बाद जरूर नीद लेते ह इसके लिए बहुत प्रचार किया था बागवट के इस सूत्र का तो वहां भी है पुना में भी है जो पुराने शहर है ना हिंदुस्तान में हर जगे ये देखने को मिलेगा दुपएर के खाने के बाद सब जबकी लेंगे ही तो करनाटिक में भी है ता मिलना डूका मुझे मा सूत्र है आगे का वह यह कहते हैं कि दुपहर और सुबहर के खाने का अगर आपने नीज लिया है खाने के तुरंबार तो रात का भोजन माने शाम का भोजन रात से मतलब हमेशा शाम द्यान रखना तो शाम के भोजन के बाद कभी भी विश्रांती नहीं लेना उल्टा है सुबह का भोजन किया तब तो विश्रांती जरूरी है शाम का भोजन किया तो दो घंटे तक विश्रांती नहीं लेना दो घंटे माने छे बज़े खाना खा लिया तो आठ बज़े ही जाना सोने के लिए उसके पहले में पांच बज़े खाया तो साथ बज़े दो घंटे त तो शरीर की बायो केमिस्ट्री पूरी बदल जाती है सुबह और शाम सुबह कच तरह के हार्मोंस हैं शाम को दूसरे तरह के हार्मोंस तो शाम के लिए वो अब्जर्वेशन करके कहते हैं कि कभी भी खाने के बाद तुरंत सोना नहीं अगर सोएंगे तो हर्ट अटेक, डाइ वो कभी भी एक्स्ट्रीम पे नहीं गए बागवट्ट जी, बीच में ही रहे, मिडिल मार्ग हैं, मद्धि मार्ग हैं, वो यह कहते हैं कि सुबह और शाम को अगर जो आप ये दोनों नियम पालन नहीं कर पाते, किसी कारण से, करें तो बहुत अच्छा, नहीं कर पाते तो आपको सोना नहीं है, किसी भी कारण से, कारण कुछ भी हो, तो वो यह कहते हैं, वजरासन में जरूर बैठ हैं, दस मिनट, वजरासन आप सब समझते हैं, यह ऐसे, पैर पीछे करके, बस, दस मिनट बैठ जाएए, खाने के बाद, सुबह भी, और शाम को भी, और प्राणा महर्शी पतंजली कहते हैं, महर्शी पतंजली बागवट के बाद के हैं, महर्शी पतंजली कहते हैं, कि अगर वजरासन में कोई बैठता है, तो शरीर बिलकुल वजर के जैसा ही होता है, वजर आप समझते हैं, एकदम कठोर, मजबूत, अब मैंने हिंदुस्तान के कई लो शरीर और अंग्रेजों की लाठी खाने को हमेशा तैया है वो वज़रासन की कृपा है गांदीजी कोई आसन नहीं करते थे कोई प्राणायाम नहीं करते थे सुबह घूमने जरूर जाते थे लेकिन हमेशा ये वजरासन में जब मौका मिला बैठ गए जब मौका मिला बैठ गए और गंटों गंटों तीन-तीन गंटे तो लोगों ने उनको देखा बिना हिले-डुले वजरासन में बैठ के चिट्थी लिख रहें किताब पढ़ रहें तो दस मिनट तो क्निवन तम करें ही जादा से जादा अगर आप कर सकें समय समय पर वजरासन में बैठते रहें तो शरीर की बहुत सारी क्रियाएं एकदम दुरुस्त रहते हैं यह तीन सूत्र हुए और एक चौथा सूत्र बता देता हमारे बागवट रिशी कहते हैं कि आ खाना खा रहे हैं तो खाना खाते समय आपका चित और मन दोनों शांत रहने चाहिए चित और मन दो अवस्थाएं चित की है मन की है मौडरन साइंस में न चित है न मन है वो ब्रेन की बात करते हैं माइंड की बात करते हैं माइंड अलग है मन अलग है ब्रेन अलग है चित अलग है तो चित और मन दोनों शांत रहें तो चित और मन को शांत रखने का क्या उपाय है तो शायद इसी के लिए हमारे देश में य खाने के पहले या इश्वर की प्रार्थना करें खाने के पहले अगर इश्वर की प्रार्थना आप कर रहे हैं कोई सूत्र बोल रहे हैं तो निश्चत रूप से आपके मन और चित्त में शान्ती आएगी तो खाने के पहले मन और चित्त को शांत करें बजन के द्वारा या तो भगवान की प्रार्थना के द्वारा कोई मंत्र के द्वारा कोई सूत्र के द्वारा जैसे आप करना चाहें वो करें और एक सूत्र बहुत महत दुका वैसे तो मैं परसों कहने वाला हूँ लेकिन आज मैं कह रहा हूँ इसलिए क्योंकि वो इससे जुड़ा हुआ है बागवट जी एक जगे लिख रहे हैं सूत्र में कि जब भी आप विश्रान्ती लें सुबह या शाम मने रात को सोई या दिन में सोई तो हमेशा दिशाओं का ध्यान रखके सोई अब यहां पर वास्तु गुज गया वास्तु शास्त्र वास्तु भी विग्यान है तो वो कहत आपको विश्रान्ती लेते समय सिर सूर्य की दिशा में रहे सूर्य की दिशा में पूर्व की दिशा और पाउं पश्चिम में रहे और वो कहते हैं कि अगर कोई बहुत मजबूरी आ जाए कोई भी मजबूरी के कारण आप पूर्व में सिर नहीं कर सकें तो दक्षिन में कर लें शाध हुए तो या तो इस्थ। और या साध हुए जब भी आराम करें लेटें तो सिर्म हमेशा पूर्व में ही रहें पाउं हमेशा पुष्टिम में रहें और कोई मजबूरी हो तो दूसरी दिशा है दक्षिन दक्षिन में सिर रखें उत्तर में पाउं आगे के सूत्र में बागवट जी कहते हैं कि उत्तर में सिर करके कभी भी ना सोएं उत्तर नौर्थ फिर आगे के सूत्र में लिखते हैं कि उत्तर की दिशा मुरत्यू की दिशा है सोने के लिए उत्तर की दिशा दूसरे कई कामों में बहुत अच्छी है, पढ़ना है, लिखना है, अभ्यास करना है, तो उत्तर में मुह रखके करें, लेकिन सोने के लिए उत्तर बिलकुल निशिद्ध है, अब बागवटी जी ने लिख दिया, मैंने देखना शुरू किया, जब से ये पढ़ा तो मैं गा तो पहला ही सुत्रों वो बोलते हैं, संस्कृत में, हर गाहों में पंडिजी, मृत का शरीर उत्तर में करो, मने सिर उत्तर में करो, पहला ही मंत्र है, पहला ही मंत्रों बोलेंगे मृत व्यक्ती का सिर उत्तर में करो, और हमारे देश में आरे समाज के एक संस्थापक रही स् सरस्वती उन्होंने बारत में जो संसकार होते जन्म का संसकार है गर्वधान संसकार yolk began Mog तो उन्होंने कुस्तक लिखी है संसकार विधी उसमें पहला ही सूत्र है vigilant के लिए तो उसमें वह किह कि सबसे पहले उम्रत व्यक्ति का सिरु उत्तर में करो उसके बाद विधी शुरू करो अब ये तो हुआ बागवट्ट जी का दयानन जी का वगरा अब मैं विज्ञान जोड रहा हूं इसमें ये मेरा अपना एक्स्प्लेनेशन है क्यों आज का जो हमारा दिमाग है न ये क्य क्यों के बिना मानता नहीं हां क्यों क्यों ऐसा करें कारण उसका बिल्कुल साफ है आधुनिक विज्ञान ये कहता है कि आपका जो शरीर है और आपकी जो प्रत्वी है इन दोनों के बीच में कोई बल काम करता है प्रत्वी और शरीर के बीच में इसको हम कहते हैं गुरुत ये दोनों सबसे ज़्यादा तीव रहें गुरुत्व आकर्शन के लिए प्रत्वी का उत्तर प्रत्वी का दक्षन एक चुम्बक की तरह से काम करता है गुरुत्व आकर्शन के लिए आपका जो शरीर है इसका ये है उत्तर सिर जो है ना शरीर का उत्तर है और पाउं दक्ष तो सिर का उत्तर और प्रत्वी का उत्तर आप अगर प्रत्वी में उत्तर की दिशा में सिर करके सो गए बागवट जी कहते हैं नहीं सोना मानलो सो गए तो आपका सिर का उत्तर और प्रत्वी का उत्तर उत्तर दोनों साथ में आए तो force of repulsion काम करता है विज्ञान ये कहता है force of repulsion माने प्रतिकरशन बल लगेगा तो आप ऐसे ऐसे समझो इसको कि ये उत्तर है और आपने उत्तर में सिर किया तो उधर से एक प्रतिकरशन बल आपके शरीर पर काम करेगा तो ये प्रतिक्रशन बल जब शरीर पर काम करेगा धक्का देने वाला बल तो आपके शरीर में संकुचन आएगा contradiction और शरीर में अगर संकुचन आया तो बलड प्रेशर पूरी तरह से कंट्रोल के बाहर जाएगा क्योंकि बलड को भी प्रेशर आएगा क्योंकि शरीर को प्रेशर आया ना तो शरीर में खून है खून को भी प्रेशर आएगा और अगर खून को प्रेशर है तो नीद आएगी ही नहीं मन में हमेशा धर्ड़ धर्ड़ चलती रहेगी हिर्दे की गती हमेशा तीवर रहेगी तो उत्तर की दिशा प्रत्वी की है जो नौर्थ पोल कहलाती है हमारे शरीर का उत्तर ये है सिर अगर ये दोनों एकी दिशा में हो force of repulsion काम करेगा प्रतिकरशन बल लगेगा शरीर में संकुचन आएगा नीद आएगी ही नहीं अब इसका उल्टा कर लो आपका सिर दक्षण में कर दो ठीक है प्रत्वी का दक्षण में आपका सिर कर दो तो आपका सिर तो नौर्थ हुआ और प्रत्वी का दक्षण हुआ साउथ हुआ तो आपका नौर्थ मने उत्तर और प्रत्वी का दक्षण ये दोनों एक दिशा में हैं तो force of attraction काम करेगा एक बल आपको खीचेगा और अगर आपके शरीर पर खिचाओ पड़ेगा मान लीजे आप लेटे हैं और ये प्रत्वी का दक्षन है और इधर आपका सिर है तो आपको खीचेगा अगर कोई तो शरीर थोड़ा सा बढ़ा होगा जैसे रबर खिचती है ना elasticity ऐसी शरीर में थोड़ा सा बढ़ा हो आएगा जैसे ही शरीर थोड़ा सा बढ़ा तो बॉड़ी में relaxation आ गया आप अंगड़ाई लेते हैं शरीर को तान देते हैं फिर क्या लगता है बहुत अच्छा लगता है क्योंकि शरीर को ताना तो उसके बाद शरीर में थोड़ा बढ़ा हो आया आप बहुत relax feel करेंगे तो इसलिए बागवट जी ने कहा कि दक्षिन में सिर करेंगे तो शरीर पर force of attraction है उत्तर में सिर करेंगे तो force of repulsion है force of repulsion में शरीर पर दबाओ पड़ता है force of attraction में खिचाओ पड़ता है खिचाओ और दबाओ एक दूसरे के विपरीत है दबाओ से शरीर में संकुचन आएगा तो खिचाओ से शरीर में थोड़ा सा फैलाओ आएगा तो फैलाओ है तो आप सुखी नीद लेंगे और उस पर दबाओ है तो नीद नहीं है इसलिए उन्होंने बहुत बहतरीन visualization दिय यह visualization मैं मानता हूँ जिंदगी के सारे मानसिक रोगों को खतम करने का अकेला है सूत्रे नीद अच्छी अगर ले रहे हैं आप तो समझ लीजे दुनिया में बहुत सारी चीज़ें आपके शरीर से बार भोजन अच्छा है नीद अच्छी है और क्या चाहिए तो आप नीद अच्छी लें ब्रेन हमेशा आपका फोर्स ऑफ अट्रेक्शन पे रहे इसके लिए दक्षिन में सिर करके सोना बहुत अच्छा और नहीं तो पूर्व में करना अब पूर्व क्या है पूर्व के बारे में प्रत्वी पर रिसर्च करने वाले सब वैग्यानिकों का कहना है क इसलिए पूर्व में सिर करके सोएंगे तो न्यूट्रल आप भी रहेंगे तो आसानी से नीद आएगी और अच्छी नीद आएगी पश्चिम का आप पूछेंगे जी पश्चिम के लिए अभी रिसर्च होना बाकी है बागबट जी मौन है उस पर कोई एक्स्प्लेनेशन देकर नहीं गए है और आज का साइंस भी लगा हुआ है कोई रिसर्च अगर आ गई तो मैं जरूर आप तक प्रिशित करूंगा कि के खिशाब से जो सूत्र में बात कर रहा हूं वह रिसर्च इस प्श्चिम पर कम हुई है पूर पर हो चुकी है दक्शन पर बहुत हो चुकी है उतरपर को सबसे ज्यादा हो चुकी है तो यह 3 देशाओं को ध्यान में रखना सोते सब. बादे में पूर्व में सिर करके सोँएं तो बहुत अच्छा, नहीं तो दक्षनमें. अब इसके आगे का सूत्र और भी मज़ेदार है. बहुत इंट्रिस्टिंग है. बागबट जी कहते हैं कि किन को पूर्व में सिर करके सोना और किनको दक्षन में उन्हें केटेगरी बना दे तो वो कहते हैं जो सादू हैं जो सन्यासी हैं जो ब्रह्मचरिका पालन कर रहे हैं जो ग्रहस्त जीवन नहीं जी रहे हैं जो दुनिया की मोह माया से दूर हैं इन सब को पूर्व में ही सिर करना हमेशा और जो दुनिया चला रहे हैं, घर चला रहे हैं, ग्रेस्ती चला रहे हैं, परिवार चला रहे हैं, पत्नी के साथ रहे हैं, बच्चों के साथ, उनको दक्षण में ही सिर करना, अब यहां बिलकुल क्लियर हो गया, अब कोई confusion नहीं रहना चाहिए, आप जितने लोग हैं, सब अपना परिवार चलाने वाले घर गरहस्ती चलाने वाले दुनिया चलाने वाले लोग हैं तो आप तो आज ही अपने बैड की पोजिशन बदलो दक्षण में सब के सिर्व होने चाहिए बैड के और मेरे जैसे लोग जो शादी नहीं करते ब्रह्मचारी है वगरा वगरा इनको पूर्व में ही सोना सादू जी सादवी जी जो भी है जिनको अपने जीवन में नेश्टिक ब्रह्मचारी का पालन करना है सादू मातमसंत इनको पूर्व में ही सो ना है सिर रखके और आप जैसे लोग जिनको घर रहती चलानी दक्षम अब यहां कोई कंफ्यूजन की इंजाइश नहीं है आप अपना याद रखो मैं मेरा याद रखता हूँ अच्छा आज के लिए इतने ही सूत्र अब आप सवाल पूछ सकते हैं सिर के लिए जरूर सुलाइए जिन बच्चों की लंबाई आपको कम लग रही है आप हमेशा उनका सिर दक्षिन में रखके सुलाइए थोड़े तीन-चार साल के बाद आपको खुद महसूस हो जाएगा लंबाई बढ़ती हुई दिखाई देगी कर दें कर दो आपने बठाता था सुफध उड़ पाने पीना चाहिए लेकिन जहन द्रम में यह वारताता है है कम से शुक्ष्म्स शुal पूछ लिया इसलिए पानी जो है सुक्ष्म जीव राशियों का संग्रह आप चाहें तो पानी में लेंस लगा के देखें करूदों करूदों सुक्ष्म जीव and the Geld Rocket try you मैं तो दिली नहीं करें पानी पीने कि समय सबसे ज़्यादा तीव्र होती है medicinal property ज़्यादा होती है इस लार की तो अगर आपने उठते से ही पानी पिया तो उसमें पूरी संभावना है कि ज़्यादा जीवराशी के हत्या होगी इसलिए जेन दर्शन ये कहता है अनावश्यक हिंसा से बचो हिंसा से बच सके हैं ये आदर्श है लेकिन अनावश्यक हिंसा से जरूर बचो अनावश्यक जरूरी नहीं है तो उसको हिंसा मत करो तो अनावश्यक हिंसा से बचने के लिए जेन शास्त्रों ने जेन आचारें न हो 88 मिनट क्या हो जाता है है आपके मुंकी जो लार है ना इसकी जो चारी यता है यह कम हो जाती है बहुत तेजी से कम होते हैं और इसकी चारी ऐका मुई एल के Creation जुसको आप करले जी में हो जीवराशी के मरने की संभावना अऊतनी कम हो जाती तो फालतु हिंसा से बचने के लिए जैन दर्शन ने ये कहा कि नवकार्शियों एक शब्द इस्तेमाल करते हैं हां तो यह उसके साथ उन्होंने जोड़ा वो और तालीस मिनट का कैल्कूलेशन बाग भट जी का भी है वो यह कहते हैं कि सुब्ध उठते ही अड़्तालीस मिनट तक अगर आप इंतजार करते हैं तो मुझकी जो लार है इसकी चारियता कम होना शुरू होती है तो उठते ही पानी पीने में अगर आप जेन दर्शन पा बैठे रहे हैं तो भगवान का नाम ले लो कि आप इश्वर का जाब कर लो मंत्र का जाब कर लो कुछ कर लो और फिर पानी पियो फिर उसके बाद आपकी दिन चर्या शुरू कर ले यह बीच का रास्ता मैंने बताया जी और कोई प्रश्ण हां आपने शहाद और घी के बिरुद्ध बताए शहद और घी हां जैसे जनम होता है तो बच्छे को सहद और गीग चटा जाता है एक ऐसा संसकार है तो वो कैसे जी यह जो संसकार है ना बच्चे को जनम लेते ही शहद गीच चटाने का इस संसकार को करते समय जो लोग है ना कुछ चीजों का ध्यान नहीं रखें तो तकलीफ है आयुर्वेद के हिसाब से अगर आप ध्यान नहीं रखते तो बहुत तकलीफ है आयुर्वेद ये कहता है कि शहद और घी बरावर मात्रा एक साथ कभी भी लेंगे तो जहर ही है लेकिन कुछ भारत में ऐसे समू है जो अपने बच्चों को ये करते हैं शहद और घी चटाते ह लेकिन सभी लोग भारत में ऐसा नहीं करते हैं बहुत सारे लोग नहीं भी चटाते हैं लेकिन जो चटाते हैं उनको मैंने पूछा ऐसे कुछ समू है बारत में जो चटाते हैं उनको मैंने पूछा तो वो मुझे एक इंटेलीजेंट उत्तर देते हैं और वो बागबट ज का भी सही है वो यह कहते हैं कि जी हमने शहद और घी साथ में चटाया तब जब उसमें गाय का मूत्र थोड़ा मिलाया था या गाय के गोवर का रस डाला था अब यह जो गाय का गोवर और गोवमूत्र की जैसी बात आती है तो तुरंद मेरे ख्याल में आता पंच गव्य बनाते हैं पंच अम्रत या पंच गव्य तो उसमें शहद और घी भी होता है लेकिन गोवमूत्र के साथ या गोवर के रस के स पिर हम लोगों ने थोड़ा काम किया गी है गो मुत्र अगर मिला दिया शहद और घी में तो क्या इसकी विश्कारकता कम हो गई तो बाद में एक कल या नहीं तो परसों मैं इस पर विस्तार से आने वाला हूँ कि गाए के मूत्र को मिलाते ही शहद और घी एक दूसरे के साथ मिलने को तयार है माने उनकी दुश्मनी कम है माने गाय के मूत्र में एक केमिकल है जिसका नाम है सल्फर ये सल्फर दुनिया का अकेला केमिकल है जो दो विश्के बीच में डालो तो दोनों को नीट्रल करता है लेकिन खुद का प्रभाव बढ़ाता है तो सल्फर बढ़ता है तो कुछ लोगो ये ना करें ये मेरी विंति है आप इसको बच्चे को अगर चटाना तो खाली घी चटा दें अगर चटाना तो खाली शहद चटा दें शहद और घी मिलाकर ना चटा एक ही कंडिशन है कि जब बच्चे को कोई ऐसा गंबीर रोग ना हो अगर मानलो कोई बहुत गंबीर रोग है जिसमें विश ही देना है मान लीजे कई रोग ऐसे हैं जिसमें विश दवा का काम करता है ऐसे कई रोग हैं जिसमें विश दवा का काम करता है उस कंडिशन में जरूर बच्चे को दिया जा सकता है जैसे एक बहुत खराब रोग होता है कई बच्चों को होता है जन्म लेते ही उनके शरीर का जो तवचा है ना उनका रंग बदलना शुरू होता है कई बच्चों को मैंने देखा एकदम तामई कलर के हो जाते हैं ये जो कौपर होता ने कौपर तामा तामर उसी रंग के बच्चे की इसकिन होना शुरू हो जाती है, उस बच्चे को जरूर शहद और घी ही चटाना पड़ेगा, नहीं तो ठीक नहीं हो, उसके लिए वो काम आए, तो अलग-अलग करिस्तितियों में, लेकिन सामन्ने बच्चे के लिए ये ठीक नहीं है उप लोगी में, जी. श्रीमान जी, आईरुवेदिक दवाओं के साथ, जो डाक्टर की दवाओं अभी चल रही है, तो उसको ले सकते हैं, बिलकुल मत लीजे, दवा जो है ना आप भरोसे से आईरुवेद की लीजे तो उसे ही आपको बहुत बड़े परिणाम मिल जाएंगे, एलोपैधी की दव पत्री के जैसे जमने की संका रहती है, या डाउट रहता है, अर्जुन की छाल से पत्री होने की शंका ना के बराबर है, पत्री होने की शंका एक ही चीज में है कि अगर आप चूना जादा खाएं तो, अर्जुन की छाल से आज तक मैंने नहीं सुना किसी को पत्री होई है क्योंकि अर्जुन की चाल में जो कैल्शियम है वह बहुत ही कम है और जो है वह बहुत आसानी से घुलनशील है वह आसानी से डाइजेस्स होता है पत्री होने की संभावना तभी है जब आप ज़्यादा चूना खाएं जी पेशाप करने के पस्याद पानी पीना ठीक है या पहले पानी पीना कल तक इंतिसार कर लीजिए इस नियम के लिए यह कल आने ही वाला है आप पूछिये जी क्या जी काड़ा काड़ा शाम को भी पी सकते हैं लेकिन सुबह सबसे अच्छा शाम को चाहें तो पी सकते हैं लेकिन सुबह सबसे अच्छा शाम को पीएंगे तो नुकसान तो कुछ नहीं है लेकिन फाइदा भी बहुत नहीं आएगा फाइदा सबसे ज्यादा काड़े का ल करते हैं सुबह उठते ही बहुत लोगों को होगी इसका नुकसान बताएं देखिए मैं एक ही मिनट में आपको बताना चाहता हूं कि चाय जो आप बनाते हैं उसमें चाय से ज़्यादा नुकसान है चीनी यह जो शुगर है न चीनी इसका चाय के साथ कोई मेल नहीं है अगर आप चाय पी रहे हैं मैसे तो मत पी हैं क्योंकि आपकी तासीर के अनकूल नहीं है चाय के जो केमिकल है न भारत के लिए उप्योगी नहीं है भारत में रहने वाले लोगों के लिए यूरोप और अमेरिका के लिए बहुत अच्छी है यही चाए हमारे लिए वो जहर है काफी तो और भी जादा गरम देशों में चाए काफी अच्छी नहीं है फिर भी अगर आप पी रहे हैं आप मानते हैं कि खराब है लेकिन क्या करें आदत से मजबूर है तो मैं तरीका बता देता हूं वो तरीका यह है कि चीनी की जगह गुड की चाय पी लीजेए कि क्यों पी लीजिए वो समझ यह गुड जो है ना छारी यह है और चीनी अना अमली यह है चीनी जब डिसिंटीग्रेट होती है तो उसके जो अंतिम परिणाम है वो एक एसिड के रूप में ही है और गुड जब ज़्यादा ही होता है और उस समय अमल वाली चाय और पिए जो चीनी मिलाई हुई है तो यह एसिडिटी ही बढ़ाईगी आपकी तो बहतर है कि आप चाय पिए तो गुड वाली पिए अब गुड वाली चाय जब पिएंगे तो दूद नहीं डाल सकते उसमें क्योंकि प्लब कृण सी एक बात मालें कि अगर काली चाय बूर डालकर पी रहें तो थोड़ा सा नीवू का रस डालें तो नीवू का रस डालें तो नीवू का रस मैंप इसको पीने से पहले पानी जरूर पिए वो नियम न भोले जी हाँ इसलिए मैंने बोला कि गुड़ में जो है न चार है और नीबू जो है ऐसे डिक है तो चार अमल मिलें तो न्यूट्रल होगा तो न्यूट्रल चाय हो जाएगी जब आप पिएगे मैंने चाहता कि चार ये तत्तु भी जा दुख और तकलिफ के पी सके और अगर आपको बंपाए तो होरे पत्ते की चाय अब आती दस्त आप मेंसे किसी के लिए भी अच्छी नहीं आपको अगर पत्त वाली होरे pens वाली चाई मिल रही है तो वह कम से कंझ इतना जरूर फाइदा है और ऐंटी ऑक्सिडेंटल प्रो थोड़ी बहतर है जी कई कई देशों में आपने देखा आए कि भोजन लेते हैं अ वजिवासन में बेटकर भोजन करसकते हैं आपके लिए उतना उनकूल नहीं क्योंकि आपको भोजन के बाद वजरासन करना अनुकूल है भोजन करते समय आपके लिए सुखासन या उकुडू बैठकर आसन वहीं अनुकूल है अब यह क्यों है एक दिन रुख जाईए परसों में एक्स्प्रेंट करने ही वाला हूँ और मैंने भी नोटिस किया है कि यहां के लोग भोजन लेने के बाद शहद लेना वाजब समझते हैं इसलिए क्योंकि डाइजिशन में हेल्प करता है लीजिए ना मैंने मना नहीं किया लेकिन जैन दर्शन का पालन अगर आप कर रहें तो मत लीजिए और अगर आप जैन दर् आएगे शहद जो है ना जीवराशियों का समू है और बड़ी मक्ही के शहर में शहद में ज्यादा जीवराशिया पानी कितना लेना चाहिए यह सब के लिए अलग-अलग है तो इसका सूत्र बता देता हूं हर व्यक्ति को कितना पानी पीना चाहिए आप अपना वजन यह वजन और साथ किलो वजन है तो दस से भाग दीजे इसमें तो च्योहाएगा और दो घटा दीजे तो आप 24 घंटे में चार आएगा दो घटा दीजे दो लीटर पानी पूरे दिन में फीसके हर व्यक्ति अपने वजन के हिसाब से पानी तै कर ले जितना वजन दसका भाग और दो घटा तीन हजार वर्षों में वागभट के बात को किसी ने अभी तक नहीं रखा और इतने वैदेराज हमारे इस देश में रहे उन्होंने भी हम तक ये बात नहीं पहुंचाई ये एक बहुत ही उलजन पैदा करने वाली बात मेरे मन में आई अब मुझे लग रहा है कि जहां कहीं भी वागभट जी रहे होंगे उनका मन बड़ा दुखी हुआ होगा और वो राजीव भाई के शरीर में प्रविष्ट कर गया है और आज 21 सदी के वागभट के रूप में हमारे सामने मौजूद हैं मैं आप सबसे आगरा करूंगे तालियों की गरगराट से उनका स्वागत करें परम पूजने साजवी जी को साधर वंदन महर्शी बागभट जी के सूत्रों पर जो पिछले चार दिनों से चर्चा हो रही है उन सूत्रों में आज मैं आपसे चिकित्सा विश्य की बात शुरू करूंगा मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि महर्शी बागभट कहते हैं कि जिन्दगी में 85 प्रतिशत बीमारियों को हर व्यक्ती स्वयम ठीक कर सकता है तो अब तक जो मैं बात कर रहा था कल तक वो 85 प्रतिशत वाला हिस्सा था इस मैंसे आपको कोई भी बात ऐसी नहीं लगी होगी जो किसी विश्यशक्य की मदद से करनी पड़े अब तक मैंने जितना भी आपको बताया है वो सब इतनी सरल और सहज बाते हैं जो आप स्वयम कर सकते हैं आज मैं आपको पंद्र प्रतिशत वाले हिस्से की बात करूँगा जो बचा हुआ पंद्र प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विश्यशक्य की जरूरत है वो वाली बात आप से शुरू करूँगा लेकिन आज आप महसूस करेंगे व्याख्यान खतम होने के बाद कि अरे ये पंदर प्रतिशत भी हम कर सकते हैं बागवट जी की यही खूबी है वो ये मानते हैं कि दुनिया का हर व्यक्ति विशेशग्य हो सकता है और वो ये भी एक जगह लिखते हैं कि मैं अखेला बागवट नहीं मेरे बाद और भी हो सकते हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति भी अपने शरीर का सुक्ष्म अबलोकन कर सकें अब्जर्वेशन सुक्ष्म माइक्रो लेवल पे वो सभी विशेशग्य हो सकते हैं तो विशेशग्य चिकित्सा के इस तर पर आज में उनका एक अध्याय आपके सामने लेता हूँ ऐसे उन्होंने लगबग चालीस से ज़्यादा अध्याय लिखे हैं उसमें से एक मैं शुरू करता हूँ बागवट जी ये कहते हैं कि जब विशेशग्य चिकित्सा की बात आए गंभीर रोग जैसे कैंसर है, डाइबिटीज है, अर्थुराइटिस है तो इसमें वो कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने ऐसी विवस्था बनाई है कि विशेश गंभीर रोगों की चिकित्सा भी आप बहुत आसानी से सहचता से कर सके उसमें से उन्होंने एक जगे लिखा है कि इस पूरे भ्रमांड में, पूरी प्रकरती में ऐसी कई चीज़ें हैं जो एक साथ वात पित्ट और कफ तीनों को ठीक करने की शक्ति रखती हैं, एक साथ बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं प्रकरती में जो वात, पित, कफ, तीनों को एक साथ ठीक रखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वात को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पित को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कफ को अच्छा रखेंगे वाद को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज़ जो आपके घर में है वो है तेल तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो वात को हमेशा समभाव में रखता है, समानता में रखता है, वात को बढ़ने नहीं देता, लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल, अब ये शुद्ध तेल उन्होंने लिखा साड तीन हजार साल पहले, आज के विशलेशन में अगर हम ध्यान दे, तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा सीधा तेल, कोई भी मशीन से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, उसमें कुछ नहीं मिलाया, मतलब non-refined tail non-refined tail अगर आप तेल खा रहे हैं तो बागभट जी का निवेदन है कि आप तेल शुद्ध खाईए माने refined tail मत खाईए double refined tail मत खाईए अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यही बोलते हैं कि refined खाओ, double refined खाओ तो आपको हिर्देगात नहीं आएगा वगरा वगरा यह जो refined tail है, मैंने इनको देखा है कैसे refined किया जाता है आप भी देख लें, कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को refined करने में 6-7 chemical इस्तेमाल होते हैं और double refined करने में बारे से 13 chemical इस्तेमाल होते है वो सब chemical मनुश्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोग शाला में बगवान का बनाया हुआ एक भी chemical तेल को refined नहीं कर सकता बगवान का बनाया हुआ ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंघरेजी में कहते हैं औरगicular औरगनिक एक भी chemical नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी chemical दुनिया में नहीं जितने भी chemical तेल को साफ करने के लिए उपियोग किये जाते हैं वो सब inorganic हैं और inorganic chemical ही दुनिया में जेहर बनाते हैं और उनका combination जहर की तरफ ही लेके जाता है आज की दुनिया में मौटरनिजम के नाम पर आधुनिक्ता के नाम पर जितने इन और्गैनिक केमिकल्स जगे-जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे-धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दे इसलिए रिफाइंद तेल डबल रिफाइंद तेल गलती से भी मत खाई हैं वागवत्टी जी कहते हैं कि जिंदगी भर वात को ठीक रखना है जिंदगी भर तो वात को ठीक रखने के लिए सबसे सरल चिकित सा वो बोलते हैं वो तेल का ही है वो गयते है शुद्ध तेल खाई है शुद्ध तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल अब आपके मन में दो प्रशन आएंगे तुरंट कि शुद्ध तेल में तो बास बहुत आती है हाँ सीधा प्रशन दूसरा प्रशन आएगा जी शुद्ध तेल बहुत चिपचिपा होता है गाड़ा होता है चिपचिपा होता है और बास अलग से आती है हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वैग्यानिकों की मदद से काम किया एक तरह से कहें रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है वो उसका सबसे महत्वपूर घटक है तेल पर बहुत कुछ होता जैसे मैंने आपको पहले दिन बताई ना मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रियंट्स है कैल्शियम है आईरन है सलीपवन है कोबल्ट है ऐसे तेल में भी है हर चीज में है तो तेल का जो सबसे महत्वपूर हिस्सा है वो उसका चिपचिपापन ही है और जैसे ही तेल में से ये चिपचिपापन निकाला तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा तेल जिस चीज के लिए खाया जाता है वो बचा ही नहीं वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास वो उसका प्रोटीन कंटेंट है तेल में प्रोटीन बहुत है जैसे आपने सुनाएं दालों में प्रोटीन होता है दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा है भगवान का ईश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़्यादा है वो तेलों में है तो आप जो तेल में द dur कि बास निकालेंगे उसका प्रोटीन वाला घटक गायब हो जाता है अब बास निकाल दिया तो प्रोटीन निकल गया और चिपची पापन निकाल दिया तो उसका जो फैटी एसिड है वो ॉ गायब अब ये दोनों ही चीज़े गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जीनर सोत्र लिखा कि जिन्दगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा रोग वात के ही है सबसे ज़्यादा रोग यह घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड्डियों में दर्द यह बात के तो रोग ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक हिर्दैगात सबसे खतरनाक बात का रोग है पैरलिसिस सबसे खतरनाक बात का रोग है ब्रेन का डेमेज हो जाना तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिन्दगी में है इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड़ जाने की भूमिका सबसे बड़ी है फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड टेल कब से आए आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड टेल क्या होता है ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड टेल कुछ कमपनिया निकली इस देश में, कुछ विदेशों से आई, कुछ हिंदुस्तानी कमपनिया दोनों ने मिलकर रिफाइंड टेल का चक्कर चलाया रिफाइंड टेल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है अब ये बहुत अच्छा उन्होंने कहा किसी ने माना नहीं तो डॉक्टरों से कहलवाया बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से कहलवाया जो डॉक्टर अपने मरीजों को कहते हैं कि बाईया तेल हमेशा रिफाइंड ही खाना ये वाला तेल लाना वो वाला तेल लाना अलग अलग ब्रेंड के हैं न सफुला ले आना सन फ्लावर ले आना ये ले आना वो ले आना इन डॉक्टरों के साथ मैंने जब वार्थाई करना शुरू किया, खाकर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय ये प्रेसक्रिप्शन के साथ कहना नहीं बूलते, कि तेल सफूला का ही खाना, या तेल ये ही खाना, तो मैंने गए दॉक्टर साथ सफूला से आपका क्या रिष्टा है जो आप हर मरीज को कहते है तेल सफूला का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल तिल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल नारियल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल मुगफली का ही खाना ये सफूला कहां से आ गया हमारे यहां तो नारियल का तेल होता है डॉक्टर साहब को कभी रेफ्रिसरेटर दे जाता है कभी टेलिविजन दे जाता है कभी डॉक्टर साहब और मुझे मिला के नेपाल की यात्रा करा देता है कभी हमारे बच्चों के साथ हमको अफ्रीका की सफारी दिखा देता है तो यह है चक्कर सारा, कि एक तरह से kickback डाक्टर साब को पर्त्यक्ष और परोक्ष रूप से मिल रही है, इसलिए डाक्टर साब बार बार केह रह रहे हैं, कि सफोला का तेल खाना अब ये सफोला का तेल हमने लेकर टेस्ट किया लेबरेटरी में सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है वो टेस्ट किया लेबरेटरी में दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ कि बात तो ये गहरी है इस पे काम करके देखना चाहिए तो वो डॉक्टरों ने जो कुछ भी निकाल के दिया है रिसर्च के रूप में है तो बहुत मोटा हिस्सा अगर बात करूँ तो बहुत दिन भी जाएंगे उसका निशकर्श एक वाक्य में बता देता हूं कि तेल में जैसे ही आप बास को निकालेंगे और उसका चिपचिपापन हटाएंगे वो तेल ही नहीं रहता तेल के सारे महतुपूण घटक निकल जाते हैं और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता डबल रिफाइंड तो बिलकुल छूच है कुछ ही नहीं उसमें और पर आपको ध्यान लाया HDL High Density Lipoprotein यह तेलों मेंसे ही आता है आपके शरीर में वैसे तो यह लीवर में बनता है लेकिन तेल खाएं तब खाएंगे नहीं तो बनेगा नहीं है तो शुद्ध तेल आप खाएं तो आपके लीवर की मदद से HDL आपके शरीर में बहत्री निस्थती में रहे और यह HDL ही है जो आज की रिसर्च बताती है जो बात को कंट्रोल कर सकता है HDL ही है तो आधुनिक विज्ञान का ये HDL और साड़े तीन हजार साल पहले के विज्ञान बागवट चिकित्सा का तेल ये दोनों एक ही चीज़े हैं तो आप शुद्ध तेल खाएं तो HDL अच्छा रहे HDL अच्छा रहे जिंदगी में हर्ट अटेक आने की कोई संभावना नहीं आप निसंकोच अपना जीवन बिताइए फिर एक और महत्तु की बात हमने हमारे कुछ दोस्त लोग हैं इस अभियान में जुड़े हुए उनके उपर एक्सपरिमेंट किये खासकर 36 गड़ में हमा कार्य दोस्त एकथे किये जिनको बहुत ज्यादा समस्या है कोलेस्टाल की बहुत ज्यादा समस्या है Triglyceride की बहुत ज्यादा समस्या है हाई बीपी की ऐसे कुछ लोग एकठे किये और 36 गड़ में ये इसलिए किया कि 36 गड़ भारत में ऐसा एक राज्य है जहां शुद्ध तेल अभी भी मिलता है गाओं गाओं में तेल निकालने वाली घानिया है आसानी से तेल उपलब्द है और आसानी से सरसों भी उपलब्द हैं मुँफली भी उपलब्द हैं तो वहां करने का ये एक ही प्रयोजन था और ये लगबग हम तीन साड़े तीन साल से कर रहे हैं अभी भी ये चालू है हमारा काम बंद नहीं हुआ है तो वहां हमने जिन जिन लोगों को शुद्ध तेल पर लाया उनका ये बंद करा दिया और शुद्ध तेल पर वो आते गए आते गए अभी उनकी इस्तती ये है कि जब हम उनको डॉक्टर को दिखाते हैं और पुरानी रिपोर्ट लेके जाते हैं कि देखो तीन साल पहले इनकी ये रिपोर्ट थी कॉलेस्ट्रॉल इतना ट्राइगलिसराइड इतना ये इतना ये इतना तो डॉक्टर कहता है ये रिपोर्ट में तो आठ दिन के ज़ादा जिंदा नहीं रहना चाजए अर्टे टेक आना ही चाजए और मरना ही चाजए लेकिन आप बचे कैसे हैं तो अब रिपोर्ट यह देख लो आज की रिपोर्ट उनको दिखाते तो वो कहते हैं कि Miracle है ये Miracle कुछ नहीं है चमतकार कुछ नहीं बस एक है क शुद्ध तेल खाया उन्होंने और जो तेल के घटक होते हैं वो भरपूर मात्रा में उनके शरीर को मिले इसलिए उनके ट्राइगलिस्राइड्स लेवल कम हुए, कॉलिस्ट्रॉल लेवल, माने VLDL, LDL कॉलिस्ट्रॉल लेवल कम हुए, HDL उनका बहुत तेजी से बढ़ा, ब्लड प्रेशर उनका अपने आफ कम हुआ, हर्ट टेक आने की जो कंडिशन बनी हुई थी, वो पूरी तरह से खतम हुई, और अब इतना काम करने के बाद, मुझे ये कॉन्फिडेंस हो गया है, कि उनमें से दो हमारे कारे करता तो ऐसे हैं, जिनको हर्ट में भयंकर साल पहले की, तो हमारे घड़ों में, बहुत सारी चीजों में बहुत बार तेल का उप्योग होता था, और तेल के साथ घी का उप्योग तो और भी ज़्यादा होता था, तेल और घी एक ही कैटेगरी मान लें, आदुलिक विज्ञान के हिसाब से, वैसे आयर वेद के का रहे हैं सब्जियों में घी खा रहे हैं और सब्झीयां टेलमें बना रहे हैं आप छिरा कल्पणा टो करिए कितनी जगए टेल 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 कितनी जगए घी घी ओर 40 साल पहले मैंने तो नहीं सुना पतां न有一urities मेरे पिता-जी उपयोग कर रहे थे अपने दैनिक जीवन में हमको हर्ट अटेक नहीं हो रहे थे ये पिछले दस बारे वर्षों में क्या ऐसा हो गया जो इतने हर्ट अटेक हो रहे हैं परसों किसी बच्चे ने मुझे कहा कि 17 साल के बच्चे ने हर्ट का ओपरेशन कराया अभी यहां चिन्नाई में अपोलो में या पता नहीं कहा अब 17 साल की उमर में आपको बाईपास करवाना पड़े एंजियोग प्लास्टी करानी पड़े यह तो दुखद इस्तती है और यह दुखद बहुत दिन समझने के बाद पैदा हुई है रिफाइंड तेलों से डबल रिफाइंड तेलों से तो बागबट सूत्र के अनुसार आज में आपको विंती करता हूँ कि जिंदगी भर वातकी भीमारियों से अगर बचना है आपको तो तेल शुद खाईए तेल एकदम खड़ी करो हर चीज की सप्लाई होती है जब रिफाइंड और डबल रिफाइंड तेल बिक सकता है तो शुद तेल भी यहीं मिलेगा आप जितने लोग यहां बैठे हैं अगर आप ही आज संकल्प कर लें कि हम तो शुद तेल ही खाएंगे कल से देखना बहुत सारी यहां ऑईल मिले लग जाएंगे तेल निकालने वाली मिले लग जाएंगे और अब घानी लगाना बहुती आसान है पहले एक जमाना था जब घानी लगाओ तो खर्चा बहुत होता था अब तो बीस पच्छीस अदार रुपई की छोटी मशीन आती है और उसी मशीन में सब तरह क तेल निकल सकते हैं अलग अलग मशीन भी लगाने की जरूरत ने आप चाहें तो घानी भी लगा सकते हैं वो तो 18-20,000 की ही आती है बेल से चलने वाली घानी वो अब महगी नहीं रह गई है और बहुत आसानी से तेल निकलाता है तो इसलिए आप तेल शुद्ध की तरफ बढ उपयोगी है जिस तेल में बास जितनी ज़्यादा होगी वो उतनी ही उपयोगी है सरसों के तेल के बारे में सारे डॉक्टर्स ऑल इंडिया इंसिट्यूट के जो रिसर्च कर चुके हैं वो यह कहते हैं सरसों के तेल का डबबा मुँपे लगाओ और जो आख मैंसे आसू तुरंत ना निकलें तो समझ लो वो नकली है उसकी इतनी तेज बास आएगी कि हाक से आसू निकली आएगे नाक चलना आपकी शुरू होई जाएगी वो कहते हैं वो उसके शुद्धता की गारेंटी है तो आप इसको अपने जीवन में ध्यान रखें वात के रोगों को जी दालों में या आपके दूसरे भोजन पकवानों में तेलों का किस तरह से उपयोग करना मैंने ये देखा हिंदुस्तान में कि हमारे यहां तीज त्योहार होते हैं और हर तीज त्योहार में कुछ खास तरह के व्यंजन और पकवान बनते हैं मैंने ये देखा है कि कुछ खा वो विग्यान ये है कि जैसे मान लीजे होली के आसपास के तियोहार चैत्र के महीने के तियोहार फागुन और चैत्र के महीने के तियोहार अब फागुन और चैत्र के महीने के तियोहारों में जो जो पकवान बन रहे हैं आप उन पर अगर नजर डालें तो वो उस मौसम के हिसाब से बहुत ही अनुकूल है दिवाली के आसपास के जो तीज तेओहार हैं नवंबर दिसंबर के या अक्टूबर नवंबर के उन में जो पकवान बन रहे हैं वो खास तरह के प्रप्रेशन है बहुत गहरा विग्यान कभी मौका मिला तो इस पे अलग से ही बात करूँगा कि तेओहारों में पकाये जाने वाले जो व्यंजन हैं वो हमारे शरीर को किस तरह की मदद कर रहे हैं हमारे विग्यानिकों ने माने महर्शियों ने ये देखा कि जीवन के दिनों में माने अगर ठंड के दिन है तो शरीर में क्या प्रकूप जादा है वर्सात के दिन है तो शरीर में क्या प्रकूप जादा है गर्मी के दिन है तो शरीर में कौन सा प्रकूप जादा ये बात अमूर्थ है लेकिन अब थोड़ी मूर्थ करता हूँ. सर्दी के दिनों में जितने भी तियोहारों में आप अपने जीवन को लगाते हैं, ये सब तियोहारों में आप देखो, भोजन जादा से जादा आपके हिसाब से गरिश्ट होता है. प्रप्रेशन कुछ इस तरह के होते हैं, जैसे आप तिल खा रहें, सर्दी के दिनों में भरपूर तिल खाया जाता है, और तिल के तरह तरह के व्यंजन बनाए जाते हैं, अगर आप गुजरात में रहते हैं तो अड़दिया खाया जाता है, अड़दिया, दुनिया का इससे भारी है भारी गुरुत्व है लेकिन जिन दिनों में हम ये खा रहे हैं उन दिनों में शरीर के लिए यही अच्छा है कि कोई कीचीज आसानी सेंदे दीरे-दीरे पंचे किउं अभी सन्डी के दिन होते हैं तो थंडी के दिनों में शरीर में पित जो है ना थोड़ा कम होता है उस यह जादा बढ़ा हुआ और कफ सबसे ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो कफ का असर हमारी जठर अगनी पर है अब कफ का असर जठर अगनी पर है तो जठर अगनी भी थोड़ी कम रहती थोड़ी जो घर्मियों के दुनों में वह भड़कती है उतनी नहीं होती तो अगर आपकी जठर अगनी कुछ कम है, कफ के प्रभाव में है, तो आप भोजन भी ऐसे खाईए, जो तुरंत पचने वाले नहीं है, धीरे धीरे पचने वाले हैं, ताकि जठर अगनी उसके साथ मेल कर ले, अपनी गती का ऐसे समझ लो जठर की गती कम होती है, तो खाये जाने वाला खाना भी कम गती से पचने वाला हो, तो बहुत अच्छा है, तो सोस समझ कर ये तै किया गया, कि सर्दी के दिनों में तिल खाना है, सर्दी के दिनों में मूंफली खानी है, सर्दी के दिनों में गुड़ खाना है, सर्दी के दिनों में घी सबसे ज़्यादा खाया जाता है और आपने अक्सर वैद्धियों से सुना होगा सेहत बनानी है तो यही दिन सबसे अच्छे है मने खूब अच्छा अच्छा खाओ और भगवान का दिया हुआ भी इन महिनों में भरपूर होता है तिल भी इनी महिनों में आते हैं मुंफली भी नई इनी महिनों में आती है चने भी इन महिनों में नई आते हैं तो अच्छा खाना खाने का समय यही माना जाता है सर्दियों का और अच्छा खाना वो जो गुरुत वाला है गुरुत वाला वो जो थोड़ा धीरे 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 पच्चता है तो कितना बड़ा मेल बिठाकर हमारे लोगों ने हमारे वियंजनों को तियोहारों के साथ जोड़ा गर्मी के दिनों में उल्टा होता है गर्मी के दिनों में आपका पित भढ़कता है बारिश के दिनों में पित जो है बहुत ही कम होता है तो बारिश के दिनों में यह कहा जाता है कि भाईया सबसे हलका खाना खाओ बारिश के दिनों में क्योंकि पित उस समय सबसे कम है और कई बार तो कहते हैं जी एक ही बार खालो तो अच्छा है बारिश के दिनों में और जेन समाज वाले तो जानते हैं कि बारिश के दिनों के खाने में बहुत restriction है क्यों जी ऐसा खाना तो आप खाई ही नहीं सकते जिसमें पानी बहुत हो हरा सबजیاں मत खाओ ये वगएरा वगएरा हरे पत्री की सभी सबजیاں बहुत पानी भरी बज़ी पानी शरीर में पहले से जदा है क्योंकि बारिश में नमी जदा है तो आप ज़्यादा पानी के शिकार होंगे ज़्यादा पानी भी अच्छा नहीं है कम पानी भी अच्छा नहीं तो इसलिए सादू संत जो कहते हैं वो भी कुछ विज्ञान के आधार पर कहते हैं बस अंतर इतना ही है कि हमारे दिमाग में क्यों इतना गहरा गुसा हुआ है कि जब तक क्यों explain कोई नहीं करता हम ना उसकी बात सुनते हैं ना मानके तो अपने देश में बागवट्यजी के अनुसार वातकी चिकित्सा जिन्दगी भर अच्छी रहे आपकी तो तेल शुर्द घखाईएooo यह एक सोतर अब दूसरा सोतर वो कहते हैं कि पित्ट की चिकित्सा पित्ट पित्ट जिन्दगी भर आपका ठीक रहेए आपको तकलीफ पित्त को जिंदगी भर सम रखने के लिए अगर कोई एक चीज उन्होंने बताई है सबसे अच्छी वैसे तो उन्होंने सैक्लों चीज़ें बताई है सबसे अच्छी तो उसकी उपर की श्रिणी में गिंती है घी घी वाने गाय का घी बहस के घी के लिए उन्होंने बोला है लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक ही कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कुष्टी लड़ते हैं कुष्टी लड़ते हैं वाने पहलवानी करते हैं दंड बैठक लगाते हैं पहलवानी करते हैं वो घुमाते हैं इनके लिए उन्होंने कहा है कि ये गाय का घी कभी न खाएं ये भैस का ही घी खाएं क्योंकि होना ही उनको भैस के जैसा है आपके लिए नहीं है आप सद्ग्रहस्त है ना आपको कुष्टी लड़नी है ना आपको पहलवानी करनी है ना आपको दंड बैठक लगानी है ना आपको रेस जीतनी है आपको तो जीवन अपना चलाना है ठीक तरीके से तो आपके लिए है गाय का गी और पहलवान जो कुष गाहे का घी खाएंगे तो बीमार पड़ेंगे और आपने अगर भैस का घी खाया तो आप तकलिफ में आएंगे तो जिंदगी पर पित आपका ठीक रहे पित से होने वाली बीमारियां नहों तो आप गाहे का घी खाते रहें और तीसरी बात जो कहते हैं कफ, कफ को जिंदगी बर शांत रखना है, शमित रखना है, सम वस्था में रखना है, तो सबसे अच्छी चीज जो उन्होंने बताई है, बैसे तो सैकड़ों है, लेकिन मैं सबसे अच्छी चीज पहले बता रहा हूं, वो कहते हैं, नंबर एक की है कफ को शांत रखने के लिए वह गुड़ और अबलिक करके उन्होंने एक चीज बताई है शहद तो वो कहते हैं कि जो शहद खा सकते हैं जो नहीं खा सकते वो गुड़ खाएं अब आप मेंसे जो जहन सिद्धानतों का पालन करने वाले हैं उनके लिए हैं गुड़ और जो जो जहन सिद्धानतों का पालन नहीं करते वो शहद भी ले सकते हैं तो तीन चीज़ों की अब बात में कर रहा हूं पहली चीज हो गई शुद्ध तेल दूसरी चीज हो गई गाहे का घी और तीसरा हो गया गुड़ उल्टे से शुरू करता हूं गुड़ कफ को कैसे शांत रखेगा आधुनिक विद्ध्यान की जानकरी कुछ मैं आपको इसमें जोड़ना चाहता हूं कफ जब भी बिगड़ता है कफ जब भी बिगड़ता है तो शरीर में एक टत्तों की बहुत कमी आ दे आ जाती है वह फॉस्पोरस केमिकल है फॉस्पोरस जब भी कफ बिगड़ तो आप समझ लो आपके शरीर में फॉस्फोरेज की कमी है और फॉस्फ़ोरेज कर एक छोटा भाई भी है है आरसेनिक अ लिसे तो शरीर में ना रहे तो अच्छा है क्योंगst लेकिन बहुत मामुली मात्रा में रहे तो फॉस्फ़ोरेज को ही है यह से अ फॉस्फोरस का कॉम्प्लिमेंट्री है आरसेले ये केमिस्ट्री की बात है अब आप समझ लीजए कि कफ आपके शरीर में बढ़ गया इसका माने फॉस्फोरस कम हो गया तो भागबटची ने कितनी कितनी Intelligency से चोना गुड़ खाओ हमने गुड़ को जब test किया laboratory में तो उसमें सबसे जादा phosphorus ही है कि गुड़ में सबसे जादा phosphorus है हाला कि उसमें थोड़ा मात्रा मैं arsenic भी है लेकिन phosphorus उसमें सबसे जादा मात्रा मैं और गुड़ जो बना है न किस से बनाए गन्य के रस से तो गन्य के रस को टेस्ट किया तो पता चला गन्य के रस में फॉस्फोरस है लेकिन गन्य के रस से ज्यादा गुड़ में है गन्य के रस में भी फॉस्फोरस है लेकिन उससे ज्यादा गुड़ में है तो क्या किया हमने गन्य के रस क को गरम किया तो गरम करने की जो प्रक्रिया है इसमें फॉस्फोरस घटा नहीं बढ़ा यह पता नहीं क्या अधूत विग्यार है तो बागवट्टी जी ने यह नहीं कहा कि गन्ने का रस्पी हो उन्होंने का गुड़ खाओ गन्ने के रस्प को भी वो कह सकते थे क्योंकि फॉस्फोरस गुड़ में है जो सबसे जल्दी हजम होता है यह गुड़ ऐसी अधुक चीज है जो एक दिन के बच्चे को भी खिलाया जा सकता है एक दिन के बच्चे को आज बच्चा पैदा हुआ आप शाम को उसे गुड़ दे सकते हैं आज ही दे सकते हैं तो आप जो हैं एक ऐसी स्थती में हैं जहां आपके पास कई चीज़ें उपलब्द हैं उन मेंसे बागवट्टी जी चुनकर दे रहें कि देखो यह है अब गुड़ बनाने के पहले एक और चीज़ बनती है जिसको मराठी में कहते हैं काकवी तरल गुड़ कहिए उसको तरल गुड़ राव कहते हैं कई लोग उसको राव राजस्थान म में आपके पास अगर चॉइस है तो राव खाईए वो गुड़ से भी ज्यादा अच्छी है तो राव हमने बनवाई और उसको टेस्ट किया लिबरेटरी में तो गुड़ से बहतरी निस्थती का फॉस्फोरस राव में है तो आपकी जिन्दगी का इसको हिस्सा बना लीज अब आप पूछेंगे जी कौन सा गुड़ खाएं बजार में कई तरह के गुड़ है एक गुड़ है जो बहुत गोरे रंग का होता है सफेद सफेद होता है जो गुड़ का रंग जितना जादा साफ वो उतना ही बड़ा जहर आप कहेंगे जी ये गुड़ तो बहुत ही बढ़िया एक दम सफेद ये सफेद रंग के चक्कर में हम बरबाद हो गए है जब से अंग्रेज आए ना हमारे दिमाग में भूत गुज गया हर चीज हमें गोरी चाहिए हर चीज गोरी हर एक रंग सफेद चाहिए हाँ मैं भले चाहने वाला चिककट काला हो उसको गोरी ही चाहिए बागबटी जी कहते हैं कि प्रकरती में आप इसको ध्यान से सुने प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़्यादा सफेद है वो उतनी ही आपके लिए अनुकूल नहीं है इसको ध्यान से समझे प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़्यादा सफेद हो आपके अनुकूल नहीं है उधारन के लिए भैस का दूद्ध है है वह पहलवान के लिए है आप के लिए नहीं बहस का दूर और गाय का दूर एक दम पीला हाई पीला अतला वह अनुकूलता जदा जादा है तो प्रकरती में गन्ना है ना गन्ने का रसद हरा अर्य होता है भर यह सफेद कहा से आई मैं आपको बहुत विनम्रता पूर्वक कहता हूँ यह सफेदी आती है निर्मा वॉशिंग पाउडर से और ज्यादा सफेदी आती है एरियल से प्रॉक्टर एंड गेंबल का एरियल और आपको अब मैं जो कहने जा रहा हूँ वो आपको भी विश्वास करें या न करें लेकिन सच यही है कि गुड़ बनाने वाले आपका जो सफेदी का लालच है ना सफेदी के प्रतिया आपका मोग उसको ध्यान में रखते हुए इतना निर्मा डालते हैं इतना वाशिंग पाउडर उसमें डालते हैं गन्ये के रसमें कि वो गुड़ का रंगी बदल जाता ह गुड़ एकदम वाइट कलर का गुड़ ये तो बहुती खतरनाक है बहुती खराब है इसको तो गलती से भी छूईये मत तो फिर आप कहेंगे जी गुड़ कौन सा अच्छा है गुड़ का जो नैचुरल कलर है वो वही है जो चौकलेट का होता है चौकलेट आपने देखि तो गुड़ खरीदते समय ध्यान रखिए तांबई कलर का जिसको हम कहते हैं तांबई कलर कौपर कलर का जो गुड़ है वो दुनिया का सबसे अच्छा गुड़ है तो गुड़ जब लाएं खरीद कर खाने के लिए तो दुकान वाले को बोल कर लाईए कि भाई हमको ये सिद वाला नहीं चाहिए तो कौन सा चाहिए तो वह जो काला काला सा थोड़ा चोकलेटी कलर का गहरे LAL रंग का वो दे दो तो वह भी है उसके पास वह अंदर रखता है क्योंकि वह से मालूम है आप लेने वाले हैं नहीं उसे, तो वो अंदर रखता तो है, आप जब मांगोगे, तो वो वही लेके आएगा, ये गुड़ जहां से भी बन कर आ रहा है, वहाँ फिर संदेशा जाएगा, ये सफेद बन कर दो, कोई मांग नहीं रहा, कोई ले नहीं रहा सबको अब वोई चाहिए तो गुड की सफलाई बदल जाए ये गुड ही खाई अब मैं जो और गहरी बात पर जा रहा हूं बागबटी जी कहते हैं कि दुनिया में गुड के अतरिक्त जो मिठाईया हैं गुड के अतरिक्त वो आपके लिए बहुत चीनी आज के समय में बागबटी जी के समय चीनी नहीं थी इसलिए उन्होंने उस पर कोई सूत्र नहीं लिखा क्योंकि उन्हें कोई कल्पना भी नहीं थी कि चीनी बना लेगा आदमी अब यह चीनी बहुत खराब है चीनी और गुड का एक ही रॉमेटीरियल है आप जानत किसरी सब्विता है भारत की जहां से गुड आया एक ही रॉमेटीरियल है एक ही रॉमेटीरियल है चीनी बनाने के लिए भी गन्ने का रसी लगता है गुड बनाने के लिए भी गन्ने का रसी लगता है और थोड़ा सा आगे बढ़े कि एक ही रॉमेटीरियल है गेहूं का आ लेकिन वो ग्यहूं के आटे से बनाते हैं पौडी पूरी या पराठा या आधि-आधी बहुत सारी चीज लगी श्ताने से blend डरा लेकिन प्रकृय दो वो रोटी बनाएंगे तो पहले आटे को सड़ाएंगे फर्मेंट करेंगे और आटे को सड़ा सड़ा के पुराना पुराना करकर के फिर उसमें से पाऊ रोटी ही बनेगी रोटी तो बनने ही पाएगी क्योंकि आटे के फर्मेंटेशन के बाद रोटी बनना मुश्किल होता ह और हम आटे को पानी में गूंदेंगे और ततकाल उसकी प्रकृया करके रोटी बना लेंगे वो प्रकृया नहीं कर पाते क्योंकि उनको कोई सिखाने वाला नहीं, कोई उनिवर्सिटी नहीं, कोई कॉलेज नहीं इसी तरह से उनकी आज शक्कर में होता है कि गन्ने के रसको कई देशों में गन्ना उत्पन होता है ब्राजील में मेकसिको में वगरा वगरा तो वो गन्ने के रसको प्रोसेस करते करते चीनी बना लेते हैं हम चीनी की तरफ नहीं गए हमने गुड़ ही बनाया क्योंकि चीनी बनते ही अब आप ध्यान देना जो मैं कहने जा रहा हूं चीनी बनते ही फॉस्फोरस खतम होता है चीनी बनते ही फॉस्फोरस खतम होता है और आपको चाहिए फॉस्फोरस कफ का शमन करने के लिए अब वो ही नहीं चीनी में तो आप जो चीनी खा रहे हैं वो जिस ये खा रहे हैं वो पूर्ती ही नहीं होती और चीनी एक ऐसा केमिकल है अगर मैं ब्लैक बोर्ड लेके चौक पे समझाना शुरू करूँ तो समय थोड़ा जादा लगेगा लेकिन अंतिम बात आप जल्दी समझ जाएं चीनी जब आपके शरीर में जाती है और ये तूटती है हर चीज अंदर जाके तूटती है वानि पच्चती है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो एसिड है और गुड़ जब शरीर में जाता है और तूटता है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो छार है अब मैंने आप से थोड़े दिन पहले कहा था पता नहीं याद है पेट में हमेशां अमल है ठीक है अब पेट में तो अमल पहले से है प्रकरती का दिया हुआ आपने चीनी खाई चीनी मैंसे भी अमले ही निकला तो अमल तो बढ़ गया ना जरूरत से ज़्यादा और ये बढ़ा हुआ अमल अगर पेट में आपके है तो ये खून में भी जाएगा आप इसे रूप नहीं सकते क्योंकि पेट में जो है वो खून में भी जाएगा और खून में अमल बढ़ता ही गया रोज आपने एक चम्मच चीनी खाई, दो चम्मच चीनी खाई, तीन चम्मच चीनी खाई, हर दिन उसमें से हमल निकल रहा है और पेट का हमल भी उसमें जुड़ रहा है, फिर जुड़ रहा है, फिर जुड़ रहा है, फिर निकल रहा है 10 साल का हिसाब निकालो 20 साल का निकालो 30 साल का निकालो आपका दिमाग घूम जाए रोज का अगर 2 चम्मच चीनी का हिसाब जोड़ो वैसे तो 2 चम्मच से जादा ही रहती है एक आदमी के जिल्दगी में चीनी दूद में भी चीनी लेते हैं, चाय में भी चीनी लेते हैं, दो चम्मच रोज़की, दो चम्मच माने हो गई लगवग दस ग्राम के आसपास, तो दस ग्राम चीनी रोज़की, एक साल में कितनी, दस साल में कितनी, तीस साल में कितनी, चालिस साल में कितनी, हिसाब निकालोग लेकिन सब में निकाल पाया तो यह रख्त में ही रहेगा और यही एसिड है जो बात के रोग आपको पैदा करें तो इसलिए चीनी और गुड एक ही चीज में से बनने वाली दो मीठी वस्तुएं हैं लेकिन गुड में क्या है गुड जब आप खाएंगे फास्फोरस किसी भी चीज में रहे चार पंड रही रखता है वो उस चीज को माने उसमें एलकलाइन की प्रॉपर्टी ही रहती है तो गुड कितना भी खाएंगे चार ही बनेगा और वो चार पेट के अमलता बढ़ने नहीं पाएगी तो जिन्दगी आपकी सुखद और निरोगी होती जाएगी अब इसको और एक तरीके से समझाता हूँ गुड और चीनी पे जब हमने एक्सपरिमेंट किये तो पता चला चीनी को पचाने के लिए पूरे शरीर को वैसी ही ताकत लगानी पड़ती है जैसी ठंडे पानी को पचाने के लिए लगती है पूरा शरीर जुक जाता है तब चीनी जाके पचती है और सबसे देर में पचती है आपने जो दाल खाई है वो पच जाएगी गेहूं पच जाएगा चना पच जाएगा मटर पच जाएगी चीनी सबसे अंत में जाके पचेगे और उसको पचाना पड़ता है लेकिन गुड़ दुनिया में ऐसी अधुत चीज है जो बनाई हिंदुस्तानियों ने कि गुड़ सब को पचा देता है गुड़ तो सब चीज को पचा देता है चीनी को पचाना पड़ता है मेरी बात समझ में आ रही है आपको गुड हर चीज को पचा देगा कुद ताकत लगा देगा आपने गुड के साथ कुछ भी खाया है वो सब चीजें गुड पचा देगा लेकिन चीनी को पचने के लिए पूरी ताकत लगती है तो चीनी जब पचेगी तो दूसरी चीज़ों को तकलीफ कर देती तो इसलिए बहतरी इन है कि गुड़ खाई जिन्दगी बर कफ के रोग आपको नहीं आए फिर अन्त में वही सवाल मिलता नहीं जी ये रोना बन कर दीजे दुनिया में हर चीज मिलती है जहर भी है अमरुद भी है आपको क्या चाहिए और आज की दुनिया है ना आज की दुनिया माने आज का मार्केट माने आज की एकॉनोमिक्स वो बायर्स एकॉनोमिक्स है कंज्यूमर्स एकॉनोमिक्स है बायर्स मार्केट है कंज्यूमर मार्केट है माने जो ग्राहक मांग करेगा वोई चीज बजार में ठिकेगी ग्राहक मांग ही नहीं करेगा तो वो ठिकने वाली ही नहीं है तो आप मांग करना शुरू करो जी गुड़ चाहिए गुड़ चाहिए गुड़ चाहिए होता है करनाटक बहुत गन्नाव है महाराश्र तो गन्ने का सबसे बड़ा केंद्र है इंदुस्तान में आपका महाराश्राव की बॉर्डर पर ही है आंद्र प्रदेश bends गन्नाव सकता है आप गुड़ बनाने लेको बस संगपर कर लीजे के देख भाई तू इसमें वाशिंग पाउडर मढद डालना लगे तो दो रूपए किलो जादा ले लेना तो वो जो दो रूपए किलो का लालच है वो ही उसको इमानदार बना देगा आप ले लो उससे वो कहता है जी मेरा गुड़ 15 रूपए किलो आपको मैं 17 रूपए किलो ले लूँगा तुम इसमें ये जहर मढद डालना और वो दो रूपए किलो आपने जो जादा दिया वो जिन्दगी के लिए कोई घटिया सौधा नहीं है बहुत फाइदे का सौधा ह तो गुड़ बनाने वाले इस देश में आज भी हजारों की लाखों की संख्या में हैं गाउं गाउं में हैं आप उनसे संपर्क कर लीजे और कोई एक गुड़ का केंद्र ही शुरू कर दीजे आपके आपस में सब लोगों को जितने कम से कम पांसाथ सो लोग यहां बैठे इतने घरों के लिए गुड़ आ सकता है जरूरत के हिसाब से आपको उपलब दो सकता है तो यह मत कहिए कि मिलता नहीं हर चीज इस देश में मिलती है चोड़ चोड़े गाउं में भी उपलब दै कुछ लोग गुड़ खाईए कुछ लोग काकवी खाईए माने जिसको आप भरपूर खा सकते हैं दही में राब खाईए दूद में राब खाईए हलुआ राब का बनाएए गुड़ का हलुआ बनाएए गुड़ दही में खाईए गुड़ दूद में खाईए अब गुड़ को दूद और दही में खाने का नियम है वो बागवट जी कहते हैं व दूद में मिला के खाई तो दूद में कैसे खाएंगे जी दूद में ऐसे खाएंगे कि पहले गुड़ खा लीजे पीछे से दूद पी लीजे या दूद पी लिया पीछे से थोड़ा गुड़ खा लीजे दूद में गुड़ मिला नहीं सकते और दूद में कभी भी बिना मि खाईए आप में से कोई बिहार वाले है ना तो वहां पर एक बहुत बढ़िया वेंजन मिलता है उसका नाम है दही चूड़ा दही चूड़ा ही कहते है चूड़ा ये मिथिला में मैंने खाया और ऐसा अदुबत है जो दुनिया में शायद कहीं न हो मिथिला मने एक एरिया है बिहार का करीब आठ देस जिले उसमें आते हैं उन जिलों में जब भी आप जाएं तो महमान को वही परोसके लाते हैं तो मैं भी महमान जैसे ही रहता हूं तो मुझे हर घर में दही चोड़ा मिलता है तो वो दही डालके लाते हैं, उपर से गुड़ डालके लाते हैं, दही के उपर गुड रहेगा. तो मैंने कई बार कहा कि यह लग प्लेट में गुड़ ले आओ, तो aquest्वा अपको फिर खाना पर रखके लाते हैं तो दही में गुड मिलाके ही खाईए अगर आप दही खा रहे हैं तो गुड मिलाके ही खाईए तो दही के कई दोश जो आपके लिए अनुकूल नहीं है वो भी खतम हो जाते हैं और दूद में गुड कभी भी मत मिलाईए एक जगह तो वो ये कहते हैं कि दूद खाली पी लीजे गुड आगे पीछे खाली जे वो ज्यादा पेपर तो गुड खाईए मेरा कहने का मतलब यह अब गुड के कितने प्रफरेशन है हमारे घर में गुड का तिल का प्रफरेशन एक है तिल पट्टी कहते गजक गजक तो भरपूर गजक खाईे क्यों खाई सब्सक्राइए क्यों खाई जी तिल है और गुड है गुड में जो कारई और गयनिक तिले लगमग वही है जो गुड की आति पिल भी छारी है गुड भी छारी का और दोनों चारी चीज़े खाएंगे तो पेट यहरें को बालन को प्यलनस करते हैं तो मुंफली और गुड मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी प्रप्रेशन है गुड तिल के गुड मुंफली के वो सब बनाईए और ये जो तीन चार महीने हैं नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक भरपेट क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है तो कफ जिंदगी से बहुत दूर रहेगा तिल खा रहे हैं गुड खा रहे हैं मुंफली खा रहे हैं कफ बढ़ने की बिलकुल संभावना नहीं तो जिंदगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफ का हाँ आपको डर है ना तिल खाएंगे जी उसमें से तेल है तेल तो है तिल में लेकिन वो HDL वाला LDL वाला नहीं है VLDL ये मुटापा जो है ना वो VLDL और LDL का चक्कर है HDL जैसे ही बढ़ेगा मुटापा अपने आपकम होगा पेट अंदर ही जाएगा आप मेंसे कोई भी मेरे कहने पर दीन महिने एक एक सिर्फ कर लीजें तिल चुपा चुपा कर खाएगे खाने के बाद वजन ना पयेंगे 8-10 किलो कम मिलेगा कम से कम इतना कम पाया खाना खाया खाने के बाद सोफ खाते हैं ना सोफ की जगे तिल कर जादो मेलेों ना झाला तिल एक है सफेद काले की गुडवत्ता सफेद से भी how कि यह इन इन ही चार महीनों में गरमी अगर आप में यही तिल खाया तो प्राबलम आएगे बागवटी जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत ज़्यादा लिब्रल हो तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करें या खतम क लेकिन आप ये करके देख लीजे, चार चीज़ों को ज्यादा उपयोग आप करेंगे, बजन आपका कम होता जाएगा, पेट का अमल कम होता जाएगा, घुटनों के अंदर का जो कही बार कहते हैं न डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड, यूरिक और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवटी जी कहते है छोटी मदुमक्खी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ लीजे तो एक हिस्सा हो गया कफ का अभी दूसरा पित्ट का हिस्सा पित्ट का हिस्सा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉर्वर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्ट आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो घर्मी के दिन होते है न उस समय घी जादा खाएंगे ताकि पित्ट को कंट्रोल करके रखेंगे और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध के अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शेली में थोड़ा बदलाओ करना है जीवन शेली में बदलाओ से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़े हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात पित तकफ तीनों को सम पे लाने में मदद कर सकती है ये तीनों सम भाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़े हैं तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा औशदी के रसोई घर है अब दुरुभागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला महां मसाला कुछ नहीं है सब औशदी है मसाले का और औशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ, ये अर्बिक शब्द है, फारसी से अर्बी में आया, अर्बी से हमारे घुस गया, हिंदी में और जगे जगे घुस गया, ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया, हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता तो जब तक मुगलों का राज्जी रहा, तब तक मसाले शब्द का बहुत उपी हो गए। आउशदी, जीरा आउशदी, धनिया आउशदी, ये आउशदी के रूप में हैं। तो इनकी जो प्रापरटीज हैं, रसोई घर की, आउशदियों की, ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं। अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने, जो हमारी दादी हैं, नानी हैं, उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया, सबजी बनाना, तो क्या-क्या डालना, जीरा चाहिए, धनिया चाहिए, हींग चाहिए, मात्रा कितनी-कित निजए वो सब बड़े वे धियानिक और चिकितसक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सं और सं रहती रहती है आप जानने सुबिया जो वाद जादा होताह है। शरीर सुबह सुबह, दुपहर को पित जादा होताह है, शाम को कफ ज़ादा होता तो यह पूरे 24 घंटे में ऊपर नीचे होता रहता है तो 24 घंटे में जो बात-फित कफ ऊपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसी और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक का मेरी मान ने ऐसा सिखाया बस बात खत्म हो गई अब उस समय में भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकितसा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज़ है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़ता है आप जानते हैं और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़त नहीं चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की जरूरत होती है पित को सम पे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाईन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठ्था उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजे है ज़्यादा तर अजवाइन ग्रस्त होती है या अजवाइन से बनती है क्योंकि पित्ट को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे है हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि जीडीपी में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकेतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो जीडीपी बढ़ेगा और प्रदान मंतरी चाती ठोक के कहेगा मेरे जमाने में जीडीपी 10% से उपर बढ़ गया तो हमारे जो जीडीपी के कैलकुलेशन है बड़े विचित रहे इसमें चोरी हो डकेती हो लूट मारी हो तो जीडीपी बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती है वो जीडीपी में है ही नहीं calculation ही नहीं है उसका बारे सरकार कोई calculation नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिए तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता गुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी किसी ने पापड़ बना दी है किसी ने कुछ बना दी है किसी ने गोन के लड़ू बना दी है किस ये महिलाओं के किये हुए काम को काम इतने मानता है। आपको मालुम है hanno 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्शों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा। और आज भी है, कई देशों बिदे। वो मान देने के इनका कोई काम काम है। कियो वह महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं के यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लैटो वो कहता है इसत्रीव में आत्मा ही नहीं होती है आत्मा صिर्फ पुरुशों में होती तो इस्त्री जो करें वह बेकार हैloe करें तो उन'के यहां से यह calculation हमारे यहां आ गया कि इस तरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह माल लिया मैं अभी इसको बदलना चाहता हूँ और मैं ये समझना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ कि इस्तरियां जो कर रही है वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आफ फीस देकर उससे अडवाइज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वह ये अडवाइज दे रही है धनिया करता खाव जीरा खाओ और ये अजवाइन खाओ आपके पेटकी गैस का जाए और साव दिखायं आज से शुरू कर दवां खाया तो उसमें ध्यान रखो अजवाइन जादा रहे डाल Ooh और अगर अधर नहीं कर पारहे हैं तो खाना खतं करते ही थोड़ी अज्वाईन खा लो अज्वाईन ज्यादा तकलीफ ना कर दे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ, तो थोड़ा अज्वाईन और काले नमक मिलाके हर खाने के बाद खाके देख लू, तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो, तो आप जो कहो मैं हारने को तैया यह warranty मैं नहीं दे रहा हूँ, यह warranty अजवाइन दे रही है, मेरी guarantee नहीं, अजवाइन की guarantee तो वो कहते हैं भागवती जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाइन अब तीसरी चीज पर आते हैं पित्त को सम रखने के लिए अजवाइन के बाद जो तीसरी चीज अपने रसोई में है वो है जीरा जीरा दो तरह का है वो उतनी ही अच्छी भगवान की बनाई हुई, मनुश्य की नहीं, मनुश्य ने तो पेंट भी बना दिया है, बहुत गहरे रंगा है, भगवान की बनाई हुई हर चीज में ये नियम आप देखना, कि भगवान की प्रकरती की बनाई जो चीज जितने गहरे रंगी है, उसकी देरे सोई में एक हो गया घी देशी गाय का पित्त को खतम करने दूसरा हो गया अजवाइं तीसरा हो गया जीरा और एक चीज हीम हीम तो आप सब समझते हैं हीं हिंग भी भगवान की बनाई हुई है आदमी ने बनाए हिंग के पहाड होते हैं जैसे पत्थर के पहाड होते हैं वैसे हिंग के पहाड होते हैं हिंग वहीं से आते हैं तो हिंग है जीरा है अजवाइन है और देशी गाय का घी अब इसके नीचे आता है धनिया दनिया दो तरह का है, एक सूखा और एक हरा जब तक हरा उपलब्द है, आप खाईए, जब नहीं है तो सूखा खाईए दोनों की क्वालिटी एक ही है सूखे दनिया में कोई कम ही नहीं आते आपके मन में ये प्रश्ण है ना, हरा पत्य का धनिया में कुछ ज़्यादा होगा सूखे में कम, बिलकुल नहीं है, दोनों में बराबर है सूखने के बाद भी उसके गुन धर्म में कोई कम ही नहीं अब ऐसी पूरी लिस्ट है, मैंने तो आपको पांस साथ बता दिया पित्त को कम करने के लिए क्या क्या, आपको पूरी लिस्ट है तो एक सो आठ है एक सो आठ पित्त को खतम करने के लिए रसोई में एक सो आठ चीज़े है वो पूरी लिस्ट देखनी है तो वो किताब हैं आप ले लेना एक स्वदेशी चिकित्सा किताब हमने बनाई है और एक बनाई है गंबीर रोगों की चिकित्सा इसमें ये सूची है और थोड़ी सी अश्टांग हिरदेम के भाग तीन में भी है भाग दो में भी है थोड़ी थोड़ी है थोड़ा आगे बढ़ें कफ की सूची मैंने बताई आपको कफ में सबसे अच्छी चीज है गुड़ के बाद दूसरे नंबर पर है शहद जैन है तो शहद मत खाईए ये मेरी भी बिनती है आपको क्योंकि नहीं तो मैं पाप का भागीदार बनूँगा जो आप से कहूं कि शहद खाओ और मुझे तो मोक्ष में जाना है तो पाप की गट्री क्यों ला दो तो आप जैन है तो बिलकुल शहद मत खाईए अजैन है मने जैन नहीं है तो आप कोशिश करिए कम से कम खाएं ना खाएं तो और भी अच्छा क्योंकि अपने पास शहद का विकल्प है गुड़ जब गुड़ ना रहें तब सोचें इसी तरह कफ को कम करने की और क्या चीज है अपने रसोई में कफ को कम करने की दूसरी जो सबसे अच्छी चीज बताई बागवट्टी जी ने वह सोट है सोट है सोट का ही एक दूसरा रूप है अद्रक है अद्रक से अच्छी है सोट कारण क्या है अद्रक जब सूख जाता है तब सोट बनती है और अद्रक का सूखने के बाद गुर्ण बढ़ जाता है हाँ ताजा अद्रक है ना उसका गुर्ण जितना नहीं है सूखे हुए अद्रक माने सोट का गुर्ण लगभग सौ गुना बढ़ता है इसलिए सोट अद्रक से हमेशा अच्छे है तो कफ खितम करने के लिए backward में एक हो गया दूसरी हो सोट का अबलिक अद्रक अब तीसरी चीज़ जो सबसे अच्छे पाँ पान मनें पान का पत्ता झो आप पान खाते हैं ना पान ये कफ दूर करने की सबसे उत्तम ओशदे लेकिन पान भी वोई चक्राईगा मैं। कोन सा पान? जो गहरे रंगा। हर चीज में ये नियम है गहरे रंगा। गहरे रंगा आप उसको कहो जी देशी पान तो देशी पान गहरे रंग का पां जिसका रंग बहुत गहरा हरा एकदम काला जैसा हो तो और भी अच्छा यह पां कफ नाशक है बहुत ही जबरजस्ट चीज है यह पां और पां और सोट का बेस्ट कॉम्बिनेशन है पां खा रहे हैं तो सोट डाल के खा सकते हैं अद्रक डालके खा सकते हैं, जहन है तो सौट खाई है, नहीं है तो अद्रक खाई है, पान, अद्रक, सौट और उपर से आया गुड़, गुड़ भी मिलाके पान में खाया जा सकता है, वह आप डालते हैं गुलकंद, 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 गुलकंद माने क्य जो जो चीजे पान में पड़ रही हैं वो सब कफ नाशक है पान बनाने वाले सब बागभट के चेले बिना जाने ये काम कर रहे हैं गुलकंद आपको पान में डाल के दे रहे हैं सौफ, सौफ, सौफ ये भी कफ नाशक है सौफ फिर उसके आगे मैं बता रहा हूँ प्रायोरिटी से सबसे अच्छा कफ नाशक गुड फिर उसके नीचे फिर उसके नीचे अब सौफ के नीचे जिसका नंबर है वो है लॉंग लॉंग कही है लॉंग कही है और ऐसे ही ये सूची बढ़ाते जाएं तो इसमें करीब सौ चीज़े हैं जो कफ नाशक हैं हमारे रसोई में ठीक है अब आजाएए वात पर वात पर मैंने सबसे अच्छी चीज़ बता दी है तेल शुद तेल शुद तेल वात नाशक है और अब जो दूसरी बात में कहने जा रहा हूँ इसको मैं संगशेप में उपसंगहार के रूप में कह रहा हूँ कि जिन चीज़ों में भी पानी की मात्रा ज्यादा हो वो सभी वात नाशक है जिन चीज़ों में भी पानी की मात्रा ज्यादा हो वो सभी वात नाशक है जैसे दूद आप जानते हैं दूद में तो सबसे ज़्यादा पानी ही है ना दूद को फाड़ के देख लो solid material तो थोड़ा ही निकलता है ना बागी तो पानी ही रह जाता है तो दूद में बहुत पानी है तो जिन चीजों में पानी जादा है बागबटी जी ने सूत्र ऐसे लिखा है कि पानी युक्त चीजे जल युक्त चीजे सभी वातनाशक है तो दूद हो गया दूद के बाद दही दही में भी पानी ही है आप जानते हैं और छाच तो सबसे ज़्यादा पानी वाली है जूस जो आप इस्तेमाल करते हैं सभी जूस वातनाशक है सभी जूस संत्रे का, मुसभी का, गन्ये का तो बहुत ही अच्छा है अंगूर का, टमाटर का, वगईरा वगईरा ये सब जूस वातनाशक है तो सब तरह के जूस दूद, दही, चाच ये सब वात नाशक चीज़ें हमारे घरों में हैं अब आखरी चीज़, आखरी चीज़ बागवटी जी कहते हैं कि वात नाशक, पित नाशक और कफ नाशक ऐसी चीज़ें दुनिया में एक साथ मिलें बहुत रेर, बहुत रेर वो कहते हैं कि बहुत चीजें दुनिया में हैं कोई बात का नाश करेगा कोई पित्त का कोई कफ का लेकिन कोई ऐसी चीजें भी अपने रसोई में हैं जो तीनों को नाश कर सकते हैं उन में से नमबर एक है आवला आवला फिर दूसरा है हरडे और तीसरा है बहेडा और तीनों मिलाके बनता है त्रिफला ये जो त्रिफला है ना बागवटी जी इसकी इतनी बढ़ाई करते हैं इतनी प्रशंसा उन्होंने लिखी है कि खाली त्रिफला पर ही उनके 120 से ज़्यादा सूफ रहे 120 से ज़्यादा अकेले त्रिफला पर त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को ऐसे खाओ त्रिफला को 120 से जादा सूफ रहे अकेले त्रिफला पर और वो ये कहते हैं कि ये जो त्रिफला है इसमें सबसे अच्छा फला, फिर बहेडा, फिर हर्डे ये सबसे दुनिया में अद्बू चीज है लेकिन इसकी मात्रा के बारे में उन्होंने जो कहा है वो ध्यान रखिए ज्यादातर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं करिए, बहुत अच्छा है लेकिन मात्रा ध्यान रखिए हम क्या करते हैं? कि हर बहेडा, आवला, तीनों बराबर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं वो कहते हैं कि ये उतना उपियोगी नहीं है और हमने करके भी देखा वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक, दो, तीन के अनुपात में पहला है हर, हरडे एक अनुपात दूसरा है बहेड़ा, दो अनुपात और तीसरा है आवला, तीन अनुपात अब इसको मात्रा में कहूं अगर त्रिफला बनाना है तो हरडे लेना सौ ग्राम बहेड़ा लेना 200 ग्राम और आवला लेणा 300 ग्राम तो यह 100-200-300 ग्राम की मातरा में आप जो त्रिफला चुन तियार करेंगे वो कहते हैं ये अदिबुत है वात पित तकफ तीनों का नाश करता है तीनों का अब वात पित तकफ तीनों से आप अगर ग्रसित हैं तो आप त्रिफला जरूर लीजे कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उनों एक रात को और एक सवेरे सवेरे का नियम उनका ये है कि सवेरे सवेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नई तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप तैय कर लीजे जैन है तो गुड अजैन है तो शहद तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है ना सवेरे भी त्रिफला ही खा रहे है रात को भी लेकिन बागवटी जी कहते हैं असर अलग अलग है दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये त्रिफला रेचक है रेचक शब दुनों ने इस्तेमाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ती वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है, माने ये एक ही काम सबसे जादा करेगा, कि आपकी कबजियत मिटा देगा, कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा, 40 साल पुरानी भी मिटा देगा, रात को, और जो दिन को त्रिफला खाया सबेरे, गुड के साथ, तो वो कहते हैं ये पोशक है, एक शब्द है रेचक और एक है पोशक, पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए, विटेमिन सी चाहिए, विटेमिन ए चाहिए, विटेमिन डी चाहिए, या विटेमिन के चाहिए, या कोई विटेमिन चाहिए, या हमें माइक्रो न्यूप्रेंट्स चाहिए शरीर को, कैलशियम चाहिए आईरन चाहिए वगरा वगरा तो शरीर को अगर पोशकता चाहिए तो तुरिफला सवेरे खाना और शरीर में आप मानते हैं कि हमारी कबजियत ठीक करने के लिए तो तुरिफला रात को खाना दोनों समय के त्रिफले में बिलकुल अलग तरह के परिणाम आते हैं तो जो कहें हम तो स्वस्थ हैं जी तो सबेरे ये त्रिफला खाओं स्वस्थ हैं तो और जो कुछ बीमारियां हैं आपको तो रात को खाओं ठीक है? मात्रा दिहान रखना एक, दो, तीन सममात्रा का त्रिफला बहुत रेर केस में इस्तेमाल होता है एक या दो यह बिमारी हैं अभी मैंने एक जगे इस्तेमाल किया था एक वैग्यानी के भाव ऐटोमीक रिसर सेंटर में काम करते हैं उनको एक बिमारी हुई रैडीएशन से radiation आप जानते हैं सभी atomic center तो उनका पूरा शरीर सड़ गया एकदम सड़ गया जगे जगे घाओ जगे जगे और उसमें से खून निकलता मवाद निकलता वो बिचारे इतने परिशान इतने हैरान कहां कहां जा जाके अमेरिका कनाडा सब जगे कुछ इलाज हुआ नहीं कोई relief मिला कपड़ा भी नहीं पहन सकते ऐसी इस्तिती थी हमेशा नंगे बदन रहते थी तो ऐसे ही किसी ने मुझे उनके बारे में बताया बंबई तो मैं अक्सर जाता रहता हूँ कि राजी भाई ये कैसे व्यक्ति हैं तो मैं उनको गया था मिलने और देखने तो मैंने देखा सच में हालत बहुत खराब थी तब मैंने उन से का कि आप बहुत परिशाने हैं हाँ बहुत परिशान हूँ दवा सब काम लेके देख ली कुछ उपयोग होता नहीं मैंने का मैं होमियोपेथी दूँ उन्होंने का होमियोपेथी मैं नहीं लेना चाहता तो मैं पुछा चलो आप पिर एक काम करो त्रिफला चून खाओ बस और कुछ मत करो तो उन्होंने त्रिफला चून शुरू किया ये मैंने बताए एक दो ती शुरू किया तीन चार महीने में रिजल्ट बहुत थोड़ा आया आया थोड़ा आया फिर मैंने का मात्रा बदल के देखते हैं फिर उनकी सम मात्रा की मैंने बराबर जितनी मात्रा आवला बराबर उतनी मात्रा बहिड़ा बराबर उतनी हरड़े अभी इस्तिव यह है कि वो बिल्कुल ठीक है, एक सवासाल उनको हुआ, त्रिफला खाते खाते, बिल्कुल ठीक है, और पहले से जदा प्रफूलित हैं, पहले से जदा इनर्जेटिक है, आप जानते हैं, रेडियेशन का दुनिया में इलाज नहीं है, ये उधारण मैंने ज क्रिपिटेंट लेकर करूणों डॉलर कमाई होते हैं यह हमारे यहां प्रचंड मात्रा में हैं हर घर में हैं हर गाउं में हैं इसलिए हमें इसकी कीमत नहीं मालूम मैं आपसे फिर कह रहा हूँ आपके सोचने का नजरिया बदल दीजे प्रकरती ने जो चीजे प्रचंड मात्रा में हमको दी है वो उत्मी ही कीमती है वो प्रकरती के हमारे उपर क्रपा है जो हमारी जरूरत के हिसाब से दी है आवले का इतना उत्पादल इस देश में होता है आप जानते है बहेड़ा इतना मिलता है हरड़े इतना मिलता है और लगबग ठोकट की इस्थिती में मिलता है अब पता नहीं कौन-कौन लोग उसी आवले को दो साट भाई सो रुपाई किलो चवण प्राश बनाके बेच लेते हैं यह जो चवण प्राश है न यह त्रिफला चून से कई-कई गुना नीचा है चवण प्राश पे जितना खर्चा कर रहे हैं उससे बहुत कम खर्चे में आप त्रिफला खाईए चवण प्राश से भी ज्यादा आसा है तो मेरी आपको आज के लिए यह आखरी सूत्र थी कि आप अपने जीवन में बात, पित, कफ तीनों को सम रखना चाते हैं तो आवला, हरडे, बहेडा, हरडे, बहेडा, आवला इन तीनों का उप्योग करना सीख लीजे घर में हमेशा इसको डबे में बनाके पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं, आप अकेला आवला भी खा सकते हैं आवला तीनों दोश दूर करता है, बात, पित, कफ हरडे, तीनों दोश दूर करता है, बात, पित, कफ और बहेड़ा तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ इसलिए बागवटी जी कहते हैं सर्वत्तम फल यही है आवला हरडे बहेड़ा दूसरे फलों से कई गुने ज़्यादा ताकतवर यही फल है आवला हरडे बहेड़ा अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कह दू कि आप में से किसी को भी यह तकलीफ है कि आपके शरीर मेद बढ़ा हुआ है मेद माने मास बढ़ा हुआ है बहुत लोग परिशान है मोटापा मोटापा मेद माने कफ बढ़ा हुआ है सीधी सी बात तो आप त्रिफला खाईए और आवले के बारे में आज के जो विग्यानिक कह रहे हैं आज के वो कहते हैं कि दुनिया का सबसे अच्छा एंटी ऑक्सिडेंटल फल कोई है तो वो यह है एंटी ऑक्सिडेंट माने जो ऑक्सिडेशन की क्रिया को कम करें और शरीर में हमेशा ऑक्सिडेशन चलता है ऑक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छे होता तो अगर उम्र बढ़नी है और अंगों का च्छे बचाना है तो आवले से अच्छी कोई चीज नहीं दैनिक जीवन में भोजन में इसको जरूर धारण करिए बागवटी जी कहते हैं कि जब त्रिफला खाएं आवले के बारे में तो वो कुछ नहीं कहते हैं साल पर खाओ दो साल खाओ रोज खाओ कोई दिक त्रिफला खाएं तो तीन महीने लगाता है खाने के बाद थोड़े दिन छोड़ देना तीन महीने तीन महीने नब्वे दिन खाके थोड़े दिन छोड़ देना माने 15-20 दिन छोड़ देना फिर अगले तीन महीने खा लेना फ आपको कुछ दुश्परिणाम भी दे सकता है लगातार अगर त्रिफला खाया तो कई दिन ऐसा लगेगा कमजोरी आ गई अगर बीच में छोड़ा नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए यह छोड़ने का समय है वो तीन महीने से थोड़ा पहले भी हो सकता है जादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महीने करके छोड़ छोड़ के खाना अब आज के लिए सूत रित नहीं आगे प्रश्ण जी मात्रा कितनी मात्रा में बता देता हूं जिनको वजन कम करना है वजन कम करने के लिए त्रिफला या आवले का उप्योग करना है तो आवला तीन से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम पेट साफ करने के लिए आतों की सफाई करने के लिए वो रात को खाएं रात को भी आवला लगबग एक चमच लेकिन छोटी चमच कैसे खाना है गुड के साथ कैसे मिलाएं आवले का चूण आपके पास है थोड़ा गुड ले लो चूण और गुड को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड उसको अपने में समा लेगा फिर गुड खालो पीछे से थोड़ा दूद पी लो मैंने आपको कहा था कि आप ऐसा करिएगा यह प्रदीब भाई की दुकान पर चले जाएगा वो आपको शकल से दिखा देगे या कल यहां मंगवा के थोड़ा रख दीजे पहँचान करने के लिए कि हर क्या है बैड़ा क्या है आवला तो आप सब पहँचान के जी हर्ला को कड़का बोलते हैं हर् दूला तानी कैं बहरा को तानी का है आमरा को पाल निली काय म को पाल मिली काया यह निली काई सिधे कर दीजह ये प्रतीब भाई मेरी आपको एक विंती है बाजार का त्रिफला चुन लाने से अच्छा है बाजार से आवला लाना बहेडा लाना हरडे लाना कूट पीस के अपने घर में बनाना क्योंकि बाजार में कई वार बहुत सारी चीज़े हैं जो कॉमर्शलाइज हो चुकी है और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागवट को गाली देंगे इसलिए रौ मिटीरियल लाके घर में तयार करना कूट पीस के जी आपने घुड की बहुत महत्वर पूर्णता बताएं परन्तों डाइबिटेस पेशन्स क्या करें उसके लिए गुड़ आप डाइबिटेस में खाये भर पेट आ अब बिल्कुल चिंता मत करिए आप घगवान की दी गई जो शकर है इश्वर की दी गई शकर है जूस में है फल में वो आपको शायद मालूम है या नही शकर जो है न शुगर इसके कई रूप है एक है ग्लुकोज, एक है सुरुक्रोज, एक है फ्रक्ट्रोज, तो यह जो फल बगेरा की शक्कर है यह फ्रक्ट्रोस फर्म की जाधा होती है और ये सोदी होती गुडकी भी उसी कटेुगरी में आती है तो आप चीनी मत खाईये गुड़ खा सकते हैं 15 सकते मीठे कोई भी पल खाने में तकलिप नहीं बशरते की तृफला खाते रहें थोड़ा त्रिफला लेते हैं जिनको भी डाइबिटीज है वो भी त्रिफला का सेवन करें क्योंकि डाइबिटीज मैंने का ना बात का रोग है तो वात कम करेगा त्रिफला में तीनों चीज हैं जो वात नाशक हैं आवला हरडा वहेडा त्रिफला आपने का लेना है रात को और सुबह कब लेना से खाने के पहले खाने के बाद रात को तो आप लें पेट साफ करना हो कॉंस्टिपेशन दूर करना हो देखिए मैं अब थोड़ा बताई दूँ बवासीर अगर किसी को है ठीक करने के लिए त्रिफला लेना चाहते हैं तो रात को लें मूडव्याद पा चाहते हैं तो रात को चम्मच एक चोटी दूद के साथ या गरब पानी के साथ और अगर आपको मास कम करना है कफ नाशक बीमारियां कफ से जुड़ी हुई बीमारिया तो सुबह खाने के बाद लेंगे रात को और सबेरे लेंगे खाने के पहले खाने कही नहीं नाश्टे के भी पहले है चालीस मिनट नाष्टा करने से चालीस मिनट पहले हिए अपने बदाया कि एक-ग-eszाप तो आपने जो मुंबई वाली बात करी तो मुंबई वाले बैसाब को पहले आपने एक दो तीन के अनुपात वाला यह दिपला दिया वो जब बरावर काम ने क्या तो फिर आपने समकालीं दिया और भी ठीक होगे तो यह क्या प्रोसेस हुआ यह सवाल थोड़ा टेकनिकल है इसमें हुआ कि जब आवले में हर्गा बहेला और आवले को एक दो थीन के अनुपात में हम रखते हैं तो आवला ज्यादा है आप निश्यत रूप से देखाएं तीन मात्रा है आवला ज्यादा है आवला मने विटेमिन सी का भंडा, आवला मने केलशियम का भंडा, आवला मने ये, आवला मने वो तो अब जब बीमारी उनको रेडियेशन की थी, तो अल्रेडी उनके शरीर का विटेमिन सी बढ़ा हुआ है क्योंकि रेडियेशन से वो एक्स्ट्रा होता है तो हमने देखा आवला अगर मात्रा उनके साथ है तो वो काम नहीं कर पा रहा है उतना जब तीन मात्रा का है क्योंकि जो चीज पहले से बढ़ी है वो और बढ़ाएगा तो फिर हमने इसको कम कर दिया हरडे और बढ़ा दिया तो सम हुआ तो रिजल्ट तुरंत आ गया तो यह रैडियेशन जैसे गंभीर बीमारियों में कैंसर जैसे गंभीर बीमारियों में इस तरह का उपयोग होता है आवला हरडे बहडे का बढ़ाबर मात्रा लेकिन बाकी जो साधरन बीमारियां है उनमें एक दो तीन ही रहता है क्योंकि आपको कई जगे कैलशियम की ज़रूरत है विटेमिन सी की ज़रूरत है जितने लोग मोटे हैं उतना शरीर में विटेमिन सी कम जितने लोग मोटे हैं उतना कैलशियम कम तो केलजियम कम है विटेमिन सी कम है तो मैं आपसे कहूंगा ही कि आम लातीन मात्रा में लो तो वो बढ़े तो बागी चीज़ें कम हो तो यह चक्कर है यह थोड़ा टेक्निकल प्रॉसेस है आप लेकिन समझ जाएं सरल भाशा में मैंने कोशिश की है बताने की जी तो प्रॉसे से लिएं लुड़ा इध। लुड़ा चाल यह चे बोली बट्ब टो पर लुड़ा लूज़ तो यह क्म हैन इच्ज़ें अट्बरागी मैं थास्ट ने जीनिस्ति है तो अट्वांस टाप्टी जीज़ें टोड़ी लूआत्र स्वामजीश मैं फुड़ार टोन राजस्तान आपकाईड यदिली शपादी और शुकर प्टुलिर वैट सगर फिटी प्रकॉर्ण बट बट इस निदिक अर टार प्रकॉर्ण थाज कर्णा तर टार टीक्ट तो वाट गीशवर यह बीवनित इन राजस्तान I was 127 kg, now I am just 49 or 50 kg, without any disease, from top to bottom, including lung cancer and mouth cancer, I cured, without any medicine, only by foot, the Swamiji's foot. I have to thank Jainism, but when sorry state, kindly all Jains follow, not attending here, follow you, don't listen and forget it. All these things have to go into your heart and eat healthy, live healthy. Thank you. मेरे पास एकागज में लिखा हुआ प्रशना आया है, छोले की दाल और दही साथ में खा सकते हैं, आप ये देखो छोला दुईदल है क्या? है, तो नहीं, और खाना है तो तरीका मैंने बता हैं, दही गरम करके, बगार लगा के, तो जो भी चीज दुईदल है, उसके साथ द भी खाएं, धन्यवाद, बागवट्य जी जिस फल को या जिस आउशदी को सबसे ज़्यादा बढ़ाई करते हैं, बखान करते हैं, वो मैंने बताया त्रिफला चून है, बागवट्य जी का ये कहना है कि प्रत्वी पर अगर कोई अमरुत चीज है, अमरुत तत्व है, तो ये कि हर वहेडा आवला इसको हमेशा एक, दो, तीन के अनुपात में ही उप्योग करें, बागवट्य जी ने त्रिफला उप्योग करने के लिए बोला है, लेकिन उसके साथ उनोंने एक महत्तो की बात जोड़ी है कि इसको अकेला कभी भी उप्योग ना करें, या तो इसम इन से मतलब तीन महीने के आगे ना करें, तो मैंने जो बताया रात को अगर त्रिफला ले रहे हैं, तो या तो आप दूद के साथ लें, पानी के साथ त्रिफला लेना माने, अकेला त्रिफला लेना, ऐसा माना जाता है, दूद के साथ अकेला नहीं है, गुड के साथ अके टू है फिर ऐसे करकर के उन्होंने पूरी 108 की सूची बताई है अब मैं उसको विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि थोड़ा समय कम पढ़ रहा है मेरे पास और मुझे आगे की कुछ बातें जो छूटी हुई है वो बतानी है त्रिफला जैसी कुछ वस्तूओं के बारे म मैंने कल कहा था जीरे के बारे में कहा था आपको थोड़ा हीं के बारे में कहा था अजवाइन के बारे में कहा था ऐसे ही अपने घर में बहुत अच्छी चीज है जिसके बारे में मैं कल छूट गया बोलना लेकिन बोलना जरूरी है वो है मैथी का दाना बागवटी जी कहत फिर वो बोलते हैं सबसे अच्छी चीज है मैथी का दाना इस मैथी के दाने के बारे में इसकी जो विशेश्टा है मैथी की ये वात नाशक है और कफ नाशक है वात और कफ दो बीमारियों को जड़ से खतम करने की शक्ति इस मैथी में हैं मैथी पित्ट को बढ़ाती है वात को कम करेगी कफ को कम करेगी पित्त को बढ़ाएगी इसका मतलब यह हुआ कि मैथी उपयोग अगर आप करते हैं तो बात की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरह से और कफ की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरह से पित्त की बीमारियां बढ़ सकती हैं क्योंकि मै पित्त की वीमारी पहले से हैं उनके लिए बिलती है कि वो मैथी का उपयोग ना करें। जिनको पित्त की वीमारी पहले से हैं वो मैथी का उपयोग ना करें। पित्त की विमारी आप समझते हैं, एसिडिटी होना, हाइपर एसिडिटी होना, अलसर होना, फैप्रिक अलसर होना, मुह में पानी आना, खाने का हजम नहीं होना, खाना खाने के 2-3 गंटे बाद भी खाने का टेस्ट मुह में रहना, डकारे आना वगेरा वगेरा, हिचकी आन ये ज़्यादातर पित्थ से जोड़ी हुई बीमारिया तो मैथी के लिए बागवट्ट जी कहते हैं कि पित्थ के रोगी छोड़कर बात और कफ के रोगी इसको भरकी मातरा में ले सके हैं अब बात की बीमारिया अगर आपकी हैं गुपे दुखना, कमर दुखना, कंदे दुखना, जोड़ों का धर्ण होँथी का उपयोग जरूर करें जरूर करें अब आप पूझेंगे जी मैथी का उप्योग करने का तरीका तरीका बहुत सरल बताया बागभट जी ने कि रात को एक गिलास गुन गुने पानी में या गरम पानी में एक चममच मैथी दाना डाल दें रात भर उसको रखें, सुबह उठकर मैथी दाने को चबा चबा के खाएं, चबा चबा के खाने का महत तो बहुत है, कई लोग मैथी की फंकी लेते हैं, पिसा हुआ मैथी होता है न, उसकी फंकी लेते हैं, लेकिन फंकी का महत तो इतना नहीं है, जितना चबा कर खाए हुए मैथी का है क्यों? कारण उसका ये है कि जैसे ही मैथी आप चबाते हैं लार बनना बहुत तेजी से शुरू होते है क्योंकि मैथी का जो स्वाद है ना वो कटुक है कशाय स्वाद है उसका तो उस स्वाद की कोई भी चीज़ आप चबाएंगे बहुत तेजी से लार बनेगे और वो लार मैंने आपको पहले ही बता दिया है आपके जीवन के लिए बहुती महतुपुन और उपयोगी है इसलिए मैथी दाने को चबा कर खाने का असर बहुत गहरा और बहुत अच्छा होता है तो आप मैथी मैथी दाना नियमित रूप से अपने घर में रखें रसोई में रखें उसका उपयोग करें इस मैथी दाने के लिए एक बात वैसे मैंने महसूस की है हमारे जादातर घरों में अचार जितने भी बनते हैं सब में मैथी होती है जादातर तो आप बागवट्टी जी की बात अगर मानते हैं और सुनते हैं तो जो भी अचार में मैथी है वो अचार नहीं है और शदी है दवा है माने आप कभी भी अपने जीवन में ऐसे अचार खाने से परहेज ना करें जिसमें मैथी है मैथी है तो जरूर खाए वो चाहे आम का अचार हो चाहे कोई भी दूसरा न मैتھی के अलावा ये भी होती है अजवाईन होती है अगर अजवाईन है तो आप जरूर अचार खा सकते हैं क्योंकि महत्व की बात जो आपको मैं समझाना चाहता हूँ वो ये कि कि किसी भी अचार पर किसी भी फल पर औशधियों का असर फल से जादा होता है जो विज्ञान की बात है वो ये कि आपने अचार डाला तो मालो आम का फल था आम के फल का अचार डाला अब इस पे मैथी पढ़ गई या इस पे पढ़ गया ये अजवाइन पढ़ गई तो अजवाइन और मैथी दो ऐसी ओशदिया है जो दूसरे के प्रभाव को बहुत कम और अपने प्रभाव को बढ़ा देते तो कई लोग ऐसा घबराते हैं न मुझे अचार खाना तो अच्छा लगता है लेकिन खा नहीं सकता क्योंकि मुझे ऐसी तकलीफ है मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर मैथी पड़ी हुई है किसी भी अचार में और आप वात के रोगी है या आपको कफ की तकलीफ है तो बे जिजखक वो अचार खाईए तो अचार के साथ मैथी जाएगी और अचार में पड़ी हुई मैथी का असर पानी की मैथी से कई गुना ज्यादा हो जाता है मैंने जो मैथी आपको बताई वो पानी में रात को डाल के सुबह खाना इसका जितना असर है लेकिन अचार में डाली हुई मैथी का असर इससे कई गुना ज्यादा है क्योंकि अचार में ये मैथी पांच-छे महीने साल बर पड़ी रहती मैथी के बारे में बागवटी जी कहते हैं कि तेल मैं मिलाकर अगर आपने इसको रख लिया तो मात बही है कि अचार में तो तेल भी है बिना तेल के अचार नहीं है मैथी उसमें डल गई तो आप समझ लीजे कि इसकी शक्ति जो काम करने की है वो बीस गुनी जादा होती है कम से कम बीस गुनी जादा होती है तो इसलिए अचार में पड़ी हुई मैथी जितनी पुरानी होती जाएगी आपको उतनी ही लाबकारी है और ठीक यही बात उन्होंने अजवाइन के लिए लिखी है कि अजवाइन अचार में पड़ गई है तो आप समझ लो कि वो बहुत गुनी बढ़ गई है अब मैं ये दूसरे तरह से सोचता हूँ कि हमारे घर में जो माताएं वहने हैं वो कितनी वेग्यानिक हैं कि अचार के रूप में मैथी को या अजवाइन को इस तरह से डालती है वो अंजाने में कितना बड़ा विग्यान का काम कर रही है जानकर करें तो आप सोचो कितना गर्व हो कितना गौर्व हो लेकिन अंजाने में वो कर रही है तो ये बात मैं विशेश रूप से आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ कि जिस घर की माताएं अचार बनाना जानती है वो बहुत वेग्यानिक है बले उन्होंने अपनी मां से सीखा हो या दादी मां से सीखा हो या नानी मां से सीखा हो अंजाने में आपने एक ऐसी चीज़ सीख लिए है जो दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर नहीं जानते कोई भी MBBS, MD डॉक्टर से पूछ के देख लीजे उसके बारे में कुछ नहीं जानता और चुकि वो जानता नहीं है तो अंजाने में कह देता अचार मत खाओ जी हाँ, नहीं तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा उसको ये मालूम नहीं है कि मैथी दाने का अचार है अजवाईन का अचार है, जीरे का अचार है तो ये जीरा है, मैथी दाना है, अजमाईन है, हींग का अचार एक बनता है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जितने तरह के फलों के अचार हम बनाते हैं उसमें आयरुवेदिक आउशदी अगर पड़ गई है तो वो फल का असर कम है, आउशदी का असर जादा है और आयरुवेदिक आउशदियों को कुछ विशेश कॉम्बिनेशन में तेल के साथ अगर आप उप्योग कर रहे हैं तो असर सबसे जादा है माने बागवट्टी के हिसाब से अचार आप जरूर खाएं लेकिन इसमें उन्होंने बोला है कि अचार महत्त की बात है कि उसमें या तो मेती हो, या तो अजवाईन हो, या तो जीरा हो, या तो हीम हो, दालचीनी हो, जो भी है आउशदी के बिना अचार ना खाएं ये है उनका सुख थोड़ा आगे बढ़ते हैं वो हमारे रसोई घर में एक चीज के बारे में बहुत बखान करते हैं वो ये कहते हैं कि जो लोग खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिन्दगी भर वात के रोगी होंगे नहीं जो खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिन्दगी भर वात के रोगे होगे नहीं माने चूना वो बोलते हैं सबसे बहतरीन बातनाशक औशधी है मेती का दाना तो है ही चूना उससे थोड़ा एक डिगरी उपर है मेती दाने से चूना सबसे अच्छी बातनाशक औशधी है चूने के बारे में बागवट जी का बहुत बहुत रिसर्च है बहुत रिसर्च है और वो ये कहते है कि ये भगवान की दी हुई प्रचंड मात्रा में अद्बुत ऐसी चीज है जो आपके बात के सब रोगों को दूर करेगी माने घुटने दुखते हैं, कमर दुखती है, कंदा दुखता है, चूना खाई है फिर वो कहते हैं कि इतना ही नहीं शरीर में कैल्शियम जो है ना कैल्शियम ये एक घटक है माइक्रो न्यूट्रियंट इसको कह सकते हैं अंग्रेजी में सुक्ष्म पोशक तक तक तो है ये कैल्शियम के वारे में जो गंभीर बात है आज के विग्यान के हिसाब से जो मैं कहना चाहता हूँ बागवट जी ने तो साड़े तीन हजार साल पहले कह दिया आज का विग्यान उसको प्रूफ कर रहा है कनफर्म करना है वो ये कि कैल्शियम की कमी अगर शरीर को है तो आपको बीसियों नहीं पचासियों बीमारियां आएंगे कैल्शियम की कमी अगर है शरीर को तो पचासियों बीमारियां आएंगे क्या क्या आ सकता है हर तरह का दर्द आपको होगा हर तरह का मासपेशियों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सब तरह का हड्डियों की जितनी विक्रतियां हैं वो सब कैल्शियम की कमी से आएंगे हड्डियों के जितने रोग हैं वो सब कैल्शियम की कमी से आएंगे फिर वो कहते हैं कि रक्त के बहुत सारे रोग केल्शियम की कमी से आते हैं रक्त के रोग खून की बीमारे फिर वो कहते हैं कि बहुत सारे कफ के रोग केल्शियम की कमी से आते हैं तो केल्शियम कम नहीं होने देना चाहिए जो विग्यान आज का कहता है आधुनिक विज्यान ये कहता है कि कैल्शियम वो माइक्रो न्यूक्रियंट है वो सुक्ष्म पोशक्तत्त्त्त है जिसके शरीर में रहने पर ही दूसरे सुक्ष्म पोशक्तत्त्त उप्योगी होते हैं ये 12-15 साल का रिसर्च है एक वाक्य में मैंने खतम कर दिया कैल्शियम की उपस्थिती में ही बाकी सभी सुक्ष्म पोशक्तत्त्त उप्योगी होते हैं इसका मतलब ये है कि अगर आपको शरीर में विटेमिन C का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन A का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन B का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए अगर विटेमिन D का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए विटेमिन K का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए प्रोटीन अच्छे से आपके शरीर को काम में आए तो कैल्शियम चाहिए कार्बो हाइडरेट्स ठीक से आपके शरीर को मदद करे तो कैल्शियम चाहिए फैट्स आपके शरीर में डिजॉल्व होते रहे और जहां जरूरत है वहां लुब्रिकेशन में मदद करते रहें तो कैल्शियम चाहिए माने समझ लीजे कि कैल्शियम अगर नहीं है तो शरीर में सब कुछ बीमारिया आने ही वाली है इसलिए कैल्शियम की उपलब्दता शरीर को होनी ही चाहिए अब इसके बारे में बागवटे जी कहते हैं आदुनित विज्ञान ने अभी प्रूफ किया बागवटे जी पहले ही कह गए कि हमारे शरीर की 40 वर्ष की उम्र तक 40 से 45 वर्ष की उम्र तक जो कुछ भी हम खा रहे हैं इसी मैंसे हमको कैल्शियम मिलता रहता है सबसे ज़्यादा कैल्शियम आप जानते हैं दود में है दूद फिर दूद के बाद दही दही के बाद मठा मठे के बाद मकःण मकःण के बाद घी इन सब में भरपूर कैल्शियम है फिर आपने खाया संतुरा, मुसम्मी, नारंगी, अंगूर, द्राक्ष, जो भी खटे फल, आम, वगेरा वगेरा, सब में कैल्शियम भरपूर मातरा में हैं, फिर सबसे ज़्यादा कैल्शियम फलों में माना जाता है केले में हैं, केला भरपूर खाना चाहिए क्योंकि से बड़ा बंडार है, और आसानी से हजब होता है, तो ऐसे जो फल है, इनका जो कैल्शियम है, ये 40-45 साल तक हमें आसानी से मिलता रहता है, क्योंकि शरीर की जो बायो कैमिस्ट्री है, 40-45 साल तक एकदम दुरुस्त और तंदुरुस्त रहती है, जठर अगनी भी तीवर बाकी सब फंक्शन ठीक है, लेकिन जैसे ही 45 की उमर खतम होती है, माताओं को ये बात विशे शुरूप से कह रहा हूँ, बेहनों को माताओं को, जैसे ही आपकी 45 की उमर पूरी होती है, और आपका मेंसी साइकल बंद होता है, मासिक धर्म आपका बंद होता है, उसी समय डाइजेस्ट कराने वाला जो हार्मोन है, वो तबी तक आपको है, जब तक आपकी मासिक चक्र की शुरूआत है, मासिक चक्र बंद होते ही ये हार्मोन कम होता है, आप जानते हैं कई हार्मोन कम हो जाते हैं, तो कैल्शियम डाइजेस्ट होना बहुत मुश्किल होता है, त क्योंकि अत्रिक्त बाहर से कैल्शियम उसी से मिलेगा चूना जरूर खाएं आप सब के लिए और आपको भी है चूना खाएं क्योंकि आपकी उमर भी 45 की जब पूरी होगी तो ये जो कैल्शियम है वो आपके लिए परियाप्त नहीं है जो फलों से और सब्जियों से आ रहा है कुछ अत्रिक्त चाहिए और चूनकि बागी सब माइक्रो न्यूट्रियंट्स कैल्शियम की उपस्तिती में ही काम आएंगे इसलिए इस पर ध्यान दीजिए तो शायद इसलिए इस देश में एक परंपरा विक्सित होई है पान खाने की ये पान खाने की परंपरा बहुत वैग्यानिक है बहुत ही वैग्यानिक जिसने भी शुरू की वो बागवट का पक्का चेला रहा होगा बहुत समझकर उसने ये शुरू की और ये अद्वुत है अद्वुत मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत की सब जातियों में उत्तर से दक्षिन पूरफ से पश्यम ये परमपरा है कहीं भी चले जाओ आप सिक्किम में चले जाओ अरुनाचल में चले जाओ वो भी पान खाते हैं और आप धुर दक्षिन में आ जाओ तो यहां भी है उत्तर में चले जाओ कहीं भी चले तो यह पान खाना भारतिय सभ्विता का एक बहुत महत्वून अंग है जो स्वास्थ से जोड़ा हुआ है बस ध्यान इतना ही रखिए कि पान जो है चूने का ही खाना है पान कभी भी कत्थे वाला ना खाएं क्योंकि कत्था आपके लिए उतना उपयोगी नहीं कत्था स्वाद के लिए आप उपयोग करते हैं चूना और शदी के लिए उपयोग करते हैं ये बात मैं एक बार पहले भी कह चुका हूँ आज फिर से इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ नए चेहरे मैं देख रहा हूँ कल बहुत सारे नए और आज भी बहुत सारे नए चेहरे आये हैं अब वो ये जरूरी बात से बंचित रह जाए इसलिए मैंने ये दुबारा से कहा है तो आपके रसोई में मैती दाना हो गया चूना हो गया पान हो गया फिर पान के बाद आपको जीरा हींग वगरा वगरा अजमाइन ये सब हो गई ऐसी कुल 108 ओशदियां है गरीब स आपके बारे में वागवट जी कह रहे हैं कि वायू के जितने भी प्रकोप हैं जैसे दमा अस्थमा ये वायू की बीमारियां अस्थमा दमा वागवट की बीमारियां वायू की तो इनको खतम करने में या समाप्त करने में या इन वीमारियों को ठीक करने में बड़ी मदद करताए दालचेनी और दालचेनी के बारे में भागवटी जी कहते हैं कि यह दमा अस्थमा इनको allies को खत्म करेगा ही बात के सब रोगों को खत्म करेगा कफ के रोगों को भी खत्म करताए कफ के रोग आप समस्थे खांसी है सरुधी है जुकाम है मुटापा है वजन बढ़न ये सब कफ के रोग हैं तो इन में भी दमा जैसी बीमारियों जितना असर है दमा पे उतना ही इस पर भी है कफ की तो दालचीनी का भी उपयोग आप कर सकते हैं आपकी बीमारी के हिसाब से दालचीनी आप सब जानते हैं आसानी से आपको पहचान में भी आती है बस उसका उप दाल जैसी है वो डाल वो उतना उपयोग नहीं आता जितना पाउडर करके वो उपयोग में आता है और दालचीनी के बारे में बागवटी जी कहते हैं कि इसको अगर उपयोग कर रहे हैं तो आप गुड के साथ इसको खूब घिसिए रगड़ ये ऐसे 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 खूब अच् इस्तेमाल किया मरदन माने गिसना रगड़ना तो वो कहते हैं कि खूब रगड़ करके मरदन करके शहद में ऐसे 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 पांस साथ मिनट फिर चाटिए और थोड़ा हलका गुनगुना पानी पीजिए तो आपके शरीर के कम से कम तो पचास रोग ये अकेला दा मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूं रसोई से बाहर निकलता हूं क्योंकि रसोई में अगर मैं बोलू तो और तीन चार दिन जाएगा आपको और ज्यादा विस्तार से ये जानना है तो मैंने बार बार कहा है पुस्तके हैं एक पुस्तक है जो रसोई घर पर ही केंद्रित है जिसका नाम है स्वदेशी चिकित्सा और एक दूसरी है सौंदरी चिकित्सा मने इसकिन के जितने डिसीज हैं बाहर हैं आप ले जाएए बागवट्टी जी के ही सारे सूत्रे हैं बस इतना ही हमने किया है कि भाशा थोड़ी सरल की है और उपियोग आप कर सकें आज के समय म कि उस हिसाब से उस सूत्र को लिखा है लेकिन जितने सूत्र हài किताबों में वह सब परीक्षण करके लिख शै साथ साल हमने खूप प्रीक्षण किया है परिणाम ले हैं तब ही उनकसा है नुक्सान किसी का आँ हमारे कहने और करने से थोड़ा आगे बढ़ता हूं बागवटी जी कहते हैं कि भगवान ने प्रकरति ने हमको जो बहुत सारी चमतकारिक चीज़ें उपलब्द कराई है भगवान ने या प्रकरति ने उनमें से एक चमतकारी चीज़ वो बोलते हैं गाय है गाए गाय अभागवत्तिजी कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरतिने जितनी चमते का लिसे हमें उपलब्ध कराई हैं उसमें से एक है गाय और गो मूत्र के बारे में वह बहुत वक्षान करते हैं बकान शब्द आप समझते हैं खूब प्रशंसा करना खूब प्रशंसा करना वो कहते हैं कि ये गाय का मूत्र अद्बुत है अद्बुत है मतलब वो ये कहते हैं कि वात पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है कफ पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है और और पित के रोगों को भी खतम करने की शक्ती है कुछ आयरोवेदिक आउशदियों के साथ। वात और कफ को तो ये अकेला ही खतम कर देता है। पित को खतम करने के लिए इसमें कुछ आउशदिया मिलानी पड़ती है। लेकिन वो कहते हैं कि जीवन में तीन तरह के जो जितने रोग हैं वात पित कफ इनकी कुल संख्या मैंने आपको सबसे पहले दिन बोली थी, 148 रोग हैं लगबग भारत में। दुनिया की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ बारत। तो बारत में वात पित कफ के कुल 148 रोग हैं पित्त को खतम नहीं कर सकता, पित्त को कई वार बढ़ा देता, कई लोगों को ये महसूस होगा, मेथी दाना खाएं तो जलन ज्यादा होती है, गैस बनती है, मुह सूख जाता है, तो आप समझ लो पित्त बढ़क गया आपका, तो उन लोगों के लिए तकलीफ है, लेकिन वो इस पर भरोसा कम होता था, जब ये बात मैंने पहली बार पढ़ी, तो भरोसा कम होता था, कि क्या अधुत चीज बता रहे हैं वो, वाद पित्त कफ तीनों को एक साथ सम्में ला सकता है, थोड़ा सा मामूली हेर फेर करना पड़ेगा, पित्त के रोगियों के लिए, बाकी के लिए तो कुछ नहीं करना, तो फिर हम लोगों को जब शक हुआ, कि शायद ये इतना असरकारी नहीं हो सकता, तो गोमूतर पर हम लोगों ने कुछ परिक्षन किये, हमारा एक बहुत बड़ा समू है, इस देश में, तो उसमें बहुत तरह के लोग हैं, वेग्यानिक भी हैं, डॉक्टर भी हैं, वगएरा वगएरा, तो कुछ वेग्यानिक और डॉक्टरों ने मिलकर का, करके देख लो, बागबटी जी कह रहे हैं, तो हो सकता है, जरूर इसमें कुछ गंबीर बात हो, करके देख, तो जब करके देखना शुरू किया, तो पिछले लगबग पा पानी है, पानी के अलावा क्या है, तो पता चला पानी के अलावा उसमें कैलशियम है, तो पता चला पानी के अलावा उसमें सलफर है, पानी के अलावा उसमें आईरन है, पानी के अलावा उसमें ऐसे जीवन के अठारे सुक्ष्म पोशक तत्व हैं, जो शरीर को बहुत ही उपी होगी पानी तो है इगो मूत्र में आपके भी मूत्र में पानी है लेकिन पानी के अलावा उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो आपके मूत्र में नहीं है मनुष्य मूत्र में नहीं है केलशियम है, आईरन है, सिलीकॉन है, बोरॉन है एफी है, मेगनीज है, मेगनीशियम है ऐसे अठारे सुक्ष्यम पोशकत अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ ये अठारे सुक्ष्यम पोशकत तो एक साथ अगर किसी चीज में है तो मिट्टी में है मिट्टी, खेत की मिट्टी और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ है तो गाई के मूत्र में दूसरी कोई भी चीज में अगर है तो गाई के मूत्र में पहली चीज जिसमें है मिट्टी और दूसरी कोई चीज तो गोमूत्र तो गोमूत्र का प्रयोग आप जरूर कर सकते हैं ये जो संपूर घटक वाली एक पईपदार्थ है या द्रव्य पदार्थ है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है चमत कारिक है तो हमको लगा कि करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनिलिसिस कराया एक लेबरेटरी में गाय का मूत्र डिब्बे में भरके दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है बड़ा जिक्र है उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रयोक्षाला है उसका नाम भी बता दू थाकि आप चाहें तो उनसे कन्फर्म कर लें प्रयोक्षाला का नाम है CDRI Central Drug Research Institute भारत में दवाओं पर औशदियों पर काम करने वाली यह सबसे बड़ी संस्था है तो इनके यहां सबसे पहला टेस्टिंग हुआ शीशि में भरा गोमूत्र हमने दिया और तीन-चार तरह के गोमूत्र दिये एक तो वो जर्सी गाए होती है ना जर्सी गाए विदेशी गाए उसका भी दिया होलिस्टियन, फ्रीजियन, जाती की गाय का दिया और जो भारत की गाय है, देशी गाय अपनी, उसका दिया तो वेग्यानिकों ने 6-8 महीना लगाया फिर रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद पता चला कि शरीर की बीमारियों को खतम करने के लिए जितने घटक चाहिए, वो सब गोमूत्र में हैं, सब के सब सब के सब, अब जैसे, मैं आपको नाम लेके कम आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया, कोई भी रोग हो गया तवचा का, तो इसका मानिया आपके शरीर में एक घटक कम हुआ गटकों की कमी से ही रोग होते, वो गटक का नाम है सल्फर, एक केमिकल कम होता है जिसका नाम है सल्फर, जिनको भी स्किन डिसीज होंगी उनके शरीर में सल्फर कम हो जाएगा, ये है बात, अब गाये के मूत्र में भरपूर मात्रा में हैं सल्फर, भरपूर, तो हम लोगों ने क्या किया कि ये तुचा रोग वालों को एकठा करके सल्फर चाहिए तो सल्फर हम चाहें तो होमियोपेथी में दे सकते थे उनको सल्फर चाहें तो आयरुवेद में भी दिया जा सकता था हमने ना होमियोपेथी में दिया ना आयरुवेद में दिया उनको का भई गोमूत गोमुत्र में सल्फर है और आपको सल्फर की जरूरत है तो आप पी के देख लो तो उन मेंसे कुछ ने पिया कुछ ने नहीं पिया कुछ को लगा कि कैसे पिया है इसमें वगएरा वगएरा बहुत सारी तकलीफ हैं वो एक आदमी तो मुझे कहता था राजी भाई इतनी बास आती है कैसे पी सकता हूं और वो रोज एक बोतल दारू पी लेता था गोमुत्र पीने में उसको बास आती थी तो मैं उसको समझाता था भाया दारू की जो बास है उससे अच्छी तो यह है लेकिन वो मानने खेर जिल लोगों ने पी लिया हमने देखा कि सवा महीने से ही उ और उनका जो रोग है वो बदलना शुरू हुआ तीसरे महीने तक आते आते संपूर रोग छे और क्या-क्या रोग ठीक हुए सोराइसिस ठीक हुआ जो कभी ठीक नहीं होता आप जानते हैं एलोपैती वाले तो कहते हैं सोराइसिस ठीक ही नहीं होता सोराइसिस के बारे में वो कहते हैं कि आदमी मरे तो ठीक होता है ये भाशा है डॉक्टरों के तो वो सुराइसिस ठीक हुआ एक्जीमा तो इतने आसानी से ठीक हुआ कि बहुत ही आसानी खुजली, खाज, दाद, सब तरह के तचारों ठीक हुए तो बात समझ में आई कि बागवट्टी जी सही कहते फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया गुटने दुखते हैं कमर दुखती, कंधा दुखता है और देखा कि रिजल्ट बिलकुल सही है पंदरे से बीस दिन में यह असर है फिर हमने इसका प्रयोक कफ वालों पे किया खांसी है, सर्दी है, 25-25 साल की खांसी है अब आप जानते 20-25 साल की खांसी तो दमाई हो जाती है या तो टीवी में बदल जाती है तो उसमें देखा तो इतना तीवर असर है इसका कि अगर आप ट्यूबर कुलोसिस के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा है आप खुद कर लें ये एक्सपरि और इलाज करा है और दूसरा ऐसा ही आदमी पैरलल ले लो जिसको टीवी है अस्थमा है दमा उसको को नहीं तुम सिर्फ गो मुत्र पी और कुछ मत करो फ्रेश गो मुत्र माने फ्रेश जो उता जा तो आप देखेंगे कि वो डॉट्स की गोली खाने वाले को चार महीने से छे महीने लगेंगे और ये गो मुत्र पीने वाले को सवा महीने से दो महीना ही लगेगा और ठीक होगा और ये एक बार ठीक हुआ गो मुत्र पी के इसको दुबारा टीवी नहीं आएगे क्योंकि गो मुत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता प्रतिरोधक शक्ति इतनी बढ़ा देता है कि वो बीमारी भविश्य में दुबारा ना है तो समझ में आया कि बाग भुट जी तो कुछ गलत नहीं बोल गए सही फिर हमने और एक एक्सपरिमेंट किये कि जिनको डॉट्स दी जा रही है ऐसे कुछ मरीज एमस में हमने चिन्नित किये ज्यादा एक्सपरिमेंट हमने एमस के डॉट्टरों की मदद से किये तो ऑल इंडिया इंसिट्यूट के कुछ मरीज जिनको डॉट्स दी जा रही है नियमित रूप से टीवी के लिए वो आते हैं उनको शीशी में भर भर के ये दे दिया और यह नहीं कहा कि यह गोमूतर है क्योंकि कह वो तो खाएं नहीं और पिएंए नहीं उनको कहा यह बहुत अच्छा सीरफ है आप इसको पीते रहो है अब वो आते थे शिकायद करते थे कि ये कैसा सीरफ पर इसमें कुछ बास। की आती है। दूसरे सीरफ तो मीचे मीचे लगते हैं कि बाई ये सीरफ दूसरे तरहगा। तो उनको बताएं तो पीए नहीं और हमारा एक्सपरीमेंट हो नहीं तो हमें तो करना था। तो उनको बताया गया तो यह हमने देखा कि डॉट्स का जो काम करने का है डॉट्स मने उसके जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स उसके घटक जो शरीर पर काम हो रहे हैं गोमूत्र पीते ही उनके काम करने की शक्ति 20 गुने से 40 गुनी बढ़ गई डॉट्स तो काम करी रही है लेकिन गोमूत्र के साथ जब डॉट्स दी गई तो वही उनकी बीमारी जो 6 महिने में खतम होने वाली थी वो 2 सवा 2 महिने में संपूर जड़ से ठीक हो गई फिर जब वो ठीक हो गए तब उनको हमने बताया कि भाईया वो शीशी में भरके जो दिया था वो गोमूत्र था तो तुरंत नाक चड़ गई है ठीक हो गए कहते हैं जी आपने तो बहुत अच्छा कर दिया हमको हमारी संभावना नहीं थी कि हम जिन्दा भी बचेंगे लेकिन नाक तब भी चड़ गई तो ये जो नाक चड़ती है हमारी ये अब कम कर दीजे इसको चड़ाना गाए का मूत्र अद्गुत है बहुत ही अद्गुत है इसके हम एक्सपरिमेंट करते करते 48 रोगों तक पहुँचे हैं आज 48 डिसीज हैं 48 रोग हैं वात के कफ के पित के तीनों के जड़ से खतम होत लोगों क्या होता है तो गले का टैंसर आहरनली का कैंसर और पेट इन तीन कैंसरों पर सबसे अच्छे परिणाम गोंट्र वां की जो रख्ट का कैंसर है उसमें परिणाम अभी उतने अच्छे नहीं है तो बागवट जी के जो परमुटेशन और कॉंबिनेशन से मतलब कि गो मूतर में ये मिलाओ और ये मिलाओ और इतनी मात्रा में मिलाओ और इतनी वो करके देख रहे हैं और वो करके देखने के लिए एक बड़ा होस्पिटल बन रहा है इस देश में आप कभी भी वहां जा सकते हैं ग्यारे फरवरी से काम करना शुरू कर देगा वलसाड में बन जाने के लिए आप जानते हैं आसान नहीं है और कैंसर हॉस्पीटल के लिए तो थोड़ा मुश्किल है तो उन्होंने भरपूर दान दे दिया जगे भी दे दी तो हॉस्पीटल बनके तयार हो गया 11 फरवरी से काम शुरू हो जाएगा जो वैग्यानिक गो मूतर पर काम कर रहे थी पिछले 6-7 साल से वो सब इकटे होके वलसाड में बैठेंगे और सिर्फ कैंसर पर काम करेंगे क्योंकि बाकी काम तो करके देख चुके हैं वो सब में अच्छा है हर बीमारी में काम आ रहा है कैंसर में करेंगे और हर तरह की कैंसर में करेंगे गरबाशे की कैंसर में करेंगे रक्त कैंसर में करेंगे ब्रेन ट्यूमर जो कैंसर में कनवर्ट होता है उसमें करेंगे और शायद हमें लगता है एक देड़ साल के बाद मैं दुबारा आपको मिलूँगा तो इस पर बहुत विस्तार से बात करूँगा कि कैंसर में क्या रिजल्ट है तीन तरह के कैंसर के रिजल्ट तो अभी बता सकता हूं गले का आहरनली का और पेट का ये तो बहुत अच्छे से ठीक हो रहा है लेकिन बाकी कैंसर में भी इसका कोई असर है आपने कैंसर के बारे में जितना कुछ सुना है उसमें से एक बात में कहूं कि आधुनिक विज्ञान ये कहता है कि शरीर को कैंसर तभी होता है जब शरीर में एक कैमिकल कम होता है उस कैमिकल का नाम है करक्यूमिन ये आज के वेग्यानिकों ने रिसर्च करके निकाला है करक्युमिन नाम का एक केमिकल है ये कम है तो जरूर तो खतम होगा आदमी कैंसर आएगा और खतम होगा और इस केमिकल की कमी से जो कोशिकाएं होती है वो अनकंट्रोल्ड होती है उनके उपर कंट्रोल नहीं रहता तो यह इन दूसरे के साथ मिलकर एक जूत जैसा बना लेती है वो ट्यूमर हो जाता पिर ट्यूमर बाद में ब्लास्ट होता और फिर वो मैलिगनेंट होता पहले बिनाइन फिर मैलिगनेंट और फिर अंत में कहते हैं जी डेथ ही है और मूत्र में हैं भरपूर मात्र में और एकदम डाइजेस्टिबल फॉर्म में हैं डाइजेस्टिबल मानें तुरंद पियो और असर करें ऐसा देर नहीं लगे यह कुछ ऐसा सहीयोग है प्रकरती का वैज्यानिक कह रहें कि यह तत्तु कम होता है तब ही कैंसर होंता है अब यह तत्तोगाय के मूत्र में हैं तो हजारों साल पहले बागवत की कही हुई बात अपसिद्ध हो जाएगी साल फर्म्त संहान लें अब तक जितने रिसर्च हेढ़ें आप इन पर भारत सरकार के सामने रिपोर्ट स्पेश की गई बारत सरकार की जानते हैं एक काउंसिल है जिसका नाम है मेडिकल काउंसिल अफ इंडिया इनके पास सब कुछ जाता है सबसे पहले तो वो सब गया तो मस्याई वालों ने नाक चड़ही बहुत यह क्या आप ले आए गोम Small Sl dwarf आएए जिसा बात करते हैं यह क्या न्याए गोमUS मने इनको लगता है की यह तो बैकार की चीज अब उनका कुतर्क क्या है वो जरा देखू कुतर्क है तो चलो अच्छा है हम उनसे संबाथ कर सकते हैं समझा कुतर्क करते हैं केतें जी ये गोमूत्र इतना ही अच्छा होता तो गाये छोड़ती क्यों इसको शरीर से जब हमारा जगड़ा हुआ ना MCI वालों से आधुनिक डॉक्टरों से और उन्होंने ये कुतर करना शुरू किया कि क्या फलतू बात करतें गोमूत्र इसमें कुछ है क्या मैंने का भईया बहुत कुछ है नहीं तो कोई मूर्ख नहीं था जो साड़े तीन हजार साल पहले इसको लिख के चला गया और उसके बाद भी कई लोगों ने कहा वैद्यों ने कहा कई वैद्य हैं जो बिना आपको बताए गोमूत्र देते रहते और आपको ठीक करते रहते उनके बहुत सारे काड़े बहुत सारी दवाएं गोमूत्र में बनाते हैं आपको नहीं बताते ही यह अलग बात है क्योंकि हर वैद्य मुझे यह के डॉक्टरों से तो उनका पहला ही कुतर था जी अच्छा होता तो गाय छोड़ती क्यों खुद न रखती उसको तब मुझे मेरी पुरानी एक बात याद आई मेरी दादी मां हमेशा मुझे कहा करती थी वो कभी स्कूल में नहीं गई कॉलेज में नहीं गई लेकिन ग्यान बहुत था उसको हमारे देश में ऐसा ही है जो इसकूल कॉलेज में नहीं गए वो सब ग्यानी है यह मेरा पंद्रे साल का सो प्रतिशत तजुर्वे का हिस्सा है इसमें कोई कमी नहीं है जो school नहीं गए, college नहीं गए बहुत ग्यानी है उनके पास knowledge बहुत है functional knowledge जिसको हम कहते है operative और functional knowledge उनको जवर जस्त है और वो इतनी ग्यान की बातें कई बार कर जाते हैं कि हमारा सिर्व भूम जाता है एक बार मैं आपको ये छे पक हैं लेकिन मैं जोड़ देता हूँ आपको समझ मैं एक बार पटना रेलवे स्टेशन पर उतरा बहुत बार जाता रहता हूं गूमता रहता हूं तो रात के ढ़ाई बचे थे अब ट्रेन से उतर गया सामन थोड़ा जादा था मेरे पास एक ही सामने किताब हैं मेरे कपड़े तो दो ये तीन हैं बस किताब हैं तो उठाए गठर अब कैसे उठाए तो कुली चाहिए भई तो ढूनना शुरू किया तो एक ही कुली दिखाई दिया मैंने का भाई जरा ले चलो बाहर तर उसने का साप थोड़ी देर जगड़ा है किस से जगड़ा है तो मेरी पत्नी से जगड़ा हो रहा है थोड़ी देर रुख जाओ फिर मैं ले जाओंगा तो मैं खड़ा हो गया दोनों की बात सुनने लगा पती और पत्नी बात कर रहे थे उसकी पत्नी कहीं गाउं से आई हुई थी कोई मामला था मुझ पिर उसने का चलो अब आपका सामन लेता हूं तुम मैंने जिग्यासा से पूछ लिया भई बात क्या थी तो उसने का कुछ नहीं मैंने का बता दो भाई उसने का मेरे घर की बात है आपको क्या बता हूं तो फिर भी मैंने का बता दो तो उसने का बात इतनी सी थी कि मेरी पत् छोलूं यह इतना महानाद में कुली है वो कहता है जी इस्तरी जो होती है ना इस्तरी वो खूंटा होती है खूंटा खूंटा समझते हैं हिंदी का शब्द है खूंटा खूंटा जिससे हम गाय बानते हैं वेल बानते हैं वो कहते हैं इस्तरी जो होती है खूंटा होती है और इस खूटे से पूरा घर बना रहता है ये खूटा उखड गया तो घर उखड़ जाता है भाई इसने कहीं यूनिवर्सिटी मैं गया नहीं कोई डिगरी इसके पास है नहीं इतने ग्यान की वाथ इस overall तुमारे मित्र यार कौन है तो उसने का मेरी जैसे हैं कोई पुली है कोई पत्थर तोड़ता है कोई कुछ करता है हम सब रात को बैठते हैं और यही चर्चाहें करते हैं मैंने का बड़े ग्यान की बात है यह तो कोई फिलोसफर इस बात को पाने में दस साल लगाएगा डबल पिएच्डी करना पढ़ जाएगा उसको ट्रिपल पिएच्डी और उसको साधर तो मेरा यह मानना है कि यह बिना पढ़े लिखे लोग बहुत ग्यानी है ये अंजाने में कई बार ऐसी बाते करते हैं या ग्यान के काम करते हैं जो जानकर करें तो सबका गोरव और सम्मान इतना ही हो जितना हमारा आपका है तो बागवटी जी ने कह दिया उसके बाद बहुत सारे वैद्यों ने अंजाने में ये किया कि बागवटी जी कह गए है इसलिए गो मुत्र में घिसके दो तो जादा लाब करती है पानी में घिसके दो तो कम लाब करती है ऐसे ऐसे तो मैंने उन ग्यानिकों से जगड़ा ले होता तो गाय क्यों छोड़ती इसको आपका मूतर अगर इतना अच्छा होता तो आप क्यों छोड़ते इसको फिर बात में मुझे दादी की बात याद आई कि दादी ये कहती थी कि ये गाय नहीं है माता है माता है माता वो कभी भी हम कहते थे गाय तो वो कहती थी गाय मत बोलो गो माता या तो माता बोलो नहीं तो गो माता गाय नहीं बोलने दिया कभी भी उसने क्योंकि गाय बोलना वो कहती थी अपमान है उसका तो गो माता है अब माता जो होती है हर जरूरी चीज बच्चे के लिए छोड़ती है ये आप सब जानते हैं, बच्चा उत्पन हुआ तो उसको सबसे ज़्यादा जरूरी है दूद, तो मा दूद छोड़ना शुरू कर देती है, बच्चे होने के पहले तक नहीं है, वो बच्चा होने के बाद ही है, तो माता के बारे में ये कहा जाता है, मा की परिभाशा इस द जाने देते हैं, तो वेग्यानिकों को मैंने का हमारे यां तो ये कहा जाता है कि ये गाए नहीं है, माता है, तो मा कुछ जरूरी चीज हमारे लिए छोड़ती है, शायद ये जरूरी हो, तो उनका अच्छा ठीक है, आब आप बहुत जोर दे रहे हो, और हमने कई तरे का प हमारे लिए ही छोड़ती है, हमको बीसियों बीमारिया हैं जो इससे ठीक होती है, तो आप अपने जीवन में गाए के प्रती देखने का थोड़ा नजरिया बदल दो, अब तक आप गाए को दूद के लिए देखते थे, अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं मूत्र के दूद तो थोड़े दिन मिलेगा, आप जानती है, गाय थोड़े दिन दूद देती है, जैसे मा थोड़े दिन दूद दे सकती है, वैसे गाय भी थोड़े दिन दे सकती है, हमेशा नहीं दे सकती है, थोड़े दिन के बाद दूद बंद हो जाता है, लेकिन मूत्र जीवन क आखरी दिन तक देती है और उस मूत्र से हमले करके देख लिया वैग्यानिकों ने मान लिया कि 48 बीमारियां तो जड़ से ठीक हो जाती है ये बीमारियां क्या-क्या हैं फिर से सुना देता हूं जोडों के दरद सब तरह के किसी भी इस तरके जोडों के दर्द पित्त की बीमारियां किसी भी तरह की कफ की बीमारियां किसी भी तरह की गोमूत्र से ठीक होती आप बोलेंगे इसको लेना कैसे चाहिए बागवट जी ने इसका तरीका ये बताया है कि गोमूत्र लेना हो तो उसका सबसे अच्छा समय है सबेरे का सबेरे का समय बताया है अच्छा है सबेरे गोमूत्र लेना चाहिए कितना लेना चाहिए तो ये मात्रा बागवट जी बोल कर गए कि जो बहुत ज़्यादा बीमार है बहुत बीमार है उनको एक दिन में 100 ग्राम 100 ग्राम नहीं कहा है लेकिन जो मात्रा दी है वो ग्राम के बराबर है और 100 ग्राम बोल रहा हूं ताकि समझ में आएगा नहीं तो उनकी मात्रा बोल दी तो समझ में नहीं आएगी लेकिन वो लगबग 100 तो जो बहुत बीमार हैं उनको 100 100 मिली लीटर मंने एक कप जो चाय का है ना उसमें 1.500 ml चाय आती है 150 मिलेलेटर तो उसका पाओ कप मन लो ये बीमार बहुत बीमार बहुत बीमार लोगों जले और वो कहते हैं कि इसको आधा-धा करके लो टो और अच्छा है तो आधा एक बार ले लिया आधा दूसरी बार ले लिया और जिस समय और पेट खाली रहे तो नाश्टाए के पहले अब पेट खाली दो समय रहता है दिन में एक तो सुबह और दूसरा जब भोजन के बाद आप चार घंटे निकल जाए ना तो पेट लगबक काली हो जाता है तो शाम को ले सकते हैं बीमार लोगों और जो बीमार कम है या स्वस्थ हैं निरोगी हैं और लेना चाहते हैं उनको एक ही बार तो पचास मिली लीटर की मातरा उन्होंने ब इस गाए का मूत्र आप ले रहे हैं उसके बारे में एक छोटी जानकारी उन्होंने जोड़ी उसमें वो ये कहते हैं सूत्र में कि गाए जो मूत्र पीने लायक माने औशदी के रूप में देती है वो गाए को पैदल चलना बहुत आवश्चक है माने वो चले दिन में गू उपयोगी नहीं है उपयोगी नहीं अब हमने क्या देखा कि यह जर्सी गाए है ना जर्सी होलिस्टियन फ्रीजियन यह बंधी हुई गाहे हैं आप इसको छोड़ भी दो तो जाती नहीं है बद्द से बैठ जाती है खड़ा करो फिर बैठ जाई फिर खड़ा करो फिर कि जरसी का निकाल के देखाओ इंड ती नहीं घटक है और देशी गाए के मूतर इसक जो कुछ मिट्टी में है भोगाए के मूतर में είναι था फिर मुझे बचपन की एक बात यादा आई मेरी दाधी माने कहा कि गाए शरीर में 33 करोड़ दे हुता है अब बात सुन ली बैठ गई मन में एक्स्प्लेनेशन में पूछता था अपने आप से क्यों सकता 33 करोड़ दे होता तो हमारे यहां एक शब्द है कोटी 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 है कोटी का दूसरा अर्थ है प्रकार, तो शायद यहां पर जो अर्थ है वो प्रकार वाला है, 33 प्रकार के देवता, 33 करोड नहीं, क्योंकि जिस समय वागवटी जी ने लिखा था, उस समय हिंदुस्तान की आबादी 20 करोड से कम रही हो गया, तो 33 करोड देवता कैसे हो सकते है जब कुल मनुश्यों की संक्या इतनी कम है तो शायद वो प्रकार वाला है और आजकल बहुत लोग खिली उड़ाते हैं न हिंदू धरम की ये ईसाई लोग और मुसल्मान लोग जो खिली उड़ाते हैं वो इसी पर आ जाते हैं क्या बात करते हो 33 करोड़ देवता हैं तुमारे हैं हमारे हैं तो एक ही देवता है और देवता तो एक ही होता है तो वो शायद 33 प्रकार के देवता हैं ऐसा है अब मैंने एक बार पुराने शास्त्रों से गाय का एक चित्र निकला हुआ देखा तो देवताओं का बना हुआ था कि गाय के शरीर में कौन कहां है जैसे गाय के मूत्र में धन्वंतरी देवता है गाय के गोबर में लक्षमी जी का निवास है एक संस्कृत सूत्र है गोमय वसति लक्षमी गाय के गोबर में लक्षमी है गोमूत्र में धन्वंतरी है गाय के गले में शंकर जी है ऐसे ऐसे क करके हैं अब मैंने का करके देखो भाई हैं तो करके देख लो तो पहली बात तो समझ में तुरन तागी कि गो मुत्र से इतने रोग ठीक हो रहे हैं और धन्वंतरी तो आरोग्य के लिए ही उत्पन हुए थे तो मुत्र में धन्वंतरी तो हैं पक्का गोबर में लक्षमी है क कि हम लोग 6-7 साल से ये प्रयूक कर रहे ओर अब जाके हम ये कह सकते हैं कि सच में माहालख्शमी है गोवर में लक्षमी नहीं मालख्शमी क्योंकि हम ने गोवर का उपयोग किया खेतों में यूरिया ड피簡 tote में भारत में हमारा जो अभयान है ना हिंदू सृराज, अभयान, आजधि, बचाव, अंदोलन, इसके करीब-करिब कारिकरता पूरे देश में 18-20,000 ऐसे हैं, जो गोबर से ही खेती करते हैं यूरिया का एक दाना नहीं डालते हैं डियेपी नहीं डालते हैं गोबर ही डालते हैं जब जरूरत पढ़े गाये का गोबर डालते हैं और उनकी खेती पहले से इतनी अच्छी है कि उत्पादन उनका दो से तीन गुना बढ़ गया है पहले हमारे कोई कारिकरता कपास करता थ थैसे अब अंब धान करते हैं तो 30 कुंटल तक आता है उसी कोबर से बाजरे में किया मक्के में किया गन्य में तो इतना अदूत परणाम है कि यूरिया डीएपी का गन्या करो तो गन्या जादा से ज्यादा आट-विट वू चा होता है गों बर से गन्या करो तो रुपाई किलो है और आप 15 रुपाई किलो खरीदने में परिशान है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में लोग कहते हैं कि जी गोबर का गन्ना और उसका रस और गुड मिलता नहीं किसी देश में भारत में ही संभव है क्योंकि देशी गाए ही बारत में और किसी के पास सुत्र कुछ ऐसा है कि मूत्र में धन्वंतरी गोबर में लक्षमी अब यह गोबर पर एक्सपरिमेंट करते करते हम यहां तक आये हैं कि गाए के गोबर में से गैस निकलती है यह गैस से आप अपने घर का चूला तो जलाई सकते यह तो पुरानी बात है अभी आज की बात यह सब चलती है बहुत आराम से चलते है गोबर गैस है ना उसको सिलिंडर में भरो और वो सिलिंडर गाड़ी में लगा दो तो बिना इंजन बदले और कोई तकलिफ किये वह यह गाड़ी दोरती है दिल्ली में IIT है, कभी भी आप वहाँ चले जाएए, IIT केंपस की सब गाड़ियां गोबर गैस से ही चलती है और इस आधार पर सुप्रीम कोट में एक केस का भी फैसला हुआ है हमारे देश का अदालत अब तक ये कहती थी कि गाए दूद न दे तो बेकारे काट दो अब सुप्रीम कोट में अपना फैसला बदल दिया, वो कहते हैं ये दूद नहीं दे तो भी उतनी ही उप्योगी है क्योंकि गोबर दे रही है और मूतर दे रही है कोट में अपना जज्जमेंट बदला, ये भारत के इतिहास में पहली बार हुआ सुप्रीम कोट ने अपना पुरा ना जज्जमेंट बदला ये एक्सपरिमेंट होने के बाद अब थोड़े दिन में हमारी तो एक योजना है आप अगर मदद करेंगे तो हम जरूर करेंगे इस योजना को गाओं गाओं जहां भी गाये हैं वहां गोबर है गोबर हैं तो हम क्या करने वाले हैं? गोबर गैस प्लांट छोटे-छोटे हर जगे गैस निकालो और सिलिंडर में भरो कम प्रेशर की मदद से आप जानते हैं कोई भी गैस सिलिंडर में भरो और सिलिंडर खुद भी इस्तेमाल करो दूसरों को भी दो ये LPG का चक्कर खतम करो क्योंकि LPG आयातित है, मानि इंपोर्टेड है दूसरे देश के सामने हम भिकारी बनके खड़े हैं, जी दे दो इरान से मांग रहे हैं, इराक से मांग रहे हैं, इरान आँखे दिखा रहा है नहीं देते, हाँ देंगे तो इसकी मत पे देंगे गरज है तो ले लो, नहीं तो मत लो तो हमारी सरकार भीगे बिल्ली बनी हुई, उनके सामने रेरी आती है, गेगे आती है ये चक्कर भी खतम करना, हमको तो डीजल पेट्रोली खतम करना है इस्टेशन, जरूरत ही नहीं दीजल पर जब तक गाय जीवित है उसका गोबर है, गोबर से गैस है, गैस से सब चलेगा आपकी बिजली भी बना लो गाड़ियां भी चला लो रसोई गैस भी जला लो, घर के सब काम गोबर गैस से हो सकते हैं और गोबर गैस की बनाई हुई रोटी का स्वाद, आपके लपी जी की रोटी के स्वाद से कई गुना अच्छा है करके देख लीज़ए तो हमारी भविश्य की योजना है कि हम इस अभियान में आगे ये करने जा रहे हैं, गाओं गाओं के कारी करताओं को प्रसिक्षन देके कैसे गोबर गैस बनाई जाए कैसे प्लांट लगाया जाए कैसे उसको निकाला जाए गैस को कैसे सिलिंडर में भरा जाए जिस दिन ये काम बड़े पहमाने पर चल पड़ा हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल एक बूंद खर्च करने की जरूरत नहीं गाए से ही देश चलेगा तो समझ में आएगा कि इसमें महालक्षमी है गाए के गोबर लक्षमी नहीं महालक्षमी भारत में सत्रे करोड गाए है इसकी डबल चाहिए 34 करोड में ये हो जाएगा हमने जो हिसाब मिकाला है एक गाए का गोबर एक दिन में 10 किलो अभी 17 करोड गाए है तो एक दिन का उनका गोबर है 170 करोड किलो लेकिन सारे देश के डीजल की खर्चा और पेट्रोल का खर्चा और लपीजी का खर्चा ये पूरा अगर हम कवर करना चाहें तो गाए चाहिए 34 करोड हम आदे का तो कर सकते हैं आज जितनी गाए है 34 करोड अब ये 34 करोड गाए कहां से आएगी ये तब ही आएगी जब कटना बंद हो आप अगर इसका संद्रक्षन करें गाए का कटना इसका बंद करा दें तो गाए की संद्रक्षन अपने आप 34 करोड हो जाएगी क्योंकि भारत की जो गाए है देशी गाए वो 20 साल जीवित रहती है और 20 साल में कम से कम सत्रे बार माँ बन सकती है वो भारत की गाए और ये जो जरसी है ना इसकी उमर ही नहीं है ये जादा से जादा 8 से 9 साल जीवित रहती है और 8 से 9 साल में 5-6 बारी माँ बनती है और भारत की जो देशी गाए है इसके बारे में बागवट कहते हैं कि इससे जैसी कोई दूसरी चीज़ भगवान ने नहीं बनाई बागवट जी कहते हैं कि इसके जैसी दूसरी चीज़ कोई बगवान ने नहीं बनाई ये देशी गाए है माँ बनेगी बच्डा आएगा बच्डी आएगी तो गाए बनेगी बच्डा आएगा तो बैल बनेगा और देशी गाय का बचुड़ा ही बैल बनता है ये जरसी वाला नहीं बनता क्योंकि देशी गाय के शरीर पर कंधा है तो कंधा चाहिए ना बचुड़े को बैल बनने के लिए तो वो तभी संभव है इसलिए देशी गाय का संरक्षण करना बहुत जरूरी है आप बोलेगे जी सनरक्षण कैसे हो बागवर्ट जी कहते हैं कि भारत को भगवान की सबसे अच्छी देन है वो ये गाय है जिसको हम देशी गाय कहते हैं इसकी हमेशा सेवा करो तो ये सनरक्षध हो शायद इसलिए हमारे बुज़गर ने कहा गाए की सेवा करो तो मोक्ष में लेगा 33 प्रकार के देवता खुश रहेंगे और मैंने करके देखा ये देशी गाए आप घर में रखो उसकी सेवा करो सवेरे सवेरे सोके उठो बस गाए को देखो कुछ मत करो बैठ जाओ देखो उसको सामे और आपके शरीर में इतनी खुशी और आनंद पैदा होगा उसका चेहरा देखने मातर से करके देख लो इसको मैं अभी एक एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ डिप्रेशन के कुछ मरीजों को मैंने एकठा किया है एक गोशाला में डिप्रेशन के मरीजों को गाय की कहीं नहीं मिले गया और जो आप गाय पहचान सकते हैं भारत में एक गाय है किल्लारी गाय कहते हैं उसको किल्लारी गाय एक दम गुलाबी आँख है सुर्ख गुलाबी आँख है उसकी आँखें देख लिया आपने तो डिप्रेशन और अवसाद आपका खतम हो जाए इतना आनंद मिलता है गाय को देखने से तो गाय देखने मातर से अगर आनंद की प्राप्ति हो रही है तो ये उसकी सबसे बड़ी विशुष्टा है मूतर से तो बीमारियां ठीक होई रही है गोबर से तो बहुत कुछ होई रहा है अपने देश में उसकी आँखें देखने मातर से खुशी पैदा होती है और उसी गाय के साथ एक भैस को देख लो बरबर में एक गाय खड़ी कर लो एक भैस का चहरा देख लो आप तो ना हो तो डिप्रेशन हो जाएगा भैस का चहरा देखते ही मन में जो पैदा होता है न वो वॉमिटिंग सेंसेशन जैसा और गाय का चहरा देखते ही खुशी तब मुझे यह सब बातें समझ में आई कि हमारे पूरवज पुरखे गाय के लिए कितने प्रेमी और कितना उसको बचाने के लिए लगे रहे और आप जानते हैं कि इस हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई गाय से शुरू है जो 1857 में मंगल पांडे ने गाय की चर्वी के कार्तूस की बात सुनी नहीं होती तो गोली मारी नहीं होती तो क्रांती शुरू नहीं होती और महत्मा गुलाम रखना चाहते हो रखो गाए काटना बंद कर दो मैं आंदोलन वापस ले लूँ है वो कहते गाए बच गई तो आजादी तो आई जाएगे एक बार गांदी जी को एक अंग्रेज पत्रकार ने पूछा कि आपको आजादी और गाए दोनों में से क्या चाहिए तो कहत गाए सबसे ज़्यादा कट रही है और आप जिस राज्य में रहते हैं वहां सबसे ज़्यादा कट रही है तमिल नाडू और केरल एक साल में साड़े चार करूर गाए कट जाती है इस तेश इस तमिल नाडू में ऐसे ऐसे कतल खाने हैं जहां एक दिन में 14,000 गाए कट जात तो जो गाय इतनी उपयोगी है वो कट रही है इसको कटना बंद कराना ही पड़ेगा अगर हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल के दुष्चक्र से निकालना है मैं आपको एक कैलकुलेशन बताता हूँ एल पीजी गैस का सिलिंडर आप कितने में खरीदते हैं तीन सो रुपए में हाँ गाय गैस का सिलिंडर मनें गोबर गैस का सिलिंडर उतना ही बड़ा जो एल पीजी का आप अगर गोबर गैस का खरीदो तो सरसट रुपए में आप एक लीटर पेट्रोल में कितनी काड़ी चलाते हैं एक लीटर पेट्रोल में बीस किलो मीटर है ना दस नहीं नहीं बीस मान लो अच्छी से अच्छी गाड़ी एक लीटर पेट्रोल में अच्छी से बीस किलो मीटर एक किलो गोबर गैस में वही गाड़ी 33 किलो मीटर चल चार के आसपास आता है पेट्रूल का खर्चा 6.6 रूपए आता है गाय के गोबर से पर किलो मीटर गाड़ी चलाने का खर्चा एक रूपए 15 पैसे आता है तो सस्ता भी पड़ेगा हमारे यहां आसानी से उपलब्द है क्योंकि गाएं उपलब्द है और पूरे देश को डीजल पैट्रोल का साल का खर्चा भी 280,000 करोड का हो चुका है सरकार इसी से सबसे ज़्यादा परिशान है यह पूरा खर्चा बच सके और 280,000 करोड में तो 34 करोड गाय आराम से पाल सके तो गाय बचाने का काम करना है वो इसलिए कि बागबट जी बोल कर गए है कि यह सबसे सुन्दर वस्तू या चीज या प्राणी बनाया इस देश मे बगवान में और मैं ऐसा मानता हूँ कि थोड़ा इसको संशोधन कर सकते हैं प्राणी नहीं प्राण है यह देश का और हम यह कहते हैं न जानवर जानवर नहीं जान है इस देश के बारत को अगर भारत की जान है तो यह गाय है भारत की प्राण है तो यह गाय है यह है तो हम है कई बार मैंने लोगों को यह कहते सुनाए हम गाय पालते हैं उनको हाथ जोड़कर कहता हूँ कि आप गाय नहीं पालते गाय आपको पालती है यह एहंकार मत करिए अपने मन में कि हम गाए पालते हैं आपके मन में विनम्रता आनी चाहिए कि गाए हमें पालती है आप क्या पालेंगे जी वो तो भगवान की है आपकी हैसियत में उसको पालने की वो तो भगवान की कोई क्रपा हो गई आपके उपर जो आपको दे दी उसमें तो ये क्रपा आप सब पर हो तो इसके लिए कुछ प्रयास करें, आप बूलेंगे जी क्या करें, सबसे पहला प्रयास की गाय का कतल रुके, गाय का कतल रुकने में आप कहेंगे जी हम क्या कर सकते हैं, आप बहुत बड़ा काम कर सकते हैं, वो ये कि आप अपने जीवन में एक संकल्प ले लो, कि जी दू जोवा जी के साथ रहे और आजादी के अंदोलन से इस देश को समालने और संभारने में लगे रहे उन्होंने संकल्प ले रखा था जी दूट प्यूंगा तो गाय काई तो यह बाभुजी बताते हैं कि इनके घर आते थे तो गाय काई दूद पी ते। अब मैं सोचता हूँ कि रादयक्रिशन बजाच जैसा संकल्प सब ले लेंill olay तो जी दूद पिहेंगे तो गाई-काई पिएंगे पिएंगे नहीं भैसvacc पिहेंगे नहीं डेडी का गाई-काई पिएंगे तो आप जितने लोग यहां बैठे हैं, अगर आपने यह संकल्प ले लिया कि रोज गाय काई दूद पिएंगे, तो इसी चेन्ड़ी में गाय पालने वालों की लाइन लग जाएगी, आप देखना। क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूँ, आज का मारकेट कंजूमर मारकेट है, बायर्स मारकेट है आज की दुनिया में, खरीदने वाले का मारकेट है, बेचने वाले का कुछ नहीं है, जो डिमांड खड़ी करे तो सप्लाई आती है, तो आप सोच लो जी गाय कई दूद कैसे आएगी, कुछ लोग गाय खरीदेंगे, कुछ गाय पालन करेंगे, कुछ गोशाला हैं कुलेंगी, कुछ दूद डेरियां बनेंगी, फिर आप बोलेंगे जी देशी गाय मिलेगी, क्योंकि सत्रे करोड अभी है, पूरी नहीं कट गई है, सत्रे करोड अभी है, तो मि बहुत दिन में मेरे समझ में आया कि जो गाये दूद कम देती है उसके बच्छणे मजबूत बैल होते हैं और जिसका दूद जादा है उसके बच्छणे कुछ कमजोर बैल होते हैं तो कम दूद देने वाली गाये बच्छणों के लिए है जादा दूद देने वाली गाये मेहगी नहीं है पांच लाग की गाड़ी खरीद लेते हैं और वो गाए अगर आगई तो आप देख के डंग रह जाएंगे क्योंकि वह रियाना में देखी है पंजाब में देखी 55 लीटर दूद है एक आदमी निकाल नहीं पाता तीन लगते हैं क्योंकि कितना निकाले हैं और मैंने देखा हर्याणा में जो लोग रखते हैं उनके घर में तीन लोग उसका दूद दूहते हैं और इतनी सीधी इतनी सीधी है वो कि बच्चा भी चाहे तो उसका दूद दूहने बैठ जाए नहीं लात मारती ना सींग मारती है दूद बहुत है खाना भी थोड़ा अच्छा है उसका क्योंकि दूद इतना अच्छा है तो खाना भी अच्छा होगा उसको एक चीज बहुत पसंद है जो आप खिलाएं तो गन्ना होता है ना गन्ना उसके ऊपर का हिस्सा ये खिलाते जाओ दूद उसका बढ़ता ही रहता कम नहीं होता पहली वार माँ बनेगी दूसरी वार दूद बढ़ता ही जाता गन्ना खिलाते रो बस उसको सबसे आदा ऐसी भी गाय इस देश में हैं जो पैंसल लीटर दूद देती हैं और ऐसी भी गाय है जो एक लीटर दूद देती है वो आपके आसपास है लेकिन एक लीटर वाली भी तिरिसकार मत करो क्योंकि वो बच्छडे जो देगी वो बैल बनेंगे अच्छे तो बैल तो चाहिए हमें क्योंकि ट्रेक्टर से खेती ज्यादा दिन कर नहीं पाएंगे जो डीजल सौरूपई लीटर हुआ तो क्या चलाए मैंने वो करके देखा कम दूद वाली गाय का बच्छडा बैल बनता है ना तो तीन टन माने तीन हजार किलो माल आराम से 40 किलो मीटर तक बिना रुके लेके जाता है और जो ज़्यादा दूद देने वाली गाय है उसका बच्छडा तीन टन माल लेके जाएगा लेकिन तीन अगर रुकेगा रेस्क लेगा फिर चलेगा और जो कम दूद वाली गाय का बचड़ा है वो इस पीड बहुत तेज है उसकी दॉड़ने में आप मुकाबला नहीं कर सकते घोड़े का उसके साथ और जो ज़्यादा दूद वाली गाय है उसका बचला होता है बेल लेकिन दीरे दीरे चलता है तो हर एक चीज की अपनी अपनी विशेश्टा है इस देश में भगवान ने सब कुछ सोस समझ के बना तो आप दूद पीना शुरू करो गाय का तो गाय की डिमांड बढ़े तो फिर यहां गोशाला खुले या पहले से चल रही गोशाला सुधार हो फिर आप बोलेंगे जी रखेंगे कहां चिन्नई के आसपास इतनी जमीने हैं, बहुत सारे गाउं हैं, बहुत सारी जमीने हैं, आप कहीं भी ले सकते हैं और ये विदेशी कमपनिया आँ आके चिन्नई के आसपास जमीने खरीद रही हैं तो आप क्यों नहीं खरीद सकते गाए के लिए तो आप सम मिलकर मेरा तो ऐसा भावना है कि एक समीती बना लो या तो एक ट्रस्ट बना लो 2400-500-2000 गाए रख लो समभलना कैसे वो मेरे जैसे लोग आपको बताते रहेंगे और कोई भी गाय का वारिस हो सकता है दस-दस हजार रुपई कठा करो एक-एक गाय आपके नाम से वहां रहे घास्चारा खिलाने वाला और उसकी साथ समाल करने वाले जितने लोग चाहिए कहीं न कहीं समिल जाएंगे क्योंकि गाय पालन करने के लिए मन में जो भक्ती है न वो बहुत लोगों में अभी भी बची हुई है ऐसे बिहार में मैंने हजारों लोग देखें जो गाय पालन के लिए कहीं भी जाने को तैयार है उत्तर प्रदेश में हैं तो वो आजाएंगे, आपकी गायों को समालेंगे, उनको पुनने चाहिए, मोक्षु चाहिए, आपको दूद चाहिए, दोनों का मेल हो जाएगा, तो पालने वाले भी मिल जाएंगे, गाय भी मिल जाएगी, बस आप तो संकल्प करनो जी, कि हम तो करेंगे, अब आप मैंसे जो भी लोग दान वीर हैं, जो दान देते हैं, मैं कहता हूँ, गाय के लिए निकालो थोड़ा-थोड़ा, और गाय के लिए थोड़ा-थोड़ा निकाला, तो पूरी व्यवस्था बन जाएगी, मैं तो आपको मेरे छोटे से गाउं की जानकरी दे रहा हूँ, मैं बहुत छोटे से गाउं में रहता हूं, उस गाउं के आसपास के 40 गाउं में 56,000 गाय हैं, इक 75,000 गाय हैं, हर दिन एक सवालाक लीटर दूद आता है, और जिसको चाहिए, वह चला जाता है, फिर थोड़ा बच जाता है, तो उस दूद से बिस्किट बनाते हैं, गाय के दूद का बिस्किट हमारे यहां का खा लें तो आप सारे बिस्किट भूल जाएंगे फिर बोब बच जाता है तो फिर दही बना लेते हैं दही का मठा मठे से मक्षन बना लेते हैं मक्षन से घी भी मिल जाता है तो घी भी मिलता है वहां पे गाहे के दूद का मक्षन भी मिलता है मावा मिलता है मावा माने खोबा फिर उससे पेड़ा बना लेते हैं वगरा वगरा सब हो रहा है और जो किसान ये गाए पाल रहे हैं उनके पास जमीन नहीं है जादा आप ध्यान दो इस बात किसी के पास एक एकड़ दो एकड़ लेकिन सब लखपती है गाए की ताकत से जमीन जादा नहीं है जितनी है वो गाए के घास चारे के लिए ही पूरती है लेकिन दूद और दूद की दूसरी चीज़ है जो वो दे रहे हैं कुछ किसानों को तो ये बात इतनी समझ में आई है तो हमारे पास कुछ नहीं बचता जो घी देंगे तो मठा तो बचेगा कम से कम देखो किती इंटेलिजेंसी वो आदमी युनिवर्सिटी में नहीं गया एग्रो एकॉनमिक्स उसने कभी नहीं पढ़ा वो कह रहा है कि जो दूद दे दिया तो मेरे पास तो कुछ बचता नहीं है मैं मठा तो बचा सकता हूँ अगर घी दूँगा आपको मठा मैं पिऊँगा मेरे बच्चे पिएगे बचेगा तो गाए पिएगी घी आप ले जाओ तब मुझे समझ में आया कि हमारे देश में कहते थे न दूद बेचा नहीं जाता ऐसा कहते न पुराने लोग दूद बेचना पूत बेचने जैसा है बच्चे को नहीं बेच सकते तो दूद भी नहीं बेच सकते तो वो शायद कहावत इसलिए बनी होगी कि आप अगर दूद बेचते रहोगे तो कुछ बचेगा नहीं तो दूद बेचो मत दूद के बनाओ दही दही का बनाओ मठ्था मठ्थे से निकालो मक्षन घी बेचो गी बेचो तो भाव भी अच्छा है एक सासी रुपए क्लो तो हमारे है मिलता ए लेकिन वही घी बंब़ी जाता है तो तो पांसे रुपए क्लो बिच जाता है बैंगलोर चला जाय तो छह इसोर रुपए क्लो भाव है जर्मनी ऑप ही चले जाए तो 4000 रूपई किलो तक भाव मिल जाता है, वोई घीका 180 से लेकर 4000 रूपई किलो तक का रेट है, गाह्याँ के देशी घीका जर्मनी वहां अमेरिका वगरा वगरा उनको भी चाहिए मिलता नहीं क्योंकि उनके पास देशी गाये नहीं जरसे तो मेरा मानना है गाये का आप थोड़ा पालन उसका संवर्दन शुरू कर दो गोशाला बनाने का काम अगर यहां हो जाए तो आपकी गोशाला को पैसे की तो बीस हजार रोपय का है तो बीस हजार का खाना खाएगी दो लाग की इंकम है दूद के रूप में दही के रूप में घी के रूप में मक्षन के रूप में मूत्र के रूप में और गोबर के रूप में टोटल इंकम दो लाग की और जो बूड़ी हो गई दूद देना बन कर का गोबर का आप शुरू कर दो मैं आज बोल रहा हूं तीन साल बात सरकार बोलेगी इसी बात को कि गोबर गैस प्लांट लगाओ जगे जगे सिलिंडर में गैस भरो और गाड़ियां चलाओ डीजल हम ला नहीं सकते पेट्रोल ला नहीं सकते तो इसलिए ये गोमूत्र से खेत में तो भी गाए बढ़ेगी ये तीन तरीके से गायों को आप बचा सकते हैं और इनकी संख्या लगातार बढ़ा सकते हैं यहाँ पर अपने निरंजन भाई हैं यह और इनकी पत्नी गाय के सेवा में लगे हुए आपको कभी गोमूत्र की जरूरत हो तो इनसे ले ले अब मैं पांच मिनिट में खतम करता हूं कि गोमूत्र से और क्या क्या कर सकते हैं और क्या क्या बागवट्टी जी कहते हैं आख के कोई भी रोग आख के सभी रोग कफ के रोग है जो आख में हैं जैसे मोतिया बिंद हुआ यह कफ का रोग है केटरेक्ट जिसको आप अंग है उसका हो भी तो सक्सिस नहीं है आप अमेरिका चले जाओ और किसी डॉक्टर को को रेटिनल डिटेश्मेंट का तो कहेगा ऑपरेशन कर सकता हूं गारिंटी नहीं है विजन आएगा के नहीं तो रेटिनल डिटेश्मेंट glucoma cataract और आँखों में छोटी मोटी बीमारी हैं बहुते आँखें लाल होना आँखों से पानी निकलना आँखों में जलन होना तो छोटी छोटी से लेकर सबसे खराब बीमारी retinal retachment ये सब गो मूत्र से ठीक होती है क्योर होती है आप बुलेंगे जी क्या करें बस इतना ही करना है कि देशी गाय का मूत्र कपड़े से छान कर एक-एक बूंद आँख में डाले आप में से किसी को चश्मा उतारना है अगर अपना तो जरूर डाले तीन महीने में आप लगातार डाल के देख लीजे नंबर बदल जाएगा और सवा डेड़ महीने में चश्मा उतर जाएगा ग्लूकोमा बिना ओपरेशन ठीक होता है चार सवा चार महीने में अगर आपको डिसॉल्व करना च्छे सवा च्छे महीने में ठीक हो जाता है रेटिनल डिटेश्मेंट को एक साल लगता है लेकिन लगातार गोमूतर डालते रही है एक एक बून बस इतना परियाबत है आँखों में बच्चों के कान बह रहे हैं आप जानते हैं छोट छोटे बच्चों के कान में मवाद निकलता है बस दो या तीन दिन एक एक बून कान में गोमूतर की डाल दीज़े पूरा कान साफ हो जाएगा मवाद निकलना बन बच्चों की नाग बहुत बहती है बार बार सर्दी होती है बार बार जुकाम होता है बाग मट्टी जी कहते हैं सरदी बहुत हो जुकाम बहुत हो तो गौंदतर तो नहीं कहा उन्होंने गुगरत कहा गुगरत माने गाय का गी एक poems नाक में डाल दो बच्स रधी होगा जैसे गधे के सिरफ से प्रे घाय का गी ऐचा आपको नीद नहीं आती है अच्छी नीद लेनी हैं बढ़िया नीद लेनी हैं डीप स्लीप लेनी है रात को एक एक गय का घी नाक में डालके सो जाओ बहुत गहरी नीद आए Metroid आपको खर्राटे बंद करने हैं बहुत लोगों को खर्राटे आते हैं रात को सोते समय सोने वाला तो नहीं जानता पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है तो जिनको भी खर्राटे बहुत आते हैं उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूं गाय का घी भी उपयोग है आउशदी के रूप में गोमुतर का अब आता हूँ बाल जड़ते हैं बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं बाल जड़ रहे तो गाय के दूद का दही बनाओ दही को तावे के बरतन में रख दो पांच छे दिन रखा रहने दो फिर हरा हरा हो जाएगा फिर उस दही को बालों में लगाओ एक घंटे के बाद बाल धो दो शीका काई से शैंपू से नहीं शीका काई से हफते में चार बार कर सकते हैं और बाल तूटना एक ही हफते में बंद हो जाते हैं एक ही हफते कई बेहनों ने तो मुझे बता राजी भाई हमने तो एक ही बार किया तो उतने में भी बंद हो गए ह Anżhah बविश्य में बाल ना तूटें अच्छे रहें दुरूस्त रहें तंदुरुस रहें तो महीने में एक बार या महीने में-डौं गाय के मूत्र से बाल दोलो बहुत अच्छा conditioner है नेचुरल औरगेनिक conditioner है गाई का मूतर तो जैसे आप conditioner यूज करते ना उसकी जगे गो मूतर यूज कैसे करें गाई के मूतर में थोड़ा पानी मिला दे ना और जैसे conditioner यूज करते हैं वैसे कर लें और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिति में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं ना उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूतर पिला दो एक ही के फेलियर के और किड़नी के तकलीफ के ये सब में बहुत अच्छी दवा है गो मूतर उपयोग करो गाय का मूतर आदा करो किड़नी फेलियर के सब केसिस में आप उपयोग कर सकते हैं मूत्र के कोई भी रोग में उपयोग कर सकते हैं, जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है, गो मूत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा, पेशाब में जलन होती है, गो मूत्र पीना शुरू करो जलन बन, पेशाब कई बार लाल रंका आता है, गो मूत्र पीना शुरू क फिर आपके शरीर में बीसी और रोग हैं वात के कफ के पित्त के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमुत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो घी का उप्योग जादा करें पित्त के रोगी पित् वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उपयोगी शरीर में गो मुत्र की मालिश करूआ तो आपकी तुचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं न सब चले जाएंगा आँकों के नीचे डार्क सरकिल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गो मुत्र लगा लिया करो डार्क सरकिल चले थोड़ा मालिश कर लो सब खतम हो जाएंगा तो यह गाय का मुत्र अद्बुत है अब इस गो मुत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उपयोग करने के लिए एक टैक्निक डवलप की है कि प्योर गो मुत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है लेकिन क्या करते हैं आजकल की गो मुत्र को उबालते हैं तो उसकी वाश्प बनती है वाश्प को ठंडा करके अर्क बनता है अर्क अर्क तो आप समस्ते हैं तो गो मुत्र अर्क भी इस्तेमाल हो रहा है लेकिन मेरा कहना है कि प्योर मिले तो सबसे अच्छा नहीं मिले तो अर्क ले सकते हैं न आधा कप परियापत है अर्क लेना है तो एक चम्मच परियापत है तो अर्क भी ले सकते हैं अब बहुत लोग अर्क बना रहे हैं गोमूत्र का आपको जो अच्छा लगे ले सकते हैं यह निरंजन भाई भी बना रहे हैं इनसे भी ले सकते हैं यहीं पर इनकी गोशाला चला आप भी गोशाला बनाएं तो उसमें भी अर्क बन सकता है और अर्क बाजार में 500 रुपई लीटर बिकता है बड़े-बड़े वैदि खरीदने को तयार है आप खाली गोमूत्र से अर्क ही बनाना शुरू कर दो एक गाय धाई से 3 लीटर मूत्र देती है और सो गाय अगर साबुन और इतना अद्वुत है वो साबुन कि शरीर के त्वचारों खतम कर देता है अर्क मिकालने के बाद जो बचता उससे शैंपू भी बनता है साबुन भी बनता है वाशिंग पाउडर भी बनता है आपका फर्ष साफ करने के लिए वह जो आप फिनाईल वगरा इस्त श्में टाइल समस्त है जो च्छत में लगाते हैं और वो लगा दो तो टेंप्रेचर पांच डिगरी कम कर देता है इस तो ऐसी अदबुत गाये भगवान ने हमको दी प्रकरती ने दी इसका संवर्धन हम करें मूत्र का उप्योग करें घी का उप्योग करें दूद का उप सुनकर कार बेचके गाहे ले आएं, स्कूटर बेचके गाहे ले आए, मोटर साइकल बेचके, क्योंकि वो कहते हैं, राजी वह या आप ही बोलते हो, दस साल के बाद मिलेगा कि नहीं, डीजल, पेटरोल, बार्योसा नहीं, फिर ये कार करेगी क्या, बेल गाड़ी में लगा के ले जाना पड़ेगा, तो पहले ही गाहे ले आओ, तो गोवर गैस तो मिल जाएगी, गैस मिल जाएगी तो डीजल ना मिले तो भी कार चल जाएगी, पेटरोल ना मिले तो भी कार, तो ये सब मैंने आज आपको कहा, बागवट्ट चिकित्सा का एक पूरा चैप्टर इस पर है, गोमुत्र पर, मैंने उसके कुछ सूत्र आपको बताए, आप आज से ही इनका पालन करें अपने जीवन में, और सुखी रहें, निरोगी बनाए, ये जितनी भी बाते मैंने कहीं हैं, ये किताबों में हैं, गोमुत्र चिकित्सा पर विशेश किताब हमने बनाई है, उसमें बागवट्ट के 64 सूत्र है, सब तो नहीं लिए, 64 सूत्र है, वो आप चाहें तो ले जा सकते हैं, और वो पुस्तक पर मेरा कॉपी राइट नहीं है, सब को कॉपी करने का राइ तो हमारा लक्ष है गाए बचे, और बागवट्ट चिकत्सा में गोमुत्र का उप्योग होने लगे, मेरा लक्ष तो वो है, उस तक ज्यादा लोगों तक जाएगी, तो तभी ये हो पाए, और मैं अकेला कितनी चाप-चाप के बांटूँगा, मेरी एक लिमिट है, लेकिन एक सवाल ये है, आपने कहा कि गोमुत्र में सबसे ज़्यादा करक्यूमिन है, लेकिन हल्दी में भी करक्यूमिन है, हाँ, वो कल बात करने वाले है, हल्दी की बात कल आएगी, हल्दी में भी बहुत करक्यूमिन है और एंटी कैंसर सारी प्रापरटी हल्दी में है, और देखिए ये सवाल बहुत अच्छा है ये सवाल प्रदीप भाई का बहुत अच्छा है कि इतनी सारी चीज़े आपके सामने हैं सबेरे क्या-क्या लें तो मैं आपको एक छोटी निवेदन ये विंती के रूप में करना चाहता हूं कि तीस तारीक को सुबह मैं एक सेशन करना चाहता हूं आपके साथ इसी भवन में वो यही प्रश्न का उत्तर देने के लिए क्योंकि ग्यान जब बहुत ज़्यादा हो जाता है ना तब हमारे सामने सेलेक्शन की समस्या आती है कि हम क्या-क्या करें अब सबेरे लेने के लिए इतनी चीज़ हो गई हैं तो आप दो द वो मैं आपकी प्रकरती स्वभाव और चिकित्सा रोग के इसाब से बताऊंगा जैसे वात वाले हैं वो क्या-क्या कर लें पित वाले हैं वो क्या-क्या कर लें कफ वाले हैं वो क्या-क्या कर लें और ये जो सारा बोला है इसका समब भी तीस तारीक को सुबह साथ बजे से नौ बजे के इसी सेशन में मैं करूँगा गाई के बारे में आपने बहुत कुछ बताया अच्छा है गाई का पंचमर्त जो होता है वो इतना सुध होता है जिसकी कोई हद ने मैंने इसका सद्विप्योग किया है पंचों चीजों को जिसको मिला करके आप लेओ तो जिन्द की भर की जैसी जैसी बीमारी हो वो आपकी दूर हो जाती है उसके बारे में आप बताते हैं गाई का दूद गाई का घी गाई का मूत्र थोड़ा गाई के गोबर का रस और ये स पंचामरत इसमें गुड़ की जगे शहद भी मिला सकते हैं क्योंकि दूद में वैसे शहद नहीं मिलाते हैं लेकिन गाई के मूत्र के साथ चलता है घी में शहद नहीं मिलाते हैं लेकिन गाई के मूत्र के साथ चलता है तो पंचामरत बनाने की विधी उस तक में हैं आप ले लो यह पंचामरत का इनका जो रिजल्ट है वो पूरे देश में वैसा ही रिजल्ट है वात पित्त कफ तीनों पर एक साथ काम करता है बहुत गहराई से अपनार्मलिटी इन हर्मोन्स उसका कोश्क्यूर है हाँ बिलकुल है आप इसके लिए मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलेंगे मैं आपको लिखके देता हूं जरू जरू देखिए मेरे पास एक लिखित चिठी आईए बहुत खुशी की बात है चिन्नाई में गोशाला है तो बहुत अच्छी बात है बस दुखी बात है कि उसका मैनेजमेंट सही नहीं है यह दुखी बात है तो आप गोशाला वालों से मिलके उसका कुछ मैनेजमेंट सुधार लो और मेरी तरफ से गारंटी दो कि एक भी गाए घाटे का सौदा नहीं है दूद दे या ना दे सेक्र यह बात नहीं है वह लोग बोलेंगे या तो उनको दूद नहीं मिल रहा है अगर वहां आके आप परस्टनली आके देखे तो आपको मालूप पड़ेगा कि मैनेज कैसे किया जाता है कहना बहुत इसी है लेकिन करना बहुत मुश्किल है इसे आप से विंती है कि आप सब इवाद बटाटा नहीं क Pokémon नहीं सुथै सुथै खाना तो वेट नहीं बढ़ए रात को नहीं लेड़े पराठा रात को नहीं खाना सुथै नहीं जो की घोला है ठोड़े दिन या गो को मुत फिलो बीडल्य कि ठीक चुना खानेके लिए एक énorm मिलांके शैच dove दिन नहीं दिन में सुबह गुस्सा नहीं आए गाय का गी नाक में डालो गुस्सा नहीं आए गाय का गी नाक में डालके सोना एक दिन में अगर आप मेहनत का काम करते हैं रात को मैं बोल रहा हूं मेहनत का काम करते हैं मजदूरी करते हैं तो 8 गंटे नीद चाहिए मेहनत करते हैं और अकर मेहनत नहीं करते, इस सिर्फ बैठने का काम है, तो 6 त्षे से 6 गंटे से 6 गंट गोबर गेस, गाए की गोशाला जो होती है न, जहाँ गोबर है, वहीं पर ये गोबर गेस बनती है, और वहीं से सिलिंडर में भरके हम सब को दे सकते ह। गोमूत्र वैसे ताजा हो 48 मिनिट में पी लेना चाहिए बोतल में भरके चार-पांस दिन तक रख से काच की बोतल वीपी के लिए सबसे अच्छा मेहती दाल के रात को पानी में डालके देश्वासियों के नाम संदेश सब देश्वासी मिल उतारें इस वतन की आरती सब देश्वासी मिल उतारें इस वतन की आरती फूले फले यह देश भारत और हमारी भारती सोए रहेंगे साथियों कब तक की तुम आज्ञान में जागो उठो चुट जाओ फिर से देश के उत्थान में सोचो हमारे देश का मन आज कितना अधीर है सोचो हमारे देश के सेने में कैसा तीर है कोशिश करो यह जानने की देश क्यों है गिरा हुआ दुनिया का जो सरताज था वो आज क्यों पिछडा हुआ बरसों से बाड़े खा रही है देश की हरियाली को व्याकुल व्यतित इस देश के जन खोजते खुशिहाली को सब एक होकर नश्ट कर दो स्वार्थी रखवालों को जो हो अटल सच्चाई पे खोजो नहीं खुशालों को जाती धर्म के नाम पर इस देश के टुकडे हुए सीधे सरल कुसहाल लोगों के मलिन मुकडे हुए अब लक्ष केवल एक अपने देश का उतकर्ष हो जाती धर्म हो कोई पहले देश भारत वर्ष हो मुस्किल से आई देश की पतवार सच्चे हातों में मिलजूर के इनका साथ दो मत आऊ जूटी बातों में राजीव दिक्षित भाई जैसे देश भक्त मिल जाएंगे उजडे हुए इस चमन में हम फिर से सौरब पाएंगे बंधुआ एक बात कहना चाहूंगी कि राजीव भाई दिक्षित जैसा नो जवान इवा आज नहीं कम से कम मैंने साथ आठ साल पूर्व आजादी के आलंदिक दिद्वारे में और पेप्सी कोको कोला के बारे में बहुत सुना ऐसे हमारे एक नवीवक समाज में आगया है है हज़ारों नवीवकों को जोड रहे हैं इसमें एक बात कहते हुए दम भर्दे भरी जवानी में युवा सक्ती वह सक्ती है आग लगा दे पानी में युवा सक्ती वह सक्ती है आग लगा दे पानी में बंधूओं राजी उबारी युवा फोस में है और साथ में फोस को लेकर बैते हैं तो मैं समस्ती हूँ कि देश का उस्थान जरूर होगा धर्निवाद बहन साद्वी जी के चर्णों में नमन करते हुए आज का कारिक्रम शुरू करते हैं मैं एक छोटी से बात आप लोगों बता देना चाहता हूं कि राजी भाई जिसके लिए चर्चित और प्रशिद्ध हैं को हम सब जानते हैं राष्ट्री चेतना राष्ट धर्म राष्ट चिंतन उनका गहन विशयर आ है उस पर उनकी सूख्ष्म सोच रही है हर एक समश्या के बारे में और उसके बाद अब उन्होंने स्वास्ति के लिए भी जो सूख्ष्म तासि उन्होंने गहन अध्यान किया है और वों हम तक अपनी बात रख रहे हैं तो इन दोनों चीज़ों को मैं जोड़ना चाहता हूँ राजी भाई जिस रास चिंतन का प्रतिनी धित्व करते हैं तो हमने देखा है कि कुछ वर्षों में या पिछले पांक-दस सालों में हमारी समाज में, हमारे परिवार में, हमार देश में, हमारे विश्व में, बहुत सारे रास हुएं, बहुत कुछ बदला है, बहुत चीज़ें गिरी हैं, मैं यह नहीं कहना चाहता है कि हम केवल नकारात्मक रूप से देखें, लेकिन जब देखेंगे कि नकारात्मक चीज़ें ज्यादा बढ़ी हैं, हमारा परिवा गया हमारी बच्चियां अपने माबाप के दर्द को समझे बगर घर से भाग रही है यह सारी समस्यां इतनी ज्यादा हम लोगों के सामने हो रही है कि हम इसका समाधान ढून नहीं पा रहे हैं तो ऐसा मैं राजीव दिक्षित भाई से पूछना चाहता हूं कि ऐसा कफ पित और वाद का ऐसा कौन सा प्रकोप हुआ है जो हमारे समाज को इस तरह से स्वस्त कर दिया है तो अगर वो वागभट के कोई ऐसे सूत्र साथ हो सकता उस समय विश्यमता इतनी नहीं ही रही होंगी जवागभट ने इस चीज़ को लिखा लेकिन ऐसा दूरदर्शी व्यक्तित्व निश्चित रूप से कहीं कुछ सूत्र लिखा होगा जो जिसको राजीव दिक्षित समझ सकते हैं तो मेरी कोशिस यह होगी कि वह स्वस्त स्वास्त के साथ वह हमारे समाज के कि लिए भी कुछ कहें तो अच्छा रहेगा राजीव दिक्षित जो मैं बताना भूल गया था कि आप सब जानते हैं राजीव दिक्षित जी पूरे देश में घूमते रहते हैं और इसके लिए वो किसी तरह का रखम या किसी तरह की राशिव नहीं लेते हैं और इनका पहले दिन कहा कि कुमारों के लिए और खादी बनाने के लिए उन्होंने एक बहुत अच्छा काम वहाँ पे सेवागराम में किया है और सेवागराम से अभी खादी के कपड़ियां आ चुके हैं तो मेरे गुजारिश आप लोगों से है कि पूरा का पूरा कपड़ा आप खरी के अश्टांग हिर्दयम शास्त्र की एक बहुत महत्वपून अध्याय की बात करना चाहता हूं जिसकी तरफ प्रदीप भाई ने इशारा ही कर दिया मैं खुद ही उसकी आज बात ही करने वाला था उन्होंने कह दिया तो अच्छा ही हुआ कि हमारे शरीर में बात-पित-क बलवकी श्थि अगर सम है तो हम जीवन भर निरोगी रहते हैं और निरोगी शब्द की जब मैं बात करता हूм तो आप बागमट जी का जो निरोगी शब्द है वो शरीर से भी स्वस्थ और मन से भी स्वस्थ और मन के बाद एक और स्थिती होती है चित की वहाँ भी स्वस्थ तो आप मन और चित और शरीर तीनों इस्तर पर स्वस्थ हैं ये उनकी बाशा है निरोगी है अगर आपका खाली शरीर स्वस्थ है और मन नहीं है चित्त स्वस्थ नहीं है तो निरोगी नहीं माना जाएगा आपको कुछ न कुछ तकलीफ हैं आप अपने को देने वाले हैं समाज को देने वाले हैं तो इसलिए वो कहते हैं कि आप अगर स्वस्थ हैं ये तभी संबब है जब वात, पित, कफ आपके शरीर में सम है सम होने के माने जितना वात चाहिए उतना है, जितना पित चाहिए उतना है, जितना कफ चाहिए उतना है वात पित कफ तीनों दोश हैं एक तरफ बागवट्टी जी कहते हैं कि ये तीनों दोश हैं त्रिदोश लेकिन एक तरफ ये जरूरी भी है ये भी महत्तु की बात है अगर ये नहीं है शरीर में तो आप शरीर से काम ही नहीं ले सकते वात भी चाहिए पित भी चाहिए कफ भी चाहिए बस उन्होंने ये कहा कि ये सम मात्रा में हो जब जितनी जरूरत है उतने हो जन्वरी का महीना चल रहा है मालो अभी आ जाएगा कल से तो जन्वरी के महीने में वात जितना चाहिए पित जितना चाहिए कफ जितना चाहिए उतना अगर है तो बहुत अच्छा फरवरी और अगर ये जरूरत के हिसाब से कम जादा होता है नहीं मिल रहा है तो बहुत ही खराब तो आप रोग ही रोग में डूबेंगे ये है जो महत्यू की बात समझने की है तो बागवटी जी ने कहा कि आपके जीवन में ये वाद्पित कफ जब जरूरत हो वैसे ही रहे उसके लिए उन्होंने एक अध्याय लिखा पूरा अध्याय लिखा उसका नाम है दिन चर्या दूसरा एक अध्याय लिखा उसका नाम है रितु चर्या एक अध्याय लिखा आहार द्रविका ग्यान माने जो खा रहे हैं उसके बारे में जानना आहार द्रविका ग्यान फिर ऐसे करते करते उन्होंने 40 से ज़्यादा अध्याई लिख डाले कुल अध्याई में 7000 सूत्र में बार बार रिपीट कर रहा हूं ताकि याद हो जाए आपको तो जो दिन्चरिया वाला हिस्सा है वो अभी तक मैं बात नहीं कर पाया आपसे आज मुझे एक दिन मिला तो मैं बात करता हूं और व्याख्यान के अंत में जो प्रदीब भाई ने कहा वो इसमें जुड़ जाएगा अपने आप दिन्चरिया के बारे में बागबटी जी कहते है कि सामन रूप से हमारे शरीर की अवस्था के हिसाब से हमें दिन्चरिया तै करने है शरीर के हिसाब से सब के लिए ये जर्णल नहीं है ये ध्यान रखना हर व्यक्ति के शरीर के हिसाब से ये बदलती है जैसे मेरे बगल में बाबू जी बैठे हैं तो इनकी दिन्चरिया मुझसे अलग होगी और मुझसे छोटा कोई लड़का या लड़की है भाई या बहन है उसकी दिन्चरिया मुझसे अलग होगी तो आपकी सुविधा के अनुसार में तीन हिस्से करता हूँ मैंने पहले भी वो तीन हिस्से की हैं जवानी शुरू होती है अठारे उन्नीस वर्ष में इस देश में ऐसा माना जाता है बागवटी जी के हिसाब से ये बरावर नहीं है आज माना जाता है हमारे अठारे साल पर वोट देने का अधिकार आपको मिलता है इसा माना जाता है कि आप में परिपकुता है बागवटी जी कहते हैं कि जवानी 13-14 साल में शुरू हो जाती है 13-14 साल में शुरू हो जाती है पुराने लोग हमारे ऐसा ही मानते थे 13-14 साल में युवा अवस्था शुरू हो जाती है तो आप समझ लीजे कि जन्म से लेकर 13-14 साल तक का एक भाग, 13-14 साल से लेकर 60 साल तक दूसरा भाग, और 60 साल के उपर तीसरा भाग, तीन तरह के लोगों की श्रणी बना दी जाए, अब इसमें दिन चर्या का ध्यान दिया जाए. तो सबसे पहली बाद जो आप सबको याद रखनी चाहिए हमेशा, कि जो शुन्ने वर्ष से लेकर माने पहला दिन का कोई बच्चा है, वहां से शुरू करके 13-14 साल, ये बच्चा जो है कफ के प्रभाव में रहता है, ऐसा कहें, बच्पन में कफ बहुत होता है, शरीर को, सा में वात और पित दोनों कम होते हैं, पित तो थोड़ा रहता है, वात तो बिलकुल ना के बराबर होता है बच्पन में, इसलिए बच्पन में 13-14 साल की उमर तक कि किसी भी बच्चे को या भाई बेहन को मैं देखता हूँ, और वो मुझे कहता है कि मेरे घुटनों में दर् में होगा, कफ जादा होगा, जिनको कफ जादा होगा उनको घुटनों का दर्द होना ही नहीं चाहिए, कमर का दर्द होना ही नहीं चाहिए, हड्डियों में दर्द होना ही नहीं चाहिए, उनके बाल गिरने ही नहीं चाहिए, उनके शरीर में कभी भी थकान होनी ही नहीं च शरीर सोने के लिए ज़्यादा प्रवरत होना ही चाहिए क्योंकि कफ के असर में नीद बहुत आती है। तो चौदे वर्ष की उमर तक अगर कोई भी भाई या बेहन बेटा या बेटी आठ गंटे से दस गंटे भी सो रहा है तो भी उसके लिए नुकूली माना जाता है। चौदे साल से लेकर साट साल कर पित्त का असर होगा तो शरीर को पित्त का असर होगा ही यह इतने दिनों में तो इनके लिए एक तरह की रितुचरिया दिन चरिया। और तीसरा है, साथ के उपर की जब उम्र हो जाती है, तो बात के प्रभाव में आ जाता है पूरा शरीर. तो साथ के उपर उम्र जिनकी हो गई, अब वो मुझे ये कहें कि राजी भाई घुटने दुख रहे हैं, समझ में आता, ठीक है, वही स्वाभाविक है आपके लिए, हड़ियां कमजोर हो रहे हैं, बिल्कुल स्वाभाविक है, ये उतना ही स्वाभाविक है, जैसे आपके जीवन में, बहुत सारी दूसरी चीज़ हैं, स्वाभाविक होती हैं, तो साठ के बाद, जब तक आप जीवित हैं, बाद के प्रभाव में हैं, साठ से पहले, चौदे वर्ष तक जब तक आपकी उमर है, आप पित्त के प्रभाव में हैं, और चौदे वर्ष से कम आपकी उमर है, तो आप कफ के प्रभाव में हैं तो मैं कफ से शुरू करता हूँ कफ से शुरू करें कि कफ प्रधान जो बच्चे हैं 14 साल तक उनकी दिन चरिया कैसी होनी चाहिए उनके लिए बागवट जी कहते हैं कि ये जो कफ के प्रभाव में बच्चे हैं कि आज से आप मैं आपसे माफी बांगते हुए कह रहा हूँ कफ के प्रभाव के बच्चों को जितनी चाहें उतनी नीद लेने दीजिए आप उनको टोका टाकी मत करिए अक्सर मैंने देखा है माबाप की जो टोका टाकी बच्चों के लिए करें इतने दिर सोता है वह सोगा ही क्योंकि कफ के असर मैं है तो आप जबर जस्ती उसको मार के पीट के उठाएँगे चल पढ़ने को बैठ होमबर्क कर टीचर ने इतना दे दिया अरे वह हुमबर्क करके करेगा क्या अगर वह अपने कफ के असर में है वैसी उसकी दिन चर्या रखिये तो बागवटी जी कहते है कि जो कफ के असर में है उसको 10 गंटे तक की नीद स्विक्रत है माने 10 गंटे तक वो 24 गंटे में सो सकता है अब यह नीद वो 2 हिस्से में लेता है तो बहुत अच्छा, एक ही हिस्से आप अगर कहेंगे कि कफ के ऐसर में जो बच्छे हैं उन्में भी तीन कैटेगरी बनती एंब चौदे से आठ एक कैटेगरी 14 साल स्थ allemaal स JUST चार साल एक एक चार साल की कैटीगरी करि तो जो 14 साल 8 से 14 तो वो कहते हैं कम से कम 8 से 9 गंटे की नीव तो चोटे बच्चे अगर आपके घर में है जिनकी उम्मर 14 साल से कम है आप उनको सोने से मत रोकिए क्योंकि कफ का असर है और कफ का प्रभाव जब जादा होता है ना तो होता क्या है वो समझ लीजे कफ आप जानते चिकना पदार्थ है, इसनिक्द पदार्थ है, कफ का मतलब है आपको खांसी आए और जो बलगम निकल जाए, जो बलगम है न वो ही कफ है, ऐसा समझे, वो इसनिक्द है, चिकना है, और बहुत भारी है, ये गुरू है, गुरू मने भारी, हैवी है, बहुत हैवी है, इससे ज हमेशा बढ़ाती हर भारी चीज हैवी चीज आप कहते हैं कई बार चीज से खलका खाओ जी जादा भारी चीज मत खाओ हर भारी चीज शरीर के blood pressure को बढ़ाती है क्योंकि भारी चीज जाएगी तो उसका गुरत तो जादा है गुरता गुरत तो यह जादा है तो वो बढ़ेगा अगर blood pressure तो आपके blood pressure को control रखने के लिए जादा बढ़ गया तो तकलीफ आजाएगी तो body ने एक व्यवस्था बनाई, शरीर ने व्यवस्था बनाई कि आप ज़्यादा नीद लो ये नीद लेते समय, blood pressure हमेशा कम रहता है जितनी देर आप सोईगे, blood pressure या तो सामने होगा या सामने से कम होगा जितनी देर आप जगे हुए है, blood pressure सामने से थोड़ा ज़्यादा होगा तो बच्पन में क्या है, आदमी या बच्चा गुरुत में है, कफ में है, सिनिक्दता में है इसलिए उसको नीद लेकर blood pressure को maintain करना है अपनी व्यवस्था बनाने के लिए इसलिए वो ज़्यादा देर सोहेगा ही आप उसके सोने पर पाबंदी मत लगाओ आप अगर ये महसूस करते हो कि जी 14 घंटे से भी ज़्यादा सो राज तो सोचने की बात आएगी उसमें भी 4 साल तक के बच्चे को तो वो भी नहीं सोचना है वो अठारे घंटे भी सोए तो सोने दोसको और वैसे भी आप महसूस करते हैं आप समाताएं हैं आपने बच्चे अपने बड़े किये ही है छोटे बच्चे जितने होंगे नीद उतनी ज़्यादा लेंगे क्योंकि कफ का असर उतना ही ज़्यादा है और ज़्यादा कफ को मेंटेन रखना है ब्लड प्रेशर के लिए इसलिए नीद लेनी ही पड़ेगी बिना उसके होने वाला नहीं इसलिए बच्चपन में नीद ज़्यादा तो आँब नीद ज़्यादा है तो यह कफ संबब है ये नीट ज्यादा आप तभी संबब है जब जल्दी सो जाए मानि बच्चों को जल्दी सो ना ही आप बोलेंगे जी कितने वज़े तक सो ना बागवट जी तो ये कहते हैं कि सूर्यास्त होने के दो घंटे के अंदर सो जाना कि सूर्यास्थ होने के दो घंटे के अंदर सो जाना अब सूर्यास्थ कब हुआ चिन नहीं मैं मान लीजिए छे वजे हुआ तो हर बच्चे को आठ वजे तक सो ही जाना कंपल्सरी सो जाना अब ये तब संबब हैं जब आप बच्चों को थोड़ा टीवी से दूर रखें बागवट्टी जी के समय में टीवी नहीं था होता तो उस पर भी कमेंट करते अब ये आ गया पिछले 50 साल में आधुनिक विज्ञान में इसको दे दिया तो टीवी से बच्चों को दूर रख तो कफ के असर में नीद अगर पूरी नहीं लेंगे तो फिर कफ बिगड़ेगा और ये बिगड़ा हुआ कफ बच्चों को चिर्चड़ा बनाएगा चिर्चड़ा बच्चों को अगर नीद पूरी नहीं लेंगे इसको ध्यान रखें तो उनमें चिर्चड़ापन आएगा गुस्सा भी आएगा और चिर्चड़ापन और गुस्सा उन में है तो वो आपकी कोई बात नहीं मानेगे आप उनको लाख अच्छी बात कहो वो मानेंगे ही नहीं क्योंकि शरीर को मस्तिश्क जो है निरंतिरत करता है मस्तिश्क कफ के प्रभाव में है कफ बिगड़ा हुआ है सुधरा हुआ नहीं है क्योंकि नीद पूरी नहीं ले रहे है तो ये तो संकट आने ही वाला है तो अकसर घरों में ये समस्या में सुनता हूँ वो कहते राजी बच्चे हमारी सुनते नहीं हो सुनेंगे तब तक नहीं जब तक नीद पूरी नहीं हो रही है आप उनकी नीद पूरी होने दीजे 8 गंटे, 9 गंटे की, 10 गंटे की नीद पूरी फिर देखिए वो कितने अच्छे से सुनते है अब मैं आता हूँ जो आपने प्रश्न किया जब आदमी कफ के असर में होता है कोई भी, बच्चा हो तो भी, बड़ा हो तो भी कफ के असर में जब भी होगा चिर्चडा होगा, गुस्सेल होगा, क्रोधी होगा लडने को हमेशा तयार होगा और बहुत कफ अगर उसका बिगड़ा हुआ है तो वो ऐसा ही होगा जैसे कल warm, बेंजीर, भॉट्टो को गोली मारनेवाला ये कफ के असर में ही होता है तब होता है कोई भी कफ प्रकर्ती काव्यक्ति किसी को भी गोली मार सकता है अगर उसका कफ इतनी तीवड़ा पर है बिगड़ा हुआ गोली मार सकता है, बम मार सकता है, किसी के खून को निकलते देख उसके कफ को शानती आती है. मन में उसके संतुलन आता है. तो कफ जो है बहुत अच्छी चीज है, लेकिन एक लिमिट के बाद जब यह बाहर जाता है तो दुनिया की सबसे खतरनाक चीज है. और दुनिया में जो अध्यन हुए हैं, जो अभ्यास हुए हैं, कि जितने भी अपराधी प्रवर्ती के लोग हैं दुनिया में, वो कफ के असर में ही सारी अपराध करते हैं, लेकिन कफ बिगड़ा हुआ है, और इसी कफ का असर है, कि प्रेम भी बहुत पैदा होता है बहुत प्रेम पैदा होगा इसी कफ के असर में आप किसी छोटे बच्चे को देखते ना आपके दिल में अत्यंत प्रेम पैदा हो जाता है वो कफ का असर है कफ प्रेम भी पैदा करता है और कफ आदमी को जहरीला भी बना देता है महत्तु की बात है कि कफ जब तक नियंत्रण में हैं तो प्रेम भाव पैदा करेगा, सद भाव पैदा करेगा और जब ये बिगड गया, निकल गया बाहर, तो ये खतरनाक से खतरनाक चीज़ें बता देगा अब मैं आपको बागबटे की बात छोड़कर मेरी बात एक जोड़कर सुनाता हूं तो बहुत अच्छे से समझ में आए आपने कई बार अखवारों में पढ़ा होगा, नियूस पेपर में, मैगजीन्स में पढ़ा होगा कि दुनिया में सबसे खराब बच्चे अमेरिका के हैं, सबसे खराब बच्चे, दुनिया में, सबसे खराब उनकी खराबी का कोई लिमिट नहीं है आपने अक्सन नियूस पेपर पढ़े हैं, कि हाई स्कूल के बच्चे जेब मैं से रिवॉलवर निकाला और पट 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 टीचर को मारा अपने पडूसी को मारा इसको मारा और अंत में खुद को मारा अमेरिका की मुश्किल से कुल आबादी 27 करोड है इस मेंसे लगवग 3 करोड के आसपास बच्चे हैं ऐसा वो कहते हैं इन 3 करोड बच्चों में 30 लाख जेल में बन दें जेल में बन दें और जिनकी उमर 14 साल की 12 साल की 11 साल की 10 साल की ऐसी उमर के बच्चे जेल में बन दें होना चाहिए स्कूल में लेकिन हैं जेल में है यही स्थतिय कनाडा की यही इस्थति बुर्टें की है यही फ्रांस की यही जर्मनी की है यही स्वुडन की इन सभी देशों में जो थंडे देश माने जाते हैं बच्चे सबसे ज़्यादा विगले हुए आपको सुनकर रहरानी होगी, अमेरिका यूरोप के देशों में सबसे ज़्यादा जो अपराद हो रहे हैं, उन में लगबग 65 से 70 प्रतिशत अपराद बच्चे कर रहे हैं, वो चाहे बलातकार के हों, चाहे छेड़ खानी के हों, या गोली मारने के हों, या लूट मारी के हो बच्चे कर रहे हैं, बच्चे जिनको हम 14 साल तक की उबर का मानते हैं, वो कर रहे हैं, परिणाम क्या है, बिगड़े हुए कफ के प्रभाव में हैं वो सब बच्चे, बिगड़े हुए कफ के प्रभाव में जो भी रहेगा, हिंसा ही करेगा, अहिंसक हो नहीं सकता, कफ ज लोकना है तो कफ कम करो बिगड़ने मत दो और कफ बिगड़े नहीं तो बागबटी जी कहते हैं उसकी सबसे अच्छी अचूग दवा है भरपूर नीद लेना मुफत का इलाज है बिगड़े हुए कफ को सुधारना है कंट्रोल में ये बड़ों के लिए भी मैं कह रहा हूँ क्योंकि आगे आपको भी समझ में आएगा कि आपके शरीर में अभी अगर कफ की इस्तती बिगड़ रही है तो भरपूर नीद लेना शुरू करिए कफ अपने रास्ते पर ना चले जाएं अब गलत रास्ता आप सब समझते हैं जैसे हमारे प्रदिबभाई कह रहे थे कि आजकल बच्चे भाग रहे हैं घर चोड़कर बॉइफ्रेंड के साथ या गर्ल फ्रेंड के साथ ये बिगड़े हुए कफ की अवस्था है क्योंकि मैं तो ट्री इस बात को जो माता पिता ने जीवन के सारे कश्ट जहल कर उनको बढ़ा कर दिया 14 साल का क्योंकि मैं आपको एक विनम्र बात कहना चाहता हूँ मेरा अब्जर्वेशन है दुनिया में बच्चों को बढ़ा करना सबसे मुश्किल काम है सबसे मुश्किल काम मानता हूँ दीरू भाई अमवानी होना सबसे आसान काम है हाँ आपके पास कुछ पैसा नहीं है दस हजार करोड़ बनाना बीस हजार करोड़ एक आद लाग करोड़ बनाना सबसे आसान काम है सबसे आसान काम है लेकिन एक बच्चे को बढ़ा कर देना या दो बच्चे को बढ़ा कर देना दुनिया का सबसे मुश्किल काम आप फैक्टरी चला सकते हैं एक, चला सकते हैं दस, चला सकते हैं बीस, बहुत आसान है आपके लिए क्योंकि उसको मैनेज करने के लिए बहुत मैनेजर आपको मिल जाएंगे विशेशक मिल जाएंगे लेकिन बच्चे को बढ़ा करने के लिए मैनेजर किराय पे नहीं मिलता मिलता है तो वो बच्चों को बढ़ा नहीं कर सकता दुनिया में एक्सपरिमेंट हुए है परिवार के बाहर बच्चों को बढ़ा करने के सबसे ज़्यादा एक्सपरिमेंट यूरोप में हुए है कॉन्वेंट है ना कॉन्वेंट ये बच्चों को बढ़ा करने के ही केंद्र है ऐसे बच्चों को जो परिवार से बिछड़े हैं छूटे हुए लावरिस बच्चे कॉन्वेंट स्कूल सब फेल हो गए अमेरिका और यूरोप में वो बच्चों को सिखा नहीं पाए जो सिखाना चाहिए और ज्यादा कॉन्वेंट के बच्चे ही वहां मरडर कर रहा है हिंसा कर रहे है जेब काट रहे है तो बच्चे को बढ़ा करना मैं मानता हूँ दुनिया का सबसे मुश्किल काम है और आप जो भी अपने बच्चों को बढ़ा कर रहे हैं आप समझ लीजे दुनिया का सबसे मुश्किल काम आप कर रहे हैं तो इसमें छोटी सी बात याद रखिए कि ये बच्चे ठीक से बड़े हों कफ का बिगाड इनको कहीं गलत रास्ते पर ना ले जाए तो इसके लिए बहुत सरलुपाय है कि नीद उनको भरपूर लेने दीजिए कई बार आप ऐसा मत करिए बच्चों को कई बार ऐसा लगता जपकी आ रही है तो आप जबरजस्ती पढ़ने को मत मिठाईए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मेज कुरसी पे बैठते ही उंबने जाएगा और कफ के असर में पढ़ाई नहीं होती यह और बात एक जाने हैं कि कफ के असर में पढ़ाई नहीं हो सकती पढ़ाई अच्छी करनी है तो पित्त के असर में ही होती है पित बढ़ना चाहिए कफ कम होना चाहिए तब ही पढ़ाई अच्छी होगी तो जब तक कफ कफ बिगड़ा हुआ है असर उसका भयंकर दुश्प्रभावी है पढ़ने के लिए मत बोलिए उनको कईए सो जाओ कफ बिगड़ा हुआ हो तो सबसे अच्छा उपाय को सो जाओ तो 20 मिलट सोएंगे आदा घंटे एक घंटे या दो घंटे सो जाए फिर कहो अब उठने दो अपने आप से उठने दो अब अपने आप से जब उठे तब उनका कफ पूरी तरह से शान्त होगा फिर जो भी पढ़ेंगे मगज में बैठेगा देमाक में बैठेगा और एक समझ लीजे वह यह मैं यह कह रहा हूं कि आप करें जरूरी नहीं है लेकिन समझ जरूर लीजे ताकि आपको करते समय ध्यान में रहे कि मैं ठीक कर रहा हूं या गलत बच्चों को मार मार के सबीरे जब आप उठाते हैं तो बहुत बड़ा अत्याचार उनके ऊपर होता है वो क्या होता है सुबे का समय कफ का समय है दिन के हिसाब से सुबे का समय कफ का समय है उस समय उनको सबसे गहरी नीद आएगी फ़प्रकर्टी का नियव हो और उसी शमय मार पीट के आप उनको इठाकर बात्रूम में खरते हैं चल जिल्दी से ना आप बस आ गई वो मेरी जिंदगी के कभी काम नहीं आया. काम तो वो आ रहा है, जो मैंने स्कूल में नहीं पढ़ा, कॉलेज में नहीं पढ़ा. स्कूल कॉलेज में मैंने बहुत पढ़ा, x plus y whole square is equal to x square plus 2xy plus y square और पता नहीं कितनी कॉपिया रंग डाली, आज तक मेरी जिन्दगी में काम नहीं आया एक्स प्लस वाई होले स्पर अब मेरे गलित के टीचर को मैं पूछता हूँ क्यों पढ़ाया मास्टर जी आपने मुझे तो कहते हैं क्या करूँ यार काम तो मेरे भी नहीं आया मुझे को किसी ने पढ़ाया तो मैंने तुमको पढ़ाया यह भीड़िया धसान है मैं आपको विनमृता पूर्वक यह कहना चाहता हूँ कितने भी अच्छे स्कूल में आप बच्चों को पढ़ाईए उनकी जिन्दगी का 90 से 95 प्रतिशत बेकारी जाने वाला है अब उसके लिए आप उनको मारपीट के उठा रहे हैं जो कभी काम नहीं आएगा जिन्दगी में तो आप यह अत्याचार मत करिए फिर आप कहेंगे जी इसकूल तो सुबही चलते हैं तो इसकूल वालों को मिलकर समझाईए के बच्चों के सकूल का समय दुपहर को रखें अब आप बोलेंगे जी वो कैसे समझेंगे ऐसे समझेंगे बच्चे तो आपके पढ़ रहे ना एसकूल के मास्टर जी के पढ़ रहे बच्चे आपके पढ़ रहे फीस आप दे रहे हैं आप मिलकर कहेंगे तो इस्कूल वालों को जग मार के सुनना ही पड़ेगा क्योंकि इस्कूल तो आप से चल रहा है आप इस्कूल से नहीं चल रहा है इस्कूल आप से चल रहा है आप लाकों रुपए उनको डोनेशन दे रहे हैं आप प्रयास करिए, सफलता मिले तो बहुत अच्छा, नहीं मिले तो अपना अलग स्कूल ही खड़ा कर दीजे. हाँ, क्या मुश्किल है आप जैसे लोगों के लिए? आप सब यहां बैठे हुए लोग हैं, कोई करोड़ पती से कम नहीं है, क्या मुश्किल है एक इसकूल ऐसा शुरू कर दो, जो बच्चों को सुबह नहीं पढ़ाएगा जी. हम आयुरवेद के हिसाब से चलेंगे, हम बागवट के हिसाब से चलेंगे, हमारा बच्चों का स्कूल दोपहर को ही शुरू होगा. तो आप कोशिश करिए, कोशिश करने से दुनिया में सब कुछ होता है जब से मैंने ये बाते मेरे मित्रों से शेयर की हमारे कारीकरता बहुत हैं देश भर में करीब 8000 उनसे जब शेयर की, तो उन्होंने कई कई जगे प्रयास किये कुछ में सफलता भी मिली इसकूल वाले मान गए समझ गए भागवट के सूतर उनको समझाए तो वो मान गए हाँ बच्चों को क्योंकि इसकूल में पढ़ाने वाली भी टीचर है या टीचर है उसके भी अपने बच्चे है वो भी देख रही है महसूस कर रही है कि सुबह तो सोने का ही उनका मन करता है तो सुबह तो सोने के लिए ही है उनके लिए क्योंकि सुबह कफ का असर होता है और बच्चे तो कफ के ही प्रभाव में हैं तो डबल असर होगा, इसलिए सुबह उनको नीद अच्छी आएगी, सुबह नीद अच्छी आएगी तो उनको जगजोर के जगाईए मत, अब सुबह की नीद उनकी ठीक से आए, इसके लिए वो रात को जल्दी सोएं, तो आठ बजे तक सोने के लिए नियम डाल दीजे, आठ बजे के बाद आपके घर का टीवी बंद हो जाए, तो वो भी नहीं देखेंगे, आप देखेंगे तो वो भी देखेंगे, बच्चे तो जो आप करते हैं, वैसे ही सीख लेते हैं, तो आप 8 वजे के बाद TV को बंद करने का नियम डाल दीजे, बच्चों में आदत पड़ गई नीद आने की 8 वजे तो वो सोएंगे भरपूर नीद लेंगे, सुबह 6 वजे तक उठेंगे, बहुत अच्छे से उठेंगे, फिर आप चाहें तो उनसे कोई भी काम करवा सकते है उनके मन में न चिलचड़ापन होगा, न गुस्सा होगा, न कोई निगेटिव थॉट होगा, क्योंकि नीद जीवन में उतनी ही बड़ी चीज है जितना भोज़एं तो भरपूर नीद लेने दीजे क्योंकि वो कफ के असर में है, तो बच्चों की दिन चर्या में आप ये ध्यान रखिए कि आठ से दस घंटे सोना कमपल सरी, एक बात, दूसरा, बच्चे कफ के प्रभाव में है ये मैं बार बार कहूंगा आप से ताकि याद रहे, हिर्दय से उपर, यहां से उपर पूरा, ये कफ का छेतर है, हिर्दय से नीचे नाभी तक ये पित का छेतर है, और नाभी से नीचे पूरा ये वात का छेतर है, तो बच्चे कफ के असर में हैं, तो ध्यान रखिए कि उनको जितने रोग होंगे, वो यहां से उपर वाले ही होंगे बच्पन के नाग बहेगी सर्दी होगी जुकाम होगा खांसी आएगी ये सब इसी एरिया के रोग हैं तो बागवटी जी कहते हैं कि बच्चों को कफ के असर से बाहर लाते रहें बिगड़े नहीं उनका कफ तो इसके लिए बच्चों की मालिश उन्होंने एक तेल मालिश बहुत जरूरी है वैसे तो सम्माताई करती ही है अंजाने में वह एक बड़ा काम कर रही है कफ को कम करने की जो दूसरी चीज़ बताई है बागवटने एक तो मैंने बता नीद के बाद हो गई मालिश तो बच्चों की मालिश अत्यंत जरूरी है तो सुबह जब वो सोकर उठते हैं शौचादी से निवरत होकर आते हैं तो उनकी मालिश होनी ही चाहिए अब बागवटी जी ने कहा है कि जो कफ के असर में हैं वो व्यायाम ना करें वो प्राणायाम ना करें योग आसन भी ना करें ध्यान रखिए इस बाद को बागवटी जी कहते हैं कि कफ के असर वाले व्यक्ति को ना तो व्यायाम ना तो आसन ना तो प्राणायाम उसके लिए है मालिश रगड़ा ही चाहिए उसको शरीर के ठीक है तो मेरी आपको विंतिया कि बच्चों को व्यायाम करने के लिए प्रोचसाहित मत करिए कई बार माता पिता टीवी का चैनल खोलके वो रामदेव जी का चल रहा है चल तू भी कर उसके लिए नहीं है यह वियायाम योग प्राणायाम उनके लिए सबसे उपयोगी है जो पित्त के प्रभाव में है वात के प्रभाव वालों को बहुत मामूली पित्त वालों को सबसे ज़्यादा कफ वालों को बिलकुल नहीं योग प्राणायाम आसन कफ वालों को बिलकुल नहीं वात वालों को थोड़ा, पित वालों को सबसे ज़्यादा, ये है सूत्र बागबटी जी, तो बच्चों को मत प्रेरिद करिए, कि तुम आसन करो, कि तुम प्राणायाम करो, कि तुम ऐसी एकसरसाइस करो, उनके लिए तो कफ के असर में है, तो ये एकसरसाइस जितनी कम हो उतना अच्छा, मालिश करिए होने के, बरपूर मालिश करिए, अब तीसरी बात, तीसरा सूत्र, बच्चों की मालिश कहां करें जी, पूरे शरीर में करें, पूरे शरीर में करिए, लेकिन बागबटी जी कहते हैं कि कफ का असर कहा है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा, छाती से लेके उपर तो ये जो इतना हिस्सा है इसकी मालिश ज़्यादा करिए ताकि कफ थोड़ा शांत रहे तो सीधे से बात अब मैं समझाता हूँ बच्चों के सिर की मालिश सबसे ज़्यादा करिए सिर ये उपर का हिस्सा धीरे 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 तेल लगाके सिर्की मालिश सबसे ज़्यादा करिए तो मालिश किसे करेंगे तेल से तेल जो है कफ नाशक है तेल जो है ना कफ नाशक है तो सिर्की मालिश करेंगे छोटे छोटे छिद रहें तेल इससे अंदर जाएगा कफ को सामन रखेगा तो कफ के प्रभाव में बिगडेंगे नहीं बच्चे माने गुसा नहीं करेंगे चुर्चणे नहीं होंगे निगेटिव नहीं होंगे जिन्दगी मां गलत काम नहीं करेंगे तो बच्चों के सिर्की मालिश बहुत जरूरी है सिर्की मालिश दूसरा वो कहते हैं कि कफ का जो दूसरा बड़ा इस्थान है एक तो सिरुआ दूसरे है कान ये कान है न ये कफ के स्थान है तो बच्चों के कान की मालिश रोज होनी चाहिए जरूर होनी चाहिए कान की मालिश कैसे करें बस तेल लगाईए, हाथ में ऐसे ऐसे घुमाईए, फिर उल्टा घुमा दीजे, फिर ऐसे घुमा दीजे, और थोड़ा तेल कान में डाल के रखिये उनको, क्योंकि कफ का स्थान है कान, तेल डालते ही कफ शान्त होगा, तो हमारी पुराने जमाने की जो माताएं हैं, वो रो चिपा है, तभी तेल है, नहीं तो उसमें कुछ है इने, तो पुराने जमाने की माताएं, बच्चों को बराबर कान में तेल डाल के रखती थी, तो बच्चों के कान में नियमित रूप से तेल डालीए, फिर आप बूलेंगे जी कौन सा तेल, तो इसमें बागबटे जी की मालिश नारियल का तेल ही खाना है अब आप बिहार में जाएंगे और मैं वहां कर आकर आपको कहूंगा तो कहूंगा जी आप नारियल का तेल बिल्कुल मत खाओ मालिश भी मत करो मैं कहूंगा सरसों का तेल खाओ उसी से मालिश करो और जो आप और उधर चले गए हर्याना पंजाब की तरफ तो मैं यह आकर आपसे कहूंगा जी आप ये छोड़ो आप तो जैतून का तेल इस्तेमाल करो या तिल का तेल अरिया के हिसाब से बाद कर रहा हूं कि आप नारियल के तेल की मालिश भी कर सकते हैं उसको भोजन में भी उप्योग कर सकते हैं बच्चों की नियमें इत्मालिश सिर की कान की होती रहनी चाहिए और तीसरी जीज आज़कि आघे आखे जो है ना कफ का ही केंद्र है सबसे बड़ा कफ का केंद्र सिर दूसरे नमबर पे कान, तीसरी आँख, आँख कफ का केंद्र है, और आँख के ज़्यादा रोग, 99% रोग कफ के रोग है, जैसे मैंने आपको बोला न, आँख में आप बोलते हैं कि हमको केटरेक्ट हो गया, ये कफ का रोग है, मोतिया बिंद हो गया, कफ का रोग है, ब्लू कोमा हो गया कफ का रोग है आँखे लाल हो रही है कफ के प्रभाँ है तो आखों की विशेश देखवाल बच्चों की ताकि चश्मा ना लगे अब चश्मा ना चड़ए अब आखों में क्या किरें जी कफ को कंतोल करें तेल नहीं डाल सकते आखों Gesundheitsस क्योंकि तेल और आंखों का मेल नहीं आखु में हमेशा एक flute रहता है तेल में डाले मने तेल उस flute में गया तो गड़ बल करता है तो आखुं के लिए झी ठीच है देशी गाय का घी हिए को बच्चों को रूप कि कफ को शमन करने वाली एक और चीज है वह काजल काजल माने कार्बन कार्बन कफ को शांत करने में सबसे बड़ी भूमिका निवाता है तो बच्चों को नियमित रूप से आँखों में काजल होना ही चाहिए बागवट जी ने बहुत सुंदर शब्द इस्तेमाल किया है दयालू और करपालू है कि उसकी पूरी विधी भी लिखके गए कि बच्चों के लिए जो सौवी रंजन बनाना है वो कैसे बनेगा उसमें इस्तेमाल होता है गाय का दूद और दारू हल्दी देखा जारू हल्दी एक हल्दी और एक दारू हल्दी तो दारू हल्दी गाय क का दूद गाय का घी ऐसी पांसात वस्तुवां से बनता है पूरी विधी किताब में है मैं ज्यादा समय खराब नहीं करना चाहिए तो बच्चों को नियमित रूप से आंख में काजल क्योंकि कफ को शांत करें कान में तेल सिर पर तेल की मालेश ठीक है यह तीन चीज़े उनक सबसे आवश्यक दूद बिना दूद के बच्चों का जीवन नहीं दूद तो उनके लिए सबसे आवश्यक दूसरी कोई चीज उनके लिए आवश्यक है वो है मक्षन मक्षन लोनी कहते हैं मक्षन कहते हैं लोनी और पिर तीसरी चीज़ है घी उसके बाद तेल और उसके ब गुड़ बच्चों को बहुत ही आवश्य है क्योंकि कफ को संतुलित रखने में जो जो चीजें मदद कर रही है घी है देशी गायका दूद है दही है मठा है मक्षन है गुड़ है ये सब कफ को संतुलित रखने वाली चीजें तो ये बच्चों के भोजन में नियमित अब ग चने में खा सकते हैं, तो बचों के daily diet में ये चीजे रहनी चाहिए गुड़ रहना चाहिए, तिल रहना चाहिए मुंगवली रहनी चाहिए, ये सब चीजे जिनको आप महसूस करते हैं ना भारी हैं, ये कफ को संतलित रखने में मदद करें तो भारी चीजे क्योंकि आज वो चीज है बागवट के जमाने में नहीं थी मैदा मैदा ही निशिद है बच्छों को बस मैदे की चीज नहीं अब मैदे की चीज नहीं क्यों क्योंकि ये कफ को बिगाडने वाली चीज है मैदा बागी चीज है कफ को संतुलित रखती है मैदे की चीज है कफ को बिगाडेंगी, तो बच्चों को मैदे की मठरी मत दें, अब आप बोलेंगे जी मठरी मांगें तो आटे की बना के दें, मैदे की ना दें, अब मैदे का बना हुआ समोसा ना दें, तो समोसा मांगेंगे तो आटे का समोसा दें, मैदे की कचोरी ना दें, कचोरी मांगेंगे तो आटे की दे हैं मैदा छोड़ कर बाकी चीजों के बारे में बागवट जी कहते हैं कि बच्चे आसानी से प्रभाव कफ में उसको भी पाचन कर सकते हैं अब मालिश हो गई भोजन हुआ फिर नाहने के लिए कहा है तो मालिश पहले इसनान बाद में हमेशा इसनान के बाद मालिश करने को मना किया है इसनान बाद में मालिश पहले तो अच्छे से मालिश करिए आप बोलेंगे जी कितनी तेर मालिश करें तो इसके लिए बहुत सु करते समय जब उनकी बगल में पसीना आ जाए तो मालिश रोग दें घड़ी के हिसाब से नहीं बताया हूं कि 10 गंटे करें कि 20 गंटे 40 मिनिट अब समय उन्होंने बताया नहीं क्योंकि हर बच्चे के लिए वो अलग होगा तो उन्होंने इतनी सुंदर अब्जर्वेशन दिय कि जब आप मालिश कर रहे हैं बच्चे की बगल में पसीना आ गया तो मालिश बंद करें बगल में पसीना आते हैं और वो यह कहते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनको बगल का पसीना जल्दी ना आए तो हो सकता उनके माथे पर पसीना आ जाए तो मालिश रोग अब मैं आपको बताना चाहता हूँ आधुनिक बात बागवट जी ने तो नहीं कहा उन्होंने ये कहा कि कफ को कम करें वही चीज़ें इस नान में उपयोग करें तो कफ को कम करने वाली सबसे बहतरीन चीज़ आपके घर में है चने का आटा दूसरी बहतरीन चीज़ है यह जो हमारे देश में संबभ पता नहीं आपको मिलेगा कि नहीं चन्दन की लकडी का पाउडर बागबटी ची ने कहा है कि यह बहुत कफ को कंट्रोल रखता है तो चंदन की लकडी का पाउडर माने चंदन पाउडर, चने का आटा और मोटा आटा कोई भी, यहूं का हो, चने का हो, दाल का हो, मोटा आटा फिर कहते हैं मसूर की दाल काटा, फिर वो कहते हैं मूं की दाल काटा, ये सब कफ को कम करने वाली चीज है, तो कहते हैं बच्चों का इसनान इनी से कराएं ताकि कफ कम रहे, मतलब सी बात है साबुन ना लगाएं, क्योंकि ये जो साबुन है ना ये केमिकल है, केमिकल माने सो से नहलाएं मुलतानी मिट्टी से नहलाएं चंदन पावर से नहलाएं क्योंकि कफ को कम करने वाली ये सब्सक्रफ करस्क्Feा और चीजों से ही स्नान कराएं उब्टन बनाके रखें घर में पुप्टन से wireless बच्छों को वात के प्रभाव की चीज़ें हैं तो दुश्मन मिल गए दो एक साथ साबून और आँखों का जल तो तकलीफ करेगा वैसे भी बच्चे बहुत रोते हैं साबून आँख में लगे तो आजकर टीवी में एक विग्या और वात का और आँखें हैं कफ की लगेगा तुम आँखों से आंसू निकलेंगे ही हाँ एक ही समय में हो सकता है कि साबून में कास्ट्रिक सोडा सबसे कम हो गिलिसरीन और तेल सबसे ज़्यादा हो तो गिलिसरीन और तेल अगर सबसे ज़्यादा है तो उप्टन में ही तेल मिला के नहला देना साबून क्यों खरीद के ला रहे हैं 35 रुपए का आता है जॉंसन इंग जॉंसन बेबी सो साड़े 300 रुपए किलो 35 रुपए का सो ग्राम साड़े 300 रुपए किलो काजू से महंगा है अगा जॉंसन लुपए किलो साभू साड़े 300 रुपए किलो और नहा के जाएगा कहां पानी में जाएगा न साड़े 300 रुपए किलो की चीजे पानी में बहार है उससे अच्छा काजू खिला दे उनको बादाम खिला दे तो नहाने के लिए उब्टन जो बहुत सस्ता पड़ता है और क्वालिटी उसकी कैसे चेक करें कि कफ को नाश करता है कफ को शमित रखता है कफ को शान्त रखता है इसलिए उब्टन का इसनान बच्चों को जरूरी है आगे बढ़ें बच्चों का इसनान होने के बाद उनके खान पान का मैंने बता दिया ऐसी चीज़े उनको नेमित खिलानी है जो कफ को कम करती है मैंने तीन चार चीज़ों के नाम लिए दूद है रही है, मठा है हर मोटा अनाज हर मोटा अनाज माने बाजरी है, जवारी है ये सब कफ को शान्त रखने वाली चीज़े है गाय का घी है ना मक्खन और घी मक्खन जादा अच्छा है बच्चों को बनिस्बत घी के क्योंकि मक्षन कफ को शांत रखने में मदद करता है तो मक्षन जादा से जादा उनके भोजन में रहे और बाकी सब चीजें दाल चावल जो भी आप खाते हैं अच्छा फिर उसके बाद शाम के समय है तीन चार बजे के आसपास क्या होता उनका पित थोड़ा बढ़ेगा बारे से चार के बीच में पित बढ़ता है बारे बजे तक कफ के असर में है बारे से चार के बीच में पित बढ़ेगा तो उस समय ऐसी चीज़ा खिलाएं जो घी की बनी हुई है गीकी बनी हुई चीज़ और रात को ये बच्चे थोड़ा वात के असर में आते हैं कफ तो सब से जादा है लेकिन रात को वात के तो वात को कम करने वाली चीज़ है रात को उनको दें और वो मैं पहले दिन भी काफी बता चुका हूँ तो यह हो गया बच्चों की दिन चर्या साथ बज़े सोने के लिए का माहुल बनाने के लिए तैयारी करें साथ बज़े तक माहुल बने सोने का तो आठ बज़े सोएंगे और माहुल बनाने में सबसे बड़ी मदद करेगा टीवी का स्विच ओफ मेरी तो आपको बिंती है कि घर के छोटे बच्चे हैं ना तब तक केबल कनेक्शन ना ले छोटे बच्चे जब थोड़े समझदार हो गए हैं तो चलो चलेगा क्योंकि समझदार होने से मतलब उनको मालूम होना चाहिए कि कहा स्विच ओफ करना है तो उस समय थोड़ा चल जाएगा लेकिन बच्चे जब तक छोटे हैं साल बर के डेड़ साल के दो साल के धाई साल के तब तक तो केबल कनेक्शन आफ रखें या केबल कनेक्शन है तो टीवी आफ रखें चले नहीं उनके सामझे नहीं तो वो चालू हो जाएंगे पोगो देखेंगे पोगो हाँ काटून फिल्म देखेंगे क्यों देखेंगे जान लीजिए कफ के असर में जो बच्चा होता इतना कलपनाशील और वैग्यानिक बनाएगा सोच नहीं सकते बिगड़ेगा तो सबसे बड़ा अपराधी भी बनाएगा तो बच्चों की कलपनाशीलता बहुत होती है क्योंकि वो कफ के असर में है इसलिए हर ऐसी चीज जो उन्हें सोचने में मदद करती है उनको अच्छी आप आगे का वाक्य बोलेंगे उसके पहले वो कलपना कर लेंगे राजा कैसा है सिंगासन पर बैटा है कि जमीन पर बैटा है बगल में रानी है कि नहीं है सामने वजीर है कि नहीं है मंत्री है कि यह तो आपके बोलने से पहले उनके दिमाग में घुम गई पूरी फिल्म एकर आजा था पिर केंगे आगे बतआ तो आप गेंगे एक राजी थी अब राजी के पारे में सब बाते उनके दिमाग बारी पिर आप केये क्या हुआ तो दोनों मर गए खतम कहानी अब आप कहेंगे तो उनको चलना शुरू होई, आपने कहानी खतम कर दी, अब आप टालना चाहते हैं उनको, और वो कल्पना करना चाहते हैं उस समय, तो आप कहानी को जितना लंबा खीचें उतना अच्छा, मेरा कहना ये है आपको, कहानी को लंबा खीचते जाएं, बले एकता कपूर के सीरियल की तरह से खीचें उसको, इतनी elasticity है एकता कपूर के सीरियल में, कि सालों साल हो गए, खतम ही नहीं होते, साज भी मर गई, बहू भी मर गई, एक जनरेशन चली गई, दूसरी आगई, सीरियल कर, ये बच्चों को चाहिए, आप उनकी कल्पना शीलता को बढ़ाने में मदद करें, मा आज के जमाने में कैसे बच्चे आपको चाहिए, जैसे चाहिए वैसी कहानी सुनाए, भगवान महावीर जैसे बच्चे चाहिए, तो सुनाए उनकी कहानी, रोज सुनाए, सुनेंगे, बड़े प्रेम से सुनेंगे, लेकिन कल्पना शीलता के साथ, आप अगर उनको चाहत है कि राणा पर्ताब जैसे हों तो सुना ये उनकी कहाने क्योंकि बच्चों की कलपना शीलता आपसे जादा बड़ी है यह जान लीजिये ये अलग बात है कि उनके पास शबतों का भंडार कम है शब्द कोश कम है लेकिन सोचने में वह आपसे आ गए हैं तो तो शब्द आप दे दीजे, कल्पना शीलता उनके पास है, बैठ कर वो अपना चित्र बनाई लेगा, और जिन बच्चों को जितनी लंबी कहानिया आप सुनाइंगे, वो उतने ही क्रियेटिव होने वाले हैं, उतने ही क्रियेटिव होने, अच्छा वैग्यानिक बनाना है ब लंबी कहानिया सुनाने की आप अपनी आदत डालें तो बच्चों में आएगी, वो कहानी सुनने में इतने मगन होते हैं, फिर उनको टीवी की जरूरत नहीं है, ना पोगो की जरूरत है, ना कार्टून नेटवर्क की कुछ जरूरत नहीं है, आप अगर सुना रहे हैं उन लीजे वो अपनी कलपना शीलता को बढ़ाना चाहते है, तब सवाल कर रहे हैं, तो उनके सवाल का जवाब एमानदारी से दें, जैसे उन्होंने सवाल पूछा कि ये टमाटर का रंग लाल क्यों है, मान लीजे सवाल पूछा, टमाटर का रंग लाल क्यों है, अब आपको म इमानदारी से के देख भाई बेटा या बेटी मुझे अभी मालूम नहीं है कि टमाटर का रंग लाल क्यों होता है मैं कल पता करके बता दूँगा या परसों पता करके बता दूँगा बच्चे जब सवाल पूछ रहे हैं तो उनकी कलपना शीलता की पूर्ती के लिए पूछ रहा है या ये पत्ते हरे क्यों हैं ये पीले हो जाते हैं तो ये हरे से पीले कैसे हो गए ऐसे सवाल वो पूछेंगे उनके उत्तर पूरी इमानदारी से दीजिए तो इसका मने आपको पढ़ना ही पढ़ेगा बिना पढ़े आप उत्तर दे नहीं सकते और जो आपने कोशि इसलिए था टमाटर लाल इसलिए हो गया और चंद्रमा इसलिए चमकता है सूरज इसलिए पिला दिखाई देता है जैसे ही उनको पता चलेगा तो आपकी इज़त तो दो कौड़ी की हो गई उनके सामने वो आपको कहेंगे जी आपने गलत बताया मेरी टीचर ऐसा बोलती है तो आप से हटकर वो टीचर की तरफ चला गया और टीचर की तरफ गया तो समझ लो बच्चा आपके हाथ से ही गया जैसे जैसे उसका आकर्शन टीचर के प्रती बढ़ता जाएगा वो आपके कंट्रोल के बिलकुल फिर टीचर जो कहेगी उसको पत्थर की लकीर मानेगा आप जो कहोगे उसमें कभी भी भरोसा नहीं करेगा इसलिए मैंने थोड़ी देर पहले का बच्चों को बढ़ा करना दुनिया का सबसे मुश्टी काम तो आप बच्चों के साथ विवहार वैसा ही करें जैसा प्रकरती ने उनको सुभाव दिया है कफ का कफ का सुभाव मने कल्पना शीलता वाला सुभा कफ का सुभाव मने इमेजिनेशन लिमिट लेस इमेजिनेशन वो सीमा के पार जाके बात करते आप देखते हैं न दुनिया के सारे बच्चे परेशान है हैरी पॉर्टर पढ़ने के यह है ना और आप और में सवाल करते हैं जी हरी पॉर्टर में रखा क्या है कुछ नहीं है उसमें तिलिस्म है जादूई तिलिस्म है वो सच्छा नहीं है लेकिन उनकी कलपना शीलता में उनको बहुत आनंद दे रहा है इसलिए करोड़ों किताव सबसे जादा तो जादूई बातें तिलिस्मी बातें जादूगर की यह सब उनको अच्छी इसलिए लगते हैं कि कलपना शीलता बढ़ाने में यह सब मदद करते हैं यह जासूसी उपन्यास जितने हैं बच्छे बहुत प्रेम से पढ़ते हैं चाहे वो अमेरिका में हो या हिंदुस्तान में बसंतर अमेरिका में अंग्रेजी में पढ़ेंगे हिंदुस्तान में हिंदी में जरूर पढ़ेंगे चंदा मामा एक पत्रिका आती है बच्छों की चंदा मामा या नंदन चुन-चुन के ऐसी कहानिया हैं उसमें जो उनकी कलपना शीलता बढ़ाती है त अब तक वो कफ के असर में अब इसमें बात में कुछ बाते आईगी तो कल मैं जोड़ूगा अब मैं आ जाता हूं पित्त में पित्त के प्रकरती के लोगों की दिंचर्या क्या पित्त प्रकरती माने 14 साल से उपर और 60 साल के नीचे इनकी दिंचर्या क्या पित्त प्रकरती के लोगों को कफ का असर कम हो जाता है पित थोड़ा बढ़ता है वात उनके पास कम ही रहता या बिलकुल नहीं रहता अब पित्प्रकर्थी के लोगों को ज्यादा सोना जरूरी नहीं उनका पित्प्रकर्थी है कफ तो ऐसे ही शान्त है तो ज्यादा सोना जरूरी नहीं पित्व प्रकरती के लोग अगर 8 गंटे सो रहे हैं, 7 गंटे सो रहे हैं तो भी चलेगा, नियूनतम नीद कितनी होनी चाहिए, आप कहें, पित्व प्रकरती के सब लोगों को, जिनकी उमर 14-15 साल से लेके 60 साल है, इनकी कम से कम नीद 8 गंटे की रहे तो अच्छा है, लेकिन इससे भी कम रह सकती है, क्या, 7 गंटे हो सकती है, लेकिन उसके लिए थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा, 6 गंटे भी हो सकती है, 6 से कम नहीं, और 8 से ज्यादा नहीं, ऐसे मानने, तो पित्व प्रकरती के लोगों को 6 गंटे से कम नहीं सोना, 8 गंटे से ज्यादा नहीं सो अब उसके हिसाब से दिन चर्या तेह करिए तो आठ बजे सो जाएं मानलो आप भी ऐसे ही मानें बागवट जी कहते हैं सूर्यास्त के दो घंटे बाद सो जाएं बच्चे भी बड़े भी तो आठ बजे आप सो जाएं तो आठ से आठ चार बज गए ना चार बजे उठें आपके लिए उठना बहुत जरूरी है ब्रह्म महूर्त में पित्व प्रकरती के लोगों का उठना बहुत आवश्चक है बच्चे ना उठें तो चलेगा आपको तो उठना बहुत जरूरी है क्यों अगर आप चार बजे उठते हैं तो अ पानी पिया, जो मैंने पहले ही बता दिया, उशा पान जिसको कहते हैं, फिर शौचादी के लिए आप गए, 10-15 मिनट मान लीजे, उसमें गया, फिर बाहर आप निकले, दंत धावन, शब्द इस्तेमाल किया, दंत धावन करें, माने दात साफ करें, अब दात साफ कैसे करें, पित्त प्रकरती के लोगों को हमेशा दात ऐसी चीज़ से साफ करना, जो कशाए हो स्वाद में, तिक्त हो स्वाद में, कशाए समझते हैं, कडवा, जो स्वाद में कडवा है और तिक्त है, ऐसी चीज़ों से आपको दात साफ करना है, क्योंकि प्रकरती आपकी पित्त की है तो पित्त को कम करना, कंट्रोल करके रखना, ये कशाए और तिक्त स्वाद की चीजों से ही होगा तो इसका मतलब ये है कि आप नीम का दातुन करें, जो कशाए भी है तिक्त भी बागवटची ने कॉलगेट के लिए मना किया है, कॉलगेट था ही नहीं तो लिखा भी नहीं है उन्होंने, उन्होंने कहा है कि आप नीम का दातुन करें, और नीम से भी अच्छा एक दातुन उन्होंने बताया, मदार, मदार समझते मदार का एक प्योड़ होता है, वो कहते नीम से भी अच्छा यह और ज़्जादा कशाए है हैं और ज्यॉअ फिर एक है अर्जुन अरजुन की अपने पी है ना अर्जुन की दातुन भी होती है तो ऐसे वारे वरक्ष उन्हों ने बताए है, नीम है, मदार है, अरजुन है, फिर ये जो था आम, आम, बबूल है, आम है, अमरूद है, ऐसे वारे वरक्षों का उन्होंने वरनन किया है कि इनकी दातू नहीं करना, इसके आगे तेरे वे वरक्ष की नहीं है, और वो डिटेल लिखा है किताब में आप ले सकते जब उन्होंने आगे लिखा है वो मैं अभी बता दू वो ये कहते हैं कि जीवन में जो रितू है रितू गर्मी है फिर सर्दी है फिर बरसाथ है तीन तो मुख्य रितू है फिर इनकी उपर रितू है तो छे हो जाती है शरद है शशिर है व उगादी, उगादी से शुरू कर लीजे, नहीं तो आप मकर संक्रांती से ही मान लीजे, तो मकर संक्रांती से लेकर जब तक गर्मी है माने बारिश नहीं होती, तब तक नीम के दातुन की बात कही हो, तो इसमें चैतर भी आएगा, वहिशाग भी, अब आप पुरानी चीज देखिए, कि हमारे बच्पन में हमारी दादी कहती थी, कि देख चैतर का महिना लग गया, नीम के पत्ते खा ले, तो अगले एक साल तक बीमार नहीं पड़ेगा, तो वह समय यही आता है, जो बाग बट्ट जी का कैलकुलेश, क्यों? यह जो समय है, इसमें पित्त को से बचाने में सबसे बड़ी मदद यह करेगा नीम, तो नीम का दातुन, नहीं तो बबूल का दातुन, नहीं तो मदार का दातुन, लेकिन गर्मियों में सबसे अच्छा नीम है, दूसरा सबसे अच्छा बबूल है, गर्मियों में, और सर्दियों के दिन में सबसे लेकिन पता नहीं आप तोड़ पाएंगे के नहीं लेकिन अम्रूत का असानी से मिल जाएगा और फिर ज्यादा बारिश के दिनों में जो वो बोलते हैं तो आम का भी कर सकते हैं अरजुन का भी कर सकते हैं और आप बोलेंगे जी पूरी जिंदकी अगर नीमकाई दातुन करे हैं तीन महीने लगातार करके थोड़े दिन छोड़ देना फिर तीन महीने कर लें वो थोड़े दिन छोड़ने का नियम द्यान रखना तो फिर आप बोलें थोड़े दिन छोड़ दिया तो क्या करें उस दिन दंतमंजन कर लेना दंतमंजन के लिए वो यह कहते हैं कि आप जिस एरिया में रहे हैं वहां का तेल और जिस लिएमर रह रहां जो उपलब्ड लवन मनेर और जिस लिए वहां गोऀंआ की उपलब्दहल दी यह तीनों मिलाकर आप प्लध बनाके दात पहे गेशł सकते हैं यह बहुत अच्छा दंता दूसरा दंतमंजन उन्होंने बताया है गाय के गोबर को सुखा कर जलाएं उसकी जो राखी है उसमें थोड़ा कपूर मिला दें थोड़ा सेंदा नमक मिला दें बहुत अच्छा दंतमंज तीसरा वो कहते हैं कि यो त्रिफला चून मैंने बार बार आपको बोला है त्रिफला चून है तो इसको बारीक पीस है दंतमंजन के लिए बारीक पीसना और खाने के लिए मोटा पीसना तो बारीक त्रिफला चून थोड़ा सेंदा नमक बस मिला के दात पे गिस है तो ये दं तो आप यह जरूर करें मनें टूथ पेस्ट बंद करें अब क्यों करें टूथ पेस्ट बंद बागवट्ट जी और आधुनिक विग्यान को जरा जोड़ता हूं आप पित्त के असर में हैं जान लीजें सुबह सोकर उठेंगे तो मुह में पित्ती ही वरा हुआ है लार्ज इसको आपके अब यह असर जादा है तो इसको कंट्रोल रखना है आपको तो इसलिए का यह दातू नच्ची है लेकिन अगर आप ब्रश कर रहें पेस्ट कर रहें तो क्या है उसमें चीनी है चीनी है ना शुगर है अब वो सैक्रीन के रूप में है या किसी भी गड़ाएं तो सुबह उठते ही अगर आप पेस्ट कर रहें जो मीठा है तो सर्वनाश है मीठा ब्रश मने मीठा पेस्ट पित्त में मिलाएं तो पित्त को तो बिल्कुल खराब करेगा ही और मूँ को भी खराब करेगा क्योंकि सुबह का मूँ आपका मीठे के असर में आय कीड़े सबसे ज़्यादा लग रहे हैं कीड़े लगना मने दात खराब होना आप बंद करिए यह अच्छा नहीं विज्ञान के हिसाब से बहुत कराब और धर्म के हिसाब से तो और भी खराब है मैं कई बार यहां बोल के गया हूं सभी कॉल गेट क्लोज अप प्रमानित करन क्लोज अप आपसे क्योंकि मैं जानता हूं सामने वाली कंपुनी मेरे कहलाब केस कर सकती है ना पाप है ना परोख शिंसा का पाप भी उतना ही do इत्त किसी कंपणी ने आपके लिए बनाया toothpaste माने उसने अंपमुट निखार को उसमें से निकालने के लिए हडियां आपके लिए बनाया तो पाप आपके उपर उतना ही है जितना उस मारने वाले के उपर है तो कसाई का पाप अपने सिर्पर क्यों लेना तो क्यों यह कॉल गेट क्लोज अप बंद कर दीजे दातुन पे आईए नहीं तो दंत मझण आप केंगे चिननाई में दातुन नहीं मिलता, नहीं मिलता तो दंतमंजन बताया उन्होंने, वो आप बना लीजे, तरीका मैंने बता दिया, सभी रितूओं में एक दंतमंजन वो कहते हैं कॉमन है, त्रिफला चून का दंतमंजन किसी भी रितू में किया जा सकता है, तो आप उसका द्यान रखे, अब आपने जो दिन चर्या है वो कैसी होगी आपको जो है ना पित प्रकरती के लोगों को मालिश भी करना है व्यायाम भी करना है बच्चों के लिए तो सिर्फ मालिश है आपके लिए मालिश भी है व्यायाम भी है तो अब आप में कई बार कंफ्यूजन ऐसा होगा कि व्यायाम पहले करे तो बागवटी जी ने क्लियर कहा है कि वात के जो रोगी है उनको मालिश पहले व्यायाम बाद में और पित्त के जो रोगी है रोगी से मतलब आप पित्त के असर में है तो व्यायाम पहले मालिश बाद में तो आपको व्यायाम पहले करना है मालिश उसके बाद करने अब आप पूछेंगे कितना व्यायाम करें तो आपके लिए भी नियम वही है कि जैसे ही आपके बगल में पसीना आया व्यायाम रोग दें जैसे ही बगल में पसीना आया व्यायाम रोग दें उसके आगे व्यायाम ना करें पसीना आया, व्यायाम रोग दे, वो 10 मिनट में आये तो, 20 मिनट में आये तो, 20 मिनट में आये तो, 40 मिनट में आये तो, एक घंटे में आये तो, आपके शरीर के हिसाब से ध्यान रखे, इस से ज़्यादा व्यायाम करने की कोशिश ना करे, अब वो कहते हैं सबसे अच्छा क्या सबसे अच्छा तो आप कहेंगे जी दोड़ना तो भारत के हिसाब से यह सबसे अच्छा नहीं है भारत के हिसाब से यह दोड़ना बिल्कुल अच्छा नहीं है क्योंकि दोड़ते समय वात बहुत प्रबल होता है और भारत वात प्रकरती का देश है देशों की प्रकरती होती है वात्पर्कर्ट्क क्योंकि गर्मी ज्यादा इलाके में गर्म्य वाद Пरकर्टी का देश है रुक्षदेश है छिनने जैसे दो चार दस बड़े शहरों को छोड़ दो जो सुमुदर के कहते हैं कि ऐसे व्यायाम जो स्लो हैं जिन में वायू ना बढ़े तो सबसे अच्छा उन्होंने बता सूरे नमस्कार आपके लिए अब आप चाहें आसन के रूप में माने या उसको व्यायाम के रूप में माने तो सूरे नमस्कार आपके लिए सबसे अच्छा है तो आप चोटे चोटे इस्तर पर दंड वैठक चो छोटे चोटे इस जादे लंबी नहीं चुछी दंड वैठक है और चोटी छोटी इस तरगे कोय भी व्याया वि जिसमें बहूत तेजी से पसीना ना निकले सीदी सी बात गर में हो तो बहुत अच्छा अब वैसे माताओं को तो बागबटी जी कहते हैं कि व्यायाम की अत्रिक्त जरूरत ही नहीं है अगर वो रसोई घर के भोजन में लगी हैं तो बहुत सारे व्यायाम आपके वहीं हो रहे हैं जैसे चक्की चला रहे हैं तो बहुत अच्छा है तो बहुत अच्छा है कि आ आप कहेंगे हम करते नहीं है मैं प्रेरणा दे रहा हूं करने लगें हैं मिक्सी का उपयोग कम करें, सिल्बटे का ज़्यादा करें, चक्की का उपयोग ज़्यादा करें, मिक्सी का उपयोग कम करें, बाजार में यह इलेक्ट्रिक चक्की है, उसका उपयोग कम करें, वो मैं पहले भी बोल चुका था, अभी भी बोल रहा हूं, कि आप चक्की को चल और बढ़ना नहीं किसी भी चेस का और आप इलेक्ट्रिक चक्की में पिस्वाएंगे ना बहुत तेज घर्शन है तो अनाज में नाश हो दाए पौशेक्ता कम होने वाले तो हाथ की चक्की का खाके देख लीजे एक रोटी और यह बिजली वाली चक्की का खाके देख लीज तो पत्थर वाले लोग यहां हैं मैं छे दिन से यहां गूम रहा हूं सड़क पर दिखाई दिये तो सिल्बटा तो है उनके पास चक्की नहीं है क्यों नहीं है वो कहते हैं कोई लेता नहीं तो क्या बनाएं आप लेंगे तो बनाएंगे दो चार बना हुआ है तो वो भी और आपको कही ना मिले तो जरूर मुझे करें फोन तो हम कुछ ट्रक भर भराके राजिस्थान से गुजरात से बिजवाएंगे आपके पर ट्रक भरके बेजेंगे तब ही सस्ती पढ़ेगी एक दो आएगी तो मुश्किल हो जाएगी और आप अगर राजिस्थान जाते है या गुजरात जाते हैं तो एका चक्की तो साथ में भी ला सकते ना एसी थ्री टायर में आप साथ किलो तक वजन ला सकते हैं एसी टू में सौ किलो तक ला सकते हैं और स्लीपर क्लास में 40 किलो तो लाई सकते हैं कंफर्म टिकेट पे तो चक्की तो 20 किलो से ज़्यादा होत उनका कुछ रोजगार तो बढ़े कुछ रोजी रोटी चले जो अभी धीरे धीरे बंद हो रही है और उनकी रोजी रोटी अगर आपने चलाई तो मैंने आपको सबसे पहले दिन एक बात बताई थी कि आप जिंदगी के अपने सब दुख दूर करिए दैहिक दैविक भौति तो बहुत एक दुख भी अगर आपने कम किया तो मोक्षी की तरफ जा तो चक्की है सिल्बटा है कोशुश करें तो व्यायाम की अत्रिक्त जरूरत महीं और अगर नहीं कर पा रहें तो थोड़ा हलका फुलका व्यायाम आप जरूर करें और बेहनों को माताओं को जो सबसे अच्छा व्यायाम है वागवत जी कहते हैं forward bending है forward bending माने आगे जुकना तो जितनी वार आगे जुकें धिहान रखें कमर से जुकें हमेशा तो जिंदगी में कभी भी दर्द नहीं आएगा कमर का आगे कमर को छोड़कर कहीं से भी जुकेंगे तो तकलीफ है कोश्श करें कम तक जुकें जरूरत नहीं है कि नीचे तक जुकें हो सकता है कमर से जुकें तो आपके हाथ गुटने तक ही आए वहीं तक रहने दीजें सहज होकर करिए असहज होकर मत करिए तो थोड़ा व्यायाम 15-20 मिनट में पसीना आ जाएगा उतना काफी फिर उसके बाद मालिश आपक कि आपको भी कफ का असर ना बढ़े और आपका विक्रत ना हो तो आपको भी बच्चों की तरह ये बात ध्यान रखनी है कि सिर की मालिश ज्यादा कान की भी मालिश ज्यादा और बाकी शरीर की तो करनी है और शरीर में सबसे ज्यादा मालिश तलवे की पाउं की मालिश के इसनान उसी तरह से उब्टन आदी से और फिर भोजन भोजन के बाद विश्राम 20 मिनट फिर आपका काम फिर रातरी का मने शाम को 6-7 बजे का भोजन इस तरह का नियम है पित्तो वालों का और वातवालों के लिए क्या है जिनकी उम्र 60 के उपर है उनके लिए बागवटी जी कहते है व्यायाम निशेद जैसे बच्चों को निशेद वैसे उनको निशेद उनके लिए मालिश बहुत जरूरी जैसे बच्चों की वैसे वातवालों की मानि बुजर्ग लोगों को मालिश बहुत जरूरी है व्यायाम से भी ज्यादा और मालिश करते समय ध्यान रखना है सिर्ट अलवे दो चीज़े और कान भी तो मालिश आप करें व्यायाम करें तो बहुत हलका फुलका करें लेकिन ये नियम बागवट जी ने नहीं बताया कि आप व्यायाम तब तक करें जब तक बगल में पसीना ना आए क्योंकि एक उम्र के बाद पसीना बहुत कम हो जाता है तो हो सकता एक गंटे तक भी ना आए और आप करते रहें ये पित और कफ वालों के लिए है सिर वात वालों के लिए तो वात वाले तो जीवन में जितने आराम से रह सका है वैसे तो बात वालों के लिए बागवट जी कहते हैं कि उनको तो एक ही काम है वो है दिशा निर्देश बुजर्गों का एक ही काम है कि घर में बैठे हैं और दिशा निर्देश दे रहे हैं ऐसा मत करो ऐसा करो ऐसा मत करो क्योंकि उन्होंने जीवन का सारा अनुवव ले लिया और वो अनुवव को मिला कर आपको दिशा निर्देश कर रहे हैं बाकी अपना पूजा पाठ भक्ती वगरा जादा क्योंकि इसमें मूवमेंट बागवट जी बोलते हैं कि बात के लोगों को मूवमेंट सबसे कम होने चाहिए तो जादा भाग दोड़ नहीं जादा इधर उधर नहीं आराम से सहजता से जितना होता है अपने शरीर को बचाते हुए उतना तो मैंने कोशिश की कि आपको एक सवा घंटे में तीनों प्रकरती के लोगों की दिन चर्या बता सको अब तीस तारीक को मैं थोड़ा कंक्लूड करूँगा तो कुछ बातें इसमें आ जाएंगे अभी मेरा आपको विनेम्र निवेदन है कि आप चाहें तो प्रशन पूछे लेकिन निवेदन दूसरा है कि जब तक प्रशन का सत्र चले 10-15 मिनट कोई ना उठे क्योंकि हो सकता है कि किसी ने जो प्रशन पूछा वो आपके लिए भी बहुत काम का हो मेरे पास एक स्लिप आ गई है कि इसको में बता दो मनुष्य के मूत्र का महत्त हूं यह प्रशन रहा और रहा हैह उनन के अनुसार आप मनुष्य मूत्र पी सकते हैं वानने उसकी एक condition है condition यह है कि आप संपूर्ण शाकाहरी होने चाहिए तो आपका जो मूत्र है और गाय का मूत्र फिर आपके मन में प्रशनाएगा दोनों में क्या तो बागवट्टी जी ने बहुत इस्पश्ट कहा हमेशा गाय का मूत्र मनुष्य मूत्र से अच्छा अगर गाय का मूत्र आसानी से उपलब्द है तो वो पियें नहीं उपलब्द है तो आप स्वयम का मूत्र भी पी सकते हैं। स्वयम के मूत्र में वो कहते हैं कि सवेरे सवेरे जब सोकर उठें और पहला मूत्र हो वही उपयोगी है बाकी दिन भरकने उठें और पहला मूत्र और पहले मूत्र को भी collect करने की विधी उन्होंने बताइए वो विधी क्या है कि आप मूत्र ने करना शुरू करें तो पहला थोड़ा छोड़ें शुरू का शुरू का 2-4-5 मिली लीटर 10 मिली लीटर तक छोड़ें और अंत का बिलकुल छोड़ें ब बीमारियों में काम आएगा वात की बीमारियां और कफ की बीमारियों में बहुत काम आएगा पित्त की बीमारियों में भी काम आता है थोड़ा कम आएगा और उसके साथ आयरोवेद की कुछ आउशदियों का अगर combination करें तो वो बहुत ही अच्छा है अभी इतना ही कहता हूं अगर विस्तार से सुनना हो तो फिर कोई extra session हम करें तो अच्छा होगा जी नमस्कार देवी और सजनों एक दिन के अवकास के बाद एक बार फिर हम राजी भाई को सुनने के लिए अकत्रित हुए हैं कल कुछ सुना सुना सा लगा कुछ खोया खोया सा लगा आपको भी लगा है तो यह है राजी भाई के शब्दों का उनके विचारों के सार्थक्ता और नशा नशा शराब का नहीं नसाब स्वस्तता की नशा अहम का नहीं नशा सभावना का तो ऐसे वागभट के दूद और भारत के सपूद सिराजीव दिक्षित जिसे मैं अनुरोद करूँगा कि यो मंच पर आएं और पुरजोर तालियों के सा पिछले साथ आठ दिनों में हमने जो कुछ भी सुना राजीव दिक्षित भाई से और जो कुछ भी हमने ग्रहन किया उसके कृतग्यता में हमारे पास व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं है और नहीं ऐसा कोई उपहार है जो हमें भेट सरूप देकर उस बहुमुल्यता को हम आख सके इसलिए हम अपनी खुर्क्रत अग्यता हम अपना धन्यवाद उनको चंदन के फूलों के माला के सुगंद के साथ और शौल के हूरजा के साथ व्यक्त करना चाहेंगे मेरी गुजारिशे शुशोवा का अंदास जी से कि वो राजी भाई को माला परपन करके स्व इसलिए मेरे मांनित करेंगे है को पिछले साथ आठ दिनों से राजी भाई ने प्रकृति की बात की पंच तत्व की बात की तो चार तत्व राजी भाई हमको देते रहे हैं और जो पांचमा तक तो प्रित्वी है वो स्रीयू साब भवन के पधादिकारियों ने हमें वो प्रित्वी के रूप में इस परिसर के रूप में हमें दिया है मेरी गुजारिश है कि स्री प्रसिक भाई मंच पर आएं स्यू साब होगन के प्रेसिडेंट स्री शोबाकाल जी उन्हें माला पेना कर स्वागत करेंगे राजी भाई उन्हें शाल उड़ा कर उन्हें समानित करेंगे और अभी बहुत सारी चीज़ें राजी भाई हमको बताएंगे उसके पश्चात बहुत लंबा दोर चलेगा प्रश्णोतरी का तो इसलिए हमने आप लोगों से गुजारिश किया कि परची में आप अपने सवाल लिखके राजी भाई तक पहुंचा दे और मैंने परची नहीं लिखिया लेकिन सवाल मैं छोड़के जाना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं कि हसना एक औशधी है तो हसना अगर एक औशधी है तो निश्चित रूप से वागभट ने कहीं न कहीं किसी न किसी सूत्र में हसने के बारे में कहा होगा तो मैं चाहता हूँ कि राजी भाई इस पर हमें बताएं कि हसना चाहिए तो कैसे हसना चाहिए खाने से पहले या खाने के बाद जो कुछ भी है वो कृपया इसका बताएं यह सवाल है तो इस हसते खिलखलाते माहोल में मैं यह मंच समर्पित करता हूँ सिराजीव दिक्षित को आप से प्रदीप भाई ने बोल दिया है कि जो भी प्रशन है वो अगले एक घंटे में लिखकर मेरे पास पहुचा दें मैं कोशिश करूँगा सभी का जवाब दूँ कुछ प्रशन आये हैं कुछ और आप भेज सकते हैं और आपको आज के बाद और प्रशन पूछने हो तो कभी भी पत्र लिखकर इमेल के द्वारा आप प्रशन कर सकते हैं मेरा नाम और पता हर किताब में बाहर है उस तक में से पता आप नोट कर सकते हैं इमेल है फोन है उस पर आप कभी भी प्रश्णू कर सकते हैं और चूंकि एक प्रश्ण आ गया है वहां में पहले बता दूं क्योंकि वह थोड़ा विशे से हटकर है किसी ने पूछा है कि क्या आप इलाज भी करते हैं हां करता हूं लेकिन बिना फीस के इलाज भी करता हूं आप कभी इलाज की द्रश्टी से भी पूछना चाहें प्रश्ण तो कर सकते हैं ज्यादा कोशिश मैं आयुरुवेद से करता हूं इलाज करने की और अगर मैं महसूस कर लेता हूं कि कॉम्प्लिकेशन कुछ ज्यादा है तो थोड़ा होमियोपैथी की कि हमारे शरीर में कुछ वेग हैं वेग गती मूवमेंट स्पीड कुछ वेग हैं और उन वेगों के नाम हैं कुछ उनके बारे में उनका ये कहना है एक सूत्र है और उस पर पूरा अध्याय है एकी सूत्र पर पूरा अध्याय है वो ये कहते हैं कि जब ये वेग आएं शर पहली है कभी भी होक ना नहीं चाहिए ऐसे कुछ वह हमारे शरीर में हैं उन में से एक हैं से अगर आपको सहज रूप से हसी आ रही है तो कि बिलकुल जी ने बहुत विस्तार से व्याख्या की है कि यह शरीर के अंदर कुछ रसों का प्रभाव है आज की भाशा में हम अगर कहें तो कुछ एंजाइम्स हैं और कुछ हार्मोंस हैं जिनके चलते ही हसी आती है और यह एंजाइम्स और हार्मोंस शरीर की अलग अलग ग्रंथियों से उत्पन्न होते हैं जैसे हमारे शरीर में यह मस्तिश्क में एक पीनियल ग्लेंड है उसमें से जो रस उत्पन्न होता है मैं रसी शब् करूंगा हार्मोन्स और एंजाइम्स में कंक्यूजन हो जाता है तो पीनियल ग्लेंड में जो रस उत्पन्व होता है यह बहुत मदद करता है हसने में आप बूलेंगे जी हसते समय यह पैदा होता है हां लेकिन इसके बारे में बागवट्टी जी यह कहते हैं कि पहले यह रस पैदा होगा बाद में हसी आएगे ये रस कहां से पैदा होता है तो कहते हैं भावना से आपकी भावना है तो ये रस उत्पन होगा और ये सेकंड्स में होता है सेकंड्स के फ्रेक्शन में होता है कोई भावना आपकी ऐसी बनी रस उत्पन हुआ तुरंत आपने हस दिया तो वो कहते हसी आये तो कभी भी नहीं रोटना चाहिए लेकिन आगे का सूत्र है जो बहुत महत्तो का है जबर जबेधि कभी भी भी नहीं होसना चाहिए जबरजस्ती कभी भी नहीं हशना चाहिए क्योंकि उस समय जो आप फासेंगे वो होगा मेकेनिकल आप समझते हैं यांत्र की जिसमें रस नहीं होगा भाव नहीं होगा आप सिर्फ हसेंगे तो वो कहते हैं बिना भाव और बिना रस की जो हसी है वो शरीर को कोई लाब नहीं देगी अब मैं आता हूँ थोड़ा आपको समझ में आई इस दरश्टी से आजकल भारत में बहुत जगें लाफिंग कलप्स चलते हैं आप हो सकता है जाते हों तो लाफिंग कलप्स में जो हसी है वो पूरी हाँ ये जरूर है कि उस लाफिंग कलप में आपको कोई जोक सुना कर हसाई हसी कि आती या उन्होंने कोई acting की और उस पर आपको हसी आती है वो ठीक के आ आपको laughing club में किसी ने जोक सुनाया मजा किया आपको हसी आई तो उस में रस भी होगा भाव भी होगा लेकिन यह मूः कmek मूझ खोलके हाँ कर ना रस होगा ना भाव होगा तो इससे बचें क्योंकि इससे तकलीफ आएगी फिर बिना रस और बिना भाव की जब हसी आप हसेंगे तो पेट में दर्द होगा और पेट में दर्ध होगा तो वो कोई तकलीफ के इस्तिती भी बना सकता है जैसे कई बार आपने सुना है हमारी नस पे नस चड़ गई बिना बहाव और बिना रस की हसी में पेट की नस पे नस चड़ सकती है और वो चड़ गई तो डॉक्टर उतार नहीं पाता उसको फिर कहेगा जी ऑपरेशन करा लो कॉम्प्लिकेट हो गई है तो बिना रस और भाव की हसी कभी भी ना हसे लेकिन रस और भाव के साथ हसी आ रही है तो बिलकुल ना रोके जरूर हसे बात आपको इसपश्ट होई आ कोई बात सुनकर किसी की क्रिया देखकर हसी आ रही है तो रोकना मत खूब हसना उसको और बिना भाव बिना रस बिना क्रिया के कोई हसी करने की कोशिश कभी आप करना मत वो कहते हैं कि सम में रहिए मध्यमारगी वनिये हमेशा हर जगे वो कह रहे हैं मध्यमारगी रहिए ना इस एक्स्ट्रीम पे जाईए ना उस एक्स्ट्रीम पे जाईए क्यों तो वो कहते हैं कि भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्धि मारगियों की ही है भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्धि मारगियों की ही है आप ना इस एक्स्ट्रीम पे जा सकते हैं ना उधर अगर इसको आज की भाशा में कहूं ना जादा लेफ्ट जाइए ना जादा राइट रहिए सेंटर में रहिए बीच में रहिए और क्रश्न वगवान गीता में बार-बार यही कह रहे हैं ना जादा भोगी बनो ना जादा त्यागी बनो मद्यमारगी रहो तो भारत में क्रशन ने कहा और बागभट ने कहा या कभी श्री राम कहते हैं लक्षमन को ये सब भारत के तासीर और मौसम के हिसाब से कहा है आप जो है अगर यूरोप में है और अमेरिका में है तो आइधर लेफ्ट और आइधर राइट जाने के लिए छूट है भारत में नहीं तो हसी के बारे में भी उनका यह है कि यांत्रिक हसी माने एक unterम एक्स्ट्रीम लेफ्ट कभी भी मत परे और दो रोकिये मत यह एक वेग है in भी भी मत रोकिए इसी तरह से दूसरा एक वेग है चीक कभी मत रोकिए इसको लेकिन जबर्जस्ती चीकने की भी कोशिश मत करिए चीक आये तो रोकिए मत जबर्जस्ती चीकने की कोशिश मत करिए जबर्जस्ती कोशिश अगर करेंगे तो उन्होंने एक सूची दिया है बा आ रही है सहज रूप से छीकिए रोकिए मत उसको यह एक वेग है इसको रोकेंगे तो त्यइस-चौवीस रोग होंगे जब रजस्ती छीकने की कोशिश करेंगे तो तेरह चौदे के आसपास रोग होंगे उन रोगों की पूरी सूची है आप पड़ सकते हैं पुस्तक इसी तरह से एक वेग है प्यास प्यास एक बहुत बड़ा वेग है बागवत जी कहते हैं कि जब प्यास लग रही है पानी जरूर पीजिए रोकिए मत प्यास को लेकिन पीने का तरीका है वो ध्यान रखिए सिप सिप करके पीना बहुत तेज प्यास लगे तो भी सिप सिप करके ही पीजिए जल्दी जल्दी पानी कभी भी पीने की कोशिश मत करें और वो कहते हैं कि यह जो जल्दी पानी पीने का तरीका है ना इस में से दो बीमारियां बहुत होंगी एक जिस को आधुनिक भाशा में कहते हर्निया भागवट जी ने उसको कहा है आथ का उतरना आज की पानी को जल्दी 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 पीने में यह दो बीमारियां सबसे ज़्यादा हर्णिया एपंडिसाइटेस और अगर उम्र बढ़ गई है आपको उम्र बढ़ गई माने साथ वर्ष के ऊपर और आप पानी इसी तरह से जल्दी जल्दी पी रहे हैं तो हाइड्रोसिल की ब पीजिए प्यास को रोकिये मत एक ही जगे उन्होंने कहा है कि बिना प्यास के पानी पीजिए वो सबेरे का है उशापान के पानी की जो बात उन्होंने कही है कि सबेरे का समय ब्रह्मु महूर्त का समय ब्रह्मु महूर्त हमेशा सूर्यों दैसे डेड़ घंटे पहले का मान पाकि कभी भी पूरे दिन में उन्होंने कहा है कि प्यास लगे तो जरूर पानी पीजिए बस नियम वो ही है कि खाने के तुरंद बाद मत पीजिए अगर खाने के तुरंद बाद प्यास लगी है तो छाच पीकर मठा पीकर दूद पीकर या जूस पीकर प्यास बुझाई और 58 रोग हैं अगर प्यास रोकी आपने जब प्यास लगी है और आप नहीं पी रहे हैं पानी तो 58 रोग आएंगे इसलिए वो कहते हैं कि ये आप कभी मत करिये अच्छा दूसरी तरफ एक बात और कहते हैं कि उशा पान के समय को छोड़कर बाकी किसी भी समय में जबरजस्ती पानी पीएंगे तो भी तकलिफ आने वाली हर जगे वो कहते हैं मत दिमार्गी रही है ना इधर जाईए ना हमेशा बैठके ही पीजिए खड़े खड़े पानी पीने को पूरी तरह से निशेद किया उन्हों है हमेशा बैठके पानी पीजिए और बैठने के दो तरीके सबसे अच्छे हैं उकडू बैठना गाय का दूट निकालने वाले आसन में बैठना नहीं तो ऐसे बैठना जैस आपको बता दिया ऐसे आल्पी पाल्पी मारके कुरसी पर बैठ जाएए फिर पीज़े आगे का एक वो वेग को रोकने के लिए वो कहते हैं बहुत ही खतरनाक वेग है जिसको आपने रोका तो बहुत तकलीफ आएगी अब उसमें आप बहुत सारे तरक और सवाल कर सकते हैं बूक बूक यह बूक एक एज़क आइसा वेग है जिसको अगर आपने जबरजस्ति रोकने की कोशिश की तो इसमें सबसे ज़्यादा रोग उन्होंने गिनाये है एक सो तीन रोग है अगर भूग को जबरजस्ती रोकने की कोशिश आपने की और वो कहते हैं पहला रोक शुरू होगा एसिडिटी से और आखरी जाएगा अंतडियों का कैंसर इंटेस्टाइनल कैंसर इसलिए कहते हैं भूग को जबरजस्ती मत रोकिए अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा जी हम तो उपवास करते हैं तो तो उन्होंने कहा है एक सूत्र में कि उपवास शरीर के शुद्धी की क्रिया है और वो आगे कहते हैं कि शरीर शुद्धी होती है तो मन और चित दोनों की भी शुद्धी होती है उसके साथ तो उपवास एक क्रिया है जो शरीर शुद्धी मन और चित तीनों की शुद्धी के लिए है लेकिन उसके लिए नियम है वो ये कहते हैं कि जब आपके शरीर में आपको ऐसा लगने लगे कि अत्रिक तो कुछ हो रहा है अत्रिक अत्रिक से मतलब में समझाता हूँ आप खाना खा रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि जितनी जरूरत है उतना खा रहे है और कभी ऐसा लगने लगे कि जरूरस से ज़्यादा खाली आए हमको तुरंद महसूस हो जाए यह शरीर तुरंद बता देगा कि आज तो कुछ ज़्यादा ही खाली आ तो कहते हैं कि जब इस्थती ऐसी हो वो किसी भी कारण से हो आपको किसी चीज़ का स्वाद बहुत पसंद आ गया या किसी ने बहुत आग्रे पूरवक आपको खिला दिया या आप कुछ इस इस्थती में थे मूड आपका ऐसा था ध्यानी नहीं रहा बाते करते करते या खाना खा रहे हैं जादा चला गया ऐसी किसी भी इस्थती में जब अत्रिक्त है तब आप उपवास के बारे में जरूर तै करिए मने आप उपवास करीए अब उन्होंने उपवास के नियम बताएं बहुत लंबा अध्याय है वो उसमें से दो तीन महत्यों के नियम बता देता हूँ पहला नियम यह है कि कभी भी उपवास अगर करना है तो सप्ताह में मने साथ दिन होते हैं उसमें एक दिन का तो ठीक है एक दिन का एक दिन का उपवास बहुत अच्छा है साथ दिन अगर आपने लगातार सुबह दुपेर शाम तीन बार भोजन किया है तो कहते हैं एक दिन का उपवास बहुत अच्छा है जरूर कर सकते हैं लेकिन उस उपवास वाले दिन उस उपवास वाले दिन नियमित बिना पानी का उपवास अच्छा नहीं है। पानी पीते रहें। क्यों पीते रहें। वो केते हैं कि आप 번째 उपवास करो। लेकिन शरीर के फेट में जो अमल बनने की क्रिया है वो तो रुकने वाली नहीं है। वो तो तबी रुकती है जिवाब मर जाते हैं। ये तो सथत अमलों को रिलीज करता ही रहता है और पेट में जो अमले है वो नगा है घण। hydrochloric acidi plate में ज़्यादा है तो ये तो release होता ही रहेगा अब ये release होता है खाने को पचाने में मदद करने के लिए खाना आप खाएंगे नहीं लेकिन इसका release होना रुकेगा नहीं क्योंकि शरीर आपके control में नहीं है वो प्रकरती और भगवान के control में है तो वो कहते हैं कि थोड़ा पानी पीते रहें तो ये जो HCL है ये dilute होके पेशाप की रास्ते निकलता रहे तो हानी नहीं पहुचाएगा और अगर आपने पानी नहीं पिया उकुवास में तो ये hydrochloric acid आपकी अंतणियों को जला डालेगा आथों को जला डालेगा तब आप कोई गंबीर बीमारी के शिकार होंगे और तब आप शाहिद परिशान हो जाएँ और आपकी बीमारी ठीक भी ना होने पाए क्योंकि बागवट्टी जी कहते हैं कि शरीर के किसी भी अंग का कोई permanent damage हो गया तो उसका repairing नहीं होता एक बार damage हुआ permanent तो repairing नहीं होता तो फिर आपको क्या होगा अलसर होगा प्रेप्टिक अलसर होगा घाओ बन जाएगा आथों में और फिर वो इतनी खराब इस्तिती में लेके जाएगा कि डॉक्टर कहेगा आथे काटके निकालो तो ये मत करिए वो ये कहते हैं उपवास करना हो तो साथ दिन तीन समय का भोजन किया है साथ दिन बने छे दिन तो साथवे दिन आप एक दिन उपवास करिए लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी पीपी के उपवास करिए मतलब ये है दूसरे शब्दों में मैं कहूं निरजला उपवास मत करिये अब हमारे यहां कई जगे मैंने देखा दुर्गा माता का समय आएगा तो हम सब बहुत बार साथ दिन निरजला उपवास करते हैं साथ दिन लगाता है वो तकलीफ देगा आपको आप करते हैं भक्ती भाव से बहुत अच्छा है लेकिन वो तकलीफ दे दे आपको शारीरी टूप से वो ठीक नहीं बागबट जी ने बहुत सुंदर सूत्र लिखा उन्होंने ये लिखा है कि जो शाकाहारी खाना खाने वाले लोग हैं शाकाहारी आप सब ज्यादातर उसी श्रणी के हैं इनके लिए उपवास अच्छा नहीं है ज्यादा लंबा लेकिन जो मासाहारी खाना खाते हैं उनको लंबे उपवास करने ही चाहिए जो शाकाहारी खाना खाते हैं उनको ज्यादा लंबे उपवास अच्छे न अब ये उन्होंने लिख दिया मैंने इसको फिर observe करना शुरू किया प्रकरती में दो तरह के जानवर हैं आप जानते हैं कुछ हैं जो मासी खाएंगे हिंसा करके ही अपना पेट बरेंगे और कुछ हैं जो शाकाहरी है गाय जैसे है बकरी जैसे है भैस है बैल है चुडिया है ये सब शाकाहरी जीवों में गिंती होथी है लेकिन शेर है चीता है लगण भगा है लोमडी है कुत्ता है ये ऐसे जीव है जो मास भी खाते है और कुछ तो मास से ही खाते है जैसे सांप है बड़े से बड़ा साफ अजगर ले लो और छोटे से छोटा रसल स्वाइपर या करेत ले लो ये मां से ही खाते हैं मेड़क को खाएंगे चिपकली को खाएंगे केचुओं को खाएंगे कुछ ना कुछ ऐसे जीवों को खाएंगे लेकिन ये बड़े पक्के हैं नियम के बाग भट का सारा कुछ इन्हों नहीं सीखाई हाँ अजगर को मैंने बहुत अब्जर्व किया वो एक बार खा लिया वो कुछ भी खा लेगा एक बड़ी से बड़ी बकरी को खा जाता है हाँ इतना खा लेता अजगर बकरे को खा लेगा लेकिन खा लिया तो पंद्रे दिन उपवास ही करेगा पंद्रे दिन उपवास करेगा शोलवे दिन ही दुबारा खाएगा तो बागबटी जी कहते हैं कि नियम ये है कि अगर आप मास खा रहे हैं किसी भी तरह का तो आप लंब जो है ये शरीर के अंदर के जो हाइड्रोक्लोरिक एसिट को रिलीस करने वाली ग्रंतियां है इनको मंद करता है मास का जो पाचन है उसमें से जो कुछ भी आपके शरीर को मिलने वाला है वो आपके शरीर में एसिड रिलीज करने वाली जो ग्रंतियां है उनकी क्रिया को मंद करेगा तो कम निकलेगा तो वो लंबे उपवास कर सकते हैं शाकाहरी लोगों के लिए उन्होंने कहा है लंबे कारण से आप कर रहे हैं तो ये उनकी बात ध्यान में रखें बीच बीच में पानी पीते रहें अब आप बुलेंगे जी पानी कैसा पिएं तो उस पानी के लिए बीस-पचिस सुत्र लिखें जैसे लॉंग का पानी पिएं लंबे उपुवास अगर आप कर र Supply कर रहे हैं कि ये बागवटट जी नहीं लिख़ा और किसी नहीं कि दूद में गीडाल के पिए यह तो चेरक ने भी कहा है शुशूरत में भी कहा है पारशल ने कहा है निघंटू ने कहा है बीसी और लोगों पानी में घी डालके पिये हैं ये बागवत्ट जी कहीं है वो कहते हैं लंबे उक्वास कर रहे हैं तो पानी में घी डालके घी माने गाय का भी बह intellig किह का कहीं भी उन OWनें जिक्र बनाया हुआ पक्का पानी बनाते समय आप जानते थोड़ा चूना भी डाला जाता तो चूने का पानी पिए ऐसे करकर के 23-24 सूत्रुनों ने लिखे हैं वो लंबे उपवास करने वालों के लिए हैं माने आप मैंसे जहन धरम का पालन करने वाले लोग लंबे लंबे उपवा जी कह रहा है कि उपवास करने का सबसे अच्छा तरीका एक है अगर करना ही है तो आप लोग करते हैं बियासना करते हैं एक दिन खाना एक दिन उपवास वो कहते हैं इसको क्या कहते हैं एक दिन खाना एक दिन उपवास वर्शित यस माफ करिएगा गलत शब्द बोल दिया एक दिन खाना एक दिन उपवास एक दिन खाना एक दिन उपवास एक दिन खाना एक दिन उपवास इसको बागवट जी सबसे अच्छा मानते है लगातार छे दिन खाना और एक दिन उपवास वो कहते हैं ठीक है मजबूरी का काम है आप कर लीजे लेकिन अगर आपको दिल से उपवास में उतरना ही है तो ये बहतर है एक दिन खाना एक दिन हो तो वो कहते हैं कि थोड़े दिन में शरीर इसका आदी हो जाता है और फिर आपके शरीर में ऐसी निकलने की क्रिया उसी के हिसाब से होती है थोड़े दिन में पहले कुछ दिन नक्तक लीफ आएगी लेकिन थोड़े दिन में आदी हो जाएगा और शायद इसलिए जैन दर्शन में या जैन समाज में वर्शी तब करने वालों का बहुत महत्व है बड़ा सम्मान किया जाता है बहुत गाजे वाजे के साथ उनको मंच पर बिठाके मालाएं डालके वो शायद इसलिए है कि वो बहु में काम करने वाले मजदूर हैं या किसान हैं उनके लिए उपवास नहीं है उनके लिए उपवास नहीं है जो सड़क पे गाड़ी खीच रहे हैं ठेला खीच रहे हैं उनके लिए उपवास नहीं है उपवास उनके लिए है जिनको शरीर श्रम जादा नहीं करना उनके ये मेरे लिए ज्यादा उकवास की बात है मेहनत करने वालों को ज्यादा उकवास नहीन उनको तो जब भूख लगे तभी खाना खाने के लिए बोला है लेकिन वह Taras कि खाने का समय तय कर लें तो भूख भी उसी के हिसाब से लगते हैं सुबह का समय वो बोलते हैं सबसे अच्छा दुपहर का उससे थोड़ा कम अच्छा और शाम का सबसे कम अच्छा मनें सुबह का नाश्ता या भोजन जैसा हो दुपहर का लंच जो है नाश्ते जैसा हो और रात का खाना तो बिल्कुल या कम से कम शाम का खाना कम से कम हो वो मैं पहले दिन आपको दूसरे दिन बता चुप और एक वेक के बारे में उन्होंने कहा है जिसको रोकने की कोशिश कभी न करें जमहाई आना जमहाई समस्ते मूझ खोल कर आप जमहाई ले वो कहते हैं कि यह जमहाई आने का समय है इसको कभी भी रोक है नहीं यह कभी भी आएगी यह कब आती है जब भी आपके अब मैं आपका आधुनिक विग्यान इसमें जोड़ रहा हूं बागबटी जी ने जो कहा वो आपको देर में समझ में आएगा आधुनिक विग्यान जल्दी समझ में आ कि जमाई को कभी न रोकें यह जो हम कर लेते हैं ना शरम आने के लिए जबर जस्ती मूँ बंद करके जमाई लेने की कोशिश करते हैं बहुत खतरना कि कभी मत करें मूँ खोलिए पूरा क्योंकि आपके शरीर का आपको आदेश आ रहा है मूँ खोलिए भरपूर हवा अंदर भरिए तो यह अच्छा है और बच्चों को भी वैसे ही सिखाईए इसमें कोई शरम करने की बात नहीं है क्योंकि यह प्रकरती की क्रिया है शरीर को रोक रहें वो जमाई आ रही है ज्यादा ऑक्सीदन के लिए शरीर में शुद्वायू ज्यादा जाए इसके लिए जमाई आ रही है और आपने मूँ पे हाथ रख लिया और फिर जमाई ले रहे यह बहुत खराब कभी मत करें मूँ खोल कर जमाई लीजे हां फिर एक बात को यह कह रहे हैं यहां पर जैन दर्शन की बात बहुत गहरा है इसे समझे एक जगह कहते हैं कि आपसे ज्यादा ग्यानी और आपसे ज्यादा तफस्वी लोगों के नजदीक बैठे हैं तो दूर जाकर जमाई लीजे माने इसको मैं ऐसे समझाओं किसी महरास साब के पास बैठे हैं जो दोनों इस्थिती में आपसे ज्यादा तफस्वी भी है और ग्यानी भी है तो उनके पास बैठके जमाई कभी मत लीजे आप उड़ जाए कहीं दूर कोने में चले जाएं है हाँ लेकिन वेग बंद हो तो उसके लिए फिर दूसरा है वो मजबूरी का है कि जेब से रूमाल निका लिए कोशिश करिए क्योंकि आपकी जमाई उनको तकलीफ करने वाली है आप जब यह तो आप जानते हैं प्रकरती का नियम है कि जितनी ऑक्सीजन लेंगे उतनी कार्बंड यॉक्साइड तो निकल के लिए है क्योंकि सब तरह के कुकर्म करते हैं तपस्यापी जीवन में है नहीं जल्दा सैजम्रों आप जीवन में है मजबूरी हो जाए तो यह मैं जोड़ रहा हूं बागमठ्ट जी ने नहीं कहा कि आप मूपे रूबाल तो कम से कम रख लें हाथ हाथ रखके जमाई महाराजी के सामने ही लें ऐसा को बाकी जीवन में लेने की आपको जरूरत ने अब एक और वेग है जिसको कभी न रूक है नहीं तो बहुत तकलिफ आईए मूत्र का वेग मूत्र वेग कभी भी रोकने की कोशुश ना करें जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि मूत्र आना ही चाहिए या शरीर सिगनल दे रहा है तुरंत उस वेग को निकालिए और मैं अब आपको आधुनिक विज्ञान कहता हूँ पहले बागवट्ट जी की बात करें वो कहते है कि यह मूत्र वेग को कभी भी रोकेंगे तो रक्त के सारे विकार आपके शरीर में आएंगे अब मैंने ये एक एक्सपरिमेंट मेरे ऊपर कभी किया था कि मैं मूत्र का वेग रोकूं फिर देखूं क्या होता है तो तुरंत मैंने महसूस किया कि शरीर पे दवाव बढ़ प्रेशर बढ़ गया शरीर पर शरीर के हर हिस्से पर प्रेशर बढ़ गया फिर मैं तो मरीज का इलाज भी करता हूं तो बहुत मरीज मेरे पास ऐसे आते हैं जिनको पेशाब नहीं आ रहे हैं तो सबसे जादा तड़प उनकी जिन्दगी में मैंने तब ही देखी है जब पेशाब रुख जाते हैं मूतर रुख जाते हैं को बसक्व करो झाल किर मैं यह रिलीस करो क्योंकि ये रोकना wanna ठीक नहीं है इसलिए मूतर के वेक को नहीं रोके इसमें हर तरह से दाव शरीर पर पढ़ेगाों सब तरह की ग्रंतियों पर दबाव बढ़ेगा रक्त पर द मूतr आएक उ? हर 10 मिनिट में आए हर 15 गंटे में आए और 10 दो 1 बून आए तो आप बीमारी के शिकार है ऑगर खुल कर पूरा मूतर आ रहा रहा है तो कोई चिन्ता की बात नहीं है। लेकिन रुकP कर आ रहा है दो तिन बून आया पिर रुक ने फिर दो तीन बुनदा एक हूँ तो आप बीमारी के शकार हैं तो ऐसी स्थ्ति ने विश्यष खिग के मदद लें वो जो पंदरेपर प्रतिशबाला हिसा है न वो यह ही हैै ऐसी स्थ्ति ने किसी विश्श खिग की से वो कहते मल का वेग कभीह न रोकें मूत्र है मल मल का वेग कभी natยखर आपको ऐसा लग रहा है कि टॉइलिड जाने की एक्षा तो जरूर जाईए सोचिए इसके बादे आप बोलेंगे जी कोई कोई परिस्तिति एसी है मैं ऐसा मांता हूं कि अब एसी कोई परिस्तिति है नहीं करेंस अब हवाई जहाज में सभी जगए टॉइलेट रूम्स हैं आपके घर में तो है ही हां जहां भी बैठें हैं वहां हैं हो सकता है सड़क पर चलते समय तो सरकारों में कई जगे बनाए हैं माने कोशिश करिए कि वो रोके नहीं उस वेखवा अगर है ऐसी इक्षा तो जरूर जाए जरूर जाए फिर आप कहेंगे जी फिर वोई मूत्र वाली इस्तिति है बार बार टॉइलेट आती है तो तो बागबटे जी ने कहा है कि एक दिन में दो बार अगर आप शौच के लिए जा रहे हैं तो ये सामान्य है नॉर्मल है बने आपको कुछ तकलीफ नहीं अगर एक दिन में दो बार आप जा रहे हैं वो दो बार हो सकती है आपके शरीर के हिसाब से हो सकता सुबह और शाम आप जाएं कोई लोगों को सुबह और दुपहर भी हो सकती है कोई लोगों को सुबह सुबह भी दो बार हो सकता है ऐसी इसकती तो वो कहते हैं दो बार तक तो सामान्य है तीन बार जब आप करेंगे दो से तीन तो वो कहते हैं थोड़ा असामान्य है और तीन के बाद तो जाना ही नहीं है अगर जा रहे हैं तो कोई बीमारी ह फिर विशेशक्गी की मदद लीजे और उसको ठीक करें तो मल के वेग को ना रोकें मूत्र के वेग को ना रोकें जमही आ रही है तो ना रोकें हसी आ रही है तो ना रोकें प्यास लग रही है तो कभी भी अपने को ना रोकें इस तरह के उन्होंने कई वेग के वारे में कहा क्या बताओं थोड़ा इससे आगे बढ़ें तो आपके जीवन के बारे में वो ये कह रहे हैं कि ये एक वेग ऐसा है जिसके बारे में सादू संत और महंत सादू संत महंत तपस्वी तेजस्वी ये लोग ही है जो उस वेग को रोक सकते बाकी के लिए नहीं है हुआ जो सादू हैं संत हैं महंत हैं उनके लिए यह हैं वीड के वेक को रोक हैं और ग्रहस्ती जीवन चलाने वालों के लिए है het और इस पर बागबट जिने बहृत लंबी व्याक्या किये सादू संत महंत महरासा ब्रह्मचारी तेजस्वी तपस्वी इस तरह के लोकों के लिए उन्होंने निर्देश किया है कि वो जरूर अपने वीर के वेक को रोकें और अगर नहीं रोक पाते हैं तो उनकी साधुता उनकी सन्यासी होने की बात वो कमजोर पड़ती है और आप जैसे लोग जो ग्रहस्ती का जीवन जी रहे हैं उनके लिए वीर के वेक को रोकना बहुत ही खतरनाख है माने इसको उन्होंने काम वेग करके कहा है काम वेग ग्रहस्त लोगों को कभी रोकना नहीं चाहिए और साधु संतों को हमेशा तपस्या करके उस पर कंट्रोल करने के लिए ही प्रयास करना चाहिए तो सादू संतों का जो जीवन है वो पूरा जीवन शायद इसी में चला जाए तो भी वो कहते हैं कि निरर्थक नहीं है अब क्यों उनको नहीं करना चाहिए क्यों आपको करना चाहिए यह विशलेशन में जाओंगा तो देर जादा हो जाएगी आपको संकेत रूप में मैं आपसे कह रहा हूँ कि वीरिका वेग, काम का वेग वो कहते हैं सबसे खराब वेग है जो रोका तो आपके लिए और सादू संत महंतों के लिए कहते हैं कि अगर उन्होंने नहीं रोका तो उनके लिए सबसे ज़्यादा खराब तो उनका प्रयास पूरे जीवन भर ऐसा होना चाहिए जो उसको रोख अब उस प्रयास में ही उनकी दिन चर्या उनकी रितु चर्या और उनकी आहार चर्या शामिल है बागवट जी ने कई सूत्र लिखे हैं कि जो सन्यासी है संत है महात्मा है उनकी दिन चर्या रितु चर्य जाद्या, और महात्माओं से बिन्न procurement होनी ही जाएं और आपकी दिन्चर्या, रित्वु चर्या, रित्या, आहर्चर्या। एकदम सादगी पूर्ण हो जादा उसमें घी तेल जादा इस्तेमाल ना हो बगएरा बगएरा तो और आपके लिए बिल्कुल उल्टा है आपके भोजन में तीखे मिर्च मसाले हो तो चलेगा घी तेल बहुत जादा हो तो भी चलेगा तो ग्रहस्तियों के लिए जो जीवन है आहर चरिया दिन चरिया और रितु चरिया का और सादू सन्यासियों के लिए जो जीवन है दिन चरिया दोनों में बहुत अंतर है इस पर लंबा विशलेशन हो सकता है समय की कमी अब मैं आ जाता हूँ आपको जो कुछ मैंने अब तक क अच्छे साथ दिनों में उसको थोड़ा समराइज कर दू और इतना समरी जरा ध्यान से आप सुन लीजे नहीं तो फिर से लिख लीजे एक बार लिख चुके हैं तो दुबारा भी लिख लीजे कोई उसमें नुकसान नहीं होगा हो सकता यादी हो जाए आपको क्योंकि बार बार कोई चीज लिखे न तो अच्छे से याद होती है सुनने से तो होती है उससे भी जादा याद होती है लिखने से हो सकता आपको लगे कि यह तो आपने बोल दिया है फिर भी मैं बोल रहा हूं क्योंकि मुझे आज पूरा बात समप करनी है फिर बाद में प् हात्मा हैं ब्रह्मचारी हैं यह सब असाधहरण श्रेणी के लोग हैं आप जो हैं साधहरण श्रेणी में आते हैं तो साधहरण श्रेणी के लोगों को जीवन भर बिना रोग के जीवन बिताना बिना डॉक्टर की मदद के अपने जिन्दगी को को चलाना बिना विश्य शग्य की मदद के अपने जीवन को चलाना उसके लिए उन्होंने जो कुछ कहा वो मैंने पिछले साथ दिन में अलग-अलग समय पर आपको बताया आज फिर उसको कह रहा हूं कर रहा हूं ताकि याद रह तो सबसे पहला मुख्यनियम है आप जैसे लोगों के लिए वही है खाना खाने के बाद कभी भी पानी ना पियें और यह सबसे जरूरी सबसे आवश्यक थे खाना खाने के बाद कभी भी पानी तुरंत ना पिये हैं डेड़ घंटे के बाद पानी पिये explanation मैं पहले दे चुका हूँ अगर आप चाहें तो फिर समझा देता हूँ खाना खाते ही पेट में अगनी प्रदीप्त होती है उसको जठर अगनी कहते हैं जठर पेट का वो इस्थाने जहां काने का पाचन होता है हिंदी में उसको आमशय कहते हैं संस्कृत में जठर कहते हैं तो जठर इस्थान पे अगनी प्रदीप्त होती है और ये अगनी देड़ घंटे तक ही रहती है तो डेड़ घंटे तक पानी न पिए तो अगनी अपना काम अच्छे से करेगी तो भोजन आपका अच्छे से पचेगा रस में बदलेगा और मैंने आपको क्रिया बताई थी कि पहले खाना जो है ना पेस्ट में बदलता है जैसे आप भूटी होई खिचडी खाते ना के बाद पिट भरके पानी पिए यह सबसे जरूरी सबसे आवश्यक पहला नियम दूसरा नियम पानी कभी भी पिए तो घूट घूट भरके पिए यह मैं बहुत आवश्यक नियम मानता हूं सब के लिए आप जैसे लोगों के आप मैंसे थोड़ा अगर किसी को भी धीरज ह देरे अपने जीवन में तो आप यह चालू कर दीजे पानी घूट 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 जितना कम से कम एक घूट में पानी पी सके हैं उतना और मूं में गुमा गुमा के हैं ऐसे ऐसे कर करें आप छे महीने बाद देखना छे महीने बाद आपके शरीर की पूरी बायो केम सबसे पहली चीज जो आप महसूस करेंगे आप कहेंगे मैं पहले से ज्यादा फ्रेश हो आप कहेंगे मैं पहले से ज्यादा हलका हो गया मने वजन कम हो गया आप कहेंगे पहले से अच्छी नीद आ रही है आप कहेंगे पहले से अच्छा खाना हजम हो रहा है आप कहेंगे प कि पचासियों बातें आप खुद कहेंगे छे महीने के बाद आप करिए इसको मैंने तो कई लोगों को बता है साल साल भर से कर रहें डिड़ साल से कर रहें मैंने आपको उधारेंड दिया था हमरा एक सहयोगी है कल बैंगलोर में 140 किलो का था एक सवा साल से घुट-घुट प करता है लेकिन इतना जरूर करता पानी जब भी पिएगा घुट-घुट पिएगा खाने के डेड़ घंटे बाद ही पिएगा यह अद्वुत है इस नियम को मैंने हजारों लोगों पर करके देखा है एकदम एक्सिलेंट रिजल्ट हैं कई बार तो चमतकारिक रिजल्ट है और कारण उसका क्या है कारण उसका एकी है कि घुट-घुट पानी पीने से ज्यादा लार पेट में जाती है पेट को हमेशा लार की जरूरत है क्योंकि यहां एसिड बन रहा है एसिड खाने के समय में जो निकले तो खाना पचे खाने के आगे पीछे जो एसिड निकलता है वो dilute होना ही चाहिए नहीं तो वो पूरे रक्त में जाकर उसकी acidity बढ़ा देता है और वही acidity है जो आपको heart attack लाती है cardiac arrest की तरफ ले जाती है brain hemorrhage करा देती है paralyzed हो जाते हैं आप गंबीर से गंबीर रोग इसी एक नियम के ना होने से होते हैं अब पानी गड़ागट गड़ागट जो पी रहे हैं यही एक छोटी सी गलती जिंदगी में आपको सबसे भारी पड़ेगा ठीक है तो पहला नियम मैंने आपके लिए कि पानी खाने के डेल घंटे बाद पीना हमेशा पानी घूट घूट बरके गुमा घुमा के पीना है सु कि दो पानी हमेशा पीना है तो शरीर के नज़दीक रखके ही पानी पीए हमारे भारत में मैं आपको इक बात ऐसी कहता हूं जो थोड़ी सी खटकर है लेकिन आपको समझाने वे मदद करें। भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है। यह गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है यह गिलास जो है ना यूरोप से आया और यूरोप में पुर्तगाल से आया यह पुर्तगाली जब हमारे देश में घुज गए तब से गिलास में हम फस गए गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिय नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जिकरें वो हैं नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक पानी के बारे में बता चुका हूं पानी को जहां धारण किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं पानी अपने गुण कुछ नहीं है जहां दे दो वही गुण हो जाते हैं दही में मिला दो तो चाच में बन गया वह दही का गुण ले लेगा पानी खतम हो गया दूद में मिल खा तो पात्र का गुण आएगा लोटे का अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना गोल है ना और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और विज्ञान समझते हैं तो हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है क्योंकि सर्फेस एरिया कम होता है हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस एरिया कम है इसलिए सर्फेस टेंशन कम है इसको हिंदी में प्रश्ट तनाओ कहते हैं हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है तो सर्फेस टेंशन कम है और सर्फेस टेंशन कम है तो कम सर्फिस टेंशन का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई भी चीज़ आप खाएंगे तो तकलिफ करने वा सबसे अच्छा यह सारे सादूसंद कुएं का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं जहां कुवा मिलेगा वहां पीएंगे देखा है ना आपने सादूसंद वह कुएं का पानी उनके लिए सरुश्रेष्ट है क्योंकि कुवां गोल है कुएं की सर circumference कम है और surface area कम है इसलिए surface tension कम है और surface tension कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवितर पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है वो जरह देखिए आपकी बड़ी आथ है और छोटी आथ है आ कच्रा उसी में जाके फसता है तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना पड़ता है यह तभी संभव है जब surface tension कम बाला पानी आप पी रहे तो अगर surface tension बढ़ा हुआ पानी है तो यह कच्रा बाहर नहीं निकालेगा मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूं हो गई है ना कैसे अंदर का कच्रा और गंदगी बाहर आया कैसे बाहर आया वो दूद में बाहर लाया अब दूद कैसे बाहर लाता है दूद का surface tension सभी वस्तूओं में सबसे कम है तो जैसे दूद आपने apply किया दूद ने इस तवचा के surface tension को कम कर दिया क्योंकि जो करी आएगा तो यहाँ दूद में surface tension कम किया तो तुचा थोड़ी सी खुल गई और तुचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही से आपने पेट में पानी डाला बड़ी आत और छोटी आत का surface tension इसने कम कर दिया तो बड़ी आत और छोटी आत थोड़ी खुल गई और खुली तो सारा कच्रा उसमें से बाहर आ गया और हाई surface tension का पानी पिये ज्यादा surface tension का तो आतें सिकुडेंगी क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा अब यहीं आपको मूल व्याद बवासीर बगंदर सब करेगा इसलिए सर्फिस टेंशन कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी बस्तू आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कुए का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो त नदी के पानी की तुलना में हमेशा कुएं का पानी अच्छा क्योंकि नदी में गोल कुछ भी नहीं है वो लंबी है तो वहां का पानी हमेशा हाई सर्फिस टेंचन वाला है और नदी से ज़्यादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज़ है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके नीचे आता है मनें बूदें सब गोल हैं क्योंकि उनका सर्फिस टेंचन हमेशा कम है तो यह विश्रेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहां जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना ज्यादा अच्छा है लोटे में पीए हैं तो लोटे वापस लाएं घर में लोटे ही निकल गए अब गिलास घुज गए और लोटे निकले ना तो लाखों कारीगरों की जिंदगी खतम हो गई जो लोटे बनाते थे खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाओं गाओं में कसेरा सब्समझते वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते हैं वो पीतल के लोटे बनाते थे कांसे के लोटे बन के बढ़ें पानी कभी भी खड़े होके ना पिए यह मैंने पहले बता दिया है फिर रिपीट कर रहा हूं हमेशा बैठ के पिए फिर उसके आगे का एक सूत्र है कि ठंडा पानी कभी न पिए और इस ठंडे पानी का यह यहां पर भी एक विशलेशन में नया दे दूं आपको कि हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है और हर गुंगुने पानी का सर्फेस टेंशन कम होता है और कम सर्फेस टेंशन का ही पानी आपको पीना है इसलिए ठंडा पानी न पिए एक विशलेशन म मैं पहले दे चुका हूँ कि पानी जैसे या ठंडा पिएंगे उसका गुण है कि وہ हर चीज को ठंडा तो पेट को ठंडा करने की वो कोशश करे का ठंडा हुआ तो सारे और गंस ठंडे हो सकते और आप मर सकते हैं तो पानी को पेट गरम करेäng फिर आप दस बार तो हर बार ब्लड को पेट में भाग नहीं पड़ेगा तो ब्रेन को ब्लड कम होगा हर्ट को ब्लड कम होगा और्गन्स को ब्लड कम होगा तो वो कमजोरी आने ही वाली है और हर्ट अटेक आ सकता है ब्रेन हैमरेज हो सकता है क्योंकि कोई भी और्गन को ब्लड कभी भी कम नहीं पढ़ना चाहिए तभी आप दुरुस्त रहने वाले हैं इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पिए तो हमेशा कैसा पानी पिए गुन-गुना पिए एक समय के लिए बागवट जी ने कहा है कि जब बहुत तेज गर्मी पढ़ती हो आपके यहां तो पढ़ती है मार्च, अप्रेल, मई, जून तो वो कहते हैं कि मिट्टी के घड़े का पानी पिए मिट्टी के घड़े के पानी को गुन-गुना करने की जरूरत उतनी नहीं है क्योंकि मिट्टी से ज़्यादा शुद्ध पानी को करने वाली दूसरी कोई वस्तु दुनिया में नहीं है तो ये अब थोड़ा आगे चलें आगे चलें वो ये कि खाना जब भी खाएं आपके लिए नियम है इस्टेंडिंग पोजीशन माने खड़े होके कभी न खाएं हमेशा बैठके खाएं बैठने की इस्तिती ये सबसे अच्छी है कुरसी पे भी अगर मजबूरी में बैठ रह कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं आप जेन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता भक्ष और अभक्ष का ज्यान सभी सादू महराज देते हैं सादवी जी देते हैं दूसरे लोगों के लिए कह दूँ दूद और दही साथ में नहीं खा सकते विपरीत ह हाला कि दूद से दही बनता है लेकिन दूद और दही की प्रकरती एकदम बेव मने एकदम अलग है दूद कुछ और काम करता है दही बिलकुल अलग काम तो दूद दही साथ में न खाएं दूद और दही की बनाई हुई कोई भी वस्तू साथ में न खाएं खीर खा रहे हैं तो दूद की है तो कड़ी नहीं खा सकते. कड़ी खा रहे है responsibilities तो दही की है तो खीर नहीं खा सकते. कुछ भी ऐसी वस्तू जिसमें दूद और दही उपयोग है और साथ में नहीं एक. इसी तरह से शहद और घी आपके लिए बिल्कुल वर्जित है आप विल्कुल साथ में ना क्षै कि अलग खैंग घी अलग खाए कि शैद ना खाए तो उब यश्फ़े ठाटती चालेगा गुण काईए अचा वचित जिद रिस्थती हों में चरूर को और गी साथ में जरूर क्षै आई ऐden मैं कि जैकफ्रूट माने फणस में कमिन कर दूद के साथ सबसे खतरनाख किर सब起來 और मैंने का खटे फल जितनें भी है संत्रा यह मुसंभी है वगज़ा वगज़ा यह दूद के साथ बिलकल चल सकते एकी फल है बागबती जी कह रहे हैं जो खटा भी है और दूद के साथ जरूर खाएं ओव आमवेलाक यह जरूर दूद के साथ क्ला म Disease कि इसके आगे का एक नियम है वह दुदल वाला एक नियम तो बताई दिया दुदल और दही न क्थाएं और मजबूरी है कोई तहीं खाएं च्छाच अगर खा रहें दोईदल के साथ तो एकाद घंटे के बाद पी लें और अगर पीनी ही है तुरंद प्यास नहीं रुक रही है तो च्छाच को बगारें मने उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो हींग हो उसका छोक लगाएं तो उसकी तासीर बदलत च्छे बजे तक यह मैंने आपके हिसाब से कैलकुलेशन किया बागवट जी ने का इसमें जलवायू का मौसम का ध्यान रखना तो आपके हिसाब से माने आप चिन्नई में है तो नौ साड़े नौ दस वजे तक भरपेट खाना खाएं शाम को पांच-छे बजे तक हैँ तो कहते हैं चना और गुणखाएं शेंग दाना और मुँफली और गुड़द खाएं मने उससमें आप चिक्की काएं क्योंकि गुड़ और चना गुड़ और मुंफली उसमें है दुपहर को अगर भूक लग रही है चिक्की आप चाहें तो अच्छी भी खा सकते मने जादा भी खा सकते बस एक ही तकलीफ ध्यान में रखें कि जब चिक्की और गुड़ जादा हो जाए तो थोड़ी सोंट सोंट इस्तेमाल करते हैं तो सोंट नहीं तो अध्रक उसके साथ ले फिर आगे बागवट जी कहते हैं कि आपके भोजन का आपके जो वातावरण से बहुत रिष्टा है आप जिस वातावरण में रह रहे हैं उसका ध्यान हमेशा रखें अब माली जै आप मद्रास में रह में गेहूं अच्छा होगा नहीं कोशिश करेंगे तो तब अच्छा होगा जब ठंड बढ़ जाए क्योंकि गेहूं ठंड की फसल है गर्मी की फसल जो है वो चावल है धान है चावल है बाजरा बहुत गर्मी की फसल है यह राजिस्थान में रहने वाले सब लोग जानते हैं कितनी गर्मी है राजिस्थान में और वहीं बाजरा सबसे अच्छा होता है कच्छ में सौराश्रों में कितनी गर्मी है बाजरा सबसे अच्छा वहीं होता है तो गर्मी की जो फसले है वो धान है बाजरा है और जो है जवारी है जवारी आप समझते हैं जवार जवार तो ये सब आपके लिए अच्छे हैं यहां चिन्नई में आप रहते हैं जवार की रोटी खाएं बाजरे की रोटी खाएं यहूं की कम ना खाएं तो भी चलेगा जो को यहां हो रहा है वो ज्जादा थाए अब आप बोलेंगे गर्मी में भी बाजरे की रोटी खाएеци क्योंकि बाजरा वैसे तो गरम है लेकिन गर्मी में भी खाना है मान लो आपको स्वाध है छूट नहीं रहा है जगे छूट गई है स्वाद नहीं छूटता मन हमारा अभी भी राजिस्थान में है या कच्छ में है या सौराष्ट में कुछ मजबूरी है कि हम यहां रह रहे हैं अगर यह मजबूरी खतम हो जाए तो आप सब भागेंगे यहां से मजबूरी कैसी कच्छ में सौराष्ट में इतना ही पैसा आ जाए तो आप सब चले जाएंगे क्योंकि मन जो है न छूटता नहीं है इस्थान से लगा रहता है स्वाद मन के साथ जुड़ा हुआ है तो स्वाद के लिए अगर बाजरा खाना चाहते हैं तो बिना गुड के ना खाएं यहां पर चिन नहीं है गुड़ और घी के साथ बाजरे की रोटी आप खा सकते हैं, गुड़ और घी के साथ जवारी की रोटी हैं, ज्यादा आप खाएं तो चावल आपके लिए धान जो यहां होता है, वो सबसे आच्छा. तो तासीर ध्यान रखें आवो हवा का ध्यान रखें वातावरण का ध्यान रखें हर बनाते समय भोजन में और खाते समय भोजन में ये कुछ सूत्र हैं जो बहुत आवश्चक हैं आपके लिए मैं मानता हूं जो मैंने आपको पिछले 45 मिनट या 30 मिनट में जो रिपीट किय जिनको मैं बहुत आवश्च को मानसा और इसमें से एक सूत्र चूट गया जो सुबे है उठकर पहले पानी पीए पहले पाना कारेंड में बता चुका हूँ कि उठते ही आपके मूह में लार बन रही है वह बहुत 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 कीमती है, उसकी कीमत लगा नहीं सकते आप, वो एकदम अमूली चीज है, वो अंदर ही जाए, तो अच्छा है, तो आप उठते ही पानी पीने का नियम बनाए, कितना पानी पी है, मैंने बताया था, अठारे से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनको लगबग डेड़ से उपर के जो बुजर्ग हैं, उनको भी डेड़ से दो गिलास, और आप जिस उम्र में हैं, अठारे से साथ, तो कम से कम तीन गिलास, पीने का तरीका वोई है, सिप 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 करके पीना, और ये सुबह का पानी अकेला पानी है, जो बिना प्यास के भी पीना, जी, ये म मुख्य नियम मैं मानता हूँ, आपको जरूर धारन करने चाहिए, और मेरी एक दूसरी गुजारिश है, आप जितने भी लोग बैठे हैं, इन सब नियमों को पालन करें, आज से, कुछ ने तो शाय शुरू भी किया है, दो तीन दिन से, जरूर पालन करें, हो सकता है कि 6 मह महीने के बाद, 8 महीने के बाद मेरी आपकी फिर मुलाकात हो, तब आप मुझे इसकी रिपोर्टिंग करें, रिपोर्टिंग करें, क्यों? मैं आप सब को बागवट का चेला बनाना चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ, मैं विनमरता पूरवक कह रहा हूँ, मैं ये चाहता और पडोसियों को भी रख सकते और बागवट ने कहा है कि जो अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करे वो ही मोक्ष का भागी है बने भागीदार हो सकता है तो मैं चाहता हूं आप सब मेरे साथ मोक्ष में चलें वहां भी हम यही करें मैं कोशिश यह करूंगा कि जो प्रषण एक बार ऊत्तर आगया मैं सबसे पहला प्रषण जो मैं सबसे आसान मानता हूँ आखों के नीचे काले धब्बे आ गए हैं तो क्या करें मैं इसका उत्तर पहले दे चुका हूँ फिर दो रहा हूँ, आपको सबसे अच्छा, आज़ान मैं बता रहा हूँ, वो यह जिनकोभी डिर्क सरक्ल है, सबेरे उठैं, सबसे पहला जो आपका थूख है, मुझा लार है, इसको आखों के नीचे लगा के मालिष करें, हलकी हलकी मालिश करें आपके सारे डार्क सरकल खतम हो जाएं और यह जो सुबह का मूँ का लार है इससे आप अपने तवचा रोग भी ठीक कर सकते हैं खाज है खुजली है दाद है सोराइसिस है इचियोसिस है एक्जीमा है हर जगे इसको एपलाई करें और हलकी हलकी मालिश करें कोई कहेगा कि बहुत ज़्यादा शरीर में है तो इतना तो थूप बनता ही नहीं है और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो तो ऐसी इस्तिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा या लिखा दूँगा जो थूप भी बढ़ा देगी और आपकी शरीर की खाज खुजली दाग धब्बे सब मिटा देगी वो व्यक्तिगत नीद ब बहुत सरल उपाई मैंने बताया था रात को गाय का घी हलका गरम करके दोनों नाक में डालके सोएं गाए का घी हलका गरम करके जब वो तरल हो जाए उतना ही गरम करें और एक-एक बून दोनों नाक में डाले और हलके से खीचें ज्यादा तेज ने बस एतना करेंगे अंदर चला जाए बहुत शेचने के जरूरत नहीं क्योंकि आगे चला जाएगा स्नोरिंग बिलकुल खतम हो जाएगी नीद के समय जो खराब खराब सपने आ रहे हैं वो सपने कभी आएंगे नहीं अच्छे ही सपने आएंगे जब भी आएंगे रात में नीद कभी खुलेगी नहीं छे घंटे के पहले आप उठेंगे नहीं कम से कम रात की नीद खुलने का इससे और एक फाइदा होगा इस मरण शक्ति बढ़ेंगे ठीक है तो अब एक ही कागज पर यह तीन प्रशन थे तीन उत्तर दे दिए अब आगे जिस कागज में यह प्रशन आएंगे उत्तर नहीं दूगा अभी है हाई ब्लड प्रेशर रक्त का उंचा दबाओ अस्थमा पेट की कबजी और इसमें भी फिर आ गया है तो चाका कालापन वो में उत्तर दे चुका अब मैं आ जाता हूं ब्लड प्रेशर हाई है वैसे तो ब्लड प्रेशर हाई और लो होना यह कालपनिक चीज है कभी बाद में चर्चा करूंगा ले में कहते हैं कि रक्त की अमलता बढ़ी होई है एसे डिटी बढ़ी होई है अब रक्त में अमलता है तो अमलता को खतम करने के लिए चारी चीज खाए चार चीज खाए चार अब चार वाली चीज़ें क्या है सबसे अच्छी चार की चीज़े मैं थी सबजी के रूप में भी और दाने के रूप में थी दूसरी चार वाली चीज़ है आप में से जेन है तो वो नहीं खाएंगे लेकिन जो जेन नहीं है उनको बता देता हूं गाजर तीसरी चार वाली चीज़ है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है सेव ये चारिये है केला ये चारिये है अम्रूद ये चारिये है कोई भी ऐसे फल याद रहेगा आपको जिसमें रस नहीं है ये सब चारिये है सबजियों में पालक चारिये है बेंगन चारिये है Wow आलू के बारे में कहते ना अमली है ना चारी है वो बीच का है तो जो सब्जी आपको चारी हैं और जो मसाल अने आउशदिया हैं इनका उपयोग करें तो Öhmelita अपने आप कम होगी तो ब्लड प्रिशर कम होगा तो ट्राइगलिसराइट कम होगा मोटापा भी कम होगा सबकुछ कम होगा आपका है तो हमेशा याद रखे तो मैंति दाने का उपयोग मैंने बता दिया है पानी में डालके रात को छोड़दें सुबह उठकर दाना चबा के खाएं पीछे से पानी पिए गाजर का उपयोग दिया कद्दू कस में घिसें गाजर ले लें और वो कद्दू कस की गाजर को खा लें और चारिये चीज मैथी की सबजी रोज खाएं पालक की सबजी रोज खाएं हरे पत्ते की कोई भी सबजी चारिये होती है हरे पत्ते की कोई भी सबजी चारिये होगी और फल जिसमें रस नहीं है वो सब चारिये होगे बस याद इतना ही रखते हैं तो आप अगर उपियोग करेंगे तो हाई ब्लड प्रेशर तो जाएगा ही उसके साथ ब्लड कॉलेस्टरॉल कम रहेगा ट्राइगलिसराइड कम रहेगा मोटापा कम ह होगा और उसके अंत में हर्टटेक आएगा नहीं ब्लॉकेज भी है तो निकल जाए और एक चारिये चीज में भूल गया बताना लौकी दूदी सबजियों में सबसे ज़्यादा चारिये कोई चीज़ है तो दूदी माने लौकी जादा खाएं दूदी जादा खाएं और उ स्थमाज आधा है तो इसके लिए जो मैं बहुत बार बोल चुका हूं फिर बोल रहूं यह चारिये है दाल्चीनी का按ुक करें शहद के साथ शहद चारिये है तो दाल्चीनी शहद शहद नहीं ले सकते तो गुर्ण ये जो नारियल होता है ना नारियल मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक बात कही है और मुझे याद आ गई तो मैंने आप से कहा जो भी फल में रस नहीं है वो छारिये है और जो भी फल में रस है वो अमलिये है लेकिन ये नारियल अद्बुत फल है जो छारिये है रस होते ह हुए भी तो यह चारी अब है यह यह बाद का विश्भ तो आप अगर अस्थम wybfires शीकार बमा के शिकार हैं तो नियमित रूप से नारियल खाये हरा नारियल खाये कच्चा नारियल जिसको कहा जाता है चबा चबा के खाए कितना खाएं जी एक दिन में 50 ग्राम तक खा सकते हैं चबा चबा तो दालचीनी और गुड लिया और नारियल चबा के खाया तीन महिने के बाद आपका आस्थमा जड़ से खतम होगा वो 40 साल पुराना हो तो भी इसके बाद हाँ बाकी तो आँखों की मुँ में चाले बहुत रहते हैं ये मुँ में चाले बहुत रहते हैं इसका माने पेट आपका साफ नहीं है बड़ी आथ आपकी कच्रे से भरी हुई है तो मुँ में चाले रहते हैं तो सुबह सुबह का जो मैंने नियम बता है ना पान आपको ये करने के बाद भी छाले में आराम नहीं मिल रहा है तो आपको एक सरल आसान दवा बता देता हूं जो होमियोपैथी की दुकान में मिलती है जो बड़ी आथ को सबसे जल्दी से साफ कर देते हैं उस दवा का नाम है बोरेक्स सुहागा आप सब जानते ना सुहागा आथ को साफ करने वाली सबसे तीवर दवा है तीवर इसी का डाइलूशन करके होमियोपैथी में बनाया बोरेक्स तो ले लें किसी भी होमियोपैथी की दुकान से खरीद लें 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में इसके तीनी खुराक ल बोरेक्स तो एक ही दिन में काम करता लेकिन बागवट्ट जी कहते हैं यह एक ही दिन का चक्कर छोड़ना चाहिए तुरंत हर चीज का रिजल्ट मिल जाए वो कहते हैं जीवन में कोई भी चीज फास्ट है ही नहीं हर चीज स्लो है तो कोशिश करिए पानी से ठीक करें और अगर आप बहुत परिशान है तब ही बुोर्यक्स का इस्तेमाल करें और यह दवा हमेशा पानी में डाल के लिए एक बुनदयालदें पानी में और उस पानी के तीन हिस्से कर। उसको पी ले एक कप पानी हो आधा कप पानी हो चौथा ही कप पानी है अभी आगे का एक प्रश्ण अच्छा गाय की मूत्र के बारे में मैंने आप से कहा था तो उस पर प्रश्ण है चार-पांच गोमूत्र सही गाय का है या उसको कोई बिमारी है किस तरह की प्रॉबलम हो सकती है अगर गोमूत्र सही नहीं है तो उस हाल में क्या करना चाहिए मैं आपको विनम्रता पूर्वक एक एक्सपरीमेंट जो हमने किया वो बता देता हूँ गाय को हमने छे साल जहर खिलाया एक गाय पर यह एक्सपरीमेंट हमने किया छे साल जहर खिलाया सबसे खराब जहर खिलाया उसका नाम है संखिया अंग्रेजी में कहते हैं आर्सेनिक तो हमने गाई को दिया चारे में मिला कर दिया बहुत मामूली मात्रा में क्योंकि हम जानते हैं जादा देंगे तो गाई मर जाएगी हमें ये देखना था कि ये थोड़ा थोड़ा जहर देते हैं तो उस पर असर क्या आता है तो छे साल जिस गाई पर हमने ये प्रयोग किया वो गाय अभी भी जीवित है अभी भी जीवित है और स्वस्त है तंदृस्त है हमने हर बार उसको संखिया दिया और हर दिन उसके मूत्र में टेस्ट किया आया के नहीं आया क्योंकि ऐसे कहते ना खाओ तो सब कुछ आने ही वाला है मूत्र में और ब्लड में तो छे साल लगा अगो अध् exclusive आप मुझे पुरानी वात इसमें जोडनी है बहुत लोग चाएके गले में शंकर भगवान का निवास चाहिए शंकर जी ने पी लिया शंकर जी तो मशूर है ना भराब से खराब जहर पीने के लिए तो शायद गले के आसपास महसूस किया छे साल में एक ब्लू कलर का रिंग बन गया है ब्लू कलर का और वहां से ब्लड निकाला उसको टेस्ट किया तो उसमें पूरा संखिया है मने आरसनिक है गले के नीचे वो गया ही नहीं गले में रुख गया शंकर भगवान ने शायद रोख ले तो आप बेखटके गाय का मूत्र पी लीजिए आपके दिल में ऐसा लग रहा है वो कच्रा खा रही है आप चिंता मत करिए ये कच्रा जाएगा नहीं उसके मूत्र तक भगवान ने उसके शरीर में ऐसी व्यवस्था करके रखी हुई है लेकिन अच्छा ये होगा आपके दिल और म वो सबसे ज़्यादा लाबकारी तो है लेकिन कुछ मजबूरी आ गई मजबूरी से मतलब में समझाना चाहता हूँ आप एक ऐसी जगे रहते हैं जहां गाय कच्रा ही खाती है और आपको ऐसी कोई गाय मिली नहीं रही है जो शुद्ध चारा खाती हो और बराबर घूमने जाती हो और आप किसी बीमारी से तड़प रहें परिशान है और वो बीमारी में आपको गोमूत्र चाहिए ही तो बिना संकोच के ले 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 उसका हानी तो नहीं करेगा कुछ फाइदा ही कर जाए गोमूत्र के बारे में अब तक की जो रिसर्च इसे वह यह किसके साइड है नहीं शरीर पता है क्या करता है आपने मूत्र ज़्यादा भी पी लिया तो यह सरीर 20 मिनट के बाद उसको पेशाब के साथ अपनी आप ही निकाल लेता ह Rap नहीं नहीं झे देता हुस्त तो थोड़ा ज़्यादा पीलिया या खराब पीलिया और निकली जाए जो काम का है उतना ही रह जाएगा अब गाय का ऐसा भगवान ने बनाया है इसलिए बागवत जी कहते हैं कि यह विशेश तरह का एक जानवर या प्राणी है जो भगवान ने बहुत सोच समझ के बना है तो गाय के बारे में इतना अच्छा अर्थराइटिस के लिए किसी ने पूछा है अ का एक ही साथ ही उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंभीर है और डॉक्टर आपको कोई यह कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़कर कहता हूं ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में हैं उससे भी जादा खराब हो जाए इस हिंदोस्तान के भूतपूर प्रधानवंत्री श्री अटल विहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से ऑपरेशन कराया था नहीं कराया इस स्पेशल चार्टेट प्लेन भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजिए आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्फ वील्चेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ऑपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थराइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉम्बिनेशन भागबत जी के हैं उनका उप्योग करें उसके लिए सबसे अچ्छा वो बोलते हैं चूना खाईए चूना छ्षारी है अमलता को कम करता है ज्यादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है, तो चूना खाइए, खाने का तरीका मैं ने बता दिया दhi में, छाच में, पाणी में, जूस में, और एक दिन में अर्थराइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते हैं, स्वस्थ आदमी तो एक ही ग्राम खाइए, चोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डंडी होती है है इस फूल और केसरिया डंडी बहुत तेज़ खुश्बु है रात को ही खिलता है रात रहनी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं यह पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे चार-पांच पत्ते पीस कर पानी में डालिए खूप उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर ठंडा कर लीजे फिर वही पानी चाय की तरह से चुस्कियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने यह देखा है गंबीर से गंबीर अर घर में लगा लें गंबले में हो जाता है आसानी और कुछ खाली इसपेस है तो जरूर क्यों यह हर घर में रहे पेड़ कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही सबसे ज्यादा तकलीव दे रहा है लोग है सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेड आइसक्रीम कब खा सकते हैं कभी भी नहीं पूब हो कभी भी नहीं और अगर आइस-क्रीप खाए रहे हैं आप आप कहते हैं मन नहीं मानता स्वाद है और मुuf लग गया है क्या तो इसका एक उपाय समस्तों आइसक्रीम खाईए और पीचह से गरम पानी में घी मिलाके पी लीजी तो जो कुछ भी तकलीफ वो करने वाली है उससे आप बच जाएंगे ना खाएं तो सबसे अच्छा दालचीनी सोट का काड़ा ये लोग जरूर पिये हैं जिनको अस्थमा है जिनको अर्थराइटी से माने वायू के रोग है वो दालचीनी का काड़ा जरूर पिये जिन्दकी वर मोटापे से बचना है हर्ट अटेक से बचना है आपको अर्थराइटिस से बचना है तो रोज खाने के बाद तिल खाएं चबा चबाएं काला तिल मिले तो बहुत अच्छा नहीं तो सफेद इखाएं और आप जहां रहते हैं यहां के लिए तो बहुत ही सबसे पहले खतम होगी और आखरी दवा जो सबसे प्रभावी है जिनको भी की बहुत तकलीफ है खाने के बाद यह जो अजवाइन ना अजवाइन इसको भूने तवे पर और थोड़ा काला नमक मिला के ले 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 मिश्री का सेवन बहुत अच्छा है चीनी से बहुत अच्छा लेकिन गुड़ से थोड़ा कम अच्छा मिश्री चीनी की तुलना में तो बहुत अच्छी है और गुड़ से कुछ कम अच्छी है तो चीनी छोड़ रहे हैं तो मिश्री पर चले जाईए मिश्री छोड़कर गुड़ पर आ जाईए एक किसी ने सवाल रेल आश्रमी है माने हर दिन जादा से जादा में मिलता हूं तो पर्मानेंट मिलने के लिए एक केंद्र है आपको उसका पता किताब में है वह आप ले लीजे फोन नम्बर वहां कोई भी चिठी भेजेंगे मैं जहां भी रहता हूं मेरे पास आजाती है और इमेल करेंगे त चेक करता रहता हूं तो वह पता जो वर्धा सेवा ग्राम का है बारत पीठम दस जोतवानी ले आउट सेवाग्राम रोड सेवाग्राम जिला वर्धा led महाराश यह मेरा पर्मनेंट केंद्रौं रहां पत्र भेज सकते हैं फोन भी कर से वहां फोन कभी भी करें तो पता चल जाएगा मैं कहा हूं और मेरा मुबाइल नंबर आप सब को मैं चाहूं तो लिखा देता हूं 94229 9422903599422903599422903599 यह मेरा मुबाइल नंबर है और इमेल एड्रेस है आरे जे आई वी डी आई एक्स आई टी एबी ए आरे जे आई वी डी आई एक्स आई टी एबी ए एड़ रेट ओफ रीडिफ मेल डॉट कॉम और निरंजन भाई प्रदीब भाई यह कभी भी आप इनको संपर करेंगे तो यह कहीं भी खोच के बताएंगे कि मैं कहा हूं अभी मेरे पास एक प्रश्ण है वो इस समय के विशह से तो नहीं जुड़ा लेकिन मैं जोड़ के जरूर उत्तर दे देता हूं आजकल हमारे घरों में पेपसी कोक से भी जादा नूडल्स खाया जा रहा है पेपसी कोक कम हुआ है पिछले दो तीन साल में अच्छा हुआ नूडल्स काया जा रहा है तो नूडल्स के बारे मैं आपको एक जानकरी दे दू कि सबसे खराब बस्तू अगर खाने की कोई हो सकती है कच्रे में कच्रा तो वो यही है नूडल्स एक तो मैदे की है उपर से सडा हुआ है छे साथ दिन मैदे को सडा के रखा जाए तब नूडल्स तयार होता है और इस नूडल्स में टेस्ट लाने के लिए सूर के मास का रस मिलाया जाता है बिना उसके नूडल्स बन ही नहीं सकता जो मैगी है ना मैगी या कोई भी नूडल्स सुवर के मास का रस सड़ा हुआ मैदा छेचे दिन पुराना उससे तयार हुआ है अब आप तेह कर लो खाना है या नहीं खाना एक प्रश्न है जिसका उत्तर दे नहीं सकता किसीने का आज की सिक्षा बहुत बेकार है बैकल्पिक सिक्षा की बात मतएए तो समय जादा है आप मुझे ई-मेल करिए मैं लंबा जवाब दोंगा गाय का गी कान नाक में डालने के लिए मैंने बोला था तो वो उत्तर दे चु एक ही बूंद एक नाक में दूसरी बूंद दूसरी नाक हाँ एक बहुत अच्छा सवाल है दैनिक जीवन में कौन सा नमक खाएं सबसे अच्छा सेंदा नमक खाएं और इसको याद ऐसे रखें पत्थर वाला नमक खाएं यह समुद्र के पानी का नमक कम से कम खाएं दिखाई दे जाएगा आपको जो तकलीफ है ना ब्लड प्रेशर की अर्थराइटिस की यह नमक बदलने से बहुत आरहम दे देगी आप तो सेधा ही नमक किसी कहा है कि गोमूत्र अर्क लेने में पहले दिन खराब लगा तीन दिन खराब लगेगा तीन दिन चौथे दिन से अच्छा लगेगा तो छोड़े नहीं उसको एक दिन खराब लगा छोड़िये मत दूसरे दिन भी लीजिए तीसरे गोमूत्र अर्क है ना तो एक चम्मस से जा तो क्या करें इसका मतलब यह है कि आपके शरीर में एक चार बहुत कम है और यह वही चार है जो आपको सबसे ज़्यादा मिलता चूने से जिनको दिन बर नीद आती है वो चूना खाएं मठे में मिला के चाच में मिला नारियल का तेल बालों में जरूर लगाएं किसी ने पूछा लगाएं जरूर लगाएं नारियल का तेल आप खा भी सकते हैं क्योंकि आप चिन्नाई में रहते हैं अगर आप पटना में रहेंगे तो नहीं खा सकते नारियल का तेल चिन्नाई में रहते हैं तो जरूर खा सकते मालिश करना चाहें जरूर करें डाइबिटीस के लिए क्या करें डाइबिटिस का जो सबसे अच्छा उपाई मैंने बताया था मैती दाना और त्रिफला चून त्रिफला चून माने हर्द बहेड़ा आवला एक दो तीन अनुपात वाला त्रिफला चून एक चम्मच मैथी दाना एक चम्मच दोनों मिलाकर गरम पानी में रात को रख दें सबेरे उठकर इस पानी को पी लें और उसमें जो कुछ है चबा के खा लें तीन-चार महीने नियमित करेंगे बलडड शुगर नॉरमल आने की पूरी संभावना है और नहीं आये तीन-चार महीने प्लडडुगर नॉरमल तो एक मुझे इमेल जरूर करें या फोन सुगर खाना नहीं खाना चीनी बिल्कुल बंद कर दीजे क्योंकि यह अकेली चीज है जो पच्छती नहीं आसानी से बागी चीनी छोड़कर कुछ भी खाए पत्री अगर है शरीर में और थाइराइड थाइराइड का सबसे अच्छा उपाय है धनिया पत्ता है ना धनिया पत्ता इसकी चट्नी दनिया पत्ते की चट्नी बनाईए पानी में मिलाके पी जाए पानी गुनगुना रहे कितनी चट्नी एक चम्मच चट्नी उसमें कुछ डालिये मत नमक मिर्ची कुछ मसाला नहीं खाली धनिये पत्ते की चट्नी और जब तक धनिया मिल रहा है तो यह हरे पत्ते की चट्नी धनिया मिलना बंद हो जाए तो सूखा धनिया ये धनिया जो है ना थाइराइड की सबसे अच्छी दवा मानी जाती है पत्री पत्री जिसको भी है वो चूना कभी न खाएं ये याद रहें कहीं भी शरीर में पत्री है तो चूना कभी न खाएं तो फिर क्या घाएगे एक दवा है पत्थर तोड़ दवा क्या बोलते आप उसको पाखन बेद शौबकाण JOSHGy के यह वो दवा है पाखन बेद कहीं भी मिल जाएगा तो आप इसका काढह बनाके पिए यह जो पाखन वेद है ना इसका काड़ा पानी में डालके उबालके और यह दवा आसानी से होमियोपैथी में उपलब्द है और इसी दवा का होमियोपैथिक नाम है बर्बेरिस बर्बेरिस वल्गेरिस पाखन बेद का बोटनीकल नाम है बर्बेरिस वल्गेरिस यह किसी भी होमियोपेथी की दुकान में मिलेगा वो पूछेगा कैसे दूँ तो कहना मदर टिंचर में दो यह कोई भी घर में रखी आप बिलकुल निसंकोच इस्तेमाल कर सकते साइड इफ चौथाई कप पानी में डालकर दिन में तीन-चार बार पिलाएं एक महीने सवा महीने में सारी पत्री तूटकर निकल जाए और नहीं तो पाखन बेद जो दवा मिले आयुरवेद की उसका काढ़ा बनाके पंद्र-बीस दिल ले ले काढ़ा जल्दी तोड़ता है पत्थर नहीं को बरवैरीस को समय ज लगता है है पानी में चूना मिलाखे पी सकता है जरूर एब छूर भी नहीं तो थोड़ा थोड़ा चूना खाते रहे और दातों में दर्द हो ही नहीं तो दातुन करते रहें दंतمنजन करते रहें पेस्ट बंद कर देए हाँ अभी एक जरूरी प्रश्णाया शराव और गुठका छोड़ने के लिए क्या करें जरूर आप इसको ध्यान से नोट कर लीज़ें यह बहुत लोगों के काम शराव गुठका तंबाकू सिग्रेट और बीड़ी यह पांच बुराया व्यसन के रूप में हमारे घरों में आई है और देश का सर्वनाश किया है इनके बचने के लिए बहुत अच्छा है संकल्प शक्ती से बचें तो अच्छा है बागवटी जी कहते हैं किसी भी व्यसन से बाहर आना हो तो संकल्प शक्ती के साथ आई है तो तो अच्छा नहीं यह संकल्प शक्ति तो दवा का उपयोग करें तो क्या दवाएं हैं आपके पास सबसे अच्छी दवा है शुद्ध गाय का मूत्र अरक नहीं शुद्ध गाय का मूत्र दूसरी दवा आपके घर में है अद्रक या सोट जिनको शराप से छुडाना है बाहर काड़ा बनाके और गोमूत्र पीने को बोलिए नियमित रूप से अगर आधा कब भी गोमूत्र पिया तो सवा महिने में शराप छूट जाते हैं शराप जो पीते हैं बीड़ी सिगरेट जो पीते हैं उनके शरीर में एक केमिकल बढ़ जाता है उसका नाम है सलफर और सलफ कम करने के लिए बाहर से सलफर चाहिए और बाहर का सबसे अच्छा सलफर गोमूत्र में है सर्दी जुकाम सर्दी जुकाम जादा है बार बार है सबसे अच्छी दवा है आप अगर बच्चों के लिए ले रहे हैं तो कफ दूर करना है उनका कफ नाशक सबसे अच्छी दव चूना कफ का भी नाश करता है वातका तो करते हैं कफ का भी तो चूना दे सकते हैं गाय का घी नाक में डाल सकते हैं हल्दी जबर जस्त कफ नाशक है तो दूद में हल्दी मिला कर दीजे और दूद हल्दी थोड़ा घी मिलाएं तो और भी अच्छा कॉंबिनेशन है तो जिन गरम गरम पानी में डाल कर पिएं तो सब पित्ट को शांत करेगा। और दूसरी चीज मैंने पहले बता दी है अजवाइन और काला नमक ये भी पित्ट बढ़े तो शांत करेगा उसको। एक मेरे पास डिफिकल्ट केस है ये मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलें। कोई एक महिला है उसकी लंबाई लगातार बढ़ रही है ये मुझे शाम को मिलें चार बज़े बाल उड़ गए तो क्या करें बाल कम हो गए तो क्या करें बाल जड़ गए तो क्या करें तीनों में एक उपाय है दही को तावे के बरतन में रखें पांच-छे दिन खूप खट और गुड के साथ सबसे अच्छा है गुड के साथ सुबह खाएं और दूसरा चाहें तो शहद के साथ भी खाएं त्रिफला को और शदिय के रूप में लेना और शदिय ऐसी जो धातू वर्दक है तो सुबह ही खाएं और त्रिफला को रेचक के रूप में लेना है मने पेट साफ करें तो रात कोई खाएं सोने के पर बहुत जादा च्छीके आती है नाक से पानी गिरता है थोड़े दिन चूना खिलाएं और गाय का घी नाक में डाले 15-20 दिन में च्छीके भी बंदोंगी पानी गिरना भी बंदो केवडा डालकर जल पी सकते हैं क्या गर्मियों में क केवडा एक होता है आयरुवेदिक आउशदी केवडा डाला हुआ जल सिर्फ गर्मियों में मार्च अप्रेल माई जून बारिश जैसे शुरू हो केवडा वाला जल बंद कर देज़ा केवडा और एक होता है खस यह दोनों मिलाया हुआ जल गर्मियों में अर्जुन की च् इसकी रेमेडी टॉंसिल्स की सबसे अच्छी रेमेडी हल्दी हल्दी का दूद बच्छों को रात को पिलाएं टॉंसिल नहीं हो पिपर्मेंट के बारे में किसी ने पूचा है आप शाम को चार बजे मिलें में थोड़ा विस्तार से बता दूँगा यूरिक एसिड अगर शरीर में जमा है तो मैंने आपसे बार बार कहा है चारी चीजे जादा खाएं एसिड निकल जाएगा सबसे अच्छी चारी चीज गो गोमूत्र पी लें यूरिक एसिड एकदम साफ कर देता गोमूत्र लेकिन प्योर गोमूत्र उड़त की डाल डालों का राजा है बिल्कुल सही है लेकिन दही के साथ नहीं है खाली उड़त की डाल खाईए डालों का राजा है बिल्कुल सही बात दही के साथ नहीं दही के स पिये ना पिये तो अच्छा सुबह का दूदी पीना एंटो आम ले के साथ मोटापा कम करने के लिए उपाए बता दीजे आप लिख लीजे इसको नहीं तो याद करें जिनको भी मोटापा कम करना उनको छारी चीजें जादा खानी है तो मैंने आप से का गाजर खाईए पिर तो कद्दू कस्में घिसिए और उसके लच्छे बनेंगे फिर थोड़ी एक और चारी चीज़ आपको आजकल उपलब्द है सेव सेव पूरा चारी होता है तो सेव को कद्दू कस्में घिसिए दोनों बराबर मात्रा में मिलाके सुबह पेट बरके खालीजे तीन महीन आवला हुआ फिर वापस इस गाजर और इस पर आ जाईए तो साल वर अगर आप करेंगे तो बहुत आराम से एक त्याही वजन तो आपका घटी जाएगा हो सकता है किसी का आधा भी हो जाए यूमन यूरिन के बारे में आपने पूछा मैंने पहले ही बता अगर आप शाकाहरी है तो अपने मूत्र का भी इस्तेमाल कर सकते लेकिन गो मूत्र उससे हमेशा बहतर है बच्चे पेशाप करते हैं विस्तर में इसके लिए क्या करना खजूर खिलाई खजूर छोटे छोटे टुकडे काटकर बच्चों को खजूर दूद में डालकर छोटे छोटे टुकडे दूद में डालकर उबालिए कूब उबल जाए फिर वो दूद पिलाई है खजूर किलाई तो रात का बिस्तर का पेशाप उनका बंद हो जाए वो एक प्रश्न है वो कबजियत से जुड़ा हुआ है वो यह कहते हैं कि जल्दी से संडास उतरती नहीं है क्या करें रात को त्रिफला चून खाके सो जाएए नहीं तो दूद में घी मिलाकर पी लीजे यह सबसे अच्छा है दूद में घी मिलाकर रात को सोने से पहले पिए तो सबेरे संडास बहुत आसानी से उतरती है और सबसे कम समय में पेट साफ होता है नहीं तो त्रिफला भी ले सकते हैं तीन महीने देखिए एक नियम हमेशा याद रखिए जो मैं बार बर करें लगातार कोई भी दवा आयुर्वेद की तीन महीने से जादा मत खाईए और अगर जरूरत पड़ रही है तो थोड़े दिन ब्रेक देजिए पंद्रे दिन का दस दिन का बीस दिन का ब्रेक के बाद फिर अगले तीन महीने ले सकते हैं फिर ब्रेक देजिए फिर यह नियम बहुत जरूरी है नहीं तो तकलीफ बहुत दूसरी भी हो सकते हैं पिट की ह कफनाशuter बच्चों को त्रिफला दिया जा सकता है अगर छोटे बच्चे ना दे कर आवला दीज्ए और्फरल देने का समय अगर शुरू कर रहे बच्चों को तो थोड़ा तीन-चार साल हो जाने दीजे उनका तीन-चार साल के पहले दे सकते हैं तो आवला दीजे और वैसे तो मेरा कहना 14 साल की बच्चों को आवला ही अच्छा है त्रिफला उनको ना ही दें त्रिफला एक उम्र के बाद ही सबसे अच्छा होता है बहुत अधिक उम्र में गुटनों का दर्द कमर का दर्द तरीका में ने वही बताया चूना सबसे अच्छा है अधिक उम्र में चूना सबसे अच्छा अर्थ्राइटिस के लिए गुटनों के दर्द एड़ी का दर्द और कोहनी का दर्द तो ऐसे ही मिट जाएगा जब पानी गूट-गूट पीने लगेगा जल्दी भूल जाए इस्मरण शक्ती कम हो गाय का घी नाक में डालना सोते समय नीद जल्दी नाये तो क्या करना गाय का घी नाक में डालके सोना हाँ एक बहुत इंट्रेस्टिंग प्रशन आया वह पहले दिन का जो मेरा व्याख्यान था कि फ्रिज का क्या करें तो मैंने तो बोला था कि यह बंद करते हैं अगर आपका दिल नहीं मानता बंद करने के लिए क्योंकि मैंने का ना हिंदुस्तानियों में बुरी आदत है कच चक्कर घुज गया अब पता नहीं यह अंग्रेजों के समय से आया या पुराना तो फ्रिज भी वैसी ही कोई चीज है तो एक बहन नहीं या किसी ने सवाल ये लिखके भेजा है कि फ्रिज मैसे हमने सबजी निकाल के 48 मिनिट रख दी तो अब उप्योग कर सकते हैं हां कर स उसको शायद यह बात अच्छे से समझ में आई वह 48 मिनिट का जो किस्ता मैंने बताया ना तो चाहती नहीं है कि फ्रिज घर के बाहर जाए किसी तरह इसका उप्योग होता रहे तो यह मजबूरी का खेल है लेकिन कर लीजिए कि आप कुछ भी जो रखा है फ्रिज में अग दूबारा गरम मत करें वो दूद हो या सबजी हो या दाल करिये ही मत क्या गरना निकाल के रख दीजे 48-50 मिनिट रखी रहे वो अपने आप थोड़ी गरम हो जाएगी प्रकरती की गरमीज फिर वो ही खा लीजे गरम तो दूबारा बिलकुल मत करें फ्रिज के दूद को द दुवारा गरम कभी मत करें फ्रिज की सबजियों को दुवारा गरम मत करें चटनी भी फ्रिज मैं से 48-48 मिनट रखा रहने दीजिए फिर आप उसका उप्योग करिए तुरंट निकाल के और छाज बना के वो बिलकुल मत करें मेवा खाना चाहिए कि नहीं सूका मेवा जरूर खाये ड्राइफ फ्रूट्स आप जरूर खाये लेकिन जो ड्राइफ फ्रूट्स आपके लिए अनकूल है आप जहां रहते हैं वहां के हिसाब से मैं कह रहा हूं सबसे अच्छा बदाम आपके अनकूल आपके अनकूल काजू नहीं है बादाम बहुत अन्कूल है मदरास में रहने वालों को काजू अन्कूल है जम्मू कश्मीर में रहने वालों तो बादाम भरपूर खा सकते हैं और जो दूसरी चीज अन्कूल है मुनक्का किश्मिश किश्मिश और मुनक्के में थोड़ा अंतर है बड़ी किश्मिश को मुनक्का तो मुनक्का और किश्मिश यह आपके बहुत अनकूल है बादाम आपके बहुत अनकूल है मखाना मखाना फिफ्टी फिफ्टी है ज्यादा अनकूल तो बिहार उत्तर प्रदेश वालों को है और थोड़ा चले तो जारखंड वालों को आपके लिए फिफ्टी फ प्रोट बिलकुल नकूल नहीं और ट्राइफ starts क्या खातें आप चिरओं जी चिरों क्या करते हैं उसको जो जिरोंजी वह आपके लिए अनकूल है चिन्नई के आसपास के लोगों के लिए अनकूल वह आप खा सकते हैं और ड्राइफ रूट शाहिद इसके आगे हैं हां केसर केसर अगर आप खाएं वैसे तो आशदी है ड्राइफ रूट नहीं लेकिन यह तीन महीने के आगे नहीं खा सकते नवंबर दिसंबर जन्वरी और दूद में मिला कि मिश्री पिस्ता पिस्ता 50-50 है अंजीर बहुत अंकूल है सिर्फ एक ही किसम के लोगों के लिए इसको मैं आपको कहता हूं जरा ध्यान से सुना जिनको शरीर में शक्ती की कमी लगती है शक्ती कमी लगती है ताकत कम है शक्ती कम है उनके लिए अंजीर बहुत फाइदे की है लेकिन जिनको पहले से ही ताक एक सुझाव है प्रश्ण नहीं है और वो सुझाव मुझे सुविकार है वो यह कहते हैं कि आप चले गए उसके बाद क्या तो उसके बाद ये व्यवस्था या अभियान या ये बातें या ये ग्यान सतर तिरंतर चलता रहे इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एज्जेस्मेंट हो जाए तो बहुत अच्छा मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो हाँ और बाबुजी बोलेंगे वैसे मेरा ऐसा कहना जो मैंने सीखा वो आप सीख लो उतना ही सीख लो जितना मेरे पास है फिर आप उससे आगे भी सीख सकते हैं और ये दूसरों को सिखाते जाएं तो नियमित रूप से कोई ऐसी व्यवस्था अगर आप सम मिलके करें मु झालता है जिसमें आपको कुछ सोचना नहीं पड़ेगा सादा वर्तन का मन्य इवो पीतल के उसमें रख्खा हुआ यहांसे के उसमें रख्खा हुआ नहीं तो स्टील में रख्खा उआ क्वा गर्मी के दिनों में घड़े का हमें थाव का पाणी पी सकते हैं खें कि कुछ आलक है लकडी और उलकड़ बहुत जादा सुचालप एक होता कंडेक्टर और एक बेड कंडेक्टर तावा 很 सबसे बड़ा कंड़क्टर है और लकडी सबसे बड़ा बैड कंड़क्टर है तो यह अगर आपने तावा पिया मने तो अर्थ के साथ जो कॉंटेक्ट है ना नंगे पाओं तो वो कतम करेगा आपको इसलिए पाओं में चपल रहें लकडी के पट्टे पर खड़े रहें प्लास्टिक की चपल पहनके हो रबर की चपल पहनके हो तभी तावे के बरतन का पानी पीना अच्छा है केन वाटर के बहुत लोग आज कल केन वाटर पी रहे ऐसा प्रश्णा आया तो ये क्या अच्छा है बिलकुल अच्छा नहीं कि तो आप दो बोलें फिर क्या करें आपके गर जो पानी आ रहा है टेप बौटर इसको खूब अच्छे से उबालें उबाल कर इसको रख लें फि प्लोरीन इस्तेमाल होता है और वो फिर शरीर में जाए तो बहुत खराब है और केन वाटर का टेस्ट साधा पानी से बिलकुल अलग होता है तो केन वाटर से हजार गुना अच्छा है टेंप वाटर लेकिन उबाल कर रखा गया है हाँ एक सवाल आगया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा महिलाओं से संबंदित यह सवाल है मैंसीज पीरियट का दो सवाल आए हैं एक तो यह है कि वाइट डिस्चारज बहुत होता है तो क्या कर तो इसके लिए आप ऐसा करिए एक आयरवेद की दवा इस्तेमाल करिए उसका नाम है शतावरी शतावरी, कहीं भी मिलती है आई अज्वेद के दुकान, शतावरी चूण के रूप में ले लीजिए, इस शतावरी चूण को दूद में मिला लीजिए, और रात को जरूर पीजिए, दूद हलका गरम रहे, और शतावरी डालके दूद उबाल भी सकते हैं, फटता नहीं, जि दूसरी कि जब भी मैंसी इस पीरियड आता है बहुत दर्द होता है तकलीफ होती है इचिंग बहुत होती है तरह तरह की खुजलियां होती है शरीर में गुस्सा बहुत आता है चुल चड़ाफन बगरा बगरा तो आपका जब भी मैंसी इस पीरियड होता है तो आपके शरीर में वायू बहुत बढ़ी हुई है पित भी थोड़ा बढ़ा हुआ रहता है इसका बहुत आसान उपाय में बता देता हूं बागवट्ट जी का है मेरा नियुद वो यह कहते हैं कि मैंसी इस पीरेट में सब कुछ ठीक रहे समय से आए समय से जाए जाए जादा रख्त ना निकले और कम भी ना हो इस सब चीज ठीक रखे के लिए गरम गरम पानी में जो इतना गरम हो जैसे चाय होती है घी मिला के पिये गरम गरम पानी में खूब गरम पानी में गाय का घी आपके घर है तो बहुत अच्छा नहीं तो कोई भी घी भैसका भी चलेगा एक चम्मच मिलाए आदा गिलास खूब गरम पानी खूलता हुआ घी मिला दें थोड़ा पीने लाइक हो जा उतनी देर रखे फिर उसको चु या तीन बार पी सकते तो अगर आपने यह शुरू किया तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा मैनोरेजिया नहीं in तो ठीक होगा मैट्रेजिया तो ठीक हो गो सब सब ठीक हो जाएगा मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहता आप सब समझदा है हर चीज आपकी दुरुस्त और तंदुरुस्त रहेगा डिस्चार्ज वाइट है तो शतावरी लेना है और पानी में घी मिलाके किसी भी दूसरी इसको ध्यांसे सुने है कि मेवा से बड़ता है काजू को छोड़ कर किसी वी मेवा से वेट नहीं बढ़ता काजू ही है जो वजन बढ़ाता है बाकि कोई भी सुखा मेवा वजन नहीं बढ़ाता है मुह से बद्बू आती है तो समझ लो पेट साफ नहीं है तो रात को त्रिफला खाके सो नहीं तो दूद और घी मिला के पियो सुबह उठते ही पानी पीलो मुह की बद्बू बन हाथ पर सुनो जाते मतलब चूना खाते रही है हाँ अब ये एक सवाल ऐसा है कि चूने से जीब फट जाती है तो आप चूना अगर सीधे जीब पे खाएंगे तो फटेगी पानी में डाल कर खाएंगे कभी जीब नहीं फटेगी दही में डाल कर खाएंगे नहीं फटेगी अब किसी ने एक सवाल पूछा हनी के केमिकल कंपोनेंट्स बताइए वो किताब में पूरा है आप पढ़ लीजिए टीवी पेशन्ट है ट्यूबर कलोसिस तो आप जरूर उनको गोमूत्र पिलाए अगर खाली गोमूत्र शुद्ध गोमूत्र अरक नहीं खाली गोमूत्र आ चूना यह पान में जो खाते हैं वो ही और पांच मिनिट मैंने मेरा कंकलूड किया है लेकिन यह आज के लिए है जिंदगी के लिए यह कंकलूजन नहीं है यह तो रास्ता अभी खुला है जिंदगी के जो आज के हिसाब से पिछले साथ दिं का चला उसका कंकलूजन का इन्होंने सवों का प्यास इतना बढ़ा दिया है यह प्यास अभी जल्दी बुझने वाली नहीं है इस प्यास को बुझाने के लिए राजी भाई को हम जब भुलाएंगे तो यहाना पड़ेगा क्योंकि आपने सुत्र भी बहुत थोड़ा बताया है और किसी का विसलेशन आप ठीक से नहीं कर सके हैं एक एक विसलेश पर अगर आप केवल एकी विसलेश पर एकी सुत्र में एक दिन बोलें तो आप इनको अम्रित भोल करके पिला देंगे दूसरी बात और कुछ नहीं है इतना ही कहना है कि डौंग्रे महराज ने एक दफ़े हमको हमारे नाना ला पर चुके थे तो उन्होंने कहा था डौंग्रे महराज कि कोई आया और वो फागबत सुनता था और उसके बच्चे को लेक्या आता था एक दिन बोला कि मैं छुट्टी पर जा रहा हूं बाहर जा रहा हूं दो दिन के लिए नहीं आऊंगा आप नहीं आएंगा आपने इंकाने 않을 होंगा तो बहनों और भायों एक बार याद रखिए इनका वह वैरागी नहीं है यापके स्वास्ट के परती है और ये स्वास्ट के परती है अगर जीएं तो अज्जों से क्यों जीएं मेरे जैसे जो 80 साल के हो रहे हैं, मुझे इतना ग्यानी नहीं था, किस तरह पानी पीना, किस तरह खाना, क्या करना, और आप लोगों में कितने कोई ज्ञान है, मुझे पता नहीं हो सकता है, आप ग्यानी होंगे, लेकिन याद रखिए निम्होनाती इतना किया है एक सबका भी बहुत कम किया समय के अभाव में सबसे बड़ीबात है कि इतना बज़े जाना है इनको और का दस बज़ेंका आरादनाभवन ले काज करम है इसके बाद इनका खार्व्क और दिन कि कि इतना जितना खर्च करतें बढ़ जाता है हमारे हमारे पटबाड़ी भाई से जतना दान दोगे उतना तुम्हारा दो भढ़ा हुआ कटवराई isn faru यह जतना यह देते हैं उससे जादा उनके पास आ रहा है और हम बहुत सुक्र गुजार हैं बाजी भाई का जो इन्होंने पहली बार एक तो पहली बार ये पढ़ करके छे साल से अध्यन करने के बाद इन्होंने कहीं नहीं दिया जिस तरह आजादी बचा अंदोलन के लिए आए और आपको ताजू होगा कि एक दिन के हमारे नोटिस में हाल खटाकच भर जाता था आज यहां कल वहां पर कि हम इतना अध्यन किया है अगर आप चाहें तो इसका उप्योग कर सकते हैं नहीं तो फिर आ जाईए और बहुत कोशिस के साथ एक दिन पहले तक परदीव भाय और परदीव के जितने दोस्त हैं यह मैं बेजए फैमिली सज्जन राज और रमेश जी और जितने हमारी में कि काम करो सबादमी दस बीस आदमी को पकड़ के लाओ यह इनका आज इनका व्याक्षान है करेस्टर मने एक दिन रात के पहले इन्होंने विया क्या सबादमी बीस पिसको पकड़ लेगा सतना अदमी सो आदमी हो जाएंगे मुझे लेकिन विश्वास था मैं हमें का कहता किえて in for a game & 1 को छुथ सा जाएंगे एक दफ़ें लों। भुचा जाएंगे इस-को झ Dragaking & और आप बिख रहे हैं कि कि deeper्तिन ये ओल व्हें सो ख़ेने रहता हैं बल्कि कुछी नहीं है तो भार से सुनते हैं कि राजि भैका है और पहलंी उन्होंने इस तो मुझे अब इनको कहना है और देखेंगे यह कि अब यह हर स्टेट में हर गौहर डिस्टिक में इनको लोग बुलाएंगे स्कूने के लिए क्यों आज सबसे जराजरूरी है स्वास्ति और स्वास्टी लोगों का दिन दिन जा रहा है दूसरी बात एक और है कि यह एक बात हमेशा तभी वहाँ से यह हम को इतना वेक हात हैं 15 दिन यहाँ है 15 दिन वहाँ है दो महीना का कोई गुज़ाई नहीं है पिर हमारे एक बीजेव हैं उन्होंने परमसागर जी महराज है उन्होंने कहा कि हमको 23 तारीक वापको आना है वहाँ पर इस पर भासन देना है इन्हों देखा और कहा कि हां उस रोज खाली है तो जहां है वहां से फिर जाएंगा जैसे कल दो भासन था इनका बंबई में एक तो था सब्जी बाले का जो रिलाइंस चला रहा है इस सबका आपको ताज्यूब होगा कि वडाला में सब्जी मार्केट में दस हजार आदमी और किसी को किसी पॉलिटिकल पार्टी को मंच पर नहीं आने दिया कहा कोई पॉलिटिकल पार्टी आप हमारे नेता बन जाएंगा आज बोलके और किसी पार्टी मां घुश जाएंगे इसलिए मैं किसी बने आने नहीं दूगा और वह कहता है राजी भाय को कि राजी भाय आप नहीं बदलेंगे आप हमारा परसिडेंट बन जाए चेर्मन बन जाए बड़ी इन्हों ने कहा भाई मैं तो सब्जी वाला नहीं वह यह नहीं नहीं किसी और को अपने में से बना लो बन तो जाएंगे लेकिन कब उनकी जब ख्याती हो जाएगी कल किसी पार्टी में घुच जाएं और इनके छिरायू हम सत्यू नहीं करेंगे क्योंकि सट्यू नहीं कहेंगे क्योंकि गांधी जी को बनवा जी ने पतर लिखा उनके जन दिन पर जोercे आप सताई हो उन्हेंतों है पीड टेलिग्राम दिया हाओ यूहाव कट माइट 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 फाइव यह हम तो सबस्वा साल जिए तुमने पचीज़ाय कट कैसे टाले उन्होंने माफी मगा इसलिए मैं इसा का उस्ताय हो लेकिन जब तक जिए जिस स्वस्थ्य जिएंगे क्योंकि इन में सब कुछ है और कभी न तो सिर्में दर्देखा मैंने जब कभी देखा इतना हेक्टिक होते वे भी इतना पसंचित कभी उद्वेरित नहीं होते कभी गुस्था नहीं देखा कभी कुछ मिर्दा मैं बैठा हूं क्वेस्टन के आंसर वो कर रहे हैं और हम करने आपको 10 बजे जाना है भोलके के वह सिन्ने वासे नहीं हमारे भारत वासे होदे सब को फिलाते रहें और सब को सुखी रखें इसके साथ मेरी हार दिक मेरे बेटे के जैसे हैं मैं इनको हमेशा आशिरवात दिया हूं हमेशा देता रहूंगा और यह वही काम करें क्योंकि लोग अपने लिए जीत है को हमारे द OUR जीति हैं लिए जीते हैं अपने लिए नहीं जीते हैं दूसरी बाडिक लिए अगर आपकी साख़ान अच्छी नहीं होगी तो आपका साध्य वो भी खळाब हो जाएगा इसलिए साधन के लिए हिनुक प्राइक को में उसका प्रतक्ष प्रमान मांनता हूँ मैं का गवाहा हूँ इन्होंने कभी एक पैसा खानी सोपा कांजी हमको भी कड़ेे करा जी सकता है और ये को nawکाश को किसी ने को यह गदा है ज लौनगा हर महिना देंगे क्यों तो आपके वहां पर खाणी पीने का नहीं, मेरा ओफिस तो कोई और चला रहा है, इसलिक खाणे खाने पीने का मैं पैसा जब आपके घडायों होगा, लेकिन मैं अगर अपने घर में रहूंगा, अपना पैसा तो कहांसे आते हैं, हम जो किताव लिक अगें से जो रॉय निती इतना कूट-कूट के भड़ाया है किस तरह मनशुखी रहें किस तरह देश फस्थ हो किस तरह देखी राजनीतिक बदले उसमें एक बाद याद रखेगा अभी यह बंबे अमेरका जाने वाले हैं उपना जाने हैं वह एक डिकूमेंट मिल गया तो मद्रास में ही इसका हमारे यह पॉलिटीशियों ने हमको कहां रख दिया है अगर वह चुप हो गए अगर इनको अच्छा ड़कूमेंट नहीं मिला तो कुछ वरसों के बाद देखे का कि हिंदुस कहां जाता है परफुल भाई परफुल वाई जड़ा आप से एक हैं अच्छा आईए आप से ज देखने का समय है और ने म bread जाता है सबस्तु आफ को सब्सक्राइब तो बहुत अच्छी तरह देखते हैं जब तक सुनेंगे ठीक सेने जब संब्सुस्ता है और तो में पाड़ कर जाता ह werde दूसरे को जो रूम दिये रहते हैं वो उनको कुदेटा है उनको करता है आप क्यों नहीं तो परफुल भाई सब के स्वावेस में हमारे साथ जो हम लोगों को साथ दिया और जिस्ते उन्हों क्या इसलिए इनको निवेदन है एक वार उपर आए परफुल भाई एक दो मिनट आप उनको असिलवात देने के लिए उपर हैं आपके परसीटेन्ट साहब आके दे चुके हैं अब आप सेकरेटरी साहब हैं और हेरेक शरीर का स्वावर एक हैं लेकिन आप जो हैं आप हिरे हैं आप हिर रहे हैं आप आईये इस संसाग कि देजिए आesse अब ये सबा समाबन की और जा रही है